नमस्कार दोस्तों तो छली हम लोग बात कर रहेतें N.C.E.R.T. बुक्स के बारे में तो कक्छा चेटवी से लेका हम लोग कक्छा नौवी थी तक की लगवग लगवग सभी बुक्स देख चुके हैं के हमारी सहन्सizaयनी की बिढैनी यह Complete होने के बाद क क्छा नौवी की भी आपकी SUP price हो जाएंगी बुक्स और चेटर वाहीच चेटर आपकी सभी बुक्स एक बात आप लोगों को बता दें हैं, कई लोगों के S में साते रहते हैं, मैंसे जाते रहते हैं, पूछते हैं कि ये पढ़ ले, ये पढ़ ले, ये पढ़ ले, एक बात हमेशा यादर की, आपको पढ़ना है, आपकी मर्जी है, आपको कोई रोग ही नहीं सकता न, ठीक हैं, अगर आप सोचें कि NCEID का इस्थान बोट टेक्स्ट बुक ले ले, तो ऐसा नहीं हो सकता है, तो इसलिए आप सभी को एक ही सलाय दूँगा, कि कक्चा नौबी से बारवी तक की, तो NCEID हर किसी को पढ़ना है, और बहुत जरूरी पढ़ना है, अगर कक्चा चटवी से कक्चा आटवी तक की भी आप लोग कवर कर सकते हैं, तो इससे बहतर तो कोई काम ही नहीं है, क्य तो पढ़ लिजिए समय रहते हुए, तो बहुत अच्छी बात है, और आपकी जितनी भी PDF हैं, सब मैंने टेलिग्राम पर डाल दी गए हैं, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, अब देखिए, एक बात दो हमें सही यार रखिए, आपके पास पैसा नहीं है, लेकिन मोबाइल तो चला रहे हैं आप लोग, तो लेक्चर देख सकते हैं, बाकी PDF डालोड करके उन्हें भी देख सकते हैं, और जो आपके लिए ज़रूरी है, मैं उसी बुक्स को ले रहा हूँ, तो आप टेलिग्राम से डाउनलोड करने, कई लोग मूझते रहते हैं कि कौन सी पढ़ने हैं, कौन सी नहीं पढ़ने हैं, इनके बारे में भी यहम लोग सुरू में बता चुके हैं आपका, लेक्चर बना लुच चुके हैं, कि हमें कौन सी इन्ती ए आटी पढ़ना है, कौन सी नहीं पढ़ना है, वही पढ़ रहे हैं जो अमारे लिए Civil Service या पिसी State PCS ए कि आपको अपनी भोगोली की स्तिती के बारे में मालू होना चाहिए, साइंस के बारे में मालू होना चाहिए, समीधान के बारे में मालू होना चाहिए, इतिहास के बारे में माला होना चाहिए, बन्ना वही हाल है कि जिए किसलिए, मरे किसलिए, आपको पता ही नहीं है कि आप वहारत में कितने केंदसास्त पिदेश हैं, तो कई लोगों ने अभी भी नाम क्या लिखा है, 29 राजी लिखे हुए हैं, और 9 केंदसास्त पिदेश लिखे हुए हैं, समय रहे हैं, मतलब यह हाल अथ है अपने देश की, वर्तमार की बात कराओं भी हम लोग जून 2020 में बेटे हैं, तो 28 राज्य बचे हुए है, 8 केंदसास्त पिदेश बचे हुए हैं, समय रहे हैं, लेकिन अभी भी कई लोगों को इसके बारे में confused हैं, कि 29 राज्य हैं कि 28 राज्य हैं, 9 केंदसास्त पिदेश हैं कि 8 केंदसास्त पिदेश हैं, तो अच्छे से बढ़िए थोड़ा म तो एक अच्छा नौवी की बिग्यान है ठीक है तो चलिए इसमें हम लोग देखते हैं कि आखिर आपको पढ़ना क्या करें सुझे यानि कि वेसे वस्तो इसकी क्या है इस बुक्स में आप लोग देखेंगी यह आपकी वेसे सुची ठीक है सबसे पहले अध्यार में हम लोग बात करें हैं हमारे आसपास की पदार्तों की बारे में कि दूसरा अध्याज होगा क्या हमारे आसपास की पदार्त सुद्ध तीसरा चेप्टर होगा परमाडू और अडू के बारे में, चोत्रा चेप्टर होगा आपका परमाडू की सरजना के बारे में, पाच्वा चेप्टर होगा जीवन की मौलिक एकाई के बारे में, छट्वा चेप्टर होगा उत्तक के बारे में, सात्वा चेप्टर होगा जीव करशन के बारे में 11 चेप्टर होगा कार तता उर्जा के बारे में 12 चेप्टर होगा धौनी के बारे में 13 चेप्टर होगा हमारी भीमार क्यों होते हैं देखेंगे और 14 चेप्टर होगा प्राक्तिक संपदा 15 चेप्टर में हम लोग देखेंगे खाद संसादनों में सुधार क के बारे में कुछ परिवासे सद्दावलियां भी दी गई है तो इस तरह आपके चैप्टर रहेंगे 15 चैप्टर ठीक है इस बुक्स में चैप्टर वाई चैप्टर हम लोग देखेंगे यहां आपकी भारत का समिधान की उन्देश ही का दी गई है एक बात अमेसा याद रख को एक संपूर प्रभुत संपन समाजबादी पंतनेर पेच लोग तंतरात्मक गढ़ राज बनाने के लिए तथा उसकी समस्त नागरेकों को सामाजिक आर्थिक और राजनेतिक नेयाए विचार अभिवेक्ति और विश्वास धरम और पासना की सुतंता फितिष्ठा और अ दर्ड संकल कोकर अपने समिधान सभा में आज तारीक यानिगी 26 नवंबर 1949 को इद्दत द्वारा इस समिधान को अंगी के अधीने में और आत्मर्पित कहते हैं एक बात आप लोगों को बता दे हम कि 26 नवंबर 1949 को कुछ प्रावधानों के साथ आपका समिधान लागू हो गया था लेकिन पूरी तरह से 26 जनवरी 1950 को लागू हो था ठीक एन दो डेटों को याद रखना हम अच्छे से तो चलिए हम लोग पहला चप्टर बिग्यान का देखते हैं चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कच्छा नौवी की बिग्यान के बारे में तो इसमें हमारा पहला अध्या है हमारे आसपास के पदार्तों के बारे में जानेगे मैं बार-बार एक ही बात बहुराओंगा कि NCEIT का कोई विकल्प नहीं है आप सोचें कि बिना NCEIT पढ़े दूसरी वोक्स पढ़े सेविल सर्वेस या फिर कोई इस्टेट PCS एकजाम निकाल दे तो मुझे तो नहीं लगता है कि संभव है हो सकता है आप इस्टेट PCS निका तो अपने चारों वो नजट दोड़ाएं दोड़ाने पर हम विविन पिकार की बस्तुएं नज़र आती हैं जिनका आकार आकर्टी और बड़ अलग-अलग होता है इस विस्ट में पितेग बस्तु जिस सामक्री से बनी होती है उसे विग्यानिकों ने पदार्थ का नाम द है जिस हवा में हम स्वात लेते हैं जो भोजन हम खाते हैं पत्थर बादल तारे पौधे पसू यहां तक की पानी एक की एक बून या पर रेत का एकड़ यह सभी पदार्थ हैं यही पॉइंट आपको पगड़ना सीजना है कि पदार्थ किया हमें परिभासा इतरह से पता चल चुकी है द्यान देने यह बात यह भी है कि ऊपर लिखी सभी बस्तूओं का दिर्मान होता है और यह कुछ इस्थान यानि की आयतन घेरते हैं प्राचीन का से ही मनुस्थ अपने आसपास को समझने का प्रयास करता रहा है भारत की प्राचीन दार्श्तों ने प्राफमूल तत्तों में बर्गीर कित किया थे जिसे वे लोग 5 तत कहते थे हैं यह 5 तत आपकी ग Dur पितवी अगनीन, जल आकास अभी भी सिका आप पिरयोग करते रहते हैं कई भार आप सब्दे सुन्ते रहते हैं पंच तत मैबिलीन हो जाता है यह हो जाता है रो तो इसमें कौन-कौन साब मिलें ? बायू है पितवी है, अगनी है, जल आकास उनके अंसार इनी पाच पंच तत्तों से सभी बस्तुएं बनी हैं चाहे वो प्रसजी हो या पिर आपकी नेजी हो वो समय की यूनानी दार्शिवनेकों ने भी पदार्थों को इसी पेकार बरगी कित किया आधोनीक विज्ञानीकों ने पदार्थ को बहुते गुड एवन रसायनिक प्रकिती के आधार पर दो पिकारों से बरगी कित किया इस अध्याय में हम बहुते गुडों के आधार पर पदार्थों के बारे में ग्यार अरजित करेंगे पदात के रसाइनिक पहलों को आगे के अध्याय में हम लोग पढ़ेंगे पदात का भोधिक सुरूम पदात कड़ों से मिलकर बना होता है बहुत समय तक पदात की प्रक्किति के बारे में दो विचार धाराएं पिछली थी एक विचार धारा का यह मानना था कि पदात लगड़ी के टुकड़ों की तरह सतत होते हैं परंदु अन्य विचार धारा का मानना था कि पदात रेत की तरह कड़ों से मिलकर बने हैं आईए क्रिया के लाप के द्वारां पदार्थ के सवरोप के बारे में नेड़ा करें करते हैं इस सदत हैं या पर कड़ों से बनी हुए एक 100 ml कभीकल दें इस बीकर को जल से यादा बरकर जल के इस्तर पर निसान लगा दें दिन दिये गए नमक या सरकरा को कांच की छड़की मदस से जल में घोल दें जल के इस तर में आए बदलाव पर द्यान दें आपके अंसान नमक या सरकरा का क्या हुआ है ये कहां गायब हो गए है क्या जल के इस तर में कोई बदलाव देखने को मिला है इसके बारे में जाना ह याद रखी, आपको क्रिया कलाप कलते नहीं बैठ जाना है, उन बच्चों के लिए जो NCRT मतलब अच्छा नौभी के बच्चे होगी, क्योंकि इस तरह आप लोग क्रिया कलाप कलते हुए बैठ गए, तो एक से दो तीन साल तो इसी में निकाल दोगे आप लोग, तो आपके अब पूरे पानी में घुल गई, जैसा कि चित एक दसम लोग, एक में दर साल गया, इस तरह से, जब हम जल में नमक घोलते हैं, तो नमक के कड़, जल की कड़ों के बीच, रेक्तिस्थानों में समाविसित हो जाते हैं, जल, नमक, जल, नमक, देख रहे हैं, यहां देख द मात्रक, गन मीटर का मात्रक, एन की पाबर 3, आयतन मापन का साधरन मात्रक आपका, लीटर यानि की एल, एक लीटर बराबर, एक गन मीटर, इस तरह से, एक लीटर बराबर, सो, सोरी, देख जार एमल, एक मीटर बराबर, दस की पाबर, तीन सेंटिमीटर, क्यूँ, पदार्थ एकड कितने छोटे हैं, देखिए, आप लोग देख रहे होगी कि इसके जल में कोई परिवर नहीं होता देखता है, आप नमग मिला दें तो हो सकता, आप सोचें कि यह ती यह सक्र मिला दें, आप सोचें कि पानी बाहर निकलने लगे, गोलने की बाद बराबर ही रहता है, इस के लिए आकिला को देख equity, potassium, par Coastal, 18anamnesite के 2 या 3 crystal को 100 ml पानी में घुलनें, इस गोल दस ml गोल कर उसे 90 ml जल में मिला दें, तिर इस उप्युक्त गोल में 10 ml निकालकर उसे भी 90 ml जल में मिला दें, इसी पिकार इस गोल को 5-8 बार तक तनूकरित करती रहें क्या जल अब धी रंगीन है कि देख रहे हैं अनमाल लगाईए कि पदार्द के कड़ कितने छोटे हैं तेग बार तनूकरित करने पर घोल का रंग हलका होता जाता है फिर भी पानी रंगीन नजल आता है इस तरह से यह प्रियोक दरसाता है कि पोटेसियम पर मैगनेआट कि बहुत थोड़ी से किस्टलों से पानी की बहुत अधिक मातर यानी की 1,000 लिटर भी रंगीन हो जाते हैं इससे हमें यह निस्कर्ष निकाल सकते हैं कि Potassium per Magnate के किवल एक क्रिस्टल में कई सूप्छम कड़ होते हैं एक कड़ छोटे-छोटे कड़ों में विवाजित होते रहते हैं और अंत्ता एक एक सिस्टिती में एक कड़ और छोटे भागों में विवाजित नहीं किया जा सकते हैं Potassium per Magnate की जगए 2 ml डेटॉल से भी हम एक रियाकलाब कर सकते हैं लगाता अजतनु के होने पर भी उसकी महक में हमें मिलती रहती है पदार्थ के कड़ बहुत छोटे होते हैं इतने छोटे होते हैं कि हम कलपना भी नहीं कर सकते हैं पदार्थ के कड़ों के बारे में पदार्थ के कड़ों के अभी लाग चड़े गोड़ तो सबसे पहले बात करते हैं पदार्थों के कड़ों के बीच रिक्त इस्थान होता है। इतनी सी लाइन समझाने के लिए देख रहे हैं आप लोग पूरा प्रेव करके बताए गया है। क्रिया कलाब 1.4 जल से भरे दो गिलास या दो बीकर लें पहले बीकर के एक उसरे पर सावधानी से एक बून लाल नीली स्याही डाल दें और दूसरे में सहट डाल दें। इनको अपने गार में या कच्चा के कौने में रखते हैं अपने पेक्षण को नोड करें। स्याही की बून डालने की तुरंद बात क्या होता है। स्याही के रंग पूरे जल में एक समान रुप से फैलने में कितने दिन या घंटे लगते हैं। क्रिया कलाब 1.5 एक गलास गरम पानी से और दूसरे ठंटे पानी से भरे गलास में कौपर सलफीट यानी की पोटेसियम पर मेंगिने कई किस्टल डालें और एक और रख दें। हिलाये नहीं। किस्टल को सतय पर बैठ ने दें। गिलास में ठोस्ट के टल की ठीक उपर क्या दिखाई देता है, समय बीदने पर क्या होता है, इस से ठोस और द्रब के कड़ों के बारे में क्या पता चलता है, क्या तामान के साथ मिसरेत होने कदर बदलती है, क्यों उकर से, उपिप तीनों क्रिया कलापों, जो आपने एक दस से हमने मिले कि निसकर्स निकाल सकते हैं, पदार्त के कड़ नेंतर गती सील होते हैं, अर्थात उनमें गते जूर्जा होती है, इन तेनों क्रिया कलापों का समझाने का यानि की बताने का मतलब सीधा सा इतना है, कि पदार्तों के कड़ की गती बता रहा है, कि ये नेंतर ग कड़ों की गती जूर्जा भी बढ़ जाती है याद रखना तामार बढ़ने से कड़ों की गती जूर्जा पर क्या प्रवाँ पड़ता है बढ़ जाती है उपयुक्त तीनों किरिया कलापों में हम ने देखा कि पदातों की कड़ अपने आप ही एक दूसरे के साथ अंता मिस् दो विभेन ने पदार्थों के कड़ों का सुता मिलना ही विषरंड कहलाता है हमें यह भी बता चलता है कि गरम कन्ने पर जिर्षरंड तेज हो जाता है ऐसा क्यों होता है? आंकिर ऐसा होता क्यों है? तो पदार्थ की कड़ एक दूसरे को आकर सित करते हैं क्रिया के लाप एक दसमलोग छे को दिखते हैं इस खेल को एक मैदान में केलें आंगे बताए गए धंग से चाल समुव बनाएकर मानो सिंखला बनाए पहले समुव में इद मीस में नर्थकों की तरह एक दूसरे को पीछे से कसकर पकड़ लें दूसरे समुव में एक दूसरे का हाथ पकड़ कर मानो सिंखला बना लें तीसरे समुव में किबल उंगली के सिर से चूकर एक सिंखला बना लें अब 14 समूह उप्युक्त बढ़े तीनों मारों सिंखलाओं को तोड़कर छोटे समूहों में बाटने का प्रियास करें किस समूह को तोड़ना आसान है और क्यों यदि हम पितेक पृद्ध्यार्ती को पदार्त का ही कड़ माने तो किस समूह में कड़ों ने एक दूसरे को सबसे अधिक बल से पकड़ रखा फिर देखिए किरिया कलाब 1.7 एक लोही की कील एक चौप का टुकड़ा और एक रवर्बेंड लें इस पर हतोड़ी मार कर काट कर या फिर खीत कर उसे भंगरों करने का प्रियास करें इन तीनों में किसे कड़ अधिक बल से एक दूसरे से जो रेख लें किरिया कलाब 1.8 एक थाली में जल लेकर उसे उंगली से काटने का प्रियास करें क्या जल की सतय करती है? जल की सतय ना करतने का कारण क्या आयकि उपिक्त जो आप लोगों ने तीनों क्रिया कलाब देखें एक क्रिया कलाब हमें बताते हैं कि पदार्थ की कड़ों की वीच एक बल काय करता है या बल कड़ों का एक साथ रखता है कड़ों को एक आकरशन बल का समर्थ पितिक पदार्थ में अलग होता है यह आपकी questions दिये गए हैं, देख सकते हैं, आप लोग ने, ठीक है, अब चलते हैं पदार्थों की अवस्था की ओर, अपने आसपास की पदार्थों को ध्यान से देखें, एक इतने फिकार की होते हैं, हम पाते हैं कि पदार्थ अपने तेन रूप में होते हैं, जिनमें आप से पहरी बात करते हैं, ठो सबस्ता, किरिया कलाब 1.9, नेमलिकित बस्तुमों को एकत्तित करें, पैन किताब सुईगी लखडी की छट, मैं बार-बार बोल ला हूँ कि आपको इन्हें पढ़ना हैं, निकल जाना हैं, आपको प्रेयोक साला में नहीं जाना हैं, नहीं किरिय अकलाब करते बैठ जाना हैं, ठीक हैं, बस अच्छे सी दिमाग से पढ़ें और निकल जाना हैं, इन बस्तुमों के चारों और पैंसिल गुमा कर इनके आकार का रिका चित बनाएं, क्या इन सभी का निश्चित आकार इसवस्ट सीमा हैं, तथा इस्तिरायतन हैं, इन पर हत तोड़ी मारने और खींचने अगिरने से क्या होता है, क्या इनका एक दूसरे में विश्णन संभव हैं, बल लगार कर इनको संपीडित करने का प्रियास करें, क्या इनका संपीडन होता हैं, ओपयुक्त सभी ही उधारन ठोस्त के हैं, हम देख सकते हैं कि इन सभी का एक नि आकार नहीं बदल सकता है, इसलिए देड होते हैं, निमलिखत पर विचार कर सकते हैं तो रबर बेंड को क्या माना जा है, क्या खीच कर इसका आकार बदला जा सकता है, क्या एक ठोस हैं, नहीं, बेवेन आकार के बर्तनों में रखने पर चीनी और नमक उनी बर्तनों के आकार ले लेते हैं, क्या ये ठोस हैं ये, इसपंज क्या है, ये ठोस है लेकिन फिर भी इसका संपीडन सम्भव है, ये सब ही ठोस ही हैं क्योंकि भाहे बल लगाने जाने पर रवर्ड-बेंड का आकार बदलता है और बल हटा लेने पर पुना मूर आकार में आ जाता है अत्यदिक बल लगाने पर यह तूट जाता है रवर्ड बैंड तूट जाता है तो यह क्या हो गया ठोस चाए हम सरकरा या नमक को अपने हाथ में ले या किसी पिलेट या जाहा हमें रखें इनके किष्टलों के आकार न जिस्ते इसका संभीना संभाव होता है फर आपकी द्रव अवस्ता क्रिया किलाब एक दसमलाव दस को देखिए निमली क्रिव बस्तूओं को इकत्तित करें जल खान अबाकाने का तेल दूद चूस से तलबी विवे नाकार के बरतन प्रियोक साला के एक मापक सिलेंडर की सा विवे ने बरतनों में घ्रम साल 1965 की डालें क्या प्रते इक बार आयतन एक समार रहता है क्या दरथ का का अकार एक समार रहता है द्रव को इस लेकिन आयतन निश्क्शिद होताहिंك क्या बता रहा है, जो हमारा दर्व है, इसका आकार नहीं है, लेकिन आयतन इसका निश्चित है, जिस बरतन में इन्हें रखा जाए, तो ये उसी का आकार ले लेते हैं, दर्व में बहा होता है, इनका आकार बदलता है, इसलिए दर्व नहीं, लेकिन तरल होते हैं, ठोस में क समझोर बातावड की गेस विशरित होकर जल में गुल जाती है एक गेस विशरित का ओक्सीजन एबं कारण डाय उकसाइड जली ये जन्तुओं और पोधों के लिए अनिवार होती है सभी जीवदारी अपने जीवन निर्वाय के लिए स्वास लेते हैं जली ये जन्तुओं जल में गुली ओक्सीजन के कारण स्वास लेते हैं इस तरह से हम इस निसकर्श पर पहुंचते हैं कि द्रब में ठोस द्रब और गयस तीनों का विसरन समभूद है ठोसों की अप्यक्षाद दुरवों में विशरन की दर्थ अधेक होती है. ऐसा इसलिए हैं क्योंकि द्रभ अवस्था में पदार्तों के कड़ सुतनत रूप से गती करती हैं और ठोस की अप्यक्षा दर्ड के द्रब के कड़ों में रिख्तिस्थान भी आपको अधिक देखने को मिलता है। अब है आपकी गैसी अवस्ता। आपने कभी उस गुबबारे वाले पर ध्यान दिया है। जो गैस के एक ही सिलेंडर से बहुत सारी गुबबारों में हवा भलता है। उससे पता लगा है कि एक सिलेंडर से हुए कितने गुबबारे भलता है। उससे पूछे कि सिलेंडर में कौन-कौन सी गैस होती है। आपको यह नहीं करना है। ना यह करते बैठ जाना वालू चलागी दो चाल साल इसी में बीद रहे आपके इस तरह कि क्रिया कलाब करते हुए आपको पढ़ना है निकल जाने है क्रिया कलाब एक दसमलोग गया रहे हैं 100 ml की तीन स्रेंज ने उनके से स्रेंज को रवर के कॉर्ख से बंद कर दें जैसा कि चित एक दसमलोग चार में तिखाए गया है इस तरह से सजणे के पिश्टन को हटा लें पहले सेमें हावा रहने दूसरी में जल और तीसरी में चौक करें टुगड़े भगो लें से सबार को भापस सिरेंज में लगाए और से पिश्टन की गतिलिता आशान करने के लिए उस पर थोड़ा व्यास 5000 लिए आप प्रिष्टन को सेरेन में डाल कर संपीरित करने की कौसिस करें देखिए इस तरह से यह आपकी गैस वरी हुई है आपने देखा होगा एक जब डॉक्टर इंजेक्शन लगाता है आपको तो उसमें वो वाई हुई यानि कि जो हवा रहती है गेस रहती है उसे निकाल देता है आपने अक्सर देखा होगा देखिए यही हवा इस रवड के खौट को फुला देगी मतलब हटाएगी आपने क्या देखा है किस इस्ति में पेश्टर नासीनी से अंदर चला गया है आपने पेट्टर से आपने क्या आनमा लगा है हमने देखा कि ठोसां और द्रवों की तॉल्ला में गैसों की संपीड काफी अधिक होती है हमारे घरों में खाने बनाने में उपयोग की जाने वाली द्रवी के पेटोलियम गैस यानि की LPG या फिर आस्पतालों में दिये जाने वाले आक्सीजन सिलेंडर में संपीडित गैस होती है आज कल बाहनों भी इंदन के रूम में संपीडित प्राक्ति गैस यानि की CED का उपयोग होता है संपीडिता काफी अधिक होने की कारण गैस अत्य देख आयतन को एक कम आयतन वाले सेलेंडर में संपीडित किया जा सकता है एवन आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक दे जा जा सकता है हमारी नाग तक पहुंचने वाली गंद से बिना रसोई में प्रवेश किये ही हम जान सकते हैं कि क्या पकाया जा रहा है एक गंद हम तक कैसे पहुंचती आके खाने की गंद की कड़ बायूं में मिल जाते हैं और रसोई से पहल कर हम तक पहुंच जाते हैं यह गंद की कड़ और दूर भी जा सकते हैं कि पके हुए ग स्टेज गति और अत्यारे की रिक्त इस्थानों की कारण गैसमें में बिसं बहुत है कि浩िते बहुत से बहुत है ये आपके तीन चित देख रहे है हुं supreme दिसमणाप 5 में आपके तीन चित त अबीसी दीख A, B, C, पदार्थों की तीनो अवस्थाओं की कड़ों का योजनमद्द आवर्तित चित्र में, तीनो अवस्थाओं में कड़ों की गती को देखा जा सकता है, उनकी तुल्लां की जा सकती है, यह आपका ठोस्की हो गई, द्रब और गैस, गैसी अवस्थाओं में कड़ों की गती अनिमित और अथदिती बूती, इस अनिमित गती के कारण एक कड़ आपस में एवं बरतन की दिवारों के टकराते हैं, वो बरतन की दिवार पर गैस कड़ों द्वारों पिती एकाई, छेत पर लगे बल का के कारण गैस का दबाव बनत यह आपको questions दिये गए है नदिग लेना अब बात करते हैं क्या पदार्त अपनी अवस्थाओं वो बदल सकते हैं अपने हैं अपने पेखचंड से हम जानते हैं कि जल पदार्तों पदार्त की तीन वस्थाओं में रह सकता हैं यानि कि जो आपका जल इस या आपका बरब देखा होगा आपने द्रम में आपने जल देखा होगा और गेस में आपने जलवास देखा होगा जिस जो बादलों में रहता है आप देखते हैं नीचे से जलवास के रूम में उठकर बादल बन दें तो द्रम में क्या है ठोस में बरब द्रम में जल और गेस में जलवा अवस्था प्रिवत्तन के दौरान प्रिवत्तन के अंदर क्या होता है। अवस्था के प्रिवत्तन से प्रिवत्तन के कड़ों पर क्या प्रिवाह उड़ता है। क्या हमें पिश्णों का उत्तर नहीं हो जिना चाहिए। तामान प्रिवत्तन का प्रिवाह। किरीया के लाब 1.12 एक वीकर में 150 ग्राम बरब कर टुकड़ा लेगा , चित 1.6 कि अनुसार इसमें प्रयोग साला इसमें प्रयोग साला में फ्रयोग धर्मामीटर को इस्पेकाल लटका देगा कि धर्मामीटर कह बरब को छूराओ इस तरह से दीमी कांच पर वीकर को गरम करना स्तुरू कर दें, जब बरब पगलने लगे तो तामान नोट कर लें जब संपूर बरब जल में परिवर्थित हो जाए तो पुनाह तामान नोट करें ठोस में ठोस से दिरब अवस्था में होने वाली परिवर्थर में पिक्चर के को नोट कर लें अभीकर में एक कांच की चड़ डालें और हिलाते हो एक गरम करें जब तक जल उबनने लागें ठोस के तामान को बढ़ाने पर उसकी कड़ों की गतिज उजा बढ़ जाती है गत्य जूर्जा में बिट्धी होने के कारण कड़ अधिक तेजी से कंपन करने लगते हैं उसमा के द्वारा पिदत की गई उजा कड़ों की बीच के आकरशनबल को पार कर लिती है इस कारण कड़ अपने नियत स्थान को छोड़कर अधिक सुतंत होकर गति करने लगते हैं दे खष्था यसी आती है जब टोस पीघलकर दिर्व में परिवर्श्तित हो जाते हैं जिस जिस नियुनुतनत्म तान्य पर ठोस पीघलकर दिर्व बन जाता है वह इसका गल्लान के कहते है इस सब्द को पगड़िये जिस नियुनतम ताप पर कोई ठोस पदार्थ पिघल का द्रब बन जाता है उसे इसका गल्लांग यानि गल्ला कहते हैं ठीक है गल्लांग किसी ठोस का गल्लांग उसके कड़ों के बीच के आकरशन बढ़के समर्द को दरसाता है इस चित को आप देखी रहे होंगे लोही का स्टेंड हो गया थर्मा बीतर हो गया आयो काश की छड़ ओगी ली कर ओगया बरब का टुकड़ा इसमें देख रहे होंगे ये बंणर है गरब करने की गरब का जल में बदलना और चल से जल बाश में बदलने की बिट और बताई ऑगरवका गल्लांग आपका 273 दसम लो 15 केल्विन होता है गल्ले की पिक्रिया यानि ठोस से द्रवावस्था में परिवर्थन को सलगन भी कहते हैं किसी ठोस के गल्ले की पिक्रिया में तामान समा रहता है ऐसे में उस्तिमिय और जाती है यहां कुछ नोट दिया गया है यह से देखिए तामान की अंतराष्टी है मात्रा केल्विन के है 0 डिग्री सेल्सियस बराबर 273 दसमलो 15 केल्विन यानि की 0 डिग्री सेल्सियस बराबर कितना होता है 273 दसमलो 15 केल्विन सो विधा के लिए हम दसमलो का फूरांग बनाकर जिरो दिग्री सेल्चियस बरावर 273 ही मांते हैं, Kelvin. ताभ मान की Mark Kelvin Cels, Cels, में बदलने के लिए, दी अओगे ताभ मान से 233 घटाना चागेTalk और Celsius Сेल्चियस के केल्वीन में बदलने के लिए, दी होगे ताभ मान में आप लोग 273 जोर देना चाहिए, इस तरह से आपनों Kelvin को तामान को सेल्सियस में बदल सकते हैं, सेल्सियस को Kelvin, ठीक है? गल्ले के प्रियोप की पिक्रिया के दौरान आपने ध्यान दिया हुआ कि गल्लान पर पहुँचने के बाद जब तक संपूर बरप पिगल नहीं जाती है, तामान नहीं बदलता है। इस उसमें ये उर्जा कुबरा का उसे सिकल लेती है, माना जाता है कि ये अभीकर में ली गई सामगरी में चुपी रहती है, जिसे हम लोग गुप्त उर्जा कहते हैं, क्या कहते हैं? गुप्त उर्जा. यहां गुप्त का अभीकर चुपी हुई से, बाइमंडली ये दाप का, दाप पर एक किलो ग्राम ठोस को उसके गल्लान पर द्रब में बदलने के लिए, जितनी उसमें उर्जा की आवसकता पड़ती है, उसे सल्गन की पिसुप्त उर्जा कहते हैं. बाइमंडली ये दाप पर एक किलो ग्राम ठोस को उसके गल्लान पर द्रब में बदलने के लिए, जितनी उसमें उर्जा की आवसकता पड़ती है, उसे क्या कहते हैं, सल्गन की संगलन की पिसुप्त उसमा, अर्था जीरो डिग्री सेल्शियत, यानि की दो सो तेहतर कहली ह कड़ों की उसमा उर्जा, उसी तामान पर बरट की कड़ों की उर्जा से अधिक होती है, जब हम जल में उसमिय उर्जा देते हैं, तो कड़ अधिक तेजी से गती करते हैं, एक निश्चे तामान पर पहुँचकर कड़ों में इतनी उर्जा आ जाती है, कि वे परस पर आकर जिस ताम्मान पर आपका द्रव में बदलता है उसे उसका गल्लान कहते थे और यहां क्या बुल रहा है वायमन लिए आप पर होई ताम्मान जिस पर द्रव बदने लगता है उसे हम लोग कुथनान कहते हैं कोतनाल समर्ष्टी गोड है द्रफ के सभी कड़ों को इतनी और जा मिल जाती है कि भी बास्ट में बदल जाते हैं जल के लिए इतामा 273 केल्विन यानि कि 100 डिग्री सेल्सियस बर बराबर 273 फिलस 100 यानि कि 273 केल्विन होता है आप को बताया था नहीं कि अगर आपको सेल्सि इसमें बदल आएं तो 273 घटा देना है ठीक है क्या आप बास्पी करण की गुपत उस्समा को परिवासित कर सकते हैं इसी इसे उसी तरह परिवासित कीजिए जैसिके हमने सल्गन की पिस्वत उर्जा को परिवासित किया 233 केल्विन तामान पर भाप अर्थ अर्थाज बा की भाप के कड़ों में बास्पी करण की गुपत उस्समा की रूम में अत्रिक्त उस्समा अवसोसित कर ली जाती है ठोस अवस्था द्रव अवस्था यसी अवस्था उस्मा सी तल्दा आता हम कहे सकते हैं कि तामान पदल कर हम पदारत को एक अवस्था से दूसरी अवस्था में बदल सकते हैं हमने सीखा कि गरम करने पर पदारत की अवस्था बदल जाती हैं गरम होने पर एक ठोस से द्रव द्रव से गैस बन जाती हैं लेकिन कुछ ऐसे पदा थे हैं जो दिर्व अवस्था में परिवर्थित हुए बिना ठोस अवस्था से सिधे गैस में और बादपस ठोस में बदर जाते हैं किरिया किलाब एक दसमलो तेरे थोड़ा सा कपूर या फिर अमोनियम किलोराइड ले सकते हैं इसे चून करके चीनी की प्याली में डाल सकते हैं एक कीप को उल्टा करके इस प्याली के ऊपर रखें इस कीप के एक सिरे पर रोई का एक टुकड़ा रख दब चितंत एक दसमलो किदे इस तरह से बास्प बना अमोनियम के लुड़ाई रुवी का टुकड़ा उल्टा रखा हुआ कि ठोस बना अमोनियम के लुड़ाई चीनी मिट्टी की प्याली होगी है और ये जलानें के लिए से गरम करने के लिए बढ़ना अब दीरे दीरे गरम करें और ध्यान से देखें ओपयोग किरिया कलाब से आप क्या निश्करस निकाल सकते हैं दर्व अवस्था में परिवर्थत हुए बिना ठोस अवस्था में से सीधे गैस में बदलने की पिक्रिया को उर्दु पातन कहते हैं द्रव अवस्था में परिवर्थत हुए बिना ठोस अवस्था से सीधे गैस में परिवर्थन होने की पिक्रिया को उर्द पातन कहते हैं यानि कि जो आपका ठोस है ये दिर्व मन ना बदलके सीधा बास्पन में बदल जाए गैस में बदल जाए उस पिक्रिया को क्या कहते है उर्ध पातन और गैस से सीधे अगर ठोस में बदल जाए यानि कि उसमें दिर्व की कोई विवस्ता ना हो तो उसे आप लोग निच्छे अंतर होने के कारण पदार्तों की विविन अवस्थाएं में अंतर होता है। किसी सिलेंडर में भरी गेस पर दबाओ, लगाने एवं सब्वीणन करने पर क्या होगा। क्या इसके कड़ों के वीच की रूरी कम हो जाएगी। क्या आपको लगता है कि धाब घटाने या घटाने से पदार्त के अवस्था वे परिवतन हो सकता है। दाब बढाने पर पदार्त की कड़ों को समीप लाया जा सकता है। पिश्टन सिलेंडर इस तरह से दाब बढ़ाने पर आप लोग कड़ों को समीत ला सकते हैं यहां अधिक कम हैं देखिये ते देखिये आयतन कम होगा वहां दाब जादा लगी दा और आयतन जादा होगा तो वहां दाप कम लगिए कि हम लोग सांस लेने में यही पिक्रिया फोल करते हैं सबंझ रहे हैं जब हमारे अंदर आयतन खाली होता है तब हमा अंदर जाते और जब आयतन कम होता है बाहर निकलती है कि दाब बढ़ने और तामान घटने से द्रव में बदल सकती है कि आपने ठोस CO2 के बारे में सुना है इससे उच्छे दाब पर संगीत किया जाता है जब बाई मंडल यह दाब कमाप एक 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 मॉस्पियर ATM हो तो ठोस CO2 Crüll द्रव अवस्थाये बेना सीधे गयस में तरिव हो जाती है कि खारण की अरष सब्दार्व और के दवारां टैह होती है तीनों वस्थाओं में पतार्दों का रूप आंतरन देखि़ेिए यह धोस होगया द्रव गयस दाब और होगे गैस से सीधा ठोस में बदलना नेच्चे पड़, ठोस से सीधा गैस में बदलना उर्धपातन, दरब का सीधे गैस में बदलना बासपीकर, और गैस का सीधे दरब में बदलना संधनन, और दरब का सीधा ठोस में बदलना जमना, और ठोस का जन में बदलना, ठोस का द्रव में बदलना सलगन, इसे आप लोग इस तरह से लग सकते हैं, संगनन आपने बर्सा देखिएं, तो बरप को ले लीजिए आप लोग यहां ठोस को, बरप गैस में बदलती है यानि कि बास्प में, तो इसे आप लोग उर्थ पातन कहते हैं, और गैस आपने अगर द्रव में ना बदलकर सीडी बरसा में बरप गरें डारेट समझ रहें आप लोग तो इसे आप लोग फोस कहते हैं तीन वस्था इसमें देखी जा सकते हैं यह आपके क्विश्चन से ने भी देख सकते हैं बास्पी करन पदार्थों पदार्थ की अवस्था बदलने के लिए क्या सादेव उसमा देना या दाब बदलने अवस्थ सके क्या आपने देनेक जीवन से आप ऐसा कोई उधारन दे सकते हैं जिसमें बिना कुथ नावंग पर पहुंचे हुए क्या कोई द्रब बास को अवस्त में बदल सकता हैं जल को खुला छोड़ दो छोड़ देने पर यह धीरे धीरे बास में परिवर्टित हो जाता है एट्मॉसफेर जैसी यह दाप के मावबन का मात रखे दाप का ऐसा ही मातर के पासकल है एक एट्याइम बराबर वन इंटू जीरो वन इन्टू सोरी वन दसमलो जीरो बन इन्टू दस की पावर यानि की तैन की पावर फएद पासकल बायुमंडल में बायू का दाप समूव क इसे सामान दाप कहा जाता है गीले कपड़े सूख जाते हैं आप लेवगे ने देखा हुआ इन दोनों अवधार्णों में जल का क्या हुआ है क्या हम जानते हैं कि पदार्थों के कड़ हमेशा गतीतील होते हैं कभी रोकते नहीं है एक निश्चे तामान पर गैस दरब या फिर ठोस के कड़ों वे विविन मात्तरा में गते जूर जा होती हैं कि दरब में सताय पर इस्तित कड़ों के कुछ अंसों में इतनी गते जूर जा होती है कि वे दूसरे कड़ों के लिए आकरशन बल से मुक्त हो जाते हैं कुथनांग से कम तामान पर दरब के बास्त में परिवर्दित होने की स्पिक्त करिया को बास्पिकरन कहते हैं जल कपड़े सुकाने की पिक्तिरिया में जो होता है वहीं बता रहा है वास्पिकरन को प्रिभावित करने बाली कार्कुम की बात करें तो एक किरिया कलाव के माद्यम से इसे समझें एकड़े समीनों 14 की दियाकलाव एक पर अरक रखनाली में पांच एमल जल लें और इसे खिड़की के पाश या पंकय की निच्छी रहतें खुली रखी चीनी मिट्टी की प्याली में 5 ml जल रख कर उसे किड़की के पास या पंके की नीचे रख दें खुली चीनी मिट्टी की प्याली में 5 ml जल रख कर उसे अपनी कच्छा के किसी अलवारी के अंदर बंद करके रख दें कमरे का तामा नोट करें इन सबी परिष्टितियों में बास्पीकर्ण में लगें, समय या देन को भी नोट कर लें बारिज के दिन भी इन किरिया कलाफों को करके अपने पेक्षण रह लेखें बास्पीकर्ण के निमलिकित तत्थों के बारे में आप क्या नुमान लगा सकते हैं? आपने द्यान दिया हुगा कि बास्पीकर्ण की दर निमलिकित के सासstorm बढ़ने पर अब हम जानते हैं कि बास्पीकर्ण के दर भी बढ़ जाती हैि , जैसे कपड़े tv Go हमें उन्हें ठेलेते हैं यानी कि सतय जैसे नहीं देखा होगा है Veual तो मुझे लगता है कि आप समझ जाएंगे कि च्छत वाधा पानी जल्दी बास्पु में परिबर्तित हो जाएगा लोटा वाला टाइम में कि तामार में बढ़ने पर अधिक कड़ों को परियाप्त गतित हो जाते हैं जिससे भी पर बास्पी कि हो जाते हैं आदिता में कमी वाईव में बिदमान जल्द बास्प की मात्रा को आदिता कहते हैं किसी निष्चेत आमान पर हमारे आसपास की वाईव में एक निष्चेत मात्रा में ही जल्द बास्प होता है जब बायू में जल कड़ों की मात्रा पहले से ही अधेको तो बस भी चन की तर गट जाती है ये आपके बरसात के मौसम में आप लोग देखते हैं कपड़े नहीं सुखते हैं और तामवान याने की गर्मियों के मौसम में देखते हैं तो तामवान आपने देखा हुआ है यहा बायू की गती में बिती है हम जाते हैं कि तेज बायू में कपड़े जल्दी सूख जाते हैं वायू के तेज होने के जलवास्प के कड़ बायू के साथ उड़ जाते हैं जैसे आसपास के जलवास्प की मात्रा हट जाती है कभी कभी हम लोग जब बादल होते हैं तो हम अंदर वास्पी कंड होता रहता है वास्पी कंड के दौरान कम हुई उर्जा को पुना प्राप करने के लिए द्रब के कड अपने आसपास से उर्जा अवसोसित कर लेते हैं इस तरह आसपास से उर्जा के अवसोसित होने के कारण सीतलता हो जाती है जब आप ऐसी टॉन या फिर नापूनों की पॉलिस त्काने वाले द्रव को अपनी हतेली पर गिराते हैं तो क्या होता है? उसके कड़ आपकी हतेली या उसके आसपास से उल्जाप्राक कर लेते हैं और बासपी कर्ण हो जाते हैं, बासपी केड़ हो जाते हैं जिससे हतेली पर सीतलता वहसूस होती है, तेज धूप बाले, गरम दिन के बाद लोग अपनी छत या फिर खुले स्थान पर जल चिटकते हैं, क्या जल के बासपीकन की गुपतूर उसमा गरम सतय को सीतल बनाती है, क्या आप बासपीकन के कारण सीतल होने के उधारन दे सकते ह जैसे गरमियों में हम सूती कपड़े क्यों पहनना पसंद करते हैं, सारे रिक पिक्रिया के कारण गरमियों में जादा पसीन आता है, जैसे हम सीतलता मिलती हैं जैसा कि हम जानते हैं कि बासपीकन के दौरान दरब की सतय किकड़ हमारे सरीर या आसपास से उल्जा प्राक्त करने करके बासप्र में बदल जाते हैं कि बात्पीकंट की पिसुखत ऊढ़िया के वराबबर उसमी ऊढ़िया हमारे शरीर से अउसोसित हो जाते हैं जिसे शरीर सीतल हो जाता है चूकि सूती कपड़े मैं जल का अउथोसंड अधिक होता है इसलिए हमारा पसीना चीन आख अऊसोसित होकर वाई मंदल्न है में असानी से आफेक बास पीक्ट हो जाती है, इसलिए हम सफेद कपड करेंदा करना पसंद करते ही सूती है। बर्फील जल से भरे ग्लास की, सतन पर जलगा प्र Virinu कियू नजर आती है। किसी ब almighty बरतर मैं हम बार फीला जल लगती हैं, जल्दी बर्तन की बाहरी सत्व पर हमें जलगी बूने नजर आने लगते हैं अबसे जल वाख्क क्यों हो जा एधन्डी पानी की संपर्वत में आकर कम हो जाती है जो हमें जलगी बूनों के पर रूम में नज़र आता है ये Question से देवा है आपके लिए लगा लेन यहां आपका कुछ पॉइंट दिये गया है इने देख लिए जिए अब बिग्यानिक पदार्त की पाँच अवस्थाओं की चल्चा कर रहे हैं बॉस आइश्टाइन, कंडन शेट, ठोस दरब, गैस और पलाजमा की बात करते हैं आइश्टाइन, शाहबेन जो आपकी ठोस दरब और गैस चौतरी कौन सी इसमें पलाजमा पलाजमा इस सबस्था में कड़ अत्यदिक उजावाली और अधिक उत्तिजित होते हैं एकड़ आइश्टाइन के गैस के रूम में होते हैं फिलोर, शेंट, ट्यूब और नियोन बलब में पलाजमा होता है नियोन बलब के अंदर नियोन गैस और फिलोर, शेंट, ट्यूब के अंदर हीलियम या कोईपिल अन्य गैस होती है वित्रू थूर या प्रिभावित होने पर या गैस आयनी के त्यानी आविसित हो जाती है आविसित होने से ट्यू या बलब के अंदर चंकीला पिलाजमा त्यार होता है गैस के सोभाव के अनुसार इस पिलाजमा में एक बिसेस रंग की चमक होती है पिलाजमा की कारण ही सूर और तारों में भी चमक होती है। उच्छतामा की कारण ही तारों में पिलाजमा बनता है आपका। बॉस आईश्टाइन कंडन सेंट शेर। सन 1920 में बारतिय बहुतिक विज्ञानिक सत्यंदर नाजबोस ने भारत की पदार्ट की पांचवी अवस्था के लिए कुछ गड़नाय की थी। उन गड़नाओं के आदार पर अलवर्ट आईश्टाइन ने पदार्ट की एक नई अवस्था की भविस्मारी की जिसे बॉस आईश्टाइन कंडन स्रेट यानि की बी इसी कहा गया। सन 2001 में अमेरिका की एरिक एक कॉर्णेल उल्ग गेंग केटरली और काल इबे वीमेन को बॉस आईश्टीन की अवस्था प्राप करने के लिए बहुत तिक में बहुत की में नॉबल पुरस्काल से सम्मानित किया गया सामान वायू के गनत की एक लाख भी भाग जितने कम गनत बाली केस को बहुत ही कम ताबमार पर ठंडा करने से बी इसी त्यार होता है इस साइट पर जाकर आप लोग देश सकते हैं और इसके बारे में जानकारी है यह आपकी एसन बॉस सहाव है आप अपने आके और यह है अलवर्ट आइस्टाइन सहाव है आपने क्या सीखा है सद्याय में यह अच्छा है कि इस विज्ञान में हर विज्ञान में आपका नीचे निसकर्ट दिया जाता है लाश्ट में क्लास में तो आपने क्या क्या सीख लिया है द्रब सूप्छम कड़ों से मिलकर बना होता है हमारे आसपास द्रब तीन अवस्थाओं में बिदमाने ठोस, द्रब, गैस ठोस के कड़ों में आकरशन बल सबसे अधिक होता है गैस के कड़ों में सबसे कम होता है दर्व के कड़ों में इन दोनों के मत्थ वर्थी उता है अगर आप से पोंचे किया कर्षमलU, सबसे अधिक किसमे होता है फोस में सबसे कम गैस में फोस के कड़ों में फोसों को नेट करने वाले कड़ों की वीच का रिट्तिस्थान और गते चूर जा नियूनतम गैसों के लिए अधिक तम किन्तु द्रवों के लिए मद्धवर्थी होती है, थोसों के लिए उनके कड़ों की विवस्था अधिदिक किरमित होती है, द्रवों में कड़ों की परते एक दूसरे परते से फिसल बतिसकलित हो सकती है, गैसों में को दिर्म में परिवर्थीत हुए बिनार इस सीथे गैसी अवस्था में आजाते हैं कोटनाग की समश्टी परिगठना जिसमें समश्टी के कर्ट दिर्व अवस्ता से वांस्थ्र dewः परिवर्थित हो जाते हैं बास्पीकान की एक सताय की परिगटना है सताय के कड़ पर्याप्त उजा गिनेट कर उसके बीच के पर इस पर आकरसन बलों को पार कर लेते हैं और दरब को बास्प में अवस्था में परिवर्ति कर देते हैं बास्पीकन की गती नम्लेकित कारण को पर निर्वर करती है जैसे आपकाव सतरी छेतपल, छेतपल जिसमें बायु मंदल की पिती परिद्यागो तावमान आदित्धा और बाईट की गती, बास्पीकन से ठंडा कुछ पन होती है, वासपीकन की गुप्टूजा उस्मा ताप की वै मात्र है जो एक किलो किराम दरप को बाइू मंदल दाब और दरप के कुतनाग पर गयसी अवस्था में परिवतत करने हylे तुँ प्रेयुक होती है सलगन की कुप्टूर्जा कूस्मा कूजा की वह मात्रा है जो एक किलो ग्राम ठोस को बाईमंड लिए दापड ठोस कोस्के सलगन बिंदु पर लाने के लिए प्रयोग की लाते हैं कुछ मापने यो रासियां उनके मात्रक जिनका हम ग्यान होना चाहिए हैं मैं बता रहा हूँ ना कि आप लोग अगर अच्छे से पढ़ते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि आपको समझ में आए क्यूंकि आप देखते हैं बहुत ही साधारन सब्दों ने लिखी गई है रासियां का मात्रक हो गया पिदी जैसे इसका मात्रक केल्विन है इसका पिदी क लंबाई मीटर इसका म है मात्रक केजी इसका संकेत आप देखें बाहर नूटन एन आयतन गनमीटर एम क्यूट गहनत किलो मीटर किलो मीटर के एम की पावर माइनस 3 दा पास्कल पी है इसका पितिक हो गया यह आपके questions दिएगे हैं ने भी देख सकते हैं आपके और याद रखिए आपकी जो PDF वो सभी टेलीगरम पर टाल देगे हैं इसलिए परेशान नहीं होना है वहां से आपको डाउल्लूड करके अब रख लेना है तो चलिए अंगले अध्याय में हम लोग देखेंगे अंग बृच्छ लागत बना है हमारा क्या हमारी आजपास के पतारत सुद्ध क्या है इसके बारे में जाने की विश्तार सरे नमस्क्राथ दोस्ते है तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCERT बुक्स के बारे में तो कक्षा 9B की हम लोग बिज्ञान देख रहे थे तो यह कक्षा 9B की लाच्ट बुक है इसके बाद हम लोग कक्षा 10B की बुक्स देखेंगे तो इसमें एक चर्टर हम लोग कतम कर चुके हैं यह आपका दूतरा चर्टर है इसमें बात करेंगे क्या हमारे आसपास के पतार सुद्ध हैं इसके बारे में हम लोग जानेगी एक बात आप लोग हमेशा याब रखिए अगर आप स्टेट PCS या फिर सिविल सर्विस की तैयारी करें तो समय रहते हुए आप लोग NCEART पढ़ लें क्योंकि इनका कोई दूसरा विकल्प नहीं है आपके पास आप सोचें बिना NCEART पढ़े कुछ उखड़ जाए तो कुछ नहीं उखड़ने वाला है इसलिए बोलाओ समय रहते हुए इसे कवर करने इन सभी बुक्स को कच्छा नौवी से कच्छा बारवी तक की वुक्स जो है आप वो तो सभी को पढ़ना है फिर जाए वो किसी भी बैक्ग्राउंड से आता हूँ लेकिन अगर कच्छा चटवी से पढ़ने वाद तो और बढ़िया रहेगा आपके लिए बहतर हैगा हम कैसे जान सकते हैं कि बाजार से खरीदा वर्दूद घी मक्कन नमक मसाला मिनरल जल या फिर जूस सुद्ध है सुद्ध नमक, सुद्ध गी, सुद्ध दूद रसोई में उपयों की जाने वाली कुछ बस्तू हैं क्या आपने कभी इन खाने वाले पदार्थों के डिब्बों के उपर लेकिज सुद्ध सब्द पर ध्यान दिया है एक साधारण बेक्ती के लिए सुद्ध का अरत हुता है कि पदार्थ में कोई ना, कोई मिलावट ना हो लेकिन विग्यान के लिए ये सभी वस्तू में विभिन पदार्थों के मिश्राने अताह सुद्ध नहीं है उधारण के लिए दूद, जल्व, वसा, फ्रोटीन आदी का विफ्र है जब एक विग्यानी किसी पदार्थ को सुद्ध कहता है तो इसका तातपर है कि उस पदार्थ में मौझूद सभी कर समान रसाइनिक प्रक्रिती के हैं एक सुद्ध पदार्थ एक ही पदार्थ की कड़ों से मिलकर बना होता है सीधा सा कहने का मतलब है आपका कि आपके लिए दूद सुद्ध है गी सुद्ध है की नहीं इसमें मतलब सुद्ध देखते हैं आपकी अच्छी क्वाइल्टी का है या नहीं लेकिन जो विज्ञानिक होते हैं उनके लिए सुद्ध नहीं होता है उनके लिए वही पदार्थ सुद्ध होता है जो एक पदार्थ का एक ही पिकार की कड़ों से बना होता है जब हम अपने चारों ओर देखते हैं तो पाते हैं कि सभी पदार्ट दो या दो से अधिक सुद्ध अव्यवों के मिलने से बने हैं उधारन के लिए समुद्ध का जल्ब खानेज मिट्टी आधी सभी मिस्टरण इसमें पाए जाते हैं आखिर मिस्टरण ये हरवास अपती हुज हो रहा है तो ये आखिर है क्या है मिस्टरण सब मिस्टरण एक या एक से अधिक सुद्ध तत्तों या प्रियावगईकों से मिलकर बना होते हैं हम जानते हैं कि जल्ब में घुले हुए सोडियम किलोडाइड को बासपी करण या फिर आस्वन बिदी द्वारा जल से पिथक किया जा सकता है या कि भी सोडियम किलोडाइड अपने आप में एक सुद्ध पदार्थ है और इसे बहुत इक बिदी के द्वारा इसके रसानिक अवयवों को में बिथर नहीं किया जा सकता है इसी पकार छीनी एक पदार्थ है चूंकि यह है एक ही पकार का सुद्ध अवयवर रखता है इसका एवरिट समान रहता है ये पदार्थ और मिट्टी में एक समान कर नहीं होते हैं सुध्य पदार्थ किसी भी सरोस्ते पराप्त हो सकते हो इसके अविलाक्ष ने कुर्ट एक समान होगे इस पेकार हम कह सकते हैं कि मिस्तरण में एक से अधिक सुध्य पदार्थ होते हैं मिस्तरण में एक सेथिक सुध्यपदार्थ होते हैं तभी वो मिस्तरण में लगता है। समझ में है? मिस्तरण के एगर हम लोग प्रकारों की बात करें यानि की टाइप कितने तरह की होते हैं। अव्यावों की प्रक्तिती के अंसार विभिन्य पिकार की मिस्तरणों का निर्माड होता है। इस तरह मिस्तरण की कई पिकार होते हैं। चलिए से क्रियाकलाप 2.1 के साथ हम लोग समझते हैं। कच्छा को आवासा 10 समूव में बाट है। एक बीकर जिसमें 50 ml जल और एक चमच कॉपर सल्फेट चून को समूव आ को दें। समूव बाट को एक बीकर में 50 ml जल और दो चमच कॉपर सल्फेट चून दें। कॉपर सल्फेट और पोटीसियम पर मेगनेट या फिर साधरहन नवग सोडियम के लोगाई। समूव सा और दा को दें। दोनों को अव्यवों की पिथक पिथक मात्रा दें। अब पिथक पिथक समूव के उन अव्यवों को मिलाकर मिस्रण तेयार करें। उनके रहों और बनावट के आधार पर एक रिपोर्ट तेयार करें। समूव आ और बा को एक मिस्रण पराप्त होता है। जिसकी बनावट समान होती है। इस तरह की मिस्रण को हम समागी मिस्रण या फे बिलियन कहते हैं क्योंकि एक ही तरह की पदार्द में लाए जा रहे हैं इस तरह की मिस्रणों के कुछ अन्योधार ने जल में नमक और जल में चीन दोनों समूव में उसे प्राप्त गोल की रंगों की तुलना करें यह पी दोनों समू के पास कॉपर सलफेट का गोल है, लेकिन उन दोनों गोल की रंगों की तीपिता पिथक पिथक है, यह दिखलाता है कि समांगी मिसरण पिथक पिथक संगठन रख सकते हैं, समू सा और दा ने जो मिसरण पिराप्त किया है, उनके अंस भोतिक दृष्टी स पिथक हैं, इस तरह कि मिसरण की बिसमांगी मिसरण कहते हैं, इस तरह कि मिसरण को क्या कहते हैं, बिसमांगी मिसरण कहते हैं, सोडियम किलोडाइट और लोहे की छीलन, नमक और सलफर और जल और तेल यह सभी बिसमांगी मिसरण की अन उधारन हैं अपकी, फिर बात करते ह आईए पुना कच्छा को चार समूहों में बाणते हैं आवासा पगदा पितेक समूह को नीचे दिये हुए नमूनों में से एक देख समूह आपको कॉपर सलफेट के कुछ किस्टल दें समूह बागो एक चमज कॉपर सलफेट दें समूह सा को चौप का चूण या फिर गयमू का आठा दें समूह दा को दूर या फिर स्याही की कुछ भूनने चात्रों को काच की छड़की साहता से नमूनों को जल में मिलाने को करें क्या कड़ जल में दिखाई देते हैं अब टॉर्च से फिकास की करें को बीकर पर डालें और इसको सामने से दिखें क्या फिकास की करें का मार्ट दिखाई दिता है अब मिसरन को कुछ समय तक सांथ छोड़ दें इस बीच मिसरन चानने वाले ओक करन को तियार कर लें क्या मिस्त्रन इस थर है। उस समय के बाद कर नीचे बैठना शुरू करते हैं, मिस्त्रन को छान लें। क्या छानक पत्त पर कुछ सेश बचा रहें। कच्छा परिव्यामों पर चर्चाज कृण पर किया पर एकमत बनाने का पुयर्ट पनते हैं। समू आ और बा एक बिलेन पाते हैं, समू सा एक निलमन पाता है, समू दा एक कोलाइड बिलेन पाता है, निसे अंदन चानने की पिक्रिया, देखिया, चानक पत्थ होया है, मुडा हुआ चानक पत्थ, चानक पत्थ का संकु इसके बाद चाना हुआ द्रव हो गया, परक्नली कीव में चानक पत्र के साथ सलगन कीव में नित्रा हुआ द्रव और कांच की छड़े मतलब अलग हो भी चानने की बार अब हम बिलेनों निलंबनों कुलाइड कुलाइड बिलेनों के बारे में पड़ेंगे बिलेयन क्या है आके बिलेयन दो या दो से अधिक पदार्थों का समागी मिसरण होता है बिलेयन आप एती दिन बहुत पेकार के बिलेयनों को देखते हैं नेवु जल, सोडा जल, आधी बिलेयन के उधारने प्रया हम एक billion को ऐसी तरल पदार्तों की रूम में बिचार करते हैं, जिसमें ठोस दरव या फिर गैस मेते हो, लेकिन प्रक्रती में ठोस billion मिस सिधातू, गैसी ये billion बायू भी होते हैं. एक billion की कड़ों में समागेता होती हैं, उधारन के लिए निवू जल का स्वात सदेव समान रड़ता है। यह दलता है कि इस बिलेयन में चीनी और नमक की कड़ समान रूप से विद्रिफ होते हैं। किसी बिलेयन को दो भाव में यानि कि बिलायक और बिलेय में बाटा जाता है। बिलेयन का हुए घटक जिनकी मात्रा दूसरे से अधिक होती है। जो दूसरे घटक को बिलेयन में मिलाता है उसे हम लोग बिलायक कहते हैं। यानि कि जिस जो भाव होता है उसे बिले कहते हैं। जिसमें घुलता है वो बिलायक होता है। तैक है? इसे भी देख लिए मिफ्चददाटों के सामांगी मिषयर्ण होते है। जिने बहुते क्रिया दोरा अवब एम्यवों में पिथक नहीं किया जासकता है। लेकिन फिर भी मिस्त धातूं को मिस्तरण माना जाता है क्योंकि यह अपने गटकों के गुणों को दर्साते हैं और पिथक पिथक संगतन रखते हैं उधारन की पीतल जिंग लगबक 30-30 और कौपल लगबक 70-30 का मिस्तरण इसमें देखने को आपको मिलता है इसके उधारन देख लीजिए कुछ चीनी और जल का बिलेन एक तरल गोल में ठोस का उधारन है किसका इसमें चीनी बिले है और जल बिलायक है यानि कम मत्रा में जो है उसे बिले कह देती है और अधिक मात्रा में जो है उसे बिलायक कह देती है इसमें आप लोग देख सकते हैं चीनी कम मत्रा में और जल अधिक मात्रा में रहता है आयोडीन और एलकोहल का बिलेन जिसे टिंक्चर आयोडीन के नाम से भी जानते हैं इसमें आयोडीन बिले है और एलकोहल बिलायक है वातिप्त पे पे जैसे सोडा जल को इत्यादी तरल बिलेन में गेस के रूम में होते हैं इनमें कारवंडाइड-‑ॉक्साइड, गेस विलेज़ और जल विलाइक होता है वायू गेस भी पी-ॉक्ताद्ट ऐघकों, 1, 200 DST characters, 1, 38 Cristoalles dwarchos 28 THCworker and 4. W divisional नाइट्रोजन को हम लोग गेस बिलाइक कहाinação containment और बायू में दूसरी के बहुत कम मात्रा में उकलब्त होती है, इसे बिले कहती है, सीधा सा याद रखना है आपको, जो कम मात्रा में होगी, उसे बिले कहेंगे, और अधिक मात्रा में जिसमें मिल रहा होगा, उसे बिलाय कहेंगे, ठीक है? तुर्य आपके विलेयन के गोड़, विलेयन एक सामांगी मिस्टर्ण है, विलेयन के कड़ ब्यास में एक एनम, दसकी बाव माइनस नाइन मीटर से भी छोटे होते हैं, इसलिए भी आँख से नहीं देखते जा सकते हैं, अपने छोटे याकर के कारण विलेयन के कड़ गुज विलेयन के कड़ों को विलेयन से पितक नहीं किया जा सकता है, विलेयन को सांथ छोड़ देने पर भी विलेय के कड़ नीचे नहीं बैठते हैं, अर्था विलेयन इस्थाई होते हैं, विलेयन की सांधिता की अगर हम लोग बात करें, तो क्रिया कलाब 2.2 में हमने देखा कि रफ़नी तोला चेंए समुख आड़ाओ पास किक पदार्थ कि भिविन आवाओं के रंगों के बिलेन है। हम लोग जानते हैं कि बिलेन में पिखक-पिखक मात्रा में विल विलेपध नस tener n appeal की मात्रा की आधार पर इसी तनू USDA संत्रत घोल कहा ज़ास्कता है। तनू और सांद को लादमक सबने, क्रियाकलाब 2.2 में समू आ द्वारा बिलियन समू बा की तुल्ला में तनू है, अब इससे क्रियाकलाब 2.3 द्वारा समझते हैं हम लोग, दो पितक पितक बीकरों में 50 ml जल लें, एक बीकर में नमक को दूसरे में चीने, अथबा बेरियम क किलोडाई मिलाकर अच्छी तरह मिला लें, जब विले पदार्थ और अधिक ना गुले तब 5 डिकरी सेल्सियस ताप बढ़ाने के लिए बीकर को गरम करें, विले पदार्थ को पुनाहा मिलाना सुरूं करें, क्या किसी दिये गए ताप पर चीनी नमक अथवा बेरियम किल दूसरे सब्दों में लोग कहें, तो दिये गए निश्चित तामान पर यदि बिले पदार्थ नहीं गुलता है, तो उसे संत्रप्त बिलेन कहते हैं, क्या कहते हैं, दिये गए निश्चित तामान पर यदि बिलेन में बिले पदार्थ जो बिले पदार्थ होता है, नहीं गुलता है तो उसे संतिफ्त बिलेयन कहते हैं बिलेपदार्थ वह मात्रा है मात्रा जो इस पताप पर संतिर्प्त बिलेयन में उपस्तित होती है उसकी गुलन सिल्था कहलाती है यदि एक बिलेयन में बिलेपदार्थ की मात्रा संतिप्तिता से कम है तो इसे आसंतिप्त बिलियन का हद जाता है यदि बिलियन में बिले पदार्त की संतिप्तिता संतिप्तितर से कम हो तो इसे हम लोग आसंतिप्त बिलियन कहते हो यदि आप किसी विशिष्ट ताप पर एक संतिप्त बिलियन लें तथा उसे धीरे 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 धंडा करें, तो क्या होगा? उपयुक्त दिये गए किरिया कलाब से हम कह सकते हैं, कि दिये हुए एक निश्चित आपमान पर, पिथक पिथक पदार्थों की विलेयन, छम्ता भिन्न भिन्न होती है. विलाइक की मात्रा, द्रम्मान और अथवा आयतन में घुले हुए विलेयन पदार्थों की मात्रा को विलेयन की सांधता कहते हैं, विलेयन की सांधता को दर्साने की बहुसती विधिया हैं, लेकिन हम यहां सिर्फ तीन विधियों के बारे में चर्चा करेंगें, पहली आपक k a P ren P 30 में तो बेरावर होता है। रिले अपडार का दिरमां अपण ब्रह्यां का आयतन in टीक है। फॉर ब्रह्यां का आयतन आयतन I 아 दीन पितीसद तो भिरविभर कट आयतन IN टॉयां अपॉरा गैंक आयतन का इन टॉसे दूना इंडुस्ग का Cambodian का इन आ जोदा अद्वार्द framework एक बिलेज अद्वार्ट 1,320% ग्रम बिला एक जल में 40gruppe ज़ाधरन Наवक बिले बिले ऑनकी सांटता का परीकलन करें 2 पता vrijमानने मुटारा नमक दिरख़ान TRACI के लिए दिरमान का दिरमान आदए हुता है 300 यहां कितना है 320 ग्राम हम चानतें कि बिले नंका दिरमान बराबर बिले पताँ दिरमान पिला स्का क्तिना हो गया टूटल मिलाकर 306, 8700 की बात करें किसी बिले पतार्थ का दमान और बिलेंस का द्रमान into 100 तो यहा देखा रहा है 40 बिलेंस का द्रमान था और बिलेंस का कितना था 360 into 100 बचल आब jullie की आसे सम्षर के पकारा है ड़ाफ क्या रहे ज़ें अब बात करने हैं निलंबन क्या है आकिब किरिया कलाब 2.2 में समूर साथ के द्वारा पाया गया बिसमांगी गोल जो ठोस द्रम में परीचेपित हो जाता है निलंबन कहनाता है निलंबन एक बिसमांगी मिसर्ण है जिसमें विलेपदार्थ कड़ गुलते नहीं है बलकि निलंबित कड़ आँखों से देखे जा सकते हैं किसे आँखों से देखे जा सकते हैं निलंबन के गुर्धारम की बात करें तो एक विसमांगी मिसरण है एकड़ आँखों से देखे जा सकते हैं एक निलंबित कड़ प्रिकास की करण को फैला देते हैं जिससे उसका मार्च देश्टी गोचर हो जाता है। जब इसे सांग छोड़ देते हैं तब एकर नीचे की और बैठ जाते हैं। अर्था नीलम्मन पाजथा ही होता है। छानन विदी द्वारा इसकड़ों को मिस्तरण से पिथक किया जा सकता है। जब सभी कर नीचे बैठ जाती हैं तो नीलममन समाप्त हो जाता हैं तथा billion में विकास की करण का पडर्कीरण रुख जाता हैं अब देखतें को-ुलाइड़, कुलाइडल billion क्या है आखिछ क्रियकलाप 2.2 में समूदा कि द्वारप्राप्थ मिस्रन को ये फिर collide-a- Erm parleagate carbohydrate क्लाइड के करव करविध्यन में समारूप से पहले होते हैं नीलमन के एपेँ च्रका करव का कार्रिंद होता ह होने के गारण आनों समांगी पितीत होता है लेकिन बासरीछता में rebuilt hersoires जैसे दूद आपकर एक बात आप लोग समझ लीजिए कि जो भी विज्ञान बुक्स हैं अभी तक आपने देखा हुगा इश्ट्री पढ़ते हैं आप पॉलिटी पढ़ते हैं या फिर जियोग्राफी पढ़ते हैं तो बड़ी सरल लगती हैं और मजा आता है में पढ़ने मे लेकिन जो साइन्स की वुक्स हैं हमें बड़ी बोरिंग करती हैं कि कोई अगर आप प्रेयोक साला में बैठकर तो यह आपके लिए बड़ी इंट्रेस्टिंग लगती हैं मजा आता लेकिन इनमें आप लोग पढ़ रहे हैं तो बड़ा बोरिंग होता है लेकिन क्या कर सकत हैं इसका दूसरा कोई मारे पास बिकल्प ही नहीं है तो हमें पढ़ना ज़रूरी है तो किसी भी तरह से आप लोग एड़ेस्ट करिए और पढ़िए कोलाइडल कड़ों के छोटे आकार की कारण हम इसे आँख से नहीं देख पाते हैं लेकिन एक कड़ प्रिकास की करण को आसानी से फैला देते हैं जैसा कि हमने क्रिया क्लाफ 2.2 में देखा था प्रिकास की करण का फैलाना तिंडल प्रभाव कहा जाता है क्या तिंडल प्र बोज की थी एक कमरे में छोटे चित्द की द्वारा जब प्रिकास की करण आती है तब वहां पर हम टिंडल प्रभाव को देखते हैं देखिए इसमें चित्द 2.3 कौपर सलफेट का बिलियन टिंडल प्रभाव नहीं दर साता है यह आपका इसमें है दूद तथा पानी का मसरण टिंडल प्रभाव दर साता है यह कमरे में मौझूद धूल और कारवन के कड़ों की द्वारा प्रिकास की फ्यलने का कारण होता है जब एक घने जंगल के अच्छाजन से सूर की केड़े गजरती है वहाँ हम टिंडल प्रभाव को देख सकते हैं जंगल की कोरे में चोटे-चोटे जल की कड़ होते हैं जो कॉलाइड कड़ों के समान बेवाद करते हैं कॉलाइड्स के समान उधारन देख लिए परिच्चे परिचेपन्ट माध्यम् पिरकार और उधारन द्रव गैस एरोसल इसके उधारने क्वेरा, बादल, क्वहसा परिच्चत्व प्रवस्था है याद रखिए परिचेपन्ट माध्यम् पिरकार है इसके उधारन थोस गैसेस में एरोसल उदारने दुवा सोचालिक बाहन का निथा गैस द्रब फॉम सेविंग क्रीम द्रब द्रब एमल्सन दूद फ्रेस्ट क्रीम थोस द्रब सॉल मेगनेसिया मिल्क कीचट गैस थोस फ्रॉम फॉम रबर स्पंज फ्यूमिस इस सभी उदारने द्रब ठोस जेल जेल के बाद जेल जेली पनीर मत्त हैं ठोस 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 सॉल रंगीन रत्न पत्थर दुदिया कांच इसके उदारने आपको मिलेगी ठीक है अब चलते हैं टिंदन प्रवाव देख रहा हो गई है देखें टिंदन प्रवाव बात करते हैं कॉलाइड के गुर्धरम की यह एक बिस्मांगी मिस्टर्ण है कॉलाइड की कड़ों का अकर इतना छोटा होता है कि यह पिठक रूप से आखों से नहीं देखे जा सकते हैं यह इतने बड़े होते हैं कि प्यकास की करण को फैलाते हैं और उसके मार्क को द्रस बनाते हैं जब इनको सांथ छोड़ दिया जाता है तब एक कड तल पर बैठते हैं अर्थाते इस्था ही होते हैं यह चानन विधी द्वारा में इस तरण से पितक नहीं किया जा सकते हैं किन्तु एक विसेस विधी अप केंद्रीकरण तक्नीक द्वारा इन्हें पितक भी किया जा सकता हैं चानने से इने हम लोग अलग नहीं कर सकते हैं, लेकिन अब केंद्री करण, केंद्री करण तक्नीक द्वारे से अलग किया जा सकता है। कोलाइड बिलेन परीचिप्त प्रवस्था और परीचिपन मात्यम से बनता है। बिलेपदात की तरह का गटक या परीचिप्त करण, जो की कोलाइडल रूम में होता है, उसे परीचिप्त प्रवस्था कहते हैं। तथा हुआ गटक जिसमें परीचिप्त प्रवस्था नीलंबित रहती है, उसे हम लोग परीचिपन मात्यम कहते हैं। कॉलाइडल को परीचिपन मात्यम फोस द्रव याग्यस की अवस्था और परीचिप्त प्रवस्था के इंदुसार बरगी कित किया जा सकता है जो हम लोगों ने चाहिनी टू-कॉइंट बन में कुछ शुधानन दिये गए थी देख लिया है अब बात करते हैं मिसरन की घटकों का पिठक करन अमपर्चो के हैं कि प्रयाब प्राक्तिक पदार्द रसानिक तौर पस होते नहीं होते हैं मिसरन से घटकों को पिठक करने के लिए बिवेन पिकाय की विदियों प्रियोग में लाए जाती है पित्थक करने से मिस्तरण के पिते गटक के बारे में जानकारी पर आप करना और पिरयोग में लाना सुखम होता है सीधा साथ पित्थक करने का यानि की अलग करने का इतना ही इसका उद्देश होता है कि आप जान सकें जैसे आपको पता सकते हैं, पानी में क्या-क्या मिला हुआ है, जी में क्या-क्या है, इस तरह से अलग करके उनके बारे में सब कड़ों के बारे में हम लोग जान सकते हैं, बिसमागी मिस्तरन को साधरन बहुत दिक्रियाद वारा पित्थक किया जा सकता है, जैसे हाथ से चु होगा ग्यमु में से पत्थन निकालते हैं आप लोग आठा में आठा चांते हैं इस तरह से रंग बाले गटक जाई को नीली अत्वा काले रंग की स्याही से पितक किया कर सकते हैं क्रिया क्लाप 2.4 देखिए आधा बीकर जल्ले बीकर के मुख पर वाज ग्लास रखें कुछ पूने स्याही वाज ग्लास पर डालने अब बीकर को गर्म करना शुरू करें हम स्याही को पित्यक्ष रूप से गरम नहीं करना चाहते हैं आप देखेंगे कि वाज ग्लास से बासपीकर्ण हो रहा है बासपीकर्ण होने तक गरम करना जारी रखें जब वाज ग्लास पर पपे छल रही हैट बीकर हो गया वाच गिलास हो गया। स्याही और वासु इस तरह स्याही को अलग कर सकते हैं। अब उत्तरदे हैं। आपके विचार में वाच THIS पड़ किसका वास पी कंड गए है alliances जल का क्या बाच गिलास पर कोई आउसिस बचा है स्याही आप क्या पित्ती पादित करेंगे क्या स्याही एक सुद्ध पदार्थ है या पिर मिस्रण हम पाते हैं कि स्याही जल में रंग का एक मिस्रण है इस तरह से हम बिलायक से बिले पदार्थ को बास्पिकन बिदी द्वारा पि क्रिम टॉन डवल टॉन प्रिकार के दूद्ध पूली पैक में पाते हैं दूद्ध के इन प्रिकारों में भिन भिन मात्रा में वसा होती है क्रिया कलाब 2.5 देखिए आप एक परक्नली में थोड़ी मात्रा में संपून क्रिम योगत दूद लें आप केंधरी एयंड, इसे 2 मिनिट तक केंधर करें, अगर इसकूल में इयंड उपलब दही है तो यह पुरियोग आप घरफर रसोई में फ्रियोग से मत्नी या मिक्सी से भी कर सकते है मतनी वहीं बात की जा रहें, जिससे आप लोग क्रेम निकलते हैं, यानि की गीह निकालते हैं, दही मैं से, यदि नेल्दीक में कोई milk dairy है, तो वहां जाएं और पूचें, वे क्रेम को कैसे दूसरे पितक करते हैं, वे दूसरे पनीर कैसे बनाते हैं, कभी-कभी ध्रम में मौ पितक किया जाते हैं इससे दान के आदार पर हम पर जब इससे तेजी से गुमाया जाता है तो भारी कड़ नीचे बेट जाते हैं और हलकी कड़ ऊपर रह जाते हैं अनुपियो जाज प्रयोग साला में रखत और मूद्ध के जाज में इसका प्रयोग होता है डेरी वर घर में क्रीम से मक्खन निकालने के पिक्रिया में कपड़े दोने की मसीर में भीगे हुए कपनों से जलने चोड़ने के लिए अब बात करते हैं कि दो आगोलन सील द्रवों के मिक्सरन को कैसे पिथक कर सकते हैं आए एक क्रिया कलाब देखते हैं 2.6 आए कीप के प्रयोग से मिट्टी के तेल को जल से पिथक करने का प्रयास कर सकते हैं आपने देखा होगा कि मिट्टी का तेल या फिर डीजल आपका जो भी है इस जल में पूरी तरह से गुंता नहीं है अलग अलग रहते हैं तो इन्हें किस तरह से हम लोग अलग कर सकते हैं मिट्टी के तेल और जल के मिसरण को एक पिठक करण कीम में डालें कुछ दियर तक इसे सांच छोड़ दें तक हैं ताकि जल तथा तेल की पिठक पिठक परतें त्यार हो जाते हैं पिठक करण कीपके स्टॉक कारट को खोलें औ हो कई जर वगई मिट्टी नहीं करें जब आप किसी भी सगल इसे तेल आप लोग डालें चाहिए आप लोग डाली में मच्छर मानने के लिए बात करते हैं फिर द्री थे तेल ऊपर रह जाता है वह समय और पानी नीचे बैठ जाता है, तो नीचे के पानी को अलग करती है, ओपर का जल, ओपर का जो मिट्टी का तेल है आवी, जो जो भी तेल है आपका, पिथक कर सकते हैं, इस तर ऐसे आपटो, ठीक है, अनुपियोग की बात करें इसकी, तो तेल तथा जल के अवलन से, मिस्तर को पिथक करने में इसका प्रेव होता है, दातू सुधन के द्वारा लोहे को पिथक करने में, इस बिधी के द्वारा हलके इसलेक, दातू मल को ओपर से हटा लिया जाता है, और बटी की निचली सतर पर पिगला हुआ लोहा से इस रह जाता है, सिद्धान के अमसार आपस मे नहीं मिलने वाले द्रव अपने घनत के अंसार विविन परतों में पिथक हो जाते हैं अब बात करते हैं नमक तता कपूर की मिस्टरण को कैसे पिथक यानि कि कैसे अलग कर सकते हैं पिछली अध्याय में हमने पढ़ा है कि कपूर को गरम करने पर वह फो सबस्था से सीजिए गय सबस्था में परिवर्तित हो जाते हैं इस पिकार उनमें स्रणों जिन में उर्दपातित हो सकने की बाले अवय हों को उर्दपातित ना होने यूग असुद्धियों इस पिकरण में नमक से पितक करने के लिए उर्दपातन की पिकरिया का उपयोग करते हैं अमोनियम किलोराइट, नेप्थालीन, एंथासीन इत्यावी उर्दपातित होने यूग फोस्पदारतों के कुछ उदार है इससे देखिए उर्दपातन की पिकरिया द्वारा कपूर तथा नमक का पितक करना चेनी मिट्टी की प्याली कपूर तथा नमक का मिस्तरन इभरावगा कपूर की बास जलेगा तो बास पुनेगा ठोसी कित कपूर, उल्टी रखी कीब और उईका तले अब बात करते हैं क्रिया क्या काली स्याही में डाई एक ही रंग है क्रिया क्लाफ 2.7 द्वारा इसे भी समझते हैं च्छानक पत्ती की एक पतली पर रख लें इसके निचले किनारे से 3 cm ऊपर पैंसिल से एक रेखा खीच लें उस रेखा के बीच में जल में गुलंसिल काली से हाई की कुछ की एक बून लें इसे सूपने जार भीकर या फिर परखनली में जल लें और उसमें च्छानक कावज हो इस पिकार रखें कि वह जल की सत्य से ठीप उपर रह जैसा की चित 2.8 में दस आई है अब इसे सांग छोड़ दें जैसे ही जब च्छानक पत्वन ऊपर की और उठे सावधानी पूर्वक देखें अवलुपन को करें इस तरह से क्रोमेट्टोग्रापी द्वारा काली स्याई में बिद्वान डाई ये डाईयों का प्रितक्रन स्याई का निसाने पैंसे से हिंचा हिंची रेका छानक रेका जल स्याई का निसाने च्छानक पत्वन जार कागज की क्लव और कांच की छड़ जो स्याई हमने प्रियोग की उसमें जल बिलायक की रूम में है तथा डाई बिले की रूम में है जैसे ही जल च्छानक पत्पर उपर की देसावी और अगरसर होता है या डाई की कड़ों को भी अपने साथ ले जाता है पुरेया डाई दो या दो से अधिक रंगों का मिस्तरन होता है रंग बाला घटक जो की जल में अधिक फुलंसी ले तेजी से उपर उपता है और इस पेकार रंगों का पित्थक करने की इस विदी को अलोग क्रोमेट्रोग्राफी कहते हैं ग्रीक में क्रोमा करत रंग होता है इस विदी को सबते पहले रंगों को पित्थक करने में प्रयोग किया गयाता है इसलिए इसका नाम क्रोमेट्रोग्राफी पड़ा या एक विदी जैसी विदी है जिसका प्रयोग उन विलिए पतारतों को पित्थक करने में होता है जो ए कच्छा यानि की आंगे की कच्छाओं में पढ़ेंगे अनुपयोग की बात करें तो डाई में रंगों को पितंग करने में इसका प्रेयोग होता है फ्राक्तिक रंगों से पिगमेंट को पितंग करने में होता है रंग्त से नसीली पदाजमों को अलग करने में इसका प्रेयो और जल को उनकी मिस्रण से पितक करने का प्रियास करते हैं मिस्रण को आस्वन फ्लास्क में ले इसमें एक थर्मामीटर लगा है उपकरन को दिए गए चित्त 2.9 किमसार विवस्तित करें दो घुलन सी दिर्वों का आस्वन विदी से पितक करें इस तरह से एक क्लैम हो गया आ मिस्रण को दीरे दीरे गरम और साथानी पूर्वक्त थर्मामीटर का आउलूकन करें ऐसी टाउन बासपीकत होता है तता संगने थोकर संगनक द्वारा बाहन निकाल लें पर इसे बर्दन में इकत्तित किया जा सकता है जल आस्वन फ्लांस में सेच रह सकता है अब इनों त मिस्रण को पितक करने में किया जाता है जो बेक्टित हुए मिना होलते हैं जिनके घटकों में कुथनांकों के मत अधिक अंतराल होता है दो या दो से अधिक घुलांसी द्रवों जिनके कुथनांक अंतर 25 के केल्विन से ही कम होता है कि मिस्रण को पितक करने के लिए प्रभ केवल आस्वन फ्लास्क और संगनक के बीच एक परवाजी स्थम का प्रयोग किया रहता है साधारन परवाजी स्थम एक नली होती है जो सीसे के गुटकों से भरी होती है एक गुटके बास्थ को ठंडा और संगनी होने के लिए सतय पदान करते हैं जैसा कि चित्त 2.10 में 10 आए गया है इस चित्त को आप लोग देख रहे होंगे प्रभाजी आस्वन क्लेंप हो गया प्रभाजी कॉलम् आस्वन फ्लास्ट मिस्तरण हो गया कॉल्क कॉर्क थर्मामीटर जल निर्गत जल संगनठ सीथल जल निवेश सुद्ध दरव गटक हुए इस तरह से अलग कलते हैं से अब बात करते हैं बायू से गैसों को कैसे फिराप्ट कर सकते हैं यानि कि बायू से गैसों को कैसे अलग कर सकते हैं हम लोग जैसा कि आप सभी जानते हैं कि वायू एक समांगी में सरने तथा इसके गटकों को प्रवाजी आस्वन द्वारा पिथक किया दे सकता है प्रवाह चित 2.11 यानि कि 12 समलों 11 इस बिदी के विभिन चर्णों को दर सकता है देखिएज वायू दाप बढ़ा कर दतन ताप मान कम करके वायू को संपीड़त तथा ठंड़ा करना दर्विय वायू प्रवाजी आस्वन कॉलम में वायू को दिरी दिरें गरम करना बेवें नहुंच आईयों पर गैसों का प्रिथक करन फिर आप नीचे आईये इस तरह से कुतनांग जीरो डिगरी सेल्सियस ऑक्सीजन माइनस 183 डिगरी और गन 186 नाइट्रोजन 196 कुतनांग के डिख बाइव पिती साथ की मात बात करें इंग लो तो ऑक्सीजन अपकी 20. बाइव से गरसों को प्राप्त करने के लिए प्रवाज चित्यागी और गन 186 नाइट्रोजन 181 यह आपके बाइव में जो सभी में सरणों का बात करी जा रहे हैं 20.9 नाव पिती साथ लगभग आपकी किस पिती साथ पिती साथ ऑक्सीजन होती है जीरो डिगरी साथ और न आइटोजन की मात्रा सबसे जानदा होबी 183 नाव बाइव से गरसों को प्राप्त करने के लिए प्रवाज चित्यागी बाइव के गटों का पित्तक करन्ट इससे भी देख लिए आपकों चानक बाइव निवेस दवाव में बाइव गरम बाइव इस तरह से जमा हुआ सी जल निवेस यहां से जा रहा है उपर जल निर्गत सीतल संपीड़ित बाइव जा रही है पितक करने वाली सुस्क परपकिरू में कार्बन डियोकसाइड निर्गत यहां निकल देगे फ्रेया से दिर्वीय बाइव विस्तारक जैट नाइटोजन निर्गत और निर्गत प् देख लिए यादि हम वायू से ऑक्सेजन गेस को प्राफट करना चाएते हैं तो में वायू में उपस्ते दूसरी गेसों को पितक करना होगा तरब वायू प्राफट करने के लिए पहले बायू पर दभाव बढ़ाया जाता है और फिर ताप को गटाकर उसे ठंडा कर संप पॉइंट 12 में दसाड यह है किसी असुद्ध नमोने से मैसे सुद्ध कॉपल सलपेट कैसे प्राप्त करते हैं इसे भी देख लिए जे क्रियाक लागद आरे एक केने मिट्टी की प्याली में लगवग 5 ग्राम असुद्ध कॉपल सलपेट ले जल को नियून मात्रा में जल को कॉपल सलपेट के गोल से वास्फिकेट करने जल गेर में जल सुद्धी इसी तरह से होती है जल भंडार हो गया जहां से तलहट टेंक ठोस पतातों के नीचे बैठना के लिए नीलम्मित असुद्धियों के तलहट के नीचे बैठना के लिए भार टेंक हो गया इसमें यहां बेक्टीरिया मानने के लिए किलोरीनी करंट यहां विदील अपनाएगे इस तरह ऐसे गहरों को आपके सुद्ध जल मिलता है यहां से पिक्करिया शुरू होती है यहां जाकर आकी खतम होती है बिलियन को छानक पत से ढग दें तथा कम्रे के ताम मरण पर थन्दा होनेक्लिए सांथ छोड़़िए आप कोपर सीलपेिट के किस्टलों को चीनी मिट्टी की प्याली में पराप्त करेंगे इस पिक्रम क्रिष्टिली करन कहा जाता है किष्टिकल क्रिष्टिली करन विधी का प्रेव फोस पदार्तों को सुद्ध करने में किया जाता है उधारन के लिए समुद्री जल से जो नमक हम पराप करते हैं उसमें बहुत सी असुद्धियों हो सकती है इन असुद्धियों को दूर करने के लिए किस्टली करन की विदी का उप्यों किया जाता है। किस्टली करन वए विदी है जिसके द्वारा किस्टल के रूँ में सुद्ध ठोस को विलेयन से पितक किया जाता है। किष्टली करन विधी साधारन बासपी करन विधी से निमने कारणों से उत्तम होती है। कुछ ठोस विख्टित हो जाते हैं या फिर कुछ चीनी के समान गरम करने पर जोलस जाते हैं। चाने के बश्चाद भी असुद्ध बिलेव आपको दिलायक में गुलने पर बिलेव में कुछ असुद्धियां रह जाती हैं। बासपी करन वोने पर ये असुद्धियां ठोस को दूसरी कर सकती हैं। इसका अनुपयोग यानि की उपयोग कहा होता है। समद्ध जलद्वारा पर haft नवक को सुध्ध करने में असुद्ध नमोने में सिफ्टकरी को पितक करने में उपयोग कर सकते हैं। इस विकार मिश्ण को की प्रक्ति के अंसार उपर दी गई विदियों में से किसी का प्रियोगं सुध्य पदार परा jest कर सकते हैं। तकनीकियों में विकास के साथ कई और पितक करने वाली विदियों का अविस्कार हो चुका है। सहरों में जलगर से पीने यह जल की आपउर्थी की जाती है। जलगर का यह क्रेखा चित तेरे दसमलब 2.13 में देख लिया हैं हम लोगों ने। जलगर से अपने घर में प्राप्त होने बाले पेजल की विवन चर्णों पर अपनी कब्रचा कर सकते हैंροIST अब बात करते हैं बहुत तीक एवं रसायनिक परीवतों। पिछले अध्याए में हमने पधार्थों के बहुत जाहिए कंभार्ण के ओड़्न करते हैं। कटोड़ता, देड़ता, बहाव, गनत, देवनाग, कोथनाग, इत्यादी को बहुतिक गुड़ कहा जाते हैं, क्या कहते हैं, बहुतिक गुड़, अवस्थाओं का अंतार उपांतरन एक बहुतिक परीवर्तन हैं, क्योंकि ये परीवर्तन पदार्थों के संगठन में, बिना प्रक्ति में भी कोई परीवतन नहीं हुलता या कि भी बर्प जल और बास अलगलग दिखते हैं इनके बहुती गुड़ों धर्म बिन्यवेन, इनकी गंद और जोलन सीलता में भी अंतर दिखा जाते हैं, हम जानते हैं कि तेल हवा में जलता है, जबकि जल आपको बुझाता है, तेल का या रसानिक गोड जल से इसे अलग करता है, जल्ला एक रसानिक परिवर्तन है, जल्ला एक रसानिक परिवर्तन है जलने की पिक्रिया में एक पदार्थ दूसरे से क्रिया करके अपने रसानिक संगटन में परिवर्थन लाता है तो रसानिक परिवर्थन पदार्थों की रसानिक गुर्धर्मों में परिवर्थन लाता है तथा हम नया पदार्थ पाते हैं तो रसायनिक परीवत्तन को रसायनिक पितिक्रिया भी का जाता हुर। मौंबत्ती के जल्ने की पिक्रिया में बहुर लोग देखते हैं बाय३ में जल्ला। ऑक्सिजन की दिरूरए considered यहां औक सीजन नहीं होगी जाथर रखें। जलना, अगर किसी को रोखना है आपको, तो आउक्सीजन की कमी कर दीजे, अपने आप आख बुझ जाई है आपकी, अब बात करते हैं हम लोग सुद्ध पदार्थों के क्या आप विकार हैं, पदार्थों को उनकी रसानिक संगठन की आलार पर, तत्तों या प्रियोगिकों म का प्रियोग किया, फ्रांस के रसानग्ड एंटोनी लॉरेंट लवाई जी है, सन 1742 से 1794 ने सबसे पहले तत्ती की परिवासा को प्रियोग द्वारा पिति पादित किया, इनकी अनुसार तत्त पदार्थ का हुए मूल लूप है, जिसी रसानिक पिति के लिया द्वारा अन सरल पदार्थों में विवाजित नहीं किया जा सकते हैं, यानि कि तत्त पदार्थ का हुए मूल लूप है, जिसे हम लोग रसानिक पिति के लिया द्वारा और अन्न सरल पदार्थों में विवाजित नहीं कर सकते हैं, यानि कि और सरल नहीं कर सकते हैं उसे, तत्तियों को स सालारन ता धातु अधातु उठातु मैं बर्गीकित किया जा सकता है। ये धातु में पराद दिये हुए निम्य गुर्दारम में से मैसेज सभी को या कुछ को पिदर्सित करती है। ये चमकीले होती है। ये चादी जैसे सफेद ये सौनी की तरह पीले रंकी भी होती है। ये ताप तथा बिद्धुत की सोचालक होती है। ये अन ये तन होती है। और इनके तार के रूम में भी कीचा जा सकता है। ये अगात वर्द होती है। इनको पीट कर महीन चादरों में धाला जा सकता है ये पिती दोनी पूंड होती है इनमें आपका सोना चाली लोहा, तांबा, सोडियम पोटीसियम इत्यादी धातु के उधार है पारा धातु होते हुए कमरे के ताब मान पर द्रब अवस्का में पाये जाता है पारा याद रगों की होती है अधात में ये ताब और विद्धुत की कुछालक होती है ये चमकीलियों पिती दोनी पूंड अगात वर्द नहीं होती है इनमें आपका हाइड्रोजन हो गया ऑक्सीजन, आयोडीन, कारवन, कोलकॉप, ब्रॉमीन, किलोरीन ये सभी अधातु है के उधार है अभी तक ग्यात तत्तों की संख्या 100 से अधिक है इनमें से 92 तत्त प्राक्तिक हैं जब किसी समानों निवेते हैं अधिक तत्त ठोस हैं 11 तत्त कमरे के तामान पर गयस अवस्था में रहते हैं 2 तत्त पारा और ब्रॉमीन कमरे के तामान पर दिरव अवस्था में रहते है गैलियम तुथा सीजियम तत कमरे की ताम्मान यानि की 303 केलिविन से कुछ अधिक ताम्मान पर अवस्ता में ले लेते हैं इन पॉइंटों को याद रख सकते हैं योगिक एक योगी कोई पदा थे जो दो या दो से अधिक तक्तों के नियत अनबात में रसाइनिक तौर पर स्वाय योजन्सी बनता है जब दो या दो से अधिक तत्त आपस में मिलते हैं तो हम क्या पाते हैं किरियाग्लाग टैटी की प्याली मिले समुओ एक लोहे के चूंड़ और सलफाइर पावडर कोачभीज़ कर मिले मिसरन को तीप प्लाव अब जूआज को ऑठा दे तत्थ मृसनाड़ होनें समूव एक और दो प्राप्त सामगी में चुम्मकिये गुड की जाज करें और सामगरी के निकट एक चुम्मक को लाएं जाज करें कि क्या सामगरी चुम्मक की गुड आकरसित होती है दोनों समों को द्वारा प्राप्त सामग्री के रन और बनावट की तुलना करें प्राप्त सामग्रीयों के एक भाग में कारवन, सल्फर डाई, मिस्रन मिलाएं मिस्रन अच्छी तरह मिलाएं और तथा च्छान लें प्राप्तिक्दाइट के दूसरे बाग में तनू सल्फिर्विक अमलिकूप मिलाएं इस किरियाकलाब के लिए अध्यापक का निरदेशन आवस्यक्त इस किरियाकलाब को लोहा तितना सल्फरतत्यों के साथ अलगलग दोहाँ आवलोकन को नूट करें एक बात आप लोग हमेसा याद रखी मैं बार बार बोला हूँ कि तुम्हें प्रियोकसालाब नहीं जमानी है नहीं आपको किरियाकलाब करते बैठ जाने आपको पढ़ना है और निकल जाने दिमाग से पढ़ना है और निकल जाने समझ में आए या ना आए एक से दो बार पढ़ोगे आप लोग अच्छे से समझ में आ जाया है क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप प्रयोग साला में बैठकर इसके प्रयोग करते रहें ठीक है? समझ एक द्वारा प्राप्त गयस हाइड्रोजन है या रंगीन गंदीन जोलन सीले इसकी जोलन सीलता की जाज कप्छा में ना करें समझ दो द्वारा प्राप्त गयस हाइड्रोजन सल्फडाइड है या रंगीन गयस है इसकी गंद सड़े हुए अंडे जैसी होती है आपने कई बार सुना है हाइड्रोजन चलफाइड की गंद कैसी होती है सड़े गंद सड़े हुए अंडे जैसी आप आपने पाये कि दोनों समु द्वारा प्राप्त पदार्थ भिन गोड को दर्शाते हैं यह अगे भी प्यारम में दिये पदार्थ समान थी समु एक ही करिया के फ़त्वरू बहुतिक परिव्यतन हुआ है जबकि समु ने दिखा है कि इसे रसायनिक परिवतन हुआ है समु एक द्वारा प्राप्त समग्री दो पदार्थों का मिस्रण दिये पदाय थलोगा और सलफर है मिसरण का गोड उन दोनों मिली हुए तत्तों को गोड के समान है समू सेकिंड द्वारा प्राप्त सामगरी योगिक है दोनों तत्तों को तीबिता से गरम करने पर हमने योगिक पाया जिसका गोड मिली हुए तत्तों से पूरी तरह भिनने याउगिट का संग्थन पूरे पदाथ में समान है, हम यह भी देख सकते हैं कि याउगिट की बनावर्ट और रंग भी सभी इस्थानों पर समान है इस पेकार संच्छिप में हम पदार्तों की भौतिक और असानिक प्रक्कितिक उन्यम्नारीक द्वारा, विवस्तित कर सकते हैं निष्ण तथा योगीक है, ये आपका मिसर्ण हो गया है, ये योगीक हो गया है तत्त या फिर योगिक किवल मिस्रण बनाने की लिए मिलते हैं किन्तु किसी नई योगिक का निर्माण नहीं करते हैं मिस्रण का संगठन प्रिवर्थनी होता है और योगिक का नई पदार्तों का संगठन सधीव इस्थाय होता है मिस्रण उसमें उपस्तित गटकों के गुड़ धर्मों को दर्शाता है जब कि योगिक नई पदार्तों के गुड़ धर्म पूरी तरह से बेनने होते हैं गटकों को बहुत तीक विद्धियों द्वारा स्वगमता से पितक किया जा सकता है लेकिन इसमें योगिक में गटकों को केबल रसायनिक या फिद्धित रसायनिक पितिकरिया द्वारा नी अलग किया जा सकता है पदार्त ठोस, दर्व, गैस, सुध्ध पदार्त, मिस्रण, तक्त, सडल पदार्त में विवक्त नहीं किया जा सकते हैं उधारन के लिए कॉपर ऑक्सिजन, लुआ, हैट्रूजन, पार, योगे, नियत संगठक रसायनिक या फिर विद्धुत, रसायनिक पिक्रिया द्वारा गटक तत्तों को विक्टित किया जा सकता है, उधारन के लिए जल मेतिन, मीथेन, चीनी, नमक, मिसरण की बात करें तो क कोई नियत संगठन नहीं है, समांगी, समान संगठन, उधारन के लिए जल में, चीनी, जल में नमक, कारवन, डाइसलफाइड, मिसलफर, जल तथा एलकोल भादी, डिसमांगी, आस, समान संगठन, उधारन के लिए बालू तथा नमक, चीनी तथा नमक, लकडी, रक्त, ते ये अच्छा कुछ भी जह लेधी की निसकस देदिया जाता है यारी कि इस अध्याय को पढ़ने का आपका निसकस क्या निकलत है बाद में आपको बता दीया जाता है इसलिए सरल भी है इसमें क्या सही कहा है अपने मिसनद मैं एक से धिक पधार्थ, तत्त अथवा योगिक, किसी भी अनपात्र में विलेगिते हैं मिस्नद को पिठक करने के लिए उचित विदियों से सुद्ध पधार्थों के में पिथक करिन किया जह सकता है बिलियन की संता उसकी एकायी आयतन में उपस्तेद बिले का दिरमान अथबा आयतन है वैपदार्त जो बिलायक में आगवलनसील तथा आंठों से देखा जा सकते हैं निलंबन कहलाता है, निलंबन एक बिसमांगी मिस्तरण होता है, कॉलाइड एक बिसमांगी मिस्तरण है, जिनके कड़ों का आकर इतना छोटा है कि उन्हें सलता से देखा नहीं जा सकता है, किन्तु इतना बड़ा है कि ये पिकास कपहलाओ कर सकने में सक्चम होते हैं, सोद्ध पदार्थ, तत् याय योगिक हो सकते हैं। तत्व पदार्थ को मुट अब्मोलूग होता है। जिसे रसानिक क्रियाद और सल्ध पदार्थ, उविवाजी नहीं किया जा सकता है। कि यह उगय कोई पदार थे हैं जो दो याधों से अधिक तत्तों की स्थर अनपाथ में तो रासायनीक रूब में सयोजन से निर्मित होते हैं यह उगिकों की खुड़ उसमें नहीं तत्तों की गोडों से बिन होते हैं जबकि मिसरण में उपस की तत्त और यह उगिक अपने को दर सकते हैं तो यह था आपका दूसरा चप्तर और इसकी पीडियाप आप याद रखिए ट्रेलिग्राम पर डाल दी गए है अभी तक जितनी भी एंसी या ट्यापी खतम हुई है सभी डाल दी गए है यह अपधियास के लिए कुश्चन्स दिए गए हैं यहने देख सकते ह देखेंग में अब हो यह innovation मैं भी मानता हूं कि इसमें कोई सक नहीं दो रहा है इसका कोई बिखलक वे तो नहीं यहां मारे पास चलिए हम लोग चैप्टर मैं बात करेंगी तीसरे चैप्टर में परमाड़ू बारे में जानेंगी नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कर्चा नौवी की बिग्यार के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग दो चेप्टर आपके एक्तम कर चुके हैं या आपका तीसरा चेप्टर है आज बात करेंगे परमाडू एवन अणू के बारे में एक बात आप आप लोग में इसा याद रखिए कि समय रहते हुए आप लोग NCEIT को पढ़ लें क्योंकि इसका कोई आपके पास दूसरा विकल्प नहीं है अगर आप सिविल सर्विस या फिर इस्टेट PCS की तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहतर है कि सभी बुक्स NCEIT की पढ़ लें ठीक है तो कक्छा नौवी का ये तीसरा अध्या है और इसी बिज्ञान पुकतम होने के बाद करने के बाद हमारी नौवी तक की कक्छा चट्वी से लेकर नौवी तक की सभी बुक्स कंप्लीट हो गई है उसके बाद हम लोग कक्छा 10 वी में चलेंगे पर इन सभी की PDF आप आपकी टलीराम पर डली में वहां से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं अध्याय तीन प्राचिन भारती एवं ग्रेक दार्शनेक द्रब के आज्याद एवं आध्य शुरूपों से सदेव चकित होते रहें पदार्द की विभाजित्त के मत्व के बारे में भारत में बहुत पहले लगवग आपका पांस्व इसा पूरु यानि की पांस्व बीसा बीसी पूरु बीसी में विचार वेक्त किया गया था बारतीय दर्शनेक महिट्री कनाड कनाड ने पिदीबादित किया था कि यदि हम दिरब को विभाजित करते जाएं तो हमें छोटे चोटे कड़ प्राप्त हो जाएंगी तता अंत में एक सीमा आएगी जब प्राप्त कर को पुना विभाजित नहीं किया जा सकता है अल्थात वय सूक्षितम कर अभीभाज रहेगा इस अभीभाज सूक्षितम कर को उन्होंने परमाडू कहा था इस बात को आप लोग कई बात देख भी पुछतें के जगह लखांवी मिठ जाता है कि परमाडू क्या है तो हम लोग कह देते हैं कि ओ अभीभाजित नहीं किया जा सकता है यानि कि उसके और टुकडे नहीं किया सकती है उसे यह परमाडू कह देते हैं एक अन-भार्तिय दार्सने civुकतित जया सब्सक्रूल है इन ने रोपों का रोपों को पिदान करते हैं लगवग इसी समय ग्रेग दार्षनिक डेवो केल्टर्स और लीव सीपस ने सुझाओ दिया था कि यदि हम दरब को विवाजित करते जाएं तो एक ऐसी स्तिती आएगी जब प्राप्त कड़ को पुना विवाजित नहीं किया जा सक इन आविभाज कड़ों को परमाडू अर्थात आविभाज कहा ये सभी सुझाओ दार्षनिक विचारों पर आधारित थे इन विचारों की बैद्धता सिद्ध करने के लिए अठारवी सताब्दी तक कोई अधिक प्रयोग आत्मा कार्य नहीं हो अठारवी सताब्दी के अ बिघ्ञानिकों ने तत्तों योबं एवङरो रोकों के भीच भेत को समझा तता सोबहबिक रूख से पता करने के एक चुप हो कि तत्ति कैसे तता अक्या सयूग करते हैं जब तत्ति आफ्ट परस सयूग करते हैं तक क्या होता है विघ्ञानिक आतवाthe L- настwa L-lawagee इसमें स्योजन के दू मात्कून नेमों को इस्थापिद्र किया जिसने रसाइनि विज्राऊंको मात्कून आधान ब्यक्यां किया, तो रसायनिक स्योजन के नियम को लवाइग 2017 एवं जो जब L प्राउट ने बहुत अधिक प्रायोगिक कारियों के परच्चात रसानिक से योजन के निम लिखे दो नियम पिती बादित के, कौन-कौन से नियम है, द्रव माल सरक्षन का नियम, जब रसानिक परिवर्तन अर्थात रसानिक अविक्रिया संपन होता है, तब क्या द्रव मान में कोई परिवर्तन होता है, चलिए से क्रिया कलाब, थ्री पॉइंट बंद वारा समझते हैं, निम्न एक्स और बाई रसाइनों का एक योगल लिची, एक्स और बाई, एक्स में आपल कौपर सलफेट, 1.25 ग्राम, और बाई में सोडियम कार्गोनेट, 1.43 यानि कि 1.43 ग्राम, एक्स में आप लोग बारियम किलोराइट, बारियम किलोराइट लेख सकते हैं, 1.22 ग्राम, और बाई में सोडियम सलफेट, 1.3 ग्राम, एक्स में लेड़ सलफ नाइट्रेट, 2.01 ग्राम, और बाई में सोडियम किलोराइट, 1.73 ग्राम, एक्स और उपरोक्त त्यार हुए उगल billionों में से by के billion को एक संख्वाकार फ्लास्क में लीजे एवं x के billion को एक छोटी परखनली में लीजे छोटी परखनली को बिले यवगत फ्लास्क में इस पेकार लड़ाईे ताकि दोनों billion परसफर मिसित नहीं तत्वश्चाग ख्लास्के के मुख पर एक कार्ट चित्त 3.1 की बाती लगाईये इस तरह ऐसे ए डोरी हो गई संग्वाकार ख्लास्क छोटी परकनली यहां रखती गई इसमें X का बिलेयन हो गया इसमें चोटी परकनली में Y का बिलेयन इसमें ठीक है बाई के विलेंज युक्त संक्वाकर फिलास में डूबी वी एक्स के विलेंज युक्त छोड़ी परकने लिए अंतरवस्तु युक्त फिलास को सावधानी पूरवक तौल लीजिए अब फिलास को जोका कर इन इस पेकार उमाये से एक सभाई के बिलियन parz पर मिसพेशत हो जाएए अब इस फिलास को पुनाहा तोल लीजिए संक्वाकर फिलास में क्याम किया हुई है क्या आप सोचते हैं कि कोई रेतानिक अभगिर्या हुई है फिलास्की के मुख पर कार क्यों लगाते हैं, क्या फिलास्की द्रबान एवं अंतर वस्तुमा में कोई परिवेतन हुआ है, याद रखिए इस तरह के जो भी क्रिया कलाप हुआ करें, उन्हें आपको पढ़ना है और आराम से निकल जाना है, ठीक है, क्योंकि आगर आप द्रबान सरक्षन के नियम के इनुसार किसी रशायनी कभिक्रिया में द्रबान का ना तो सर्जन किया जा सकता है और ना ही बिनास किया जा सकता है, इस पूरे क्रिया कलाप को करने का उद्धिर सर्फ इस तली सी परिवासा देना था, कि द्रबान सरक्षन के नियम के इनुस या दोस्य यदे तत्तों से निर्मित होता है इस पेकाल प्राप्ते उठ्खों में इन तत्तों का अनुपात इससे रुपता है चाहे इसे किसी इस्थान से प्राप्त किया गया हो या थवा किसी ने भी इसे बनाया हो यह विक जल में hydrogen oxygen की दर्मबान का अनुपात सदेव एक अनुपाते आठ होता है चाहे जल का स्रोथ कोई भी हो इसे पेकाल यदि 9 ग्राम जल का अबगतन करें तो सदेव एक ग्राम hydrogen और 8 ग्राम oxygen भी प्राप्त होगी इसे पेकाल ammonia NH3 में nitrogen एवं hydrogen दिर्मबानों का अनुपात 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 अनुपा स्थिर अनुपात की नियम की ब्याक्या होती है जिससे निश्चित अनुपात का नियम भी हम लोग कहते हैं फ्राउट ने इस नियम को इस पेकाल से ब्यक्त किया है ताकि कि किसी भी योगित में तत्य सदेव एक निश्चित दिर्मान के अनुपात में विद्धमान होते है बात कर लेते हैं जॉन डाल्टन के बारे में इनका सन जनम इनका 3766 में इंग्लेंड की एक गरीब जुलाहा परीवार में हुआ था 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 बारे वर्ष की आयू में उन्होंने एक सेख्षक सेख्षक की रूम में अपनी जीविका शुरू की साथ साल बाद होएं एक स्कूल के प्रेंसेपल बन गए समझ रहे हैं आप लोग 12 वर्ष में हमारे यहां यहां 22-25-30 साल तक हम लोग चानते ही नहीं है बचकाना नहीं जाता है यह आपकी अपनी जीविका चलाने लगा बारे साल का लड़का उसके बाद साथ साल बाद यानि आपका 19 साल के करीब 19-20 साल के करीब यह एक स्कूल के प्रेंसेपल भी बन गए बहुत की और साथ पढ़ाने के लिए मैंचेस्टर चड़े गए वहां पर उन्हें अपने जीवन का दिकान समझ सिक्षण सोथकार में विद्दीत किया सन 1808 में उन्हें अपने परमाड़ी सि प्रेंषदान साबित भात कर विद्ध्यान कों की अंगली समस्या इन नेमों की औक उचित ब्याँक्या ठर्नें की ती अंग्रेज रसायनेक डॉल्टन जोन डॉल्да ने दर्वों की प्रक्रिती के बारे में एक आधरवु 30th कि डाल्टन ने दरव की विभाच्यत्ता का वि उसे डाल्टन ने भी परमाणू नाम दिया, डाल्टन का ए सिध्धान्त रसानिक सयोजन के नेमों पराधा रिता, डाल्टन के परमाणू सिध्धान्त ने द्रमान के सरक्षन के नियम और निश्चेत अनपात के नियम की युकती संगत ब्याख्या भी की, जो हम लोगों ने सूप छिप कड़ों से पने होते हैं, जिन्हें परमाणू कहते हैं, डाल्टन के सिध्धान्त की विविचना निम्ने पकार से कर सकते हैं, सभी दिप परमाणूं से निम्नेत होते हैं, जो की रसानिक अभी किरिया में भाग लेते हैं, परमाणू आभिवाजी सूप स्नम होते हैं जो रसायनिक अभिक्रिया में ना तो स्वेजित होते हैं नहीं उनका विनास होता है देखेगे जह तत्त सभी परमाड़ूंगा दिरमन् बिर्दमान होती है ठीक है यह आपके questions दिये गए इनने देख सकते हैं आप लोग ठीक है यह भी दिये गए पर चलते हैं हम लोग परमाडू क्या होता है क्या आपने कभी किसी इमारत की दीवार बनते देखी है इन दीवारों से एक कमरा एवं कई कमरों के समू से एक इमारत नेवित होती है उसी विसाल इमारत की रजनात्मक इकाई क्या है किसी बौबी की रजनात्मक इकाई क्या होती है यह रेट का छोटा सा कड़ होता है इसी पिकार सभी द्रवों की रजनात्मक इकाई परमाडू होती है एक के उपर एक चट टे के रूम में रखें तो बड़ी करणाई से कागज की एक सीट जितनी मौटी परफ बन सकती है आप समझ रहें लाकों प्रमाडू को प्रमाडू की तिज्या को नेनो मीटर मैं मापा जाता है साफिक चाकार की बात करें तिज्या मीटर में उधारण जैसे 10 की पावर 10 की पावर माइनस 10 हाइडोजर परमाडू की तिज्या है जल अडूं की 10 की पावर माइनस 9 हिमोगिलों में अडूं की 10 की पावर माइनस 8 और रेद कड की 10 की पावर माइनस 4 चेंटी की 10 की पावर माइनस 3 सेट की 10 की पावर माइनस 1 जब परमाडू काकर इतना सूप्ट समयानी की इतना छोटा है तो हम इसे नगन माल सकते हैं तो हम इसके बारे में क्या सोचें हम इसके बारे में इसलिए सोचते हैं क्योंकि हमारा पूरा विस्थ की पर्माणूं से बना हुआ है चाहिए हम उन्हें देख नहीं सकें फिर भी या विद्वानें तथा हमारे पिते क्रिया कलापों पर उनका प्रिभाव पड़ता रहता हैं अब हम आद्वनीक तक्नीकों की सायता से तत्तों की सत्वों के आवर्दित पितिवम्मों को देखा सकते हैं जिननें उपस्तित पर्माणू पिते देखाय भी देती हैं एसी लिए कुछ सत्य पर पितीवे में देख ली थी बिवे ने तत्तों के परमाणूं के आदोनिक पितीग क्या है इने मी देखते हैं डालतान एसे पिथम बिग्यानिक थी जिनने तत्तों के पितीगों का प्रयोग अत्यंत विश्च्छ अर्ष्में किया था उन्होंने किसी भी तत्तों के पितीग का प्रयोग किया तो यह पितीग उन तत्तों के एक निश्चित मात्रा की वो एंगीत करता था अर्था तियह पितीग तत्तों के एक परमाणू को पितरसित करता था बर्जीलियस के नए तत्तों के ऐसे पितिकों का सुझाओ दिया जो उन तत्तों के नाम की एक या दू अप्चरों से पिदर सित होता है हाइड्रोजन का देखिए पिति, डालतन द्वारा सुझाएगे कुछ तत्तों के पितिक है फासपूरस का ये कॉपर का, गोल्ड का, कारवन का, सलफर का, सीचा का, प्लेटिनियम का, प्लेटिना का, ऑक्सीजन का, आयरन का, सिलिवर का, पारा का, इस सभी विद्रीक है प्यारम में तत्तों के नाम को विद्रीक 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 Applied Chemistry एक अंतराष्टी विज्यानिक संस्ता है जो तत्यों के नाम पितिकों और मात्यों की कुस्वीकिति पिदान करती है अधिकतर तत्यों के पितिक उन तत्यों के अंग्रेजी नामों के एक या फिर दो अक्चरों से बने होती है किसी पितिक के पहले अक्चर को सदेओ बड़े अक्चर यानि की केपिटल में और दूसरे अक्चर को छोटे अक्चर यानि की स्मॉल में लिखा जाता है Hydrogen को S, H इसका संत्य थे, Aluminium AI ना की AL Sorry, AL है, small L है, ठीक है? Cobalt का CO ना की CO याद रखिए, यहाँ एक capital पहला अक्चर, capital लिया जाएगा, दूसरा small है, यानि की C capital रहेगा, वो small ना की इन्हें दोनों capital नहीं लिख सकते हैं, अब लोग, ठीक? कुछ तत्वों के पितिक, उनके अंग्रेजी नामों के पिताम अक्चर, तत्था बाद में आने वाली, किसी एक अक्चर को सहुट करके बनाते हैं उधारन के लिए आप लोग किलोरीन ले सकते हैं क्या लग सकते हैं? किलोरीन या फिर जिंक ले सकते हैं, जैडन अन्य तत्थों के पितिकों को लेटेन जर्मन ग्रीक भासाओं में उनके नाम से बनाए जाता है उधारन के लिए लोग आयरन का पितिक एप यह है उसके लेटेन नाम फिरम से बिवत्पन किया गया है इसे पिकाल sodium का पितिक N, killer पितिक के क्रम सा नइटियन और के लियम से बिवत्पन होक Ju इसby काल पितिक्तत्य का एक नम एक अधुदियर रसायनिक होता है कुछ तत्य दिएगा है आपकी अनने देखेजे उनके पितिक हैं यह तत्थ होगा यह पितिक होगा Aluminium-Al, Argon-Ar, Barium-Ba, Boron-B, Promine-Br, Calcium-Ca, Carbon-C, Chlorine-Cl, Cobalt-Co, Copper-Cu, Chlorine-F, Salt-Gold-EU, Hydrogen-H, Iodine, Iron-Fe, C-Sup-PV, Magnesium-PV, PMG, Neon-Na, Nitrogen-N, Oxygen-O, Potassium-K, Silicon-Si, चांदी, Silver को यह जीचे, Sodium-Na, Sulphur-S, Uranium-EU, Zinc-ZN, इनसे हमें इन्हें पेक्ट करते हैं, पिदी के रूम में, ठीक है, Oxygen हो गया इस तरह से, आप लोग यही सब्द यूज देखने को मिलता है, आपका पिदी के रूम में, हम लोग Oxygen लिखा कम पढ़ते हैं, वो का जानदा यूज करते हैं, ठीक है हर जगे, अब बात करते हैं, परमाणू द्रमान के बाले में, डाल्टन के परमाणू सिद्धान्त की सबसे बिशिट संकल्पना, परमाणू द्रमान की की थी, उनके अनसार के देख करते का एक अभी लाग चड़िक परमाणू द्रमान होता है, डा करना अपिक्चकिट करने कालता इसलिए रैसानिक सर्योजन की नियहों कि उप्यों एवं उत्पन्य योगिकों के द्वारा सापिक्च परमाड़ु द्रमान को ग्याद किया गया जब कभी आप तर्थियों का अध्यान करें तो आपके संद्रम में लिए वुर्पे साइडी द निर्मित करना सेख जाएंगे यानि कि इन्हें याद रख लेंगी हम यहां पर एक योगिक कार्बन मोनोकसाइड का उधारन लेते हैं जो कार्बन एबं ऑक्सीजन द्वारा निर्मित है यानि कि कार्बन मोनोकसाइड है जो आपका कार्बन और ऑक्सीजन से मिलकर बना हु दूसरे सब्दों में कहा जा सकता है कि carbon अपने 4, 3, 4, 3 गुणा अधिक, गुणा अधिक, द्रमार बाले oxygen के साथ सेयुख फुटा है माल लिजे कि हम परमाडू द्रमार की काई को, एक carbon परमाडू द्रमार के बराबर माल थे तो carbon परमाडू को 1.0, u तथा oxygen परमाडू द्रमार को 1.33 यू निर्दिष्ट करते हैं प्यारा में परमाडू द्रमार को amu द्वारा संचित में लिखते थे लेकिन आजकल iupac के नमिन्तम अनुमोदन द्वारा इसको u यानि की unified द्रमार द्वारा के दर्शित करते हैं यहां जो आपका यूज किया गया है इसे unified द्रमार के द्वारा यानि की इसका प्रिती के unified द्रमार का लेकिन द्रमार की इकाई को या था संभव पूढ़ांग या फिर लगवग पूढ़ांग में व्यक्त करना अधिक सुईधा जयनक होता है आगे चले कर विग्यान को ने परमारू द्रमानों की बिन बिन एकाईयों के बारे में विच्यार वियक्त किया विग्यानी जब बिन परमारू द्रमानों की एकाईयों के बारे में सोधरत थे तो उनों ने प्राम में प्रक्किती जन ऑक्सीजन परमाणू के द्रमानों के एकबटी 16 भाग को एकाई की रूम में लिया दो कायणों से इसे सोसंगत समझा गया पहला है आपका ऑक्सीजन अनेक तत्तों के साथ अभिकीजिया करकी योगिक बनाता है इस परमाणू द्रमान इकाई द्वारा अधिकांस तत्तों के परमाणू द्रमान पूढान में प्राफ्त होते हैं तदापी 1961 परमाडु द्रम्मानों को व्याद करने के लिए परमाडु द्रम्मान एकाई कार्वन 12 यानि की कार्वन बारे समयस्थानिक आइसोटों को मानक संदर्व के रूम में सार्मोमिक रूप से स्वितार किया गया था कारवन बारे समिस्थाने के परमाणू द्रमान के एक बारवे के बारवे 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 को मानक परमाणू द्रमान काई की रूम में लेते हैं कारवन बारे समिस्थाने के एक परमाणू द्रमान के सापिक सभी तत्मों के परमाणू द्रमान प्रभ किये गए कल्पना की जिए कि एक फल बिक्केता बिना मानक बाहर के फल बैच रहा है वह एक तर्बूच लेकर कहता है कि इसका द्रमान 12 एकाई है 12 तर्बूच ये एकाई अथवा 12 फल द्रमान एकाई है वह तर्बूच के बारे बराबर टुक्रे कलता है तथा पता है कि उसके द्वारों बेचे जा रहे पितेग फल का द्रमान तर्भूजे के एक टुगडे के द्रमान की साफिच जैसा है जैसा कि चित 3.4 में दिखाए गए अब वह है फलों को साफिच फल द्रमान एकाई आफ म यू में बेचता है तर्भूज हो गया यह में आपने देखा हुगा टुगडे हो गया झे में त्रभूज का एक बार बाध हिस्ता होगया तर्भूज के टुगडे की उप्यूपकर के हुआ है फल विक थक्यता फलों को कैसी तौता है इसे आप लोगोंने बाजार में देखा हुगा, जब हम लोग सब्जी लेने जाते हैं, गाउं की तरफ इसे जानना देखा जाता है, जब उसके पास तॉलने का अधिक तराज्यू मतलब मापन नहीं होता है, जैसे एक किलो हो गया, दो किलो, उसके बाद दो किलो नहीं है, त आपिक्चिक परमाडू द्रमान को, उसके परमाडू के ओसत, द्रमान का कार्मान बारे परमाडू के द्रमान के एक बारवे भाग के अनपाद द्वान परिवासित किया जाता है, यहां कुछ तत्मों के परमाडू द्रमान दिये गए हैं, जैसे आपके तत्थ होगे, परम मांपर 2232, किलोरिन 25, 40 द्रमार का πरमादु किस पिकार अस्तित में रहते हैं, अधिकास्तत्म के परमादु शुतंत रोग से अस्तित में नहिं रह पाते हैं, परमाडू अडू यह हम आयन बनाते हैं. ए अडू अतवा आयन अक्तदिक संक्या में पुंजित होकर वध्रफ बनाते हैं. जिसे हम देख सकते हैं और अनुभाव भी कर सकते हैं और उसे छोगी सकते हैं. एक कुश्चनस दिए गए इन्हें भी आप लोग वोपर सब कुछ समझ चुके हैं आप इनके अंसर दे सकते हैं अडू क्या होता है आके परमाडू की आपने परिषवासा समझ लिए अब अडू क्या होता है आके इसे भी देखते हैं साधन का अडू एसे दो या दो से अधिक परमाडूं का समझ होता है जो आपस में रशानिक बंद द्वारां जोड़े होते हैं अत्वा विपरस्पर आकर्षन बंद की द्वारां कसका जोड़े होते हैं आडू को किसी तत्य अत्वा योगित के उस सूख्छिनम कड़के रूम में परिवासित कर सकते हैं जो सुतंत रूप से अस्तित्में रख सकता है तथा जो उस योगित की सभी गुर्दाहमों को पिदरसित करता है एक ही तत्त के पर्माडू अत्वा बिन बिन तत्तों के पर्माडू परत पर सयूग करके अडू निर्मित करते हैं यह आपने देखा है कि अडू को हम लोग ए सुदंत अवस्था में नहीं रह सकते हैं और जो अडू है आपके यह सुदंत अवस्था में रह सकते हैं और परमाणूं से बनकर अडूं बनते हैं, क्या है, परमाणूं से बनकर आपके अडूं का निर्माण होता है, तत्तों के अडूं की बात करें, तो किसी तत्त के अडूं यही पकार के परमाणूं द्वारा सनरचित होते हैं, आरगन, एयार, हिलियम, एची, इत्यादी जैसे ऐनग तत्तों के अड़ू उसी तत्त के केवल एक परमाडू दबारा नेल में थोती हैं लेकिन अधिकास अधातयों में ऐसा नहीं होता है उधारन के लिए औक्सजन अड़ू दो औक्सीजन परमाडू से बनता है इसलिए से धुई प्रमाडू पर्माडू अडू कहते हैं यदो सामान न darling तो यह मैं oxygen बन जाते हैं आप लोग जानते हैं oxygen, ओ त्री को oxygen कहते हैं किसी अडू की किसी अडू की सरचना में प्रियोक्त होने वाले तरब आप आपे उकभाडूंग ओते हैं किन्तों उनके अड़ूओं के में आसमित परमाडू परसपर बंदी होते हैं आईए कुछ तत्तों की परमाडूकता का अलुखन करेंगे हम दो कुछ तत्तों की परमाडूकता तत्तों की पिकार होगे यह नाम होगे यह परमाडूकता होगे जैसे अलादू सबसे पहले बात करते हैं, आरगन एक परमाडू कुता है, हिलियम एक परमाडू, ऑक्सिजन दुई परमाडू, हाइट्रोजन दुई परमाडू, नाइट्रोजन दुई परमाडू, किलोरीन दुई परमाडू, फॉस्पोरस चतुर परमाडू, सलफर बहु परमाडू दात्मों की बात करें तो Sodeum एक परमाडू, Iron एक परमाडू, Aluminium एक परमाडू, Copper एक परमाडू अब बात करते हैं योगेख के अडू, योखों के जो अडू है, बिनने-बिनने अडू यहोगे हो गया स्युक्तत हो गया दिरमान अनपात में जल यह आपका hydrogen oxygen से बन कर मिलता है इसमें अनपात रहता है दिरमान इसका एक अनपात ही आठ एक आपका oxygen आठ आपके कि सोई एक हाइडे पांपात ही एयıs upps CO negative んだEurrection कि यापका nitrogen प्रहिक नौन ज़ीन अभगाक्त सकती हैं कॉपन दाइड अकश्फाइडब्र करमान अकश्फाइड औक्सीजन इसमें 3.3 या फ्र you यानी 2 आपवादी 8 है एवं तत्तों के परमाडूओं द्रमाडूओं के लिए 3.2 देखिए, सायनी 3.4 में दिये गए, योगितों के अडूओं में प्रयोक तत्तों के परमाडूओं के संख्या के अनपात को ज्याद कीजिए, जल अडूओं में पिक परमाडूओं की संख्या, संख्याओं का अनप से प्राप्त किया जा सकता है यह तत्त हो गया आपकी द्रमान अनुपात परमाडू द्रमान द्रमान अनुपात परमाडू द्रमान की और सलतन अनुपात तत्त आपका हीड्रोजन है इसमें द्रमान अनुपात एक परमाडू द्रमान एक और परमाडू द्रमान एक इसमें ठ दरत्यां अनुपात, इसका 2 है, फिर आपका ऑक्सिजन है, इसमें दर्मान अन्पात 8, Durmaa 16, इस तरह से आपका, इसमें परमाद Dwirma निकला आया है, दरमान अनपात 1-2, और इसका सरत्याइं अनुपात 5. इस पेकाद जल अडू में प्रयोग परमाणूं की संख्याओं का अनपात है एच अनपाती चीरो यानि कि बराबर होता है दो अनपाती एक दो हाइड्रोजन हो गए एक आपका ऑक्सीजन हो गए आयन क्या होते हैं आयन क्या होता है दातू इमो अधातू योगत योगित आविसित कड़ों से बने होते हैं इन आविसित कड़ों को आयन कहते हैं आयन एक आविसित परमाणू अथवा परमाणूं का एक ऐसा समोह होता है जिसपन नेट आविस बित्मान होता है या रेड आव अत्वा रेड आविस अत्वा धन आविस होता है रेड आविसित आयन को रेड आयन तथा धन आविसित आयन को धन आयन कहते हैं उधारन के लिए sodium chloride अनिसील को लिए इसमें धनाय sodium iron है यानिकी एनिय तथा रेड आयन किलोराइड है यानिकी सीय संगठक कड किरूं में बिदमान परमाड़ों की समुख जिन पर ने ताविस बिदमान उसे हम लोग बहु परमाड़ों आयन कहते हैं हम आयनों की निर्माड के बारे में कोछ आयनी किजिए आयनी की ऊगिए क्योंके हैं आपके निचे, आयनी की ऊगिए कोगए संगर्टक तथ होगए द्रमान पात हुगए कैल्सियम ऐकसाइड कैल्सियम ऑउकसाइड कैल्सियम जरा कैल्सियम ऑँकसाइड इसमें तत्थ हैं 5 अनफाते 2, agnesium sulphide 5 अनफाइड, mag अनपात इसका अब बात करते हैं रसायनिक सूत लिखना क्या करना रसायनिक सूत लिखना किसी योगिक का रसायनिक सूत उसके लिए संगटक का पिती कात्मक निरू पन होता है बिन बिन योगिकों की रसायनिक सूत सलता पूर्वक लिखे जा सकते हैं इस अभ्यास के लिए मैं तत्तों के पिती को उनकी सयोजन सम्ता ग्याद कुनी चाहिए। किसी तत्त का सयोजन सक्ती अत्वा छमता उस तत्त की सयोजक्ता कहलाती है। किसी एक तत्य के परमाड़ू, दूसरे तत्य के परमाड़ू के साथ, किस पिकार से ये सयुक्त होकर, एक रसायनी के विएक का निर्मार करते हैं, इसको ग्याद करने के लिए सयुजक्ता का उप्यूग करते हैं, किसी तत्य के परमाड़ू की सयुजक्ता को उसके हाथ, अथ संकेत हो गया अधाद्विक तत संकेत बहु परमाद्विक आयन और संकेत तो यहां देखिए सोडियम एने पिलस पॉटेसियम के पिलस सिल्वर एजी पिलस कॉपर सी उप्लस ठीक है और यहां पिर आपका सोडियम देखिए सोडियम को मिलाकर है इस तरह से अमोनिया बनता है दोनों को मिलाकर और इसका सूथ होता है एने पिलस पॉटेसियम में के और हाइड्राइड मिलकर हाइड्र ओकसाइड बनाते हैं ओएज माइनस आयन सिल्वर और क्लोराइड मिलकर ब्रुमाइट आयोडाइड मिलकर यह हाइड्रोजन कार्वोनेट बनाते हैं, इसका सूर्थ है HCO3 माइनस आयन, मैगनेसियम और ओक्साइड मिलकर कार्वोनेट बनाते हैं, इसका सूर्थ है CO3 की फावर 2 माइनस, केल्सियम और सल्फाइड मिलकर सल्फाइड बनाते हैं, SO3 की पावर माइनर 2 माइनस आयन है Zinc और Sulfate मिलकर यह आपका SO4 की पावर 2 माइनस आयन Iron को Fe2 पिलस कॉपर Cu2 पिलस Aluminium Nitrite मिलकर Phosphate बनाते है PO4 की पावर 3 माइनस आयन Iron Fe3 पिलस कुछ तत एक से अधिक सहयोज़क्ता दर साथे है सहयोज़क्ता को हुश्टक मैं projets Men Igesties संख्याहों द्वारा पिदलसित करता है इस आपकी रोमन संख्या देगी मानव की दो भजायं तता Octopus की आठ भजाय होती है Octopus की एक भजा मानव की किवल एक बुजाग पकड़ सकती है यदि एक ओक्टोपस को कुछ मानव को इस पिकाल से पकड़ना है कि उनकी आठ बुजाएं मानव की दोनों बुजाओं के साथ पेउप्थ हो जाएं तो आपकी विचार में ओक्टोपस कोल कितने मानव को पकड़ सकता है आप ओक्टोपस को O और मानव को S से निरूर्पित कीजिए क्या आप इस सयोजन के लिए सूत लिख सकते हैं क्या आप OH को सूत के रूम में प्राप्त करेंगे पदांग चार ओक्टोपस द्वारा पकड़े गए मानव की संख्या को बिदासित करता है सीधा सा मतलब है कि O है उसमें इतनी सकती है कि हाइड्रोजन की चार आयन को समाल सकता है सायनिक 3.6 में कुछ सरल एवं बहु परुमाड़िक आयनों की सयोजक्ता दी गिए सयोजक्ता के बारे में हम और अधिक जानकारी यंगले अधिया में परप्त करेंगी तो रासायनिक सूत लिखते समय आपको निम्नेनीमों का पालन करना चाहिए कौन से नियम है आयन की सयोजक्ता अथवा आभी संतुलित होना चाहिए जब एक योगे किसी दातू या पर अधातू की सयोजक्त से निर्मित होता है तो दातू के नाम अत्वा उसके पिदी को रसायनिक सूत में पहले लिखते है उधारान के लिए केल्सियम ओक्साइड सी ए ओ सोडियम केलोराइड एनेसिया आरेन सलफड़ाइड एफियस कॉफर ओक्साइड सी यू ओ इत्यादी जहां पर ऑक्सीजन केलोरी इन सलफ़र अधातू है तथा उन्हें दाई तरफ लिखते है जब केल्सियम सोडियम आरेन कॉपर दातू है उन्हें बाई तरफ लिखते है बहु परमाडुक आयनों द्वारन निर्मित योगुकों में आयनों की संख्या दर्साने के लिए आयनों को कोश्टक में लिखकर आयनों की संख्या कोश्टक के बाहर लिखते हैं उधारन के लिए mg इसे कोश्टक में OH उसके बाहर आलार 2 यदि बहु परमाड़ुक आयन की संख्या एक हो तो कोष्टक की आवस्यक्ता नहीं होती, उधारन के लिए इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं, N, A, O, H अगर दो है तो इसे कोष्टक की जिरूरत पड़ीगी, अगर नहीं है तो इसे इस तरह से लिख सकते हैं सरल योगों के सूत देखते हैं, दो गिन विन तत्तों सेने में, सरल तम योगों को दो यंगी योगी कहते हैं, सायनी 3.6 में कुछ आयनों की सयोजक्ता देगे, आप इनका उपयोग योगों की सूत्रों को लिखने के लिए कल सकते हैं हम पहले संगटक तत्तों के पितिक लिखकर उनकी सयोजक्ता लिखते हैं, जैसा कि नेमन उधारन में 10 आए गया है, तत्त परश्चा सयोजित परमाणों की सयोजक्ता को क्रोस करके अडों सूत्रों लिखते हैं, उधारन के लिए आप लोग हाईडोजन किलोडाइट का सू सूथ, तत्त पिती एच हो गया, शयोजगता एक हो गया, इसका C e a 2, hydrogen किलोडाइट का रसानिक सूथ होगा आपका, ठीक है, hydrogen sulfide के सूथ की बात कह मेगनेसियम किलोडाइट का सूत ग्याद करने के लिए पहले हम धनायन का संकित Mg2 लिखते हैं इसके परचात रडायन किलोडाइट यानि की Cl लिखते हैं तब परचात इनके आविसों को आडा तरचा करके हम सूत पराफ करते हैं इस तरह से मेगनेसियम किलोडाइट का सूत Mg आएण इसका देख रहे होंगे माइनस एक माइनस और आविस तू आविस यहां एक बन है और टू पिलस Cl MgCl2 इस तरह से लिख सकते हैं इस पेकार हम देखते हैं कि मेगनेसियम किलोडाइट के अड़ों में 2 किलोडाइट आएण CEL माइनस पितिक मेगनेसियम का आएण और Mg2 पिलस के लिए होता है इस पेकार के आएण आएणिक योगिकों में धनात्मक रडात्मक आविसों का संतलन होना चाहिए संपूर्ण सरजना ओदासीन होनी चाहिए द्यान देने योग बात यह है कि इस पेकार के सूत्तों में आएण के आविसों को नहीं दर्शाया जाता है अलूमिनियम ओक्साइड का सूत तर्थ हो गया पितिक Al और आविस 2 माइनस और आविस या 3 पिलस O इस तरह से Al2 O3 इसका सूत हो गया केल्सियम ओक्साइड इस तरह से इतिक हो गया इसका C8 और आविस 2 माइनस 2 प्लस O या आपका O गया यहां पर दोनों तत्तों की सहुजक्ता समान है इस सूत को C2 और O2 प्राप्त होता है किन्तों हम इस सूत को C0 की रूम में भी सर लिखित कर सकते हैं यानि कि दो को अनपात ले लिजिए यानि की कॉमन है तो हटा देंगे बहु परमाडू कि आयनों बाले यह विकों की बात करें तो सोडियम नाइटरेट का सूत Na इसका आविस बन माइनस और आविस इसका Na3 का NO3 का बन पिलस इस पिकार से NaNO3 इसका सूत को गया कैल सी हम हाईडरोक्टाइड का सूत Ca इसका आविस एक माइनस और OH का टू पिलस इस तरह से Ca कोश्टक OH इसका आदार दो हो जाएगा अगर एक होता है यहां आविस इसका एक होता तो इससे कोश्टक की हमें जरूरत नहीं पढ़ती आपको द्यान देने यह बात देया है कि कैल्सियम हाईडरोक्साइड का सूत Ca OH2 कोश्टक में लगाकर है ना कि Ca OH2 है अगर याद रखें यहां फिर से बोल देता हम एक आविस होता तो इस तरह से आप लिख सकते थे Ca OH2 ना लिखते हैं अगर आपके बहुप परमाड़ों के यानी के दो हैं तो यहां आप लोग Ca फिर कोश्टक होए फिर कोश्टक बंद 2 आधा इसका लिखेंगे जब सूत में एक ही आयन के दो या दो से अधिक आयन होते हैं तो हमें उसके लिए कोश्टक का उपियोग करते हैं यहां हुआ है OH की कोश्टक रखकर पदांग 2 लगाते हैं तो जो इहां रिदिश्ट करता है कि कालंधों के साथ 2 हाइट्रोक्सी समूह जूडएं दूसरे सब्दों में कर्सियम हाइट्रोकसेड में तो उक्सिजन अबन आध्रोजन के पितिक के दो दो परमाड़ों है सोडियम कार्बोनेट का सूत एक तीग हो गया यह इन टू- इसका आविस हो गया और सीओ-त्री का एक हो गया इस तरह से इसका सूत लग सकते हैं एने टू-त्री ओपयोग तो पर्माड उधारन में कोश्टक के ओपयोग हो गया आवस्तकता नहीं है क्योंकि बहु पर्माडविक आयन कार्बोनेट की हैं का एक ही आयन वित्वान हैं अमोनियम सलफेट का सूत लिख सकते हैं इसी तरह से आप लोग एनेच पोल कोश्टक टू- एसोपोल इसी से था मंदिद यह कुश्चन्स दिए गया हैं भी लगाते रहे ना आप लोग आपक करना की बैवीचना कर चुके श्तरहारन का घ्रमान का परईखलन करने के लिए किया जा जा सकता हैं किसी पतात का आँडविक द्रमान उसके सभी संगन्तल्वाड़ों की द्रमानयों का योग होता है इस पकार यह अडूँं हुआ है सापीघजेत द्रमान हैं जिसे इकाई ए उद्वारां ब्यक्त किया जता हैं। उधारन के लिए जल S2O के साफ़ेक आणविक द्रमान का परिखलन कीए। नाइट्रिक अम्न एचैनो त्री के आणविक द्रमान का परिजवन कीए। hydrogen का परमाडू द्रमान 1 U, तथा oxygen का परमाडू द्रमान 16 U, अत्था जल जिसमें 2 परमाडू hydrogen, एक परमाडू oxygen होता है, का आज़िक द्रमान, बराबर होगा आपका 2 into 1, फिर आपका पिलस में होगा 1 into 16, बराबर होगा आपका 18 U, इसी तरह से आप लोग नाइट टिक हम लखा निकाल सकते हैं सूत एकाई द्रमान किसी पदात का सूत एकाई द्रमान उसके सभी संगटक परमाड़ों के परमाड़ों द्रमानों का योग होता है सूत द्रमान का परिकलन उसी पकाल से करते हैं इस पिकार से हमें, हमने आड़विक द्रमान का परीपलन किया है, अंतर के वल इतना होता है कि जहां हम उस्पदात की सूत दिकाई का उप्युव करते हैं, जिसके संगठक आयल होते हैं, उधारन के लिए सोडियम के लोड़ाई, इसका सूत है NACL, इसके एकाई सूत द्रमान का परीपलन निमने पिकार कर सकते हैं, एक इन्टू 23 यू पिलस एक इन्टू 35 यू परवर 58 दसमलो 5 यू, उधारन के लिए इस तरह से विल ले सकते हैं, आपलों, निकाल सकते हैं, एमोल आवागरादो संख्या द्रमान की भी संबन है, कार्बन परवाड़ुव कमोल, या जाके 16 ुऑ 22 इंटू 22 यू के klon के परमाड़ुवए 12 ग्राम कर्वन hydrogen परमाड़ुवं का एक मोल्ट, 16 ॉऑ på 22 यू 10 की परिज हाइट्रोजन के परमाड़ु, एक ग्राम हाइट्रोजन के परमाड़ु, किसी भी ऐड, कड़ परमाड़, यू अदुवा आयन एक का एक मोल 6.022 इंटू 10 की पावर 23 उस कड़ की संक्राइब उन कड़ों का सापेक दिर्मान अड़ों का मोल एक मोल 6.022 इंटू 10 की पावर 23 अड़ों की संक्राइब आडविक दिर्मान जी है ये भी आपके questions दिये गए ने भी देख सकते हैं आप लो फिर आपकी मोल संक्राइब न याद रखिए आप लोग science ऐसी एक चीज है कि जो बड़ी बोरिंग लगेगी आपको अगर आप प्रयोक साला में बैठे होते हैं तो साइद आपको बड़ा इंट्रेस्टिंग फिल है बड़ा अच्छा लगता लेकिन पढ़ने में से बोरिंग लगती है तो क्या कर सकते हैं हमारे पास को दूसरा कोई बिखल्प भी रही है तो हमें पढ़ना तो है तो इसलिए पढ़ रहे हैं या हम hydrogen और oxygen की कि अभी किया का उधारन लेते हैं जिसमें जल निर्मित होता है 2H2O2 अभी किया करके 2H2 बनाता है उपयोग तब की या या निर्दिष्ट करती है कि hydrogen के 2ड़、 oxygen के एक अड़ों के साथ अभी किया करके जल के 2ड़ों करते हैं, निर्मित करते हैं अथबा hydrogen के 4u oxygen अड़ों के 32 के साथ सेविजन करके 36 जल अडू निर्मित करते हैं। उपयूत समयकर्ण से यह निसकस निकाल सकते हैं कि हम किसी भी पदार्थ की मात्रा उसके द्रमान अस्वा उसके परमाणों की संख्या में से अभी लक्चित कर सकते हैं। परन्तु एक द्रसाइनिक अभी किरिया समयकर्ण से अभी किरिया में भाग लेने वाले परमाणों अत्वा अडू की संख्या सीधे पराप्त की जा सकते हैं। इसलिए पदार्थ की मात्राओं का ग्यान उसके द्रमानों की आधार की अफेक्चा है। उनके अडू अत्वा परमाणों की संख्या की आधार पर पराप्त करना अधिक सुभी दायनक होता है। अत्वा नई इकाई मौल पिस्तावित की गई है। कि इक मौल में मात्राओं की वह संक्या जो ग्राम में, इसके परमाणों अत्वा आधा आधा द्रमान की वराबर होती है। किसी पताप के एक मोल में कड़ों परमाणु अत्वा अडू अत्वा आयन की संख्या निश्चित होती है जिसका मान 6.0 बाइस इंटू दसकी पावलतेईस होता है यह मान प्रायगुट बिधी से प्राप्त किया गया है इसको आवग्रादो इस्थरां किया फिर आवग्राद ग्रादो संख्या भी कहते हैं जिसको हम लोग एन अधा जिरो से निरुपित करते हैं यह नाम इतालवी विज्ञानिक आवग्रादो के सम्मान में रखा गया है एक मोल किसी प्राप्त का 6.022 इंटू दसकी पावलतेईस संख्या में जैसे एक दर्जन बरावर बार है एक ग्रुस बरावर 144 यह पी मोल एक संख्या से सम्मंदित है पलंदू दर्जन या ग्रुप्स की तुला में इसका एक और लाव है वह यह है कि किसी प्रिशिष्ट प्राप्त की एक मोल में दर्मान निष्चेट होगा है किसी प्राप्त की एक मोल का द्रमान उसके सापिक्च परमाडू परमाडू एवं अडू यानि की द्रमान ग्राम के बराबर होता है किसी तत्य का परमाडू द्रमान उस तत् आत्मागमान को लेना पड़तारों परफ количество u से cg में परिवर्तित करना होगा परमाडू के smaller द्रमान को Gram परमाडू द्रमान भी कहते हैं उधारण के लिए hydrogen परमाड़ों के Draman रफमाड़ों एक U होता है अता hydrogen काfam परमाडू द्रमाड एक G होता है एक Workday एक द्रमान हैं मैं केवल एक हाइड्रोजन परमार्ण होते हैं एक ग्राम हॉग्ट नोश के एक मोल्ड परमार्ण होते हैं अर्थाए उस में 022 इन्टू दसकी पावर counted इस 023 फडव के परमार्ण होते हैं इस प्रिकार 16 द्रमान औक्सिजन में किवल एक औक्सिजन पर्माड़ू होता है। 16 g omox iegen में उसके एक more पर्माड़ू होगी। अरफास में 16 갑자기 02 इन्टो 10 की 23 ऐकétéरेईज के पर्माड़ू होगी। किसी अड़ू के ग्रामiese 80द्रमान फसके संख्यात मकमां होगी। जो उसके अडू द्रमान के बरापर होता है, उसको उप्योक्त की तरह रखते हैं, परंतो हमें एकाई को U से G में परिवर्थित करना होगा, उधारन के लिए जैसा कि हम पहले ही जल S2O के अडू द्रमान का परिकलन कर चुके हैं, जिसका मान 16U द्रमान आता है, यहां से हम य 6.22 इंटू 10 की पावर तेश जड़के अडू होते हैं, रसायनकों को अभी क्रियाओं को संपन कराने के लिए परमाडूं एवं अडूं की संख्याओं की अवस्त्ता होती है, इसके लिए उन्हें द्रमान को ग्रामों में संख्याओं के साथ संपन्दित करना पड़ता है, इसको निम्न पिकाल से कर सकते हैं, एक मोलो बरावर 16, 6.22 इंटू 10 की पावर 23, ग्राम सापेक्च द्रमान, अता है रसायनक के रसायनकों के परिकलन की एकाई मौल होती है, 1896 में बिलहेल्म, पॉस्ट वाल्ड ने मौल सब्द पिस्तावित किया था, जो एक लेटन सब्द मौज से विद्पन होता है, जिसका आरत होता है डेर, किसी बदारत को परमाडूं अत्वा, अडवों को डेर की रूम में विच्चार किया जा सकता है, इसे उधारन से देश सकते हैं, निमलिखित में मौलों की संख्या का परिशलन कीजिए, बावन ग्राम हीलियम, द्रमान से मौल पराप कीजिए, बारे दसम्लों 0,44 into 10 की पावर 23 इलियम परमाडूं की संख्या कड़ों की संख्या से मौल पराप कीजिए, इस तरह से हल कर सकते हैं, मौलों की संख्या N, द्रमान, दिया गया द्रमान M, मौला द्रमान M, कैपीटल में, दिया गया कड़ों की संख्या N, कैपीटल में, यू और हिलियम का मोल वार द्रमान में चार जी अता मोलों की संख्या द्रमान द्रमान इस तरह से आप लो निकलाएं हम जानते ही कि एक मोल बराबर होता है यह संख्या आप लोग अच्छे से बता रहा हो ना कि वड़ा बोर्डेंग लगता है लेकिन क्या कर सकते हैं यह सभी को आप देख सकते हैं तो आपने क्या सीखा है इस अध्याय में एक इसमें बोरिंग का काम है तो इसमें यह एक अच्छी बात है कि हम लोगों को लाश्ट में निस्रस भी बता दिया जाते हैं क्या क्या सीखा है किसी भी अभिक्रिया में अभिकारवों और उत्पादों के दिर्मान का यूग आप परिवर्पनिय होता है यह द्रमान की सनक्षन का नियम कहलाता है एक सुध्य रसानी की यूगिक में तत्थ हमेशा दिर्मान की निष्चित अनपात में विद्दमान होते हैं इसे निष्चित अनपात का नियम भी कहते हैं तत्य को सुखिस्तम कर परमाडू होता है जो सुतंत रोग से प्रयार नहीं रह सकता है खता उसके सभी रसानिक गुड़ धर्मों को पिदर्शित करता है अडू किसी तत्य अथबात योगे का हुआ सुखिस्तम कर होता है जो सामन दसाओं में सुधंत रह सकता है या होगा के वॉय कौन जो आयन की तरह बेवार करता है उसे बहु परमाडविक आयन कहते हैं उनके ऊपर एक निश्डित आभीस होता है आधुक यूगिक को त्योगिकियों के रसार्माड़ वीफित कर्द्छा कंते हैं पितेक आयन के उपर आवेसों की संख्या द्वारा योगिक के रसायनिक सूत ज्याद करते हैं बिग्यानिक भिन भिन तत्तों के परमाड़ू के द्रमानों की तुलना करने के लिए साफिक परमाड़ू द्रमान इसके लखा उपिव करते हैं कार्बन बारे समिस्थानिक आईसोटोप के परमाड़ू का साफीक द्रमान बारे निर्दिष्ट करता है किया जाता है अन्य सभीवी तत्तों के परमाड़ू का साफीक सी द्रमान कार्बन बारे परमाड़ू के द्रमान के साथ तुलना करके प्राथ करता है चेह दसमलोग जीरो बाइस इंटू दसकी पावर देज आवुगरा दो इस्थांग है जो बारे एक ग्राम बिद्दमान कारवन बारे में परमाड़ों की संख्या को दफसाता है मौल पदाथ वह या Makra कि है जिसमें कडों की संख्या परमाड़ों या फिर तिकाई आदी कारवन बारे में है जिदमान परमाणों की बराबर परमाणों के बराबर होती है पदारतों के एक मौल अड़ों का द्रमान उसके मौलर द्रमान के कहलाता है यह आपके प्रस्चेंस दिये गए हैं इसी अध्यास से संबंदित आप देख सकते हैं याद रखें इसकी BPD आपकी टेलीग्राम पर ही अप लगते हैं एक बार आप लोग उससे भी पढ़ सकते हैं जब आपको टायम मिले तो उससे भी पढ़ते रहे हैं मेरा मानना है सीधा बाद सीधी सी बाद एक से दो बार आप लोग NCEIT पढ़िए उन निकल जाईए इसमें रटने का तो कुछ काम ही नहीं है अगर एक दो अगर भी सरचना के बारे में का तो चलीं हम लोग बात कर रहेते एंसी इसीभी आटी कख्छा 9 यीपार को बचिन्वी तो इसके बारे में भी कख्छा 10 11, 12िकी hullोग बख्स देखेंगे तो आपकी कक्षा 6-9 तक की जो भी वुक्स हैं आपकी लिए यानि की सेविल सर्वेस या फिर इस्टेट PCS के लिए उन सभी के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं तो आज इसमें बात करेंगे अध्याय चार के बारे में क्योंकि इससे पहले हम लोग तीन अध्याय आपकी खतम कर चुके हैं तो चौत्र अध्याय में है आपकी परमाडू की सरजना याद रखिए समय रहते हुए आपको NCEIT को पढ़ ले क्योंकि इनका कोई दूसरा विकल्प नहीं है और आप सोचें कि इसके इने में बेना पड़े आप पेपर निकालने तुम उसके लिए मुझे तो नहीं लगता है कि आप निकाल सकते हैं फिर अगर आप बिद्वान हैं तो आपकी बात अलग है तो आज जानते हैं हम लोग परमाडू की सरजना अध्याय तीन में हम पढ़ चुके हैं कि पदार्थ परमाडूं और अड्मों से मिलकर बने होते हैं जो पदार्थ में उठता है कि किसी एक तत्त का परमाडू दूसरे तत्त के परमाडूं से बहनने क्यम पूता है क्या परमाडू बास्तों में अभीभाज होते हैं जैसा कि डाल्टन ने पित्रिवादित किया था या परमाडूं की भीतर चोटे अन्यकडवी विद्वान होते हैं इस अध द्याय में पिष्ण का उत्तर डूढ़ने की कौसिज करेंगे हम आउप परमाडवे कड़ों और परमाडू के बेवेन पिकार के मोडूलों के पारे में पढ़ेंगे जिनसे यह पता चलता है कि एक कड़ परमाडू के भीतर किस पिकार बेवस्ते होते हैं उननीस भी सिताप्ती केंट में विज्ञानिकों की समख्च सबसे बड़ी चुनोती थी कि परमाडवों की सरचना और उनके उसके गुड़ों के बारे में पता लगाना परमाडवों की सरचना को अनेक प्रियोंगियों के आदार पर समझाया गया है परमाडवों के अविभाज ना होने की संकेतों में से एक संकेत इस्तिर विद्धु तथा बिभिन ने पदार्थों द्वारा विद्धु चालन की परिस्तितियों के अध्यन से मिला है पदार्थों में आविसित कड़ों की प्रकिति को जानने के लिए आईए हम निमने क्रिया कलाब करें एक बात हमें सा याद रखिए कि जो भी क्रिया कलाब दिये गए है इन्हें ना करने की जरूरत है बस आपको पढ़कर निकल जाना है क्योंकि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप क्रिया कलाब करते या प्रियोग साला में करते बैठे रहे जाने तो कक्षा नौबी का जो छत होगा वो आराम से कलकी बैठा रहेगा क्रिया कलाब 4.1 सोखे वालों पर कंगी कीजे क्या कंगी कागज की छोटे-छोटे टुकड़ों को आकर्सित करती है काज की एक छड़ को सिल्की के कपड़े पर रगड़ी है और इस छड़ को हवा से भरे गुबारे के पास लाएए क्या होता है ध्यान से देखिए इन क्रिया कलापों से क्या हम यह निसकर्ष निकाल सकते हैं कि दो वस्कुओं को आपस में रगड़ने से उनमें विद्धूत आविस आज जाता है यह आविस कहां से आता है इसका उत्तर तम मिला जब यह पता चला कि परमाडू विभाज चे और आविसित कड़ों से बना है परमाडू में उपस्तित आविसित कड़ों का पता लगाने में कई विग्यानिकों ने एकुदान दिया है 19-20 सताब्दी तक यह जान लिया गया था कि परमाडू साधारण और आविवाज कड़ नहीं है बलिकि इसमें कम से कम एक आव परमाडू कड़ एलेक्टॉन विद्धमान होता है जिसका पता जेजित टॉम्सन ने लगाया था इलेक्टॉन की समद्ध में जानकारी प्राप्त होने के पहले इगोल्ड इस्टीन ने 1886 में एक नई विक्रण की खोज की जिसे उन्होंने केनाल रे का नाम दिया था आपको बताना है या कि 1885 में हमारे देश में क्या घटना घटी थी महारत में एक अच्छा कोई संस्थान किसकी स्थापना की गई थी या कोई अच्छी घटना आपको नीचे बताना है एक नई धाना आवरसित विक्रण थी जिसके द्वारा अंतरता दूसरी अवपरमाड़ कड़ों की खोज हुई इन कड़ों का अविस एलेक्टोन की अविस की बराबर किन्तु विप्रईद था इसका द्रमान एलेक्टोनों की अभिप्चा लगबग 2000 गुणा अधिक था उनको प्रोटोन नाम दिया है समानता एलेक्टोन को ए के इरेड आविस की द्वारा ओ प्रोटोन को पी पिलस आविस के द्वारा तरसाया जाता है प्रोटोन का द्रम्मान एक एक आई और इसका आविस पिलस बन लिया जाता है एलेक्टोन का द्रम्मान नगन और आविस माइनस बन माना जाता है ऐसा माना गया है कि परमाडू प्रोटोन एलेक्टोन से बने है जो परसपर आविसों को संतुलित करते हैं ये भी वितित हुआ है कि proton पर्माडू के सबसे भीतरी भाग में होते हैं electron वो को आसानी से निकाला जा सकता है लेकिन proton वो को नहीं आसानी से निकाला जा सकता है अब सबसे बड़ा प्रिशन यह था कि कड़ पर्माडू की सरचना किस करते हैं और इससे हम विष्णों का अपतर नीची मिलेगा अभी आप लोग इन कोश्चेनों देख चुके हैं क्या देख चुके हैं क्या नाल केड़ने क्या होती है यदि किसी परमाडू में एक एलेक्टोन और प्रोटन है तो इसमें कोई आविस होगा या नहीं इन सब की बारे में जान चुके हैं परमाडू की सरचना हमने अध्यहतीन में डाल्टन की परमाडू सितहनत की बारे में पड़ा है ड़िसके न mess yön परमाडू आविभाज और अमी नासी है लेकिन परमाडू की बहतत है दो मूल कड़ूं इलेक्टोन और प्रोटोन की कोच्छ नए डाल्ट्रंग कि परमाडू सित्धान्त की इस धार्णा को गलत सावत कर दिया कि अब यह जानना आवस्त था कि इलक्टॉन और प्रोटॉन परमाडू की वीतर किस तरह बिवस्ते थे इसको समझने हाने के लिए बहुत से विज्ञान को ने बिन बिन पिकार की मॉडलों को पिस्तुत किया ज जेजे टॉम्सन पहले विज्ञानित के जिन्होंने परमाडू की सरचना से संबंदीत पहला मॉडल पिस्तुत किया था तो बात करते हैं टॉम्सन का परमाडू मॉडल टॉम्सन ने परमाडू की सरचना से संबंदीत एक मॉडल पिस्तुत किया जो किसमस के की तरह था इसक इसके अनुसार परमाडू में धनाविस तरबूज की खाने वाले लाल भाग की तरह विख्राब हैं, जबकि इलक्टॉन धनाविसित कोले में तरबूज की बीच की भाथी धसे होने, इस तरह से देखे यह इलक्टॉन, यह धनात्मा कुपर, गोला, टॉम्सन का परमाडू मो बैटिस बहुतिक सास्त्री जेजिट टॉम्सन, इनका जनम होता है 18 दिसंबर 1856 में, मैंचेस्टर की कीचम हिल छेत में हुआ था, एलेक्टॉन की कोच के कारण 1906 मेने में, बहुतिक सास्त में नोबल पुरुषकार मिला, और 35 बरस तक भी केम्बरिज में, के वेंडेस प् नेयोबियों को भी आंगे चलकर नोबल पुरुषकार मिला, एक बात याद रखिए एलेक्टॉन की कोच किस न की थी, आपके जीजे थॉम्सन ने, और इसी के लिए टॉम्सन ने, इसी के लिए ने नोबल पुरुषकार मिला था 1906 में, टॉम्सन ने पिस्तावित किया कि पर्माडू धनाविसत को लेका बना होता है, और इलेक्टॉन इसमें धसे होते हैं, रेडात्मक और धनात्मक आविस पर्माड में समान होते हैं, इसलिए पर्माडू पिद्धो तिये, रोख से उदासीन होता है, यागे भी टॉम्स की मॉडल से पर्माडू के उदासीन हो अर्नेश्ट ब्रदर फोर्ड या जानने के चुकते कि इलेक्टॉन पर्माड़ों की वीतर कैसे विवस्ते थे उन्होंने एक प्रियोग किया इस प्रियोग में तेज गती से चल रहे अलफा कड़ों को सौने की पन्नी पर ठकराया इन्होंने सौने की पन्नी इसलिए चुनी क्योंकि बे बहुत पतली परच चाहते थे सौने की ये पन्नी एक हजार पर्माड़ों के बराबर मोटी थी इन्होंने इनके अधिक पिच्चेपण की आसा नहीं जी थी सौनी के परमाड़ू, अलफा कर्ड। सौनी की परते हैं देखाए दे रहे हैं। लेकेन अलफा कर्ड पीकीडन प्रयोग परियोग ने आसा बिलकुल बिपरीत पैडाम दिया। इससे नेमलिकित पैडाम मिलें। क्या। तेजगती से चल रहे अधिक्तर अलफा कडھ सौनी की पणनी से सीधे निकल जाते हैं देखिये निकल रहे हैं इन्हीं की बात किया रहे है कुछ अलफा कड़ पणनी के दौरा बहुत छोटे कॉंट से बिच्छे पर त्यानी की लॉढ़ दें आश्चे जनक रोप से पितेग 12,000 कलों में से एक कड़ बापस आ गया तो रदर फोर्ड के अंसार एरपईडाम उसी पिकार अविस्वस्निय था जैसे अगर आप एक 15 इंच के तोप के गोले को टीसू पेपर के टुकड़े पर मालते हैं उबर हो लौटकर आपको भी चोट पहुंचाता है तो ये रदर फोर्ड के साथ के बारे में जाल लिए इनका जनब होता है 30 अगरस्त 1891 में इसपेंग ग्योग में उन्होंने नाविकी ये बहुत तकी का जनब माना जाता है इनको नाविकी ये बहुत त्की का जनक माना जाता है रेडियो धरी मीता पर अपने यहुदान और सौनी की पन्नी के द्वारा परमाणू के नाविकी खोच के लिए बेबहुत बिसिद्धे 1908 मेने नोबल पुरुसकार भी मिला बहुत कीता इस प्रियोग की निसकर को समझने के लिए खोले मैधार में एक किरिया कलाब करते हैं माललें की एक बच्चा अपनी आख को बंद करते हुए एक दीवार के सामने कड़ा है उसे दीवार को और कुछ दोरी से पत्थर फेकने को कहें प्रिय पत्थर की दीवार से टकराने के साथ ही वह है वह एक कागh एक आवार सुनता है अगर उसे एक बार दोर आए अगर वह है इसा धस बार दोर आए तो वह दस बार आवार सुनेंगा लेकिन जब आँख बंद किया हुआ बच्चा तार से गिरी हुई चार दिवार पत्थर फेकेगा तो अधिकतर पत्थर उस घेरे पर नहीं टकराएंगे और कोई आवाज नहीं सुनाई पड़ेगी क्योंकि गेरे के बीच में बहुत सारे खाली स्थान है जिनके बीच से पत्थन निकल जाता है इसी तरह के अमसार अलफा कड पिकेडन प्रियोग के आधार पर अधर फोड़ने निम्ने परड़ाम निकाली पाउन कोई से परमाडों के भीतर का अधिकतर भाग खाली है क्योंकि अधिकतर अलफा कड बिना बिच्चे पित हुए सौनी की पन्नी से बाहर निकल जाते हैं यहाँ आपने चित में देखा भी है इस तरह ऐसे निकल रहे हैं बहुत कम कड अपने मार्ट से बिच्चे पित होते हैं जिससे यह ज्यात होता है कि परमाडू में धनाविसित भाग बहुत कम हैं बहुत कम अलफा कड 180 डिगरी पर बिच्चे पित हुए थे जिससे यह संकित मिला है कि सौनी के परमाडू का पूर्ण धनाविसित भाग और के प्रियोकों के आदार पर रदर्पोर्ड ने पर्माडु का नाबकी मोडल पिस्तुत किया, जिसके निमलिकित लग छंटे हैं, कौन बार्दू का कैंद धन आवश्त होता है, जिसे नाविक कहा दका है, एक पर्माडु का लगभग सम्पूर्ण द्रमां नाविक में होता है अब बात करते हैं रदर पोड की परमाडू मोडल की कमिया क्या क्या रही है आके वर्तूला कार मार्ग में चक्रन करते हुए अलेक्टॉन का इस्थाई हो पाना संभावित नहीं है कोई भी आविसित कर गोला कार कप्च में तुरित होगा तुरन की दौरान आविसित करों से उर्जा का विक्रन होगा इस पेकार इस्थाई कर्च में घूमता हुआ एलेक्टॉन अपनी उर्जा विक्रिक करेगा और नाविक से तकरा जाएगा अगर इसा होता है तो परमाडू आष्थिर होगा जबकि हम जानते हैं कि परमाडू इस थाई है क्या है परमाडू इस थाई है फिर आता है बोर का परमाडविक मॉडल रदर पोड की मॉडल पर उठी आवत्तियों को दूर करने की नेल्स बोड ने परमाणूं की रचना के बारे में रचना के बारे में निमलिकित अवधारणायं पिस्तुत की कैनि याद रखी इस्तरह से हो सकता है कि आप समझ सकते हैं कि पहले करीर आया कि देखते हैं responds तर उसमें सुधार हो दा जते हैं और अप समझ दो समय स सब्सक्राइब फर यूंह दूर करें फिर ऊन्ने की प्रहते हैघए लेक्टोन केवल कुछ निस्चित कप्छा वांवी चक्र लगा सकते हैं जब इलेक्टोन इस बेवी किर्थ कप्छा में चक्र लगाती है तो उनकी उर्जा का विकरन नहीं हुता है नीजिस बोर्ग के बारे में अगर बात करें तो इनका जनम होता है 7 अक्टूबर 1885 में कोपेन हेगन में हुआ था 1916 में कोपेन हेगन विस विद्याले में उनको बहुत की बहुतिक सास्त का प्रोफेसर नेवत किया गया अगर तीन चाथ बुक्स के नाम दे देंगे आपसे पूचेंगी कि इनसे इन में से कौन आपकी नीज सबोहर साहब की बुक्स हैं तो आपको बताना होगा इन कप्छाओं यानि की कोसों को उर्जा इस्तर कहते हैं चित चाहद असमलों तीन में एक परमाडू के उर्जा इस तरों को दिखाए गया है किसी परमाडू में कुछ उर्जा इस तरह ए ना भी हो गया या आपकी के कच्छ ए हो गया एन बराबर एक एल कच्छ हो गया एम कच्छ हो गया एन कच्छ हो गया एक अप्चाय की एलेहमेंट या फिर संखाओं एक दो तिंग चार की द्वारा दिखाई जाती है आपकी यह आपकी questions दिये गए हैं देख सकते हैं अब चलते हैं neutron 1932 में जे चैडविक ने एक और अवपरमाडविक कड की कुछ की जो अनाविसित और द्रमान में proton के बरावर था अता है इनका इसका नाम neutron क्या पड़ा neutron में होते हैं सामानता neutron को n से दर्शाया जाता है परमाडविक में उपस्तित proton और neutron के द्रमान की एक के दिखाड किया जाता है याद रखे एलेक्ट्रॉन की कुछ आपके जे जे टॉम्सन साहब ने की और न्यूट्रॉन की कुछ जे चैडविक साहब ने की ठीक अब बात करते हैं बिभिन कप्छाओं में एलेक्ट्रॉन कैसे बितरित होते हैं कि परमाड़ों की बिभिन कप्छाओं में एलेक्ट्रॉन अधिक्तम एलेक्ट्रोनों की संख्या को सूत 2N2, 2N2 से दसाय गया है, जहाँ N कप्छा की संख्या या फिर उल्जा इस तर होता है, इसलिए एलेक्ट्रोन की अधिक्तम संख्या पहले कप्छ, यानि की के में कोस में होगी, तो 2 इंटू 1 की पावर 2, जो N बन लिखा गया है N की जगए एक अक्छा है, ठीक है, बरावर 2, दूसरे कप्छ में आपकी होगी, L कोस में होगी संख्या, 2 इंटू 2 की पावर 2, यानि की 8 होगी, तीसरे कप्छ या, M कोस में होगी, इलक्ट्रोन की संख्या, 18 इस तरह से आप सूत लगा कर निकाल सकती, चौते कप्छ में N कोस में होगी 32, ठीक है, या आपकी पहले 18 तत्तों को की परमाड़ी सरजना की विवस्ता किरम है, हाईडोजन, हीलियम, लीथियम, बेरियम, पोरॉन, कारवन, नाइट्रोजन, आक्सीजन, ठीक है, देख सकते हैं, सबसे बाहरी कोस में इलक्टोनी के अधिक्तम संक्या कितनी होती हैं, 8 हो सकती है, किसी परमाड़ों के दिये गए कोस में, इलक्टोन तब तक इस्था नहीं लेती, जब तक कि उससे पहले बारी बाले भीतरी कप्छ, पूरुरूप से भर नहीं जाती, इससे इस परष्ट ह प्रता ही खशाएं क्रम अनुसार भरती हैं, अब आप उसी तरह से लग सकते हैं, कई बार आप तंकी का इस तरह सी फिलू कर देती हैं अपने घर की सभी तंकी वो पानी की, कि जब एक भरेगी उसके बाद ही दूसरी तंकी में पानी जाएगा, फिर दूसरी भरेगी तीसरी, तो इसी तरह आपका इन कोसों का यानि की कप्छाओं का है कि इससे पहले पूर्ण नहीं हो जाते हैं उसके बाद ही आपका आगे जाएगा जब तक आगे की नहीं बर जाएगे उससे आगे नहीं बड़ेगा पहले 18 तत्तों के परमाडव सरजना की विवस्था चित देख लिए आपने उपर अब किरियाकलाब 4.2 इस्थाई परमाडवीक मॉडल तियार करें और पहले 18 तत्तों की किरिय इलेक्ट्रोनिक विन्यास को दिखाएं पहले 18 तत्तों के परमाडव का सही वजन 54.1 में दी गए हैं सयोजक्ता हम पढ़ चुके हैं कि परमाडू की विभिनने कच्छाओं या कोसों में इलेक्ट्रॉन किस पेकार विवस्तित होते हैं किसी परमाडू की सबसी बाहरी कच्छा में उपस्तित इलेक्ट्रॉनों को सयोजक्ता electron कहा जाता है बहुर बरी श्कीम से हम जानते हैं कि किसी परमाडू के बाहतम कछ मेँ अधिक्तम आठ एलेक्ारण रख्स रखे जा सकتے है यह देखा गया है कि जिन तक्त्तों के परमाडू के बाहतम कप्छ पूरुप से electron आठ से भरे होते है – विरसानिक रूप से शक्त्रिय नहीं होते हैं दूसरे सब्दों में कहें तो ऐसे तत्तियों का सहयोजन सक्ति या सहयोजक का सून होती है इन अक्रिय तत्तों में से हीलियम परमाडू के बाहतम कक्ष में दो इलक्टॉन होते हैं और अन्ने में आपके आठ होते हैं सक्रिय तत्तों के परमाडूं की सयोजन सक्ति अर्थात अपने समान या पिर अन्नी किसी तत्त के परमाडूं से मिलकर अडू बनाने की प्रवत्ति अपने बाहतम कक्ष को पूरूरूप से भनने का प्रियास माना जाता है। आठ एलेक्टॉनवाले सबसे बाहरी बाहत्म कख्च को हम लोग अश्टक माना जाता है परमाणूँ अपने अन्तिम कख्च में अश्टक प्रापद करने के लिए क्रिया करते हैं या आपस में इलेक्टोनों की सांजिदारी करने, उनको ग्रहन करने या फिर उनका थ्यार करने से होता है, परमाड़ों के बाहतम कक्ष में इलेक्टोनों के अश्टक बढ़ाने के लिए, जितनी संख्या में इलेक्टोनों की सांजिदारी या इस्थानांतन होता है, वही उस का परित्याग कर सकते हैं। इसलीए इनकी सेयुवजक्ता संख्या 1 कि आप जाती है। क्या आप कि मैगनेसियम ऐलॉम्उनियम की सेयुजक्ता क्या है? один क करम्शा हथ्य और दो है।कि इनकी मैगनेसियम के बाहत्म कप्च में 2 और ऐलॉम्उनियम के 3 होते हैं। या curls कि परमाणों की बाहत्म कक्ष में साथ एलेक्टोन होते हैं इसकी सहयुजक्ता साथ हो सकती है किन्तु बाहत्म कक्ष में अश्टक बनाने के लिए फिलॉरीन के लिए साथ एलेक्टोनों का त्यार करने की अभिच्छा एक एलेक्टोन पराफ्ट करना अधिक आसा है, अता है इसकी सयुजक्ता, इसकी सयुजक्ता क्या होगी? इसकी सयुजक्ता अश्टक आठ में से साथ गटा के फिराथ की जाती है इस तरह फिलोरीन की सयुजक्ता एक है ओक्सीजन की सयुजक्ता का परिकलन भी इसी पिकार किया जा सकता है इस परिकलन में से ओक्सीजन की सयुजक्ता कितनी होगी आताहा पितिक तध्य की परमादुवों की एक निश्चित सर्वोजन सक्ती होती है जिसे इस इसारोजगता कहते हैं पहले 18 तत्तों की सहुझकता, 4.1 के अंतिम इस्थम्म में दीवी है, यह है आपकी सहुझकता, इसमें आप जो ओक्सिजन की बात कर रहे हैं, इसमें 2 होगी यह ओक्सिजन की सहुझकता, देखिए, तत्तों का नाम हो गया, पितिक हो गया चिन, परमाणू की संख्या हो गई, प्रोटोनों की संख्या, न्यूट्रोन की संख्या, इलक्टोनों की संख्या, यह इलक्टोनों का वित्रण है, ठीक है, सहुझकता है, हाइड्रोजन, पितिक चिन, ऐससे इसे बैत, परमाणू की संख्या, एक, प्रोटोनों की संख्या है, एलक्टोनों की संख्या, एक, औ और इसमें केक अक्षा में एक ही इलक्टान आएगा इस तरह से इसकी सभी जक्ता अबन होगी। इस तरह से ओक्षिजन की देख लीजिए बाकी आप देखते रहिएगा ठीक है ? 0, sorry oxygen की संख्या क्या है परमाड़ों संख्या, 8, और proton की संख्या, 8, neutron की संख्या, 8, और electron की संख्या, 8, और इसके 8 में जैसे आप 8 electron है total, तो इसमें बितरंट किस पिकाल से होगा electron का, दो पहली कछा में, फिर 6 है उसके बाद, दूसरी कछा में, L कछा में, इस तरह से आपके 2 सई अप्ता होगी इसकी के इस तरह से स्कीन सॉट ले लीजिए या फिर आप लोग पीडिया डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिए अब चलते हैं हम लोग परमाडू संख्या तरह द्रमान संख्या के बारे में परमाडू संख्या दीखते हैं हम जाते हैं कि परमाडू की नाविक में प्रोटोन विद्दमान होते हैं एक पर्माडू में उपस्तत प्रोटोन की संख्या उसकी पर्माडू संख्या को बताती है इससे आप लोग जैड के द्वारा दल साते हैं किसी तत्य के सभी अडूओं के की पर्माडू संख्या जैड समान होती है बास्तों में तत्यों को उसके पर्माडू में वेदमान प्र वायिवासित किया जाता है Hydrogen के लिए 1 एक है, च्योंकि Hydrogen पर्माडू के नाविक में किबल एक proton होता है, इसी पेकार Carbon के लिए 6 है क्या है 6 इस पेकार है एक पर्माडू के नाविक में उपस्तेतτε प्रोडोनों विकल संख्या को आप लोग परमाडू संख्या कह देती हैं, फ़र आप सुनते ही द्रमाण संख्या, एक परमाडू की आओ परमाडू एक कड़ों के अद्धेन की बाद हम इस निसकर पहुंच सकते हैं, कि विवारिक रूम में परमाडू का द्रमान उसमें विद्ध्मान प् होता है वोधालनके लिए कार्वन का द्रमान 12 क्योंकि इसमें 6 प्रोटोन और 6 न्यूट्रोन होते हैं लिए 6 बेकोफान सक्तावीं का द्रमान स्ताई सिर्जलों 13 आपकी प्रोटोन होते हैं उसमें 14 न्यूट्र About एक परमाडू की नाविक में उपस्तित प्रोट्रोनों और निट्रोनों की कुल संख्या की योग को द्रमाल संख्या कहा जाता है किसी परमाडू को दर्साने के लिए परमाडू संख्या द्रमाल संख्या और तत्य का इतीक इस पेकार से लिखा जाता है द्रमाद संख्या तद्ध का विती हो गया उसके बाद परमाडू संख्या थे इस तरह से आप उधारन के लिए नाइट्रोजन को इसपेकार लिख सकते हैं थे अब चलते हैं वोग समझ्थान की वह प्रक्ति में कुछ तद्धों के परमाडू की पहचान की लिए जिनकी परम संख्या अलग अलग होती है उधारन के लिए हैट्रोजन को लें इसके तीन परमाडवी स्पेसीज होते हैं प्रोटीमियम डियूटेरियम ट्राइटेरियम पितेग की परमाडू संख्या समान होती है लेकिन द्रमाड संख्या जो है उपर एक क्रमसा एक दो तीन है इसी तर इसी तरह आप किलोरीन ले सकते हैं इनो धारणों के आधार उपर समिस्थानिकों को इस पेकार परिवासित किया जा सकता है कि एक ही तत्य के परमाड़ू जिनकी परमाड़ू संक्या तो समान में होती है लेकिन द्रमाड संक्या भी नहीं होती है इस तरह हम कह सकते हैं कि hydrogen परमाडू के तीन समिस्थानिक Crotium M, deuterium और Triterium होते हैं आपके याद रखे सीधी भाद आपके समिस्थानिक की अगर परीद भावसा पूचे तो आपको बताना है कि एक ही तत्य के परमाडू जिनकी संख्या परमाडू संख्या तो समान होती है लेकिन जो दिर्मान संख्या होती है वो अलग-अलग होती है बहुती तत्तों में समिस्थानिक कमिसरन भी होता है किसी तत्त का पितेक समिस्थानिक सुद्ध पदालत होता है समिस्थानिकों के रसाइनिक गुड़ समान है लेकिन बहुती खुड अलग लग होते हैं परक्यती में किलोरीन दो समिस्थानिक रूपों में पाए जाता है जिसका द्रमान 25 और 27 जो थ्री अनवाद एक के अनवाद में होता है अब यह विशन उठता है कि किस पेकार को किलोरीन परमानों के द्रमान मानना चाहिए आएए पता लगाते हैं किलोरीन का ओसत परमानों द्रमान होता है इस तरह से आप करें इस तरह से निकालें किसी ब्राक्तिक तत्त के एक परमानों के द्रमान उस तत में विद्रमांत सभी प्राक्तिक रूप में शिपाय, जाने वाली परमाड़ूं के ओसत रूबान के बराबर होता है, अगर किसी एक तत का कोई समिस्थानिक नहीं है, तो परमाड़ूं का द्रमान उसमें उपस्थित प्रोटोन, निडरान के द्रमान का योग होता है लेकिन अगर एक तद्ध समिस्थानिक गुरूप में उपस्तित होता है तो हमें पित्धिक समिस्थानिक गुरूप का पितिसा जानना हुगा औस द्रमान की गढ़ना करने होगा इसका मतलव यह नहीं है कि किलोरीन के परमाड़ूं का द्रमान एक बिनात्माव संख्या 35.5 है इसका ताथ पर यह हुगा कि गर आप किलोरीन की कुछ मात्रा लेते हैं तो इसमें किलोरीन के समिस्थानिक होंगे और समिस्थानिकों की अनुरूपयोगों की बात करें जिनका उप्यों हैं विविन्ने चेत्रों में करते हैं उनमें से कुछ निम लिखे थे यूरेनियम के एक समिस्थानिक का उप्यों परमाडू गटी में इन्धन की रूम में करते हैं कैंशन की उप्चार में आपने सुना होगा, कोबाल्ट के समिस्थानिक आउपयू करते है गैंगा रोक की इलाज में आयोडीम के समिस्थानिक आउपयो करते है थ्रेक्स सब्द सुनते हैं संभारी दो तक्ट कैलसियम, इसका पर्माडू संख्या 20 है और आरगन परमाडू संख्या इसकी 18 की बारे में विचार केजिए परमाडू में प्रोटोनों की संख्या भिन्न में नहीं दोनों तत्तों की द्रमाड संख्या 40 है यानि तत्तों में से इस जोड़े जोड़े अड़ों में पुल निवकलियनों की संख्या समाने, अलग अलग परमाडू संख्या वाले तत्तों को जिनकी द्रमाडू संख्या समान होती है, संभारिक कह लगती है, और जहाँ आपके परमाडू संख्या समान थी, लेकिन द्रमाड अलग लगती, उन्हें सम्मिस्थाने कहा गया था, ठी तो आपने क्या कैसे कि लिए इसमें पिज्ञान में ये अच्छा है कि आपके लिए बता दिया जाता है कि आपने क्या पढ़ा गाए यानि कि निस्क्रस की रूम में एलेक्टॉन प्रोटॉन की कोच कुछ करमसा जी जे-जे-टॉम्शन और यी गोल्ड इस्टीट ने की थी जेजे टॉम्सन ने यह विस्तावित किया कि एलेक्टॉन धनात्मक गोले में धसे होते हैं तो रदरफोर्ड के अलफा कड़ों के पिकीड़न प्रेयोग ने परमाडू के अंदर की कोच किया रदरफोर्ड के परमाडू मोडल ने पिस्तावित किया कि परमाडू के अंदर बहुत छोटा केंद्रक होता है और एलेक्टॉन के अंदर के चारों और गुनते हैं परमाडू की इस्थिरता कि इस मोडल से व्याक्या नहीं की जासाथी नील बोर्दवारा दिया गया परमाडू का मॉडल अधिक सफल था उन्होंने प्रिस्तावित किया कि इलक्टॉन केंद्रक के चारों और निश्चे तूर्जा के साथ अलग-लग कक्छाओं में बित्रे थे अगर परमाडू की सबसे बाहरी कक्छाओं भर जाती हैं तो परमाडू स्थिर होगा और कम प्रियासिर होगा जे चैड़ भी ने परमाडू के अंदर न्यूट्रोनों की उपस्तिती कुख हो जाए इस पेकार परमाडू के तीन आव परमाडू कड़े हैं प्रोटोन न्यूट्रोन एलेक्टोन रेड़ आविसित होते हैं प्रोटोन आपके धनाविसित होते हैं न्यूट्रोन आपके अनाविसित होते हैं याद रखी एलेक्टोन रेड़ आविसित प्रोटोन धनाविसित और न्यूट्रोन अनाविसित एलेक्टोन का द्रमान प्रोटोन और नीट्रोन में पितेक का द्रमान एक एक एकाई लिया जाता है, परमाणू के कख्चों को K L M M N या फिर 1, 2, 3, 4 के नाम दिये जाते हैं, सयोग जगता परमाणू की सयोग न सकती है, एक तत्य की परमाणू संख्या के अंदुरक में बिद्धमान प्रोटोनों क की संख्या के बराबर होता है, परमाणू की द्रमाण संख्या के अंदुरक में बिरद्धमान नीकलियानों की संख्या के बराबर होती है, समिस्थानिक एक ही तत के परमाणू हैं, जिनकी द्रमाण संख्या भिन्विन होती है, समभारिक बे परमाणू हैं, जिनकी अब जाद रखे पहले आपकी टेलीग्राम पर ड़ली हुए है, वहां से डाwn लोड करके रख ले, ज़रूरत पढ़ती ही रहती है, और एक ही जगह आपको पीडीएप डली हुई है कि कौनपाउन से पीडीएप, बुक्स आपको पढ़ती है, आपको परिशान भी नहीं होना पड़ेगा तो इस तरह से यह होता है आपका 14 अध्याय कतम आप 5 अध्याय में बात करेंगे हम लोग जीवन की मौलिक एकाई के बारे में चलिए तो हम लोग बात कर रहे थी NCERT कक्छा नौवी की विध्यान के बारे में तो इसमें आपके चार अध्याय हम लोग कतम कर चुके थी या आपका 5 बात नहीं है याद रखिए अगर आप स्टेट्स PCS या फिर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो आप समय रहते हुए NCEIT को पढ़ लें मैं बार बार एक ही बात बोल रहा हूं कि इसका कोई दूसरा भी कल्प नहीं है आप सोचें कि NCEIT पढ़े बिना पढ़े कुछ उखड़ जाए तो कुछ नहीं उखड़ने वाला है मेरे दोस्त इसलिए समय रहते हुए बहुत सभी डाल दी गई है तो कप्छा चटवी से हम लोग नौवी तक की सभी लगभग लगभग बुक्स देख चुके है और लास्ट बुक उपर चीथती है आपकी बिज्ञान तो इसके खतम होने के बाद हम लोग चलेंगे कप्छा दसवीदी टोटल पूरी बारे ही हम लोग क कि पतली काट के अवलोकन का पर रावाट होक ने पाया की इन में अनेक छोटे-छोटे प्रिकोष्ट है जिसकी सरचना मदुमक्खी के छत्ते जैसी पितीत होती है कार के पदार्त है जो बैक्ची की चाल से पराप्त होता है हमें सन 1665 में होक ने से सौ निरमित सूख च्मद किसने की तो रोबाइट हुट का नाम आता है होक का रोबाइट हुग का और रेट आती है 1665 की बात है ठीक और यह लेटिन सब्द है जिसमें इसका अर्थ होता है छोटा कमरा उप्युक्त गटना छोटी तता अर्थ हीन लगती हो लेकिन विज्ञान की इतियास में यह यह बहुत ही मत्पून गटना है इस पेकार सबसे पहली होकन ने देखा कि सजीवों में अलग-अलग एकक होते हैं इन एककों को बाइडन करने के लिए बिग जीव बिग्यान में कोशीका सब देखा उपयोग आज तक किया जाता है आओ अब हम लोग कोशीका के विश्यमें औ और अधिक जानकारी फिराफ्त करते हैं सजीव किससे बनते हों सजीव आखिर बनते किससे किरिया किलाब 5.1 को देखे इसमें भी आपको याद रखना है कि जो किरिया किलाब दिये गए इन्हें केवल पढ़ना है और आपको आराम से निकल जाने क्योंकि आपके लिए ना किलाञें चिम्ची की सायता से हम प्याज की вопросы सटय और भीत्री सटय से जिल्यव उता सकते हैं इस जिल्य को तुरंद पानी वाले बॉच गिलास मेंं रख लेते हैं इस से जिल्य मोटने अत्वा सूख से बच जाए हम इस जिल्याज से क्या करें एक काज की स्लाइड लो इस एक पतला पैंट वोड इस जिल्ली की को सिलाइड पर रखने में आपकी साहता कर सकता है अब इस पर एक मून सेफा सेफरा माइन को डालो और इसे कवर सिल्प से ढख दो कवर सिल्प को सुई की साहता से इस पेकार रखें जिससे कि इसमें बायू के बुल्बिले ना आने आ आस था इस लाड बनाओं इसे पहले कम सकती वाले तत् Deadpool उसके बाद उच सकती हाले सयुक्षमज़सी से देह सकते हैं सयुक्षमज़सी ने आधार है संग्राही सूब्ष्मज़स मंच अभी दिस लेंस भुजा या आप सुक्ष में समायोजन प्रारंबी समायोजन नेद्दी का लेंस और दे नलीता आपने क्या देखा क्या आप जो सरचना सुक्ष में दर इसी द्वारान देखते हैं उसे कागज पर खें सकते हैं क्या यह चित 5.2 जल्शी दिखाई देखती है इसमें देखिए एक केंद्रक देखा है एक केंद्रक हुआ है एक कोशी गाए प्याज की जिल्ली की कोशी गाए हम बिभिन पेकार की बिभिन आकार वाली प्याज की जिल्लियों से आज स्थाई स्लाइड बनाएंगे हम क्या दे सरचनाएं क्या है आके यह सभी सरचनाएं एक जैसी दिखाई देती है यह सभी मिलकर एक बड़ा बड़ी सरचना सल्ककंद बनाने बनाती है जैसे प्याज इस करिया कलाप से हमें पता चलता है कि विम्हिन आकार की प्याज में सुपने दर्शी द्वारा देखिदने पर एक चैसी सरचना दिखाई देती है, प्याज की जिल्ली की कोशिकाई एक समान है, प्याज की आकाल से इसका कोई सम्मंद नहीं है, ए छोटी-छोटी सरचनाएं जो हम देख रहे हैं, सल्क, कंद, प्याज की मूलबूत इकाई हैं, इन सरचनाओं को कोशिकाई कहते हैं, क्या कहते है आवर्दक लेंज की पूच के बाद सूख्षदर्थी का अविस्काल संभव हो सका है यह पता चलता है कि एक मात कोशी का स्वें में ही एक संपूर्ण कोश्क जीवों में अने कोश्काओं समाहित होंकर विवेन कारेयों को संपन करने ही दू विवेन आंगों का निर्माण करते हैं इसके कोश्क अविभाजित होकर अपनी ही जैसी कोश्काओं बनाती है इसके कोश्काओं अपनी पूरबर्ति कोश्काओं से उतफन होती है अपना सरीवारों हम लोग भी से की हैं यह यहां कुछ पॉइंट दिय गए हैं इनने भी देख लेते हैं एक कोश्टिका का सबसे पहिली पता रोबार्ट फॉपन सो 1665 में लगा है उसने कोशिका को कार की पतली काट में अनगर सूख्चन दर्शी की साहता से देखा लिव बैन हग 1644 ने इसने सबसे पहले उननत सूख्चन दर्शी से तालाब की जल में सुतंत रूप से जीवित कोशिकाओं का पता लगाया रोवर्ट ब्राउन ने 1831 में कोशिका के केंदरक का पता लगाया ई जे इ पुरो कंज ने 1849 में कोशिका में इस्ते तरल जविक पदालत को जीव दरब का नाम दिया जो दो जी बिग्यानिक एम इसलीडन 1843 टीसवान 1849 ने कोशिका सिध्धान्त के विजए में बताया किसके कोशिका इस सिध्धान्त के अमसाल सभी पौते तथा जन्तू कोशिकाओं से बने हैं और बे जीवन की मुल्बूत एकाई हैं विर्चो विर्चो अठारो सो बच्पन ने कोशिका सिध्धान्त को और अंगे बढ़ाया उन्होंने बताया कि सभी कोशिकाओं पूरबर्ती कोशिकाओं से बनी हैती है 1940 में एलेक्टॉन सोख्चिंदर्शी की कोशिका की जटिल सरचना तथा बहुत से अंगेकों को समझना सभाव हो सका याद रखिए जी इतनी प्रगेती उती जाती है उतनी नहीं नहीं खोजे होती जाती है अपने देखा कि जब आदीमानुब आया तब उसने ठ्वाले खटे करके जंगली जानवरों से अपना बोजन पाम चखल देखा लगा फिर हल आया अपने देखा होगा यादि के जाने लोगई तर देखा आप टेक्टों से खेती होने लगी नहींилось होती रही है भी नहीं एकायक तो कोई नहीं हो जाता है कोई भी कोज नहीं होती है पहले कोज चीक्छा की हुई फिर उसके बारे में कुछ और तथ्य में इस तरह से आंगे बढ़ते जाते हैं आंगे और भी कोज हो सकती है समझ रहे हैं आप समझ सकते हैं पहले किसी ने देखा होगा बड़ा तारा तो उसने कहा कि एक तारा है फिर उसने देखा होगा दूरवीन की साहता से और अच्छी दूरवीन में नहीं उसने और जानदा तारी देखे होंगी तो इस तरह सी होती रहते हैं अब बात करते हैं किरिया कलब 5.2 हम पत्ती की जिल्ली प्याज की मूलाग अत्वा विभेंड विकार आकार के प्याज की जिल्ली की अर्ष्थाई सिलाइड बना सकते हैं उब्युक्त किरिया कलाब करने के बाद निमलिकित पिस्न के उत्तर दीजिए क्या सभी कोशिकाओं की सरचना एक जैसी दिखाई देती हैं क्या पादप के विभेंड भागों में पाई जाने वाली कोशिकाओं में कोई अंता है हमें कोशिकाओं में क्या समानता दिखाई देती है कुछ जीबो में बिभलेंद पेकार की कुछ काई भी हो सकती है एक आंसर मिले गां यह आपका यह देखे एक जामान नहीं होती । विभ यह श्रूच की ऑ membahar को सकती है निम्ह contents के तस्बीरों को देखें देखो यह मानौ सरी मिवलेंद कोषिकाह है मानुसरी की बिवन कोशिकाएं इसमें आपके अंडाड़ होगे सुक्राड़ू देख रहे होगे वसा कोशिगा अस्ति कोशिगा तंतिका कोशिगा जोधिर कोशिगाएं चिकनी पेसी कोशिगाएं सबीटी कोशीगाओं की आकर्थी तथा आकार उनकी विशिष्ट कारियों के नरूप होते हैं कुछ कोशीगाएं अपना आकार बदलती रहती हैं जैसे आप सो देखते हैं एक कोशीग की आमीवा कुछ जीवों में कोशीगा का आकार लगवग इस्तर रहता है और पितेख पिकार की कोशीगा के लिए बिसिष्ट होता है उधारन के लिए तंतिका कोशीगा कौनसी तंतिका कोशीगा पितेख जीवित कोशीगा में कुछ मूलभूद कार करने की छमता होती है जो सभी सजीवों का गोड़ है एक जीवित कोशिका ये मूलबूत कार कैसी करती है हम जानते हैं कि वह कोशिये जीवों में सरम विभाजन होता है जैसा कि मनुस्त में इसका लते हैं कि सरीर के विभन अंग बिन ने विन ने कार करते हैं जैसे मनुस्त से कि सरीर में हिदायरोधिर को पंप करना आमा साइ भोजन का पाचन करना इसी पिकार एक कोशिक में भी सरम्वेभाजन होता है बास्ताओं में ऐसी पितिक कोशिका में कुछ पिसिष्ट घटक होते हैं जिन्हें हम लोग कोशिकांग कहते हैं पितिक कोशिकांग एक पिसिष्ट कार करता है जैसे कोशिका में नई पतार्थ का निर्माट अपसिट पतार्थों का निस्काफ़न आती है इन कोशिकांगों के कारण ही एक कोशिका जीवित रहती है और अपने सभी कार करते हैं एक कोशिकांग मिलकर एक मूलबूत एकाई भी मनाते हैं जिसे हम लोग कोशी का कहते हैं यह बड़ा रूची करें कि सभी कोश्काओं में एक ही पकार की कोश्कांग होते हैं जिसे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि उसके कार क्या है अत्वाब 21 जीव में पाई जाती है एक कुश्चन्स दिये गए हैं दे सकते हैं कि आंसर पड़ते रहे हैं अब बात करते हैं कोशी का किस से बनी होती है कोशी का सारचनात्मक संगठन क्या क्या है हम देखा कि कोशीका में विश्च्ट स घंटक होती है जिन्हें कोशीका हम कहते हैं कोशीका क्यसी संगठत क Housing होते है यदी हम कोशीका का अध्ये सूप संदर्शी से करें तो हमें लगबग पिते कोशी का में तीन गोड दिखाई दें पिलाजमा जिल्ली कैंदरक और कोशी का द्रब क्या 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 पिलाजमा जिल्ली कैंदरक तीसरा है कोशी का द्रब कोशी का के अंदर होने वाले समस्त किरिया कलाब तथा उसकी बाहर परियावन से पारस कोशिका के गटकों को बाहरी पर्यावन से अलग रखती है पिलाज मा जिल्ली कुछ पदार्थों को अंदर अत्वा बाहर आने जाने देती है यह एन पदार्थों की गती को भी रोकती है कि कोशिका जिल्ली को इसलिए वर्डात्मक परागम जिल्ली भी कहते हैं कोशिका में पदार्थों की गति कैसी होती है। पदार्थ कोशी का से बाहर कैसे आते हैं। कुछ पदार्थ जैसे आपका carbon dioxide हो गया, अत्वाव oxygen। ए कोशी का जिल्ली के आर पार बिसरन विसरण की पिक्रिया द्वारा आ जा सकते हैं, हम पिछली अध्यायों में, बिस्तरण की पिक्रिया के विसाय में पढ़ चुके हैं, हमने देखा कि पदारतों की गती, ऊच्छे सांधृता से निम्न सांधिता की गूर, देखनेगा आपको मिलती है, कुछ ऐसे इसी पिक्रिय कोशीगा में होती है उधारन के लिए जब कुछ पदार्ज जैसे CO2 यानि की कारवंडा यह अपसेट जो एक कोशीगा में अपसेश्ट है जिसका निस्कासन आवस्त के कोशीगा में एकत्तित हो जाती है तो उसकी सांधता बढ़ जाती है कोशीगा के बाहर परियावन में CO2 क चいます कोशीगा में से CO2 की अभिक्षा कम होती है जैसे ही कोशीगा के अंदर और बाहर CO2 की चांधता में अन्तर आता है उसी समय कोश्च सांधता से निम्ल सांधता की और बिश्रन द्वारां कोशीगा से कारवं डियोक्स यानि घी CO2 बाहर निकल जाती है इसे पेकार कोशिया में ऑक्सीजन की सांधता कम हो जाती है और ऑक्सीजन बाहर सी कोशिया में विसरन द्वाना अंदर चली जाती है अता कोशिया तथा बाहर परियाबन में गैसों के आधान पेदायन में विसरन एकमात्पूं घूमिका निवाती है इसे आप लोग इस तरह से ले सकते हैं कि जब आपने देखा होगा कि जब हम सांस लेते हैं तो हमारे हमपड़िक इस तरह से काम करते हैं कि वहां आयतन अधिक हो जाएगा और खाली हो जाएगा तो हम सांस अंदर लेंगे और जब सिकड़ होईगा मतलब आयतन कम हो जाएगा उद्धाप बढ़ने लगेगा तो हमारे अंदर से हम लोग सांस बाहर छोड़ते हैं एक गुपारी को आफ ले सकते हैं उसमें अगर उसकी जगए खाली हुगा उसमें तो और हवा बन जाएगी अगर हवा नहीं होगी तो बाहर निकलने लगी समझे रहें उसी तरह जब भी विसरन की निवों के अन्पूल बिभार करता है जल के अणूओं की गती जब वर्डात्मक परागम में जिल्ली द्वारा होतों से हम लोग परासरन कहते हैं पिलाजमा जिल्ली से जल की गती जल में गुले पदार्टों की मातरा के खारण भी प्रभावित होती है इस किसी जन्तू कोशिका अत्वा पादप कोशिका को सक्कर अत्वा नमक की बिलेण में रखें तो क्या होगा निम्लिके तीन गाटनाओं में से एक गतना हो सकती है यदि कोशिका को तनू बिलेण वाले मात्यम अर्था जल में सक्कर अत्वा नमक की मातरा कम और जल की मातरा ज लेकिन कोशिगा के नंदर जाने वाले मात्रा कोशिगा से जल की मात्रा से अधिक होती लेकर सुद्य पर डाम motorcycles की कोशिगा के अंदर पूनने हुगी दूसरा क्या वह सकता है छोल आप छी गारी न में लिकु द셔서 है जल्व की सांधिता कोशिका में जल्व की सांधिता के ठीक बरावर हो तो कोशिका जिल्ली में जल्व में कोई सुत गती नहीं होगी ऐसे बिलेन को समपरासना सारी बिलेन कहते हैं जल्व कोशिका जिल्ली के दोनों और आता जाता है लेकिन जल्व को जो मात्रा अंदर गई जल परासरन द्वारा कुछिका से बाहर आजाएगा, ऐसे विलेन को अतिप फरासरन, दावी विलेन कहते हैं। पुराहा जल कोछिका जिल्ली के दुनों इब से आज सकता हैं। लेकिन ऐसे सित्ती में कोछिका से जल बाहर जाएगा और कम जल अंदर आएगा। इसलिए कुछ का सिखोड जाएगी, परासन की इस पे कार बिचरन की एक पिसिष्ट बिधी है, जिसमें बरणात्मक दिल्ली द्वारा गती होती है, अब देखते हैं कि रियकलाप माद बसमलो 3 यानी 5.3 को, अंडे से परासन, अंडे को तनू हाइड्रोकलोरिक हमल में डाल कर और उसके कबच को हटाओ, इसका कबच अधिक कहां स्था, केल्सियम का रूरिनेट का बना होता है, एक पतली वाहत तुचाल, जिल्ली अब अंडे को घेरे रहती है, अंडे को सुद्ध चल में रखो, और 5 मिनिट के बाद इसका अउलोकन करें, आप क्या देखते हैं, कि परासन द्वारा जल अंडे के अंदर चला जाता है, इसे पकार एक कवच रहत अंडा नमक के सांध बिलेन में रखो, और 5 मिन तक उसका आउलोकन करें, अंडा सिकोड जाता है, क्यों? जल अंडे से निकल कर नमक के बिलेन में आ जाता है, क्योंकि नमक का गोल अधिक सां लगता है, समझ रहे हैं, वो भी से कोड़ने लगता है, इसे बिकार का किरिया कलाव हम सूखी किसमेस अध्वा खुबानी से भी करने का तर्यास कर सकते हैं, 5.4, सूखी किसमेस अध्वा खुबानी को केबल, जल में रखो, उसे कुछ समय के लिए छोड़ दो, उसके बाद उसे सक्कर अध्वा नमक के सांधित बिलेन में रखो, आपने मलिकित अंतर देखेंगे, जब उन्हें जल में रखा गया है, तो भे जल गेहट करके फूल जात गई है, जब उन्हें सांधित गोल में रखा गया हो, तो भे जल को बाहर निकाल कर सेकोड गई होती है, एक कोशिका की जीवन में विसरन जल, तता गैसों के आधान पिदान की पिक्रिया में मात पूर्ण, भूमिका भी निभाता है, इसके अतरिक तिविसरन कोशिका को करने में साहता भी करता है, कोशिका से विवन अड़ों का अंदर आना और बाहर निकलना भी विसरन द्वारा ही होता है, इस पेकार के परिवाहन में और जाकी आवस्ता होती है, प्लाजमा जिल्ली लचीली होती है, और कारवनी कड़ों जैसे लिपिड और प्रोटीन की बन अद्वा अन्य पदार्थ ग्रहन करने में साहता करता है, इसी पेकरिया को एंडोसाइटोसिस कहते हैं, अमीवा अपना भोजन इसी पेकरिया द्वारा प्रात करता है, अब बात करते हैं क्रिया कलाप 5.5 यानिक मात दसमलों पांच की, विद्याले के पुस्तकाले अद्व पादप कोशिकाओं में पिलाजमा जिल्ली के अत्रिक्त कोशिका भीती भी होती है, पादप कोशिका भीती मुक्ता सेलुलोज की बनी होती है, सेलुलोज एक बहुत जटल पदार्थ है, और या पोधों को सरचनात्मक दिर्था पदार करता है, जब किसी पादप कोशिका म परासरंड द्वारा पानी किया नहीं होती है, तो कोशी का जिल्ली सहिर आंतरिक पदा संकुचित हो जाते हैं, इस गटना को जीब द्रफ कुछन कहते हैं, हम इस परीगटना को निम्न किरियागलाब द्वारा अच्छे से समझ सकते हैं, किरियागलाब 5.6, रियों की पत्ती क जिल्ली के उपानी में रखकर एक स्लाइड बनाओ, इसे उच्छे सकती वाले सूक्षिंदर्सी से देखो, छोटे-छोटे हरे कड दिखाई देंगे हमें, इन्हें हम लोग किलोरोपलास्ट कहते हैं, इनमें एक हराप अदार्थ होता है, जिसे हम लोग किलोरोप्रिल कहते किलोरोपल, इस स्लाइड पर सक्का रदबा नमक का सांद मिलियन डालो, एक मिनिट पिदिक्चा करो और इसे सूक्षिंदर्सी से देखो, हम क्या देखते हैं, अब रियों की पत्तियां कुछ मिनिट तक जल में उबालो, इसे पत्तियों की सभी कोचका हैं मर जाएंगी, अ अब एक पत्तियों, एक पत्ति को स्लाइड पर रखो, और उसे सूक्षिंदर्सी से देखो, स्लाइड पर रखी, इस पत्ति पर सक्का रदबा नमक का सांद मिलियन डालो, एक मिनिट पिदिक्चा करो पुना, सूक्षिंदर्सी से देखो, हम क्या देखते हैं, क्या अब ज चुकी होती कोशिगा उसमें इस तरह की गटना देखने को आपको नहीं मिलेगी कोशिगा वित्री पौधों कबग तथा बेक्टेरिया की कोशिगाओं को अपेच्छा किटकम तनू बिलेन अलब फरासनी दावी बिलेन में बिना फटे बनाये रखती है ऐसे माध्यम से कोशिगा परासन विदी द्वारपानी लेती है कोशिगा फूल लाती है और कोशिगा वित्ती के उपर दवाव डालती है कोशिगा वित्ती भी फूली हुई कोशिगा के पिती समारोप से दवाव डालती है कोशका वित्ती के कारण पादप कोशिकाएं परिवर्तनिय माध्यम को जन्तु कोशिका की अपेच्चा आसानी सहन से सहन कर सकती है अब तीसरा वश्टा है इसमें केंद्रक आपको याद होगा कि हमने प्याच की जिल्दी की एक आश्थाई सलाइड बनाई थी हमने इस दिल्दी पर आयोडीन की भून भी डाली थी क्यों यदि हमें बिना आयोडीन के स्राइड देखें तो हम क्या देखते हैं फियतन करो देखो क्या अंतर है जब हमने आयोडीन का गोल डाला तो क्या पिते कोशिका समारोप से रंगीन हो गई है कोशिका के विभिन ने भाग रसायनिक संगटन की आधार प्रविभिन रंगों से रंगे जाते हैं कुछ चेत तति गहरी रंग के पितित होते हैं तो कुछ कम कोशिका को रंगने के लिए हम आयोडीन विलियन के यतरिक्ट सेफ्रानिन अथवा मैथलीन बिलू बिलियन का भी प्रियोग कर सकते हैं हमने प्याच की कोशिका को देखा है अब हम लोग अपने सरीर से लिगई कोशिका को भी देखते हैं काच की स्लाइड लो उस पर एक बून पानी रखो आइश क्रेम खाने वाले चम्मत से अपने गाल के अंदर की खाल को धीरे से खुरूंचू क्या चम्मत पर कोई बस्तू चिपक गई है स्वीकी सायता से इसे है स्लाइड फर समान रूप से फैला कर रखो इसे रखने के लिए एक बून मैथलीन बिलू की डाले सुक्ष निजरसी द्वारा अवलोकन के लिए स्लाइड त्यार करें इस पर कवर स्लिप रखना ना भूले हमने क्या देखा है कोशिका की आक्रिती कैसी है इस आक्रिती को एक पेपर पन बाना है क्या आप कोशिका के मद में एक गहरे रंग बाली गोलाकार अत्वा अंडाकार डॉट की तरह एक सरचना देख रहे हैं इस सरचना को केंदरक कहते हैं क्या इसे पिकार की सरचना प्यास की जिल्डी में भी थी देखाता है आपना थी केंदरक के चारों और दुहरे परत का एक स्तर होता है जिसे हम लोग केंदरक जिल्ली भी कहते हैं केंदरक जिल्ली में छोटे-छोटे छिद्ध होते हैं इन छिद्धों के द्वारा केंदरक के अंदर का कोशिका दिरब के बाहर जा पाता है कोशिका दिरब के विशा में हम अनुभाद 5.2.4 में पढ़ेंगी के केंदरक में आपका क्रोमोसॉम होते हैं जो कुछ का विवाजन की समय छड़ाकार दिखाई पड़ते हैं आप भी सूची है कि अगर आप लोग इसे पैक्टिकल कर रहे होते हैं तो कितना आनन्दा था आपको बोरिंग भी नहीं लगता है लेकिन क्या सकर सेकते हैं क्रोमोसॉम में अनुबानसिक कुड़ों की जो सूचना होती है वो माता पिता से डियने यानि डी ऑक्सी राइवोनी क्लिक अमर अड़न के रूम में अंगली संतत्ति में जाती हैं क्रोमोसॉम डियने तथा प्रोटेन के बने होते हैं DNA एडू में कोशी का कि निर्माण बासंगतन की सभी आवस्थ सूचना होती हैं DNA के DNA के क्रियाक्म खंड की जीन कुछ जीन कहते हैं जो कोशी का विभाज जीत नहीं हो रही होती है उसमें यह DNA क्रोमेटिन पदार्थ की रूमें बिर्दमान रहता है क्रोममेटीन पदार्थ दाड़ी की तरह कि सरचनाओं का एक जाल का पिंड होता है जब कभी कोशिका विभाज चित होने वाली होती है तब यह क्रोमोसम में संग्टित हो जाता है आप लोग यहां से एक निस्कास भी निकाल सकते हैं कि आप सोचिए कि अब ओनलाइन परिक्षट पढ़ाई की रात चल लएगे कि अब ओनलाइन होगा क्या इसम और यहां को लगता है यहां इस तरह है कि क्रीयी इक जरूरत नहीं होती है वहाँ तो आप कर सकते हैं इसका प्याओं लेकरी कि लेकिन आप सोचिए कि जरूरत है तो वहाँ मुझे नहीं लगता कि ओनलाइन से और समभाव हो सकता है समझ रहे हैं आप लोग चिकस्ता छेत में तो मुझे और भी संभाव नहीं लगता है क्योंकि जो आप देखते हैं कॉलेजों में इंविवर्सिटी में जो तरह सालाय होती हैं वो हर किसी के घर में नहीं बन सकती है इसके लिए फर्टीकुलर एक इस्थानी जरूरी होता है कुछ जीवों में कोश्की है जनन में केंद्रक मात्पूर्ण भूमिका देवाता है इस पिक्रिया में एक अखेली कोश्का विभाज़त होकर दो नहीं कोश्का हैं बनाती हैं इस कोश्का के विकास परी पक्वन को निर्दारित करता है तता साथ ही सजीव कोश्का की रचसायनिक क्रियाओं को भी निर्देशित करता है बेक्टेरिया जैसे कुछ जीवों में कोशीका का केंदर की है चेत बहुत कमस्पस्ट होता है क्योंकि इसमें केंदरक जिल्ली नहीं होती है ऐसे आस्पस्ट केंदरक चेत में केबल क्रोमेटिन पदार्थ होता है ऐसे चेत को केंदर काय कहते है ऐसे जीव जिसकी कोशिकाओं में केंदरक जिल्ली नहीं होती है उन्हें प्रो करियोट यानि कि प्रो मतलब आदी यानि कि पूरू और करियोट मतलब करियोट या केंदरक होता है जिन जीवों की कोशिकाओं में केंदरक जिल्ली होती है उन्हें हम लोग UK Reoat कहते हैं UK Reoat कहते हैं फर आपने दूसरा सब्द सुनाओगा रोक के Reoat Reoat T कोशिका हो मैं और भी अधिकांस दिर्व अंगक नहीं होते हैं जो की UK Reoat T कोशिका में होते हैं ऐसे अंगकों के अनिक कार भी कोशिका दिर्व के आसंगटित भागों द्वारा किये जाते हैं फरकास संसले सी विक्टेरिया में केलोरोफिल जिल्डीदार फुटिका के साथ होता है थेले की तरह की सरचना जबकि UK Reoat T कोशिका में केलोरोफिल तले स्टर्ड में होता है इस तरह से आप देख सकते हैं कोशिका का है लाजमा जिल्ली हो गई यह राइबोसॉम सभे सभे दिखता होगा यह कोशिका भीती होगी प्रोक के रियोटी कोशिका अब बात करते हैं कोशिका गवर दिर्व जब हमने प्याज की जिल्ली अतवा मनुस के गाल की कोशिका की सलाइड को देखा तब हमें पितेख तब हमें पितेख कोशिका में एक बड़ा च्षेत दिखाई er जो कोशिका जिल्ली से घिरा हुआ था इस चेत में बहुत हलका धबा था इसे कोशी का दिरब कहते हैं हम लोग पिलाजमा जिल्ली के अंदर कोशी का दिरब एक तरल पदात होता है इसमें बहुत से पिसिष्ट कोशी का के गटक होते हैं सामेल जिने हम लोग कोशी का कोशी का अंगक कहते हैं पितेक अंगक कोशिका के लिए विसिष्ट कारी करते हैं कोशिका दिर्व अत्वा केंद्रक तथा केंद्रक दोनों को मिलाकर जीव द्रव बंद कहते हैं क्या कहते हैं जीव द्रव कहते हैं कोशिका अंगक जिल्ली युक्त होती है प्रोक्रियोटिक कोशिकाओं में बास्तवे केंदर के अतरी जिल्ली यूग अंगग भी नहीं होते हैं जब कि यूक्रियोटी कोशिकाओं में केंदर के जिल्ली अतवा जिल्ली यूग अंगग भी देखने को मिलते हैं जिल्ली की साल ठकता वाईरस की उधारन से इसपस्ट कर सकते हैं वाईरस में किसी भी पिकार की जिल्ली नहीं होती है इसलिए इसमें जीवन की गुड़ तब तक लक्षित नहीं होते हैं जब तिक किया किसी सजीव के सजीव में प्रिट्विष्ट करके कोशी का कि मसीनरी का प्यूप कर अपना बहु बढ़न नहीं कर लेता है यह आपके कुछ प्रोक्रियोटी कोशी का यूक्रियोटी कोशी का आकार प्रया छोटा होता है आकार पड़ा होता है केंदर की चेत, केंदर की चेत, सुषपठ जो चारोंगर से केंदर की है, जिल्ली से घिरा रहता है, क्रोमोसों एक इस में आदेख इस जिल्ली कोची का अंगप अनुपस्तित होता है, अब चलते हैं हम लोग कोची का अंगप की तरफ, पिते कोची का की चारोंगर अपनी जि बहुत कोशकी है, जीवों की कोशकाई भी सामेल होती है, को भी उपाप्चाई किरियाओं की बहुत अवसर्चता होती है, जिससे की विजटेल सरचना तथा कारी को सहारा दे सकते हैं, इस विविन पेकार की उपाप्चाई किरियाओं को अलग-अलग रखने के लिए एक कोश इसकाओं से अलग करते हैं इन में से कुछ अंगा केबल एलेक्ट्रों सोक इंडर्शी से ही देखे जा सकते हैं हमने पिछले अनुभाग में केंद्रक के विशह में पढ़ा था अंतर द्रब्बी जलिका गौजी कोपकरन लाइसोसॉम माइट्रो काइंडिया अतवा प्लांगों के मत्पूर उधारन जिन पर हम विचार करेंगे इसलिए मत्पूर है क्योंकि एकोशिकाओं के बहुत नेडायक कार्व करते हैं हम अंतर द्रब्बी जालिका ए आर अंतर द्रब्बी जालिका जिल्लीयुक्त नलिकाओं तथां सीट का एक बहुत बड़ा तंद इन लंबी नलिका अत्वा गोल अत्वा या पर आयता का थेलों पुटिकाओं की तरह दिखाई देती हैं अंतर दर्बी जलिका की रचना भी पिलाजमजिली के समरूप होती है अंतर दर्बी जलिका दो पिकार की होती है खुरदरी अंतरदरवी जालिका तथा चिकनी अंतरदरवी जालिका सोक चंदरशी से देखने पर खुरदरी दिखाई पड़ती है क्योंकि इस पर राइस राइबुसॉम लगे होते हैं राइबुसॉम पर प्रोटीन संसलिसित होती है आर ए आर तेयार पोटीन को आवस्कता अनुसार ए आर के द्वारा यानि कि अंतर द्रवी जालिका के द्वारा कोशिका के अनभावों में भीजा दिया जाता है है ए एए ए ए ए आ यानि की चिक्नी अंतर द्रुबी अथ्वा लिपेड अध्वा लिपेड अडवों के बनाने में तहरे करते हैं यह कोशिका क्रिया के लिए बहुत मत्वुन है कुछ प्रोटञ अथ्वाव वस्पूट्स कोशिका ज्ली 2 बनानए मैं ज्यवात जनन कहते हैं, कुछ अन्न प्रोटीन अध्वा बसा, इन्जाय में हार्वन की भातिकार करते हैं, यह अगे भी बिभे निकोशिकाओं में ER भिन रूपों में दिखाई देती है, परन्तु सदेयों एक जली का तंद का निर्माट करती है, इसे देख सकते हैं, आप लो इसे, ज अंतर दरभी जली का, यह आपकी होगए गौल जी उपकरन, यह आपका प्लाजमा हो गया, प्लाजमा जिल्दी उपर, और यह अहां आपकी इतारक केंद, यह आपकी लाइसोसम, उसके बाद यहां बिंदू के रूम में राइब, राइबोसम देख रहा हुए, यह आपकी म कोशी का दरभ है, इस पेकार ER यानि की अंतर दरभी कोशी जली का, एक कार कोशी का दरभ के विविन चेत्रों के मद्द अत्वा, कोशी का दरभ के विविन चेत्रों, तता के अंतर के मद्द पदार्तों, यानि की परोटीन के परिवान के लिए नालीका की रूम में कार करत एक बरक के जंदूओं जिन्हें को कसेरूपी भी कहते हैं कि यक्रेत के कोशकाओं में ऐसी यानि की चिकनी अंतर द्रवी जलिका बिस अतवत दवा तथा दवा को निरा विसी करन करन में मात्मूर भूमिका भी निवाता है अब बात करते हैं हम लोग गौलजी उकरन क्यामिल गौलजी द्वारा बॉड़ित गौलजी उकरन जिल्डी युक्त चप्डी पुटिकाओं का एक तंद है जो एक दूसरी गूपर समानतर रूप से सजी रहती है जिने कुंडिला कहते हैं इन जिल्लियों का संपक एर जिल्लियों से होता है और इसलिए जडिल कोशकाओं के जली तंत के रूम दूसरे भाग को बनाती है ठीक है क्या करती है बनाती है एक पादप कोशी का देख रही होगे आपको देख रही यह नहीं देख रही पादप कोशी का कि अगरे यहां इसमें हरी तुलबा के देख रहा है आपको राइबोसम्न भी देख रहा होगा माइट्रो काइंडी आए हो गई कोशी का भीत्री हो गई है बाह कोशी का उगई है पिलाजमा जल्ली हो गई ठीक है यह आपका कैंद्री है जल्ली एक गलोजी अपकरण यह आपका कैंद्रक हो गया यह आपका हरित लबग थाईल लोकवाइट तिदासित करती हुए यह आपकी खुरदरी अंतर दिर्वी जलिका उसके बाद विंदू के रोम में लाइसों यह आपकी देख रही होगे चिकनी अंतर दिर्वी जलिका उसके बाद एक कोशी का है ठीक है आगे चलते हैं लोग इयार में संसलेशित पदार्थ गौल्जी उपकरण में पैक किया जाते हैं और ने कोशी का कि बाहर रतवा अंदर विभेन चेत्रों में भेज दिया जाता है इसकार में सामिल पुटिका में पदार्थों का संचेन को रोमांतरन तथा बंद करना सरचनात में दिरीशती से लाइसलों में जिल्ली से गिरीवी सवरचना होती है जिन में 5 शक इंजायम होती है र-e-r इनजायमों को बनाते हैं लाइसोसॉम कोशिका का अफसिष निप्टाने बाला तंतिप है ये बाहरी पदार्थ येवं कोशिका अंगरोकों के तूटे पुटे भागों को पाजित करके कोशिका को साफ करते हैं कोशिका के अंदर आने वाली बाहरी पदार्थ जैसे विक्टेरिया हो गया अत्वा में चले जाते हैं और उन्हें चोटे-चोटे तोड़ देते हैं लाइसोसॉम में बहुत सक्तिसाली बाचनकारी इंजायिम होते हैं जो जटिल पधार्थं को सरल पधार्थं में तोड़ते हैं में ब्याधान के कारण जब कोशिका चतिगIGH मिर्थ हो जाती है What लाइसोस्वम हट जाते हैं और इंजायम अपनी कोशिकाओं को पाचित कर देते हैं इसलिए लाइसोस्वम को कोशिका को आत्मगाती थैली भी कहते हैं आपने सुना होगा लाइसोस्वम को क्या कहते हैं कोशिका की आत्मगाती थैली थैली अवे आपके एक विज्ञानिक हैं इने भी देख लेजे केमिली केमिलो गॉल्जी कौन केमिलो गॉल्जी इनका जनम होता है आपका 7 जुलाई 1843 को कब 7 जुलाई 1843 को वैसी का के कौर टनों में हुआ थे इनका उन्होने फाविया विज्ञाल अमेडिसेन काध्यान किया और 1865 में शनात्र के वाद उन्होने पाविया कि सेंट मेडियो के अस्पदाल में अध्षब जारी किया उस समय उन neighboringा ऐस्बय की ऑठ्दाल में ऌंने 2842 में उन्होने ABRT-Gasso की एक दिरकालिक रोग की अस्पादाल में मुख चिकर साथ पदादीकारी का पद भार गेहंड किया उन्होंने सबसे पहले अपनी कोच इस अस्पादाल की चिकन में तंदिका तंद परकी उन्होंने इस चोटी सी चिकन किचन को फ्रेयोक साला बना लिया उनका सबसे मत्पून कार यह था कि उन्होंने अखेली तंदिकार तथा कोशिका सरचनाओं को अभी रंगित करने की क्रांती कारी बिदी तुप्धान की इस बिदी को बलेक रियक्शन के नाम से जाना गया इस बिदी में उन्होंने सिल्वर नाइट्रेट के तनुगोल का उपयोग किया था और विसेश्टा यह कोशिकाओं की कॉमल साखाओं की प्रियाओं का मार्ग पता लगाने में मत्पून था सारा जीवन बे इसी दिशा में कार करते रहे और इस बिदी में सुधाल करते रहे गोल्जी ने अपने सोध के लिए उच्छितम उपाधी तथा पुरुसकार पराप्त किये सन 1906 में इन्हें सैंटियागो रिमोनो कजाल के साथ सेवत दुरुप से तंतिका तंतिकी सलचना कार के लिए नोबल पुरसकार से भी सम्मानित किया गया कव 1906 में अब बसता है आपका माइटो कांडिया माइटो कांडिया कोशिका का विजली घर कहते हैं आप लोग उने यह वाले एटीपी बनाने बादी रसाइनी क्रियाओं के चेत को बड़ा बनाती है जीवन के लिए आवस्यक विमें रसाइनिक क्रियाओं को करने के लिए मांटो कांडिया एटीपी यानिकीulla इडी नोसिन ट्राइवास्फ़ेट की रोम में ओर्जा पिदान करते हैं एटी क्योंकि इसमें अपना उसका अपना DNA अधवा राइवोसॉम होते हैं अधा माईटो काइंड ये अपना कुछ प्रोटीन स्वयम बनाते हैं फिर आपने सुना होगा एक सब्द प्ले इस्ट्रेड केवल पादक कुछ काउं में इस्तित होते हैं फ्लेस्ट्रेड दो पेकार के ह होता है उसे केलोरोपलास्ट कहते हैं पौदों में इस्तित होते हैं इस fedsलीन होते हैं घै बादी परतने भी देखने को मिलते हैं जो इस्टोवा में इस्तित होते हैं फिलेश्टेट बाहर सरचना में माईटोकांडिया की तरह होते हैं माईटोकांडिया की तरह फिलेश्टेड भी अपना डीने अध्वा तता राइबोस्वम होते हैं खराब सुनते हैं रस्धानिया, रस्धानिया ठोस अधवा तरल पदार्थों की संग्राह ठेलिया है, जद्धु कोशिकाओं में रस्धानिया छोटी होती है, जब कि पादक कोशिकाओं में रस्धानिया बहुत बड़ी होती है, कुछ पौधों की कोशिकाओं की केंद्रिय मैं कोशिका द्रब भरा हो रहता है और ये कोशिकाओं को इश्पीती तथा कटोर्था पिदान करते हैं पौदों के लिए आवसक बहुत से पदार्थ रस्दानी में इस्तेत होते हैं ये अमीन ओमल हो गया, सरकरा हो गया विविवन कारविनेक अमल अत्वा कुछ प्रोटिन भी इसमें सामिल होते हैं एक कोशिक द्रब जीवों जैसे अमीवा की खाध रस्दानी में उसके द्वारां भूप में लाये जाने वाले खाध पदार्थ होते हैं कुछ एक कोशिक जीवों में विशिष्ट रसदानिया, अतरिक जल अत्वा कुछ अपसिष्ट पदार्तों को सरीर से बाहर निकालने में भी मत्पूर्ण भून कायें, निभाते हैं पिते कोशिका की अपनी एक सरचना होती है, जिसको दिवारां विशिष्ट कारें जैसे सोसन, पोसन, अतर्वा अपसिट पदार्तों का उत्सरजन, अतर्वा नई प्रोटीन बनाने की में सहायत्ता करते हैं ऐसा उनकी जिल्ली अतवा अंग्यकों की विश्ट सरचना के कारान संभव हो पाता है, अतर्वा कोशिका सजीव की मुल्वू सरचना सरचनात्मक एकाई है, यह जीवन की एक मुल्वू एकाई होती है कोशिका विभाजन, जिक धारियों में विद्धी हेतु नई कोशिकाएं बनते हैं, जस्ते पुरानी मिर्ध अत्वा, छती गरष्ट कोशिकाओं का पितिस्थापन यानि और पिजनन हेतु यह उवनत बनते हैं नई कोशिकाओं के बनने हैं कि फिक्रिया को कोशिका विभाजन कहते हैं, सूत्री विभाजन और सूत्री विभाजन नामक दो मुख्यपगार की कोशिका विभाजन की फिक्रिया, कोशिका विभाजन की फिक्रिया जिसमें अधिकतर कोशिकाएं बिद्धी येतु कोशिगा की समान होती है यह जीवों में बिद्धी एबं पूत्कों के मरमत में साहता करती है आपकी समसूत्री विभाजन गुर्षूत संस्ति कोचिका है गुर्षूत्ते देख रहे हैं एक मात्त कोचिका इस तरह से अलग-अलग विभाजित हो जाते हैं यानि कि दो जीव बन जाते हैं कोशिगा को बिभाजित करके जन्तूओं और पौदों के पिजनन अंगों अच्वा पूत्कों की विज़िस कोशिगाएं बिभाजित होकर यह उमक बनाती है जो निस्टेशन के पश्चा संत्ति निर्मार करती है अलग-अलग पिगार का विभाजन जैसे अर्द सूत्रण कहते हैं जैसमें करम साथ दो विभाजन होती हैं जब कोशिगा अर्द सूत्रण द्वारा विभाजित होती है सो इससे दो तरह की चार नई कोशिगाएं बनती है नई कोशिगाओं में मात कोशिकाओं कि तो लामे कुल सूत्रों की संख्या आदी होती है क्या आप सोच सकते हैं कि संसती कोशिकाओं में कुल सूत्रों की संख्या क्यों आदी हो सकती है यहां आप देख सकते हैं मात कोशिकाओं है होगे है इनका अर्दसूत्री विवाजन इस तरह से फिर इनका अर्दसूत्री विवाजन सीके नवाए तो इसमें आपने क्या-क्या पढ़ा है कोशिका जीवन की मुल्बूस सरचनात्मक इकाई इसमें एक अच्छा है कि बाद में निसकास की रूब में का आपके पॉइंट भी दे दिए जाते हैं कि आपको पढ़ने का उद्देष क्या थे हैं इस चैप्टर को offend और को जीली याँ लिपिट अथर प्रोटीन की बनी होती है कोशिका जिल्म काक का सक्क्रिय भागय यह पदार्थो की गति फो कोशिका की बीतर अथवा बाहरी वातारबंणस सी निमित करती है पादप कोश्काओं में कोश्का जिल्ली के चारों ओल एक कोश्का भीति भी होती है कोश्का भीति से लिलियोच की बनी होती है पादपों की कोश्काओं में इस्तित कोश्का भीति फंजाई तथा बिक्टिरिया को अलब फरासरंड दावी गोल में बिनापटी जीवित रख रहने देती है यूके रियोट मैकेंद्रग दोहरे जिल्ली द्वारा कोशी का दिरब से अलग होता है या कोश्किया की जीवन पे क्रियाओं को लेजदेसित करता है या अन्ता कोश्किये परिवहन तथा उतपादक सतय की रूम में भी कारिक करता है गोल जी उक्रण जिल्ली उक्षण का इस्थम या कोशी का में बने फजार्थों का संचन रुपादरन तथ आप से पाकेजिंग करते हैं आदि केहां साथ आज़ कोश्कियाओं में जिल्ली उक्षण अंकनि पिलेश्टेड होते जब गते हैं लिखो फ्लाष्ट या फ्रात्मिकार संचे करते हैं अधिकांस परिपक पादप कोशिकाओं में एक बड़ी केंदर यह रस्धानी भी होती है एक कोशिका की इस्पीति को बनाय रखती है और यह अफस्ष्ट पदार्तों से मत्पूर पदार्तों का संचेन करती है प्रोक्रियोटी कोशिकाओं में कोई भीचली युक्त अंगक नहीं देखने को मिलेगा उनके क्रोमोसॉम के स्थान पर न्यूकल के लिए एक अमलग उता है और उनमें केबल छोटे राइवोसॉम अंगक के रूम में देखने को मिलेगे जेवधारियों में कारिक बिद्धी ये तू कोशिकाओं विभाजित होती है इससे समंदित इसी चेप्टर से समंदित आपके कुछ कुश्चन्स दिए गए हैं अब ब्यास किए हैं नहीं भी देख सकते हैं और आपकी जोगी पीडियेप थी वह डाल दी गए थी टेली गाव वहां से डाउनलोड कर लेजे तो यह था आपका पाचवाच चेप्टर उसके बाद चट्वे चेप्टर में पढ़ेंगे पूर्ट तक चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे N.C.E.R.T. बुक्स के बारे में तो इसमें आप हम लोग कक्छा नौवी की बिज्ञान के बारे में बात कर रहे थे तो याद रखिए इसके अभी तक हम लोग पाच चेप्टर आपकी खतम कर चुके हैं यह आपका चटवा चेप्टर है इसे पहले याद रखना है आपको कक्छा चटवी से लेकर कक्छा आटवी तक की पूरी बुक्स और कक्छा नौवी की लाश्ट बुक्स बचती है बिज्ञान। इसको भी खतम होने के बाद कक्छा नौवी तक की सभी बुक्स आपकी कंप्लीट करवा दी गई हैं 10, 11, 12 ज पच्ति हैं उनको भी मैं बहुत जल्दी कवर करवा दूँगा एक बात अमेसा याद रखिए कि यार आप अगर सिविल सर्वेस या फिर स्टेट पीचेस एकजाम की तैयारी कर रहे हैं तो NCEIT का कोई दूसरा विकल्प नहीं है यह आपको पढ़ना ही पढ़ेगी और समय रह आप टैम नहीं है तो आप 9 से बारे तक ही तो आपको पढ़ना जरूरी है अगर मेरी मानों तो कप्छा चटबी से ही पढ़ लें और कप्छा चटबी से कप्छा आटबी तक की बहुत थी साधान सब्दों में लिख लिए है और जान्दा है भी नहीं उसमें मतेरियर आप एक सब्दा दो सब्दा में खतम कर सकते हैं आराम से पतली पतली बुक्स हैं और आपकी जो भी एंड पीडियक होती है वो सभी आपकी टेलीग्राम पर डाल दी जाते हैं तो इसमें जांदा परेसान होने भी जरूरत नहीं है आपके लिए जो भी NCE ART बुक्स जरूरी है स तो सभी आपकी उसी पर डाल देता हूं टेलीग्राम पर और भी जो मुझे अच्छा लगता है वो भी उसी पर डाल देता हूं तो आप उससे डाउनलोड कर सकते हैं उतर है हमने पिछली अध्याय में हमने पढ़ा है कि सभी जीवित प्राड़ी पौधी कोशिकाओं के बन क्सक्राइट बहुझन के लिए लेने की क्रिया यसी विह बिनीवन और वस्ष्षर झर्ट क्रिया समपनिय की जाती है लेकिन बहुझ कौशिक जीवहों में लाप कोशिकाओं होती है इनमेसे अधिकतर कोशिकाओं अधिकतर कोशका है कोश विशिक्त कारे यों को समपन कारे यों इसमें कोशीकारों की विविवेंचे", एक विशिक्त कारी को ही आती दक्षत पुर्वस शंपन करने के लिए उसस्रया होते हैं मनुस्वों में PCA कोशी का फेलती है और सिकोड़ती है जिसे गती होती है तंती का कोश्का है संदेसों की वहाग होती है रख्त ऑक्सिजन बहुजन कारवन रख्त ऑक्सिजन बहुजन हार्मोन और अपसिष्ट पतार्थों का भान भी करते हैं पौधों में बाहक वाहक नलीओं से सम्मदित कोशिकाएं भोजन और पानी को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करती हैं अता बहु कोशित जीवों में सरम विभाजय भी होता है सरीर के अंदर ऐसी कोशिकाएं जो एक तरह के कार को समपन करने में दक्ष होती हैं सदे विएक समूव में होती है इससे ग्यात होता है कि सरीर के अंदर एक निश्चित कार एक निश्चित स्थान पर कोशिकाओं के एक विशिष्ट समूद वारा समपन होता है कोशीगाओं का यह है समूव उतक कहलाता है क्या कहलाता है उतक कहलाता है ए उतक अधिक्तम दक्षिता के साथ कार कर सकने के लिए एक विशित क्रम में विवस्तित होते हैं रख फिलोएं तथा पेशी उतक के उधारने किसके उतक के उधारने बेकोशी का है जो आकृती में एक समान होती है तथा किसी कारे को एक साथ संबन करती है समू में एक उतक का निर्माड करती है क्या पौधों और जन्तु एक ही तरह की उतकों से बने होते है जो आपकी पौध है और जन्तु है क्या एक ही उतक से बने हुए चलिए इसके बारे में भी जानते हैं आईएम विभिन उतकों की सरचना हो तथा उनके कारियों की तुलना करें क्या पौधों और जंतों की सरचना है समान होती है क्या दोनों समरूप काहल करते हैं दोनों में पष्ट अंतर होता है पौधे इस्तिर होते हैं और बेगती नहीं करते हैं कौन पौध है चुकि उन्हेत सीधा खड़ा होना होता है अता हुनमें बड़ी मात्रा में सहारा पिधान करने वाले उतक होते है लो सहारा पिदान करने वाले उतक प्रामिट कोशिखाओं के बने होते हैं। दूसरी और अगर जन्तु की बात करें तो भोजन साती और आस्तरे की खोज में इदयोदर बिचरन करना होता है। ये पौधों की अपेक्छा उज्या कादिक उखुवब भी करते हैं। जन्तु के अधिकांस उतक जीवित रहते हैं। कैसे रहते हैं? जीवित रहते हैं। जन्तु और पौधों के बीच उनकी विर्थी के पितरोप में भी एक और विर्निता है। पौधों की विद्धी कुछ चेत्रों में ही सीमित रहते हैं। जबकि जन्तुओं में ऐसा नहीं होता है, पौदों के कुछ उतक जीवन भर विभाजित होती रहते हैं, ऐसे उतक कुछ छेत्रों में ही सीमित रहते हैं, उतकों की विवाजन चमता की आधार पर ही पौदों के उतकों पादप उतकों का बरगीकर्ण की आजस्त किया जाता है बिद्धी अतवा विभाज योज़त तथा इस्थाई उतग जन्तुओं में कोश्का विद्धी अधिक एक रोग होती है अता जन्तुओं में विभाज तथा अविभाज छेत्रों की कोई निश्ची सीमा भी नहीं होती अंगों और अंग तंतों का सरचनात्मत संगतन जटिल पोधों की अपेक्छा जटिल चिंतुओं में अती विशिष्ट ततंसीमत होता है या मूल अंतर जीवधारियों के दो मत उन समुवों के जीवन यापन के विभिन तरीकुंत को दरसाता है विशिषकर इनके भोजन करने की विक्क्रिया में सरचनात्मत संगतन एक और पोधों के गतिहीन अस्तित तथा दूसरी और जन्तों के पिचलने के लिए अंग तंतों के विकासितु बिभिन पिकारिक से अनुकूलित भी होते हैं जटल जन्तों तथा पोधों के संदर्म में अब हम उतकों की अउधार्णा के बारे में बिस्तत चर्चा करेंगे पादप उतक बिभायो जत्त तक बिव जेव तक प्याज के मूल में बिट्दी क्रिया कलाब के द्वारा समझने की कौसिस करते हैं याद रखें जो भी इस तरह के क्रिया कलाब होते हैं उन्हें पढ़कर आपको निकल जाना है समझकर आपको करते नहीं बैठना है क्रिया कलाब करते बैठ गया मालू चला की 2-4 साल इहें में बीद गए एक बात आप लो आप आरहम से कवर भी कर सकते हैं दो सीसे के जार लेते हैं और उनमें पानी भर देते हैं अब दो प्याज लेते हैं और दोना जारों पर एक एक प्याज रखते थे जैसा कि चित नीचे हम लोग ने 6.12 दिखाए गया कुछ दिनों तक दोनों प्याज की मूलों की लंबाई माकते हैं पहले दूसरे और तीसरे दिनों में मूल की लंबाई को माक लेते हैं दूसरे जार में रखी प्याज की मूल को 4 दिन 1 cm काक लेते हैं इसके बाद दौनों जार में रखी प्याज की मूल की लंबाईयों का पाच दौनों तक निरिक्षन करें और उमें हुई पिते एक दिन कि विद्धी की माप को नीची दीगे इस तारीका में लिख सकते हैं लोग लिखने का मतलब यहाँ है कि आपको पढ़ना है आपको लिखते और नापते नहीं बैट जाना है ठीक है बार बार बोड़ना ओपर के निरिक्षड़ों को देखते हुए नीची देगे पिसनों के उत्तर दीजे किसी जार में रखी हुई प्याज की मूल लंबी है हमारे दौ पोधों में बिद्धी कुछ निष्चे छेत्रों में ही होती है ऐसा विभाजीत उत्कों के उन भागों में पाए जाने वाले कारण होता है ऐसे उत्कों को बिभर जेओ तक उतक कहाते हैं यानि कि विभाजीत योग बिभर जेओ तक किस भाग में इस्तित है विभर जेओ कि उपस्तेदी वाली चित्रों के आधारपन ने सीसस्ट केंबियन पार्सविये तथा अंतर विष्ट भागों में बर्किकित किया जाता है चित 6.2 में बिभाजियो तक के द्वारा तयार नई उचकाय पहरम में बिभाजियो तक की तरह होती है लेकिन जैसे ही यह बढ़ती और परिपक होती है तो इनके गुड़ों में धीरे धीरे परिवतन होता है और यह एक दूसरे उतकों के घटकों के रूम में बिभाजियो तक किसी पौदे में बिभाजियो तक की स्तिती दर्साया है पर वो कि सीचस्त बिभाजियो तक जड़ों एवं तनों की विद्धी वाली भाग में विद्धमान रहता है तथा वह इनकी लंबाई में विद्धी करता है तने की पर्दी या मूल में विद्धी पार्स विभाजियो तक केमियन की कारण होती है अतर्दिष्ट विभाजियो तक कुछ पौदों में परव संद्धियों के पास पाय जाता है विभाईयों जिल तक की कोशिकाएं अब तदे क्रियासिल होती हैं उनके पास बहुत तदे कोशिका द्रब, पतली कोशिका भी दिय है और इसपर केंद्रग भी होते हैं उनके पास रस्दानी नहीं होती है क्या आप सोच सकते हैं कि उनके पास रस्दानी क्यों नहीं होती हैं आप कोशिका परादारी तद्याय में उलेकित रस्दानियों के बारे कारियों का संग्यान ले सकते हैं अब है आपका इस्थाई उत्र विभाजियों तक द्वारा बनी कोशिकाओं का क्या होता है ये एक विशिष्ट कार करते हैं और विभारित होने के सकती खो देते हैं जिसके बाद वरूप बेस्थाई उत्कों का निर्माण करते हैं इस पिकार एक विशिष्ट कार करने के लिए इस्थाई रोप्स और आकार लेने की क्रिया को विवेदी करन कहते हैं बिविज युल तक की कोशका हैं विशिष्टी केट होकर विविन पिकार की इस्थायू तक कभिकास करते हैं अब आप किरिया क्लाप 6.2 को देखे एक पोदिय के तने को लीजे और अपने सिक्षा की सायता से उसके पतले सेक्षन काट लिए अब सभी सेक्षन को सैफिनीन से रंजीत करें एक अच्छे से कटे हुए सेक्षन को स्लाइट पर रखें उस पर गिलेसरीन की एक भून डालें उसको कभान सलिप से ढग दें और स्लाइट का निरिक्षाण सूप दर्सी से करें विविन पर करें कि कोशी काओं का अध्यान करें उनके बिन्द्यास को देखें चित 6.3 से इसकी तुलना करें इनसे देखिए यह तने का सेक्षन काट इंपित आपका सम्महन बंडल मच्चा क्रंट प्रोटो जाइलम मेटा जाइलम केम्बियन फिलोएम, परिसाइकल दोनों में दिख रहा है एंडोडर्मिस, कोटेक्स, हाइव, पोडर्मिस, एपिट्रमरिज, और यह आपका क्योटीकिल, म्यूसी लेगिनस के नाल लिए, इट्राई कॉम अब नीचे दिये गए पिसनों पर विचार करें और निरिक्षन के आधर बन के उत्तर दें क्या सभी कोशिकाओं की सरचना समान है, कितने पिकार की कोशिकाओं को देखा जा सकता है, क्या हम उन कारणों पर बिचार कर सकते हैं कि कोशिकाओं के इतने पिकार क्यों होते हैं हमें पौदों की मूल, मूलों का सेक्षन काटने की कौसिश कर सकते हैं हमें विवेन पौदों की मूल और तने का सेक्षन भी काट सकते हैं अब चलते हैं वोग सरल इस्थाई उतकों की ओ एफिड दर्मेज के नीचे कोशिकाओं की कुछ परते होती है जिसे सरल इस्थाई उतक कहते हैं, परेंकाइमा, काइमा सबसे अधिक पाया जाने वाला सरल इस्थाई उतक है, यह पतली कोशका भी दी वाली सरल कोशकाओं का बना होता है, यह जीवित कोशकाओं हैं, यह प्रया बंधन मुक्त होती हैं, तथा इस पेकार के उतक की काफी रेक्तिस्थान भी पाया जाता है यह उतक फ्रया भोजन का बंदारन करती है कुछ परेंकाइमा उतकों में किलोरोपिल पाया जाता है जिसके कारण पेकास संसलेशन की क्रिया संपन होती है इस्तितियों में इन उत्कों को किलोरेन काइमा हरे तू तक कहा जाता है जली ये पौधों में पेरेंग काइमा की कुछिकाओं के मद्द हवा की बड़ी बुई काइम होती है जिसके कारण ये जल में उत्राती है इस पेकार के Paranchyma को Ayring Caima कहते हैं पौधों में लचीलेपन का गोड एक अंड किस्ताई उतक काल से कारण होता है या पौधों की बिभिब्र्मद बागभूं.. जैसे पत्ति त cricket नवे पिना तोटे हुए लचीलापन लाते है.. या पौधों को यांतरिक साहता भी बिजान करते हम इस उतक को एपिडर्मिस के नीचे पर्ण बिट में पा सकते हैं इस उतक की कोशिका है जीवित लंबी अनेमिट धंग से कौनों पर मौटी होती है तथा कोशिकाओं के भी बहुत कम स्थान देखने को मिलता है चित चेधास रंलग चार भी यह आपका दिया ग सकते हैं ये आपका ठाट्यक्न काईमा देखने है भी ये रश्दामी कोशिका भीटी यह आपका केंद क्यंद्रख हो गया ये आपका भीत्री की मौट आई होगी इससी है आपका इसके लिए रेंकाई मा अनुपर्ष्ट सेक्शन और अनुद्र सेक्शन एक अम्य-पिकार का ऊतक इसleist Ivy Blender , या ऊतक पोदों को कठोर मजूद बनाता है हमने एक अल्य थैल के रेसी लीकाम साधों करें द्थेक्वाय क्लिंगूत को देखा है यह उतक की कोज्ज्ञक इमिल्स होती है यह लंबी और पतली नंगिनन के कारन मौटी होती है ये वित्यां प्रा इतनी मोटी होती है कि कोश्का के भीतर कोई आंत्रेकस्तान नहीं होता है चित आपने देखा है न ये यह उतक तने में समभन बंडल के समीर पत्तियों की सिराओं में तथा बीजों और फनों की कठो चलके में उपस्तित होता है या पोदों के भागों को मजबूती पिदान भी करता है अब की रिया कलाब सिर्क 16.3 रियों की ताजा तोड़ी हुई पत्ति लिए इसे दवाव लगा कर तोड़ी है कि पत्ति का चलका अलग निकल आए इस चलकेट को अलग करने करके जल से वरी हुई पेट्रेटिट में रखें इसमें कुछ बून सेफिनिन बिलेन की डाली है द्वार कोशिकाएं तथा एपीडिट एपीडर्मिस कोशिकाएं पार्सुद्रस और प्रिष्ट द्रस एक बात आप लोगों को बता देना चाहते ह अगर आप पैक्टिकल करके देखें तो बहुत इंटरेस्टिंग लगती है बहुत मज़ा आता है कि बल जब आप पढ़ेंगे तो यह बड़ा बोरिंग लगेगी लेकिन हम क्या कर सकते हैं आपके पास ऑप्सन भी तो नहीं है कोई लेकिन हा इसका एक अच्छा इसमें और मैं तो कहता हूँ जितना जल्दी हो सके सो इसे साइंस को ख़दम कर लिया करिएगा कुछ समय लगभग दो मिनिट पश्चा चलगे को सलाइड पर रखतीजे तथा इसी इसे दीरे से कबर ले स्कलिप से डखें इसका सोग चुंदर्सी द्वारा आउलोकन कीजे जो कोशिकाओं की सबसे बाहरी पड़ एपिडर्मिस है एपिडर्मिस पराभ और कोशिकाओं के एक परत की बनी होती है तो बिलने वाले पात्पों में एपडर्मिस मौटी घोगी सकती है जो जल्द के6 से बचाओ है CV cooler पौध्य की पूरी सतहे एपिडर्मिस से डखे रहती है या पौधों के सभी भावों की रख्चा भी करती है एपिडर्मल कोशिका पौधों की बायर सताय पर प्रयाज एक मौम जैसी जल पिती रोधी परत होती है या जल च्छाय के विरोध यांतरे काखात और परजीवी कबक के प्रवेश से पौधी की रख्चा करती है क्योंकि एपिडर्मल कोशिकाओं का उतरदाय पर अच्छा करना है अताहाई इसकी कोशिकाओं बिना किसी अंतरकोशिक स्थान के अच्छिन परत बनाती है अधिकांस एपिडर्मल कोशिकाओं पिक्षा के चप्टी होती है सामानता उनकी बाहे तथा फार्टस भीतियों उनकी आंदरिक भीतियों से मौटी होती है पत्ती की epidermis में हमें छोटे-छोटे चिद्ध को दीख सकते हैं इन चिद्धों को istomata कहते हैं क्या कहते हैं? istomata कहते हैं साधा हटता उनमें बाल जैसे ही पिवर्ड होते हैं। किसके दोरा?ि इश्टो मेटा के दोरा ही होती है जड़ों की एपीडर्मल फोज़ियाए पानी को सोपने का कारिकाती है साधा हटता उन्हें बाल जैसे प्यवर्ध के बहल कोते हैं जिससे जड़ों की गुल . अवसोचन्त सतर्थ बढ़ जाती है क्या एक पेड की बाहरी साका की पर्ट नई तने की बाहर तरस परस से भिन होती है। जैसे जैसे बैक्च की आयू गड़ती है और उसके बाहर सुरक्चात्मक उतकों में कुछ परीवर्थन होता है। दुतियक ब्यविवजियक अब तक कि एक पट्थी को कोटेक्स में होती है। कौर्क नामक कोषकाओं की पर्टों की को बनाती है। इन छालों की कोषकाओं मि đị hoती है। एबिना अन्ता कोषकी भवा एवन पानी के लिए अभी बनाता है, फड़े आपका जटिल इस्थाई उतक, अब तक हम एक परकार की खोशकाओं से बने एक विन्न परकार की उतकों पर विचार कर चुके हैं, जो कि एक ही तरह की दिखाई देते हैं, ऐसे उतकों को साधानर इस्थाई उतक कहते हैं, अनपेकार के उतक, इस्थाई उतक को जटिल उतक करते हैं जटिल उतक एक से अधिक पेकार की कोछकाओं से मिलकर बने होते हैं ये सबी एक साथ मिलकर एक एकाई की तरह कार्वी करते हैं जैलम और फिलोरम, फिलोम ऐसी पेकार के जटिल उतकों के उधार हैं इन दोनों को समयन उतक भी कहते हैं और ये मिलकर समयन बंडल का निर्वाण करते हैं समयन उतक जटिल पौदों का कि एक विसेश्था है जो कि उनको इस थली है वातावर्ण में रहने की अनुपूल भी मनाती है चित चित आपका 6.3 में तने का एक भाग दिखाया गया है क्या हम समयन बंडल में मौझूद बिभिन पिकार की कोश्काओं को देख सकते हैं जाइलम ट्रेकर्ट्स वाहिनिका वाहिका जाइलम परेंकाइमा चित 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 असमलो साथे बी और सी कि इसके ट्रेकूर्ट्स यह आपका 6 दिख रहें वाहिका और आपका जाइलम परेंकाइमा कोश्का दिरव हो गया यह जाइलम फाइबर रेसे से मिलकर बना होता है औरर वहएकाओं की सरचन अनली का कार होती हैं, इस प्रेक्रेंध समझन होती है, ये आपका फाइव येससी मुक्ता सहरा देनी का कार रिखता है। फिलोम कोईका साथी केसी काओं फिलो मने परिंग कायमा टथा फिलोमे मarina रेसौं कामें से मिलकर बना होता है चालनी नलीका चितित भीतिवाली तथा नलीका कार घुचका होते है फिलोएम पत्तियों से भोजन को पौदे की बेवेन भागों तक पहुचाता है फिलोएम रेसों को छोड़कर फिलोएम कोच का है जीवित कोच का है यह आपकी चालनी से लेट हो गया ठीक है जहाँ आपका साथी हो गया पैरेंकाइमा यह का साती हो गया कोशी का ठीक है फिलोएम सेक्शन जटेलूदकों की पिकार हो गए अब चलते हैं जन्दू उतर की तरफ जब हम सास लेते हैं तब हम अपनी च्छाती की गती को महसूस करते हैं सrdan के ईक काराह ? इसके लिए हमारे पास कुछ वीसेश कोशिकाएं होती है, जिनने हम पेसीए किया केते हैं। पेशिये रेसी चिकन रेस पेशिए रेसी ये आपके कैंद रख्यस में चिकन पेशिभीए रेसी हो गये झाल सधर हो reward कि इन कोशिकाओं का फैलना और में तक पहुँटा ना संस लेते समय वह ऑक्सीज़न लेते हैं या oxygen कहां जाती है या फैपरों के द्वारा अवसोसित की जाती है तथा रक्त के साथ सरीर की सभी कोशिकाओं तक पहुंच जाती है कोशिकाओं को oxygen की आवस्तक तक क्यों होती है Mitochandia का कार इस पिसन के हल के लिए एक संकेत देता है जिसके बारे में हम पहले बढ़ चुके हैं रक्त अपने साथ बिविन पदार्तों को सरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाता है उधारन के लिए भोजन और oxygen को सभी कोशिकाओं तक पहुंच जाता है या सरीर के सभी भागों से अपसिष्ट पदार्तों को इकत्यत कर यक्रत और विक्त तक उत्सा जन के लिए पहुंच जाता है रक्त और पेसियां दौनों ही हमारे सरीर में पाए जाने वाले उत्कों के उधारने उनके कार क्याधार परम विभिन पेकार के जन्तौ उत्कों के बारे में विचार कर सकते हैं जैसे कि epithelium उत्क सयोजी उत्क पेसिय उत्क तंतिका उत्क रक्त सयोजी उत्क का एक पेकार है जो रख्थ है आपका ये सयूद्धी उतक का connected tissue का पिकार है तथा PC आपका PCA उतक का उधारन है Epithelium ही उतक जन्तु के सरी को ढखने और बाहर रक्षा बिदान करने के बाले उतक Epithelium ही उतक है Epithelium सरी के अंदर रिस्तित बहुत से यंगों और गुईकाओं सको ढखते हैं एवेन में बेने पेकार के सरीरी तंतों को एक दूसरे से अलग करने के लिए अवरोत का निर्माट करते हैं तुचा मोह आहर नली रख्तवाहिनी नली का अर्स्तर फैपड़ों की कुपी का बिक्रिय नली आदी सभी Epithelium ही उतक से बने होते हैं Epithelium ही उतक की कोशकाएं एक दूसरे से सटी होती हैं और यह अनवरत परत का निर्माट करते हैं किसका अनुवरत परत का यह आपकी सल्की गहनाकार इस्थम्भाकार इस्तरित सल्की बेविन पेकार की Epithelium उतक हैं इन परतों के बीच कहाने वाली पदार कम होते हैं तथा कोशकाओं के बीच बहुत कम इस्थान होता है इस पर्ट है जो भी पदार सरीर में प्रविश करता है या पर बाहर निकलता हूँ है Epithelium की किसी परस्ते होकर अवस गुजरता है इसके परस्तरूप बिविन पेकार की Epithelium कोशकाओं के बीच की पारगंबता सरीर तथा बाहरी वातवन और सरीर के बिविन हंगों के बीच पदार्तों के आधान पिदान में महत्कुन भूमिका भी ये बाता है सामानता सभी अफी Epithelium को एक बाहर इसे दार आधाल जिल्ली उसे नीची रहने वाले उतकों से अलक्त करती है चित 6.9 में दर्साय अनुसार बिविन Epithelium की रचना रचना ये बिविन पेकार की होती है इनहीं की बात करना है जो उनके कार्यों पर निर्भर करती है उधारन के लिए कोशिकाओं में रक्त नल का अस्तर या पूबिका जहां पदार्थों का सम्मान वर्णात्मक परागम जिल्ली द्वाना होता है वहाँ पर चप्ती एपिथिलियमें उतक कोशिकाओं होती है इनको सराल सलकी Epithelium ही भी कहते है ये आते देख पतली और चप्ती होती है तथा कौमल अस्तर का निर्माड़ भी करती है आहारनली तथा मोय का अस्तर सलकी Epithelium से धका होता है शरील का रक्षात्मक वच अर्था तुचाहिनी सलकी Epithelium से बनी होती है तुचा को Epithelium कोश्काएं करे इनको कटने और फ़टने से बचाने के लिए कई परतों में बिवस्तित होती है चुकि ये howई परतों के पैटर्र में बिवस्तित होती है इसलिए इन Epithelium को इस तरी संखी एपिथिलियम कहते हैं लोग जहां और स्राह होता है जैसे कि आत के उपरी अस्तर में वहां लंबी एपिथिलेमी कुश्काइं मौझूद होती हैं यह स्थमभाकार एपिथिलियम एपिथिलेमी अवरोध को पार करने में साहय तभी बिदान करती हैं स्वासनली में इस पखमार मःव गर्टिक कर सकते हैं तथा इनकी गर्टिसलेजमा को आपगे रिष्थानानतित करने में कते हैं इस पिकार के एपिथिले में कुपचा भी इस थंबाकार एपिथिलियम कहते हैं गहनाकार एपिथिलियम में बिक्किली नली तथा लार गरंथी की नली की इस्तर का अस्तर का निर्माण करती हैं जहां यह उसे यांतरिक साहरा पिदान करती हैं ये epithelium कोशिकाएं प्रयाग गरंती कोशिकाओं के रूम में अत्रिक्त विसेशता अर्जित करती हैं जो epithelium ही उतक की सतर पपदार्थों का सराव कर सकती हैं कभी-कभी epithelium ही उतक का कुछ भाग अंदर की ओर मुड़ा होता है तथा एक बहुत कोशिक गरंती का निर्मार करता है या गरंती लिए epithelium कहलाता है फर सुनते हैं आप लोग सयोजी उतक जो रख्थ है आपका एक विकार का सयोजी उतक है कनेक्टिव टिसू इससे सयोजी उतक क्यों कहते हैं या अध्याय की भूम्क्या में इस समòngद में एक संकित दिया गया है आईए अब हम इस तरह की उतक के बारे में विष्दत जानकारी लें सयोजी उतक की कोशका है आपस में हम कम जोड़ी होती है और अंतरकोष की या आत्री यानि की मैट्रिक्स में धसी होती है चित्त 6.10 या आत्राती जैली की तरह तरल सगन कटोर हो सकती है अधात्री की प्रक्ति बिवेन सयोजी उत्कों के कार के अनुसार बदलती है जी आप एं है आपकी सयोजी उत्कों के पिकार विवेन रख्त कर आएं सनत अस्ती कच्छाब उपास्ती वसामय उतर एरीओलत उतर इया आपके दिए गया कि क्रम साथ यह आप क्या हो गया है इसमें आपका भिविन स्विद रख्त कड़का है लिंफोसाइट, मोनोसाइट, पिलेट, न्यूट्रोफिल, यह उस सीनोफिल, कुछ का अत्रभ हो गया है इसमें क्यां द्रख देख रहा होगा, छार करंजी, बैसोफिल, उसके बाद भी में देखिए यह आपका, हेवर्ष नलिका, सुख्छ नलिका, सी में देखिए, कच्चाब, अद्रात्री, उपास थी दियूँ, कांडो साइट, उसके बाद डी, एडी इपो, वसा साइट, यह आपकी मोट्टी सुख्छ बिंदो, केंदर रख हो गया है, इसके बाद E है आपका, यह आपका आप देखते हैं, 6.4, रक्त की एक बून स्लाइट पर ले, और उसमें बूम मौझूद बिविन कोचिकाओं को सुख्छ न दर्सी से देखें, रक्त की तरल अद्रात्री वाग को पिलाजमा कहते हैं, पिलाजमा में लाल रक्त कड़िका हैं, RBC, सुईत रक्त पिलाजमा में प्रोटीन नमक तथा हर्मोन भी होते हैं, रक्त गयस शरीर के पच्चिकवे भोजन और हर्मोन पुसर्जन पतार्तों को शरीर के बाग से दूसरे भाग में संब्भान करते हैं, अभी आपने पिलाजमा थरी विप्तिरी के बारे में सुनाता न, अभी जब स पिलाजमा भी होता है, उसमें नब्वे पितिसत जल, प्रोटीन इस तरह के लवड भी पाए जाते हैं, अस्थी उतक, अस्थी सयोजी उतक का एक अनुधारन, यह पंजर का नेमार सरी को आधान पिदान करती है, आकार पिदान करती है, यह मास्पेसियों को साहरा भी देती होता है, और शरीर के मुख अंगों को साहरा देती है, यह उतक मजबूत और कटोर होता है, अस्थी कारियों के लिए, इन गुडूँ को क्या क्या उत्यों में, अस्थी कोच का एक कटोर, अध्राथी में धती होती है, जो कैल्सियम और फॉस्पोरास से बने होती हैं, किस्स इस नायू में ढ Richardsi बहुत कम होती है और ऐस्तियों की ऐस्तियों को जोडती हैं एक अन्य पिकार का स्विधी उत्यक ड़ा है टेढम जो अस्तियों से मास्पिसियों को जोड़ता है कंड्रा मजबूत裡 तथा सीमित लचिली पन बाले रेसे दां उत्यक होते हैं उपास्ति एक प्रकार की का सयोगी उतक होता है जिसमें कोश्काओं के बीच पर्याप्त स्थान होता है इसकी ठोस अध्दात्री पोर्टीन और सरकरा की बनी होती है यह अस्तियों के जोड़ी को चिकना बनाती है उपास्ति नाककान, कंठो और स्वासनली में भी उपस्तित ह होती है हमकान की उपास्ति-को मोर सकते हैं परतु हाद्त की अस्ति को नहीं मोर सकते है सोची ये दोनों उतक किस पेकात मिनने एरी वोलर, सयोजी उतक तुच्चा और मास्पिजियों के बीच रत्य नलिकाओं के चारों उत, तथा नसों और अस्ती मज्या में पाए जाता है यह अंगों के भीतर की खाली जगे को भड़ता है आंतरिक अंगों को सहारा पिदान करता है और उतकों की मरमत में साहता भी करता है हमारे सरीर में वोसा कहां संचित होता है वोसा का संगरे करने वाली वोसा में उतक तुचा के नीचे आंतरिक अंगों के बीच पाए जाता है इस उत्वक की कुछका हैं वसा की गोलिकाओं से बरी होती है वसा संगेत होने के कारण या उसमी है कुछालक का कारवी करती है किसका? उसमी है कुछालक का फिर आपका पेशी है उत्व पेशी होत्व लंबी कुछकाओं का बना होता है जिसे PCA resa कहते हैं यह हमारे सरी में गती के लिए उत्तरदाई हैं पेसिउं में एक पिसज-पिकार की प्रोटीन होती है जिसे सिकोरनगे बाला प्रोटीन कहते हैं जिसके संकोचन एवं पिर्साहर की कारण गती होती है कुछ पेसियों के हम एक्छानुसार गती करा सकते हाथ और पर में बिदमार पेसियों को हम अपनी एक्छानुसार आवसकता बढ़ने पर गती करा सकते हैं या पर उनकी गती को रोग भी सकते हैं इस तरह की पेसियों को हम लोग एक्छेक पेसी कहा जाता है चित 6.11 ए में इन पेसियों को कंकाल पेसि भी कहा जाता है क्योंकि ये अधिकतर हटियों से जुड़ी होती है और सारे री गती में साहयता भी करती है सूपचिंदर्सी देखने पर एक पेसियां हलके तथा गहरे रंगों में एक के बाद एक रेखाओं का या धारियों की तरह प्रतित होती है इसी कारण इसे रेखित पेसी भी कहते है इस उतक की कोचकाएं लंबी, बिलनाकार, साखारेत और बहुव नाविये होती है आहा नली में बोजन का अब्रवाग या पर रडाक्तन नलिका का परसाद संकुचन जैसी गतियां एक चिक नहीं है इन गति विदियों को हम स्वयम संजालित भी नहीं कर सकते है अर्था हम इन गतियों को इक्छामसार प्यारम या बंद भी नहीं कर सकते है या अपने आप चलती रहती है चिकनी पेसियां अत्वा अनेक्चिक पेसियां इनकी गद्धी को नेंतित करती हैं ये आंकी पलक मुदवायनी और फैंपरों की सौसनी में भी पाई जाती हैं कोशिकाएं लंबी और इनका आफिरी करा नुक्रीला भी होता है ये एक केंद्रिय होती हैं इनको आरेकित पेसि भी कहा जाता है इनका नाम आरेकित क्यों हिदय के पेसियां जीवन भाल लैवत दो कर पिसार ये उनसंकुचन करती रहती हैं इन अनेक्चिक पेसियों को कायडि पेसिं कहा जाता है हिदय की पेसि कोषि कर्शिका ये senhor यक मिल्लाकार साखांऊ बाली हो चाह और एक केंद्रीय होती है अ देखिए आप पेसी हो टक रेकित पेसी चिकरणी पेसी और कायडिक फिपेसी यम्हाइट के बात केंद्रक रख़़जाय उसके बात केंध्रक यम्हाइछ यह निश्केद रूट करा आपको भी देख लिए 6.5 बेविन पेकार की PCO कों की सरजना की तुलना कर सकते हैं, इसकार केंदरक की संख्या, कोशिका में केंदरक की स्थिकी उत्ती को नोट कर सकते हैं, इसे आप छोड़ देना, अगर आपके पास प्रेक्टिकल कर रहे हैं, तो आप भार सकते हैं तंतिका उतक, सभी कोशिकाओं में उत्तेजना के अनुनों कुगल पिती की रिया करने की छमता होती हैं, यगी भी तंतिका उतक की कोशिकाओं में बहुत सीख उत्तेजित होती हैं, और इस उत्तेजना को बहुत ही सीख पूरे सरीर में एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहु दिरभ साइटोपलाई में होते हैं इससे लंबे पतले बालों जैसे साखाई निकलती होती हैं चित्र छह दसमला बारे में आप देख सकते हैं से निवरन तंदिका हो तक कि एकाई कुछ का का है यह आपका केंदरा हो गया डैंड ट्राइट और ये तंतिक आप छो गया फुर्याप पितिक निवरान में इस तरह का एक लंबा विवर्दक होता है जिसको हम लोग एक्सों कहते हैं तता बहुत सारे छोटी साखाया वाले विवर्दक डेंडर राइट्स होते हैं एक तंतिका को इसका में एक मीटर तक लंबी हो सकते हैं बहुत सारी तंतिका रेसे सायोजी उतक के द्वारा एक साथ मिलकर एक तंतिका का निर्मार भी कर सकते हैं तंतिका रेसे से गुजन्य वाली संबेदना को तंतिका इस पंधन कहते हैं तंतिका का इस्पंदन हमें एक्छा अनुसार अपनी पेशियों की गती करने में साहत करता है, तंतिका तथा पेशियों का कार्यात्मक सयोजन फरयासवी जीवों में मौलेक हैं, साथ ही ये सयोजन उतेजना के अनुसार जन्तों को गती भी बिदान करता है, ये आपके कुश् रजना तधंगर होता है, पौदों की उतक पादप उतक दो प Takeskin विभाजिय में बिद्धि वाले। छित्रों. इस थाई उतक बिभाज। लिवेत द Всемे के बीем स्विभाजích उतक बिद्धि वाले छित्रों में पाहित. इस थाई। उतक विभायो जत यह उतक से बनता है जो एक पेकाई एक बार विभाजत होने की चंदाख हो देता है इनको सरल ततना जतिल उतकों में बरेगी किया जता है परेंख काईमा, कॉलेंग काईमा और इसके लिए रेंकाइमा सरल उतकों के तीन पकार हैं जायलाऊं और फिलोरम जकल उतकों के पकार भी है एपी, थिलियमी, पेसी, और सयोजी तktenत का उतक जनतू उतक होते हैं आक्रिती और कार की आदार पर एपिथिलियम उतक को सलकी, गनाकार, इस थंबाकार, रोमिये और ग्रंथिल चैनियों में बरकी के त्याकीनी की बाटा जा सकता है हमारे सरी में विद्मा सेयोजी उतक के विमिन पेकार हैं अरिवलर, उतक, एडिपोज, वासामय, उतक, अस्ती, कंड्रा, इसनायू, वास्ती और रग्तियाने की रोधे पेसी उतक के तीन पेकार होते हैं रेकित, आरेकित और काइडिक, हिदाबेसी तंतिका उतक नियोन का बना होता है, जो संबेदना को प्राप्त और संचालिक करता है इस अध्याय से समद्धित आपके questions दिये गए है, यहने भी आप देख लेना इस तरह ते आपका छटवाया अध्याय भी खताम होता है आघे हम लोग बात करेंगे आपके साथ बढ्र्दया के ने बात करेंगे जीवों में बिवित्तर जीवों में बिवित्तर तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCERT कक्छा नववी की विढ़्ियांग याद रखिए एक harps 24 से कक्छा नवी तर कि हम सब बुक्स देख चुके हैं जो हमारे लिए यानि की IHPCS के लिए जरूरी है और बिग्यानी लाफ्ट बुक है कच्छन अभी की इसके बाद हम लोग अच्छा दसभी की बुक्स देखेंगे सभी तो इनमें अभी तक हम लोग 6 अध्याय कंप्लीट कवर कर चुके हैं और याद कि जितने भी आपकी रेक्चर हैं से संब्दी थी वो NCEIT पूर कवरेज के नाम से जो फिले रिस्ट सुची बनी हुई है उसी में डले हुए और समय रहते हुए अगर आप सेविल सब्दी या अधर इस्टेट PCS की तयारी कर रहे हैं तो समय रहते हुए आप लोग पढ़ लें से NCEIT को सभी को क्योंकि इनका कोई दूसरा विकल्प नहीं है आपके पास कि इने छोड़कर आप कोई और बुक्स पढ़ लें और सेलेक्शन हो जाए तो समय रहते हुए इन सभी को पढ़ लें आप लो अगर टाइम है आपके पास तो कक्छा चटवी से और कक्छा बारवी तक की ही पढ़ें अगर नहीं है टाइम कुछ जादा ही ब्यासते हैं तो कक्छा नोवी से बारवी तक की पढ़ सकते हैं और वैसे भी कक्छा चटवी से आटवी तक की भी साथ में पढ़ लें क्योंकि पता है एक सबता आपे खतम कर सकते हैं बहुत सब्दों में लिकी नह और वो सभी आपकी टेलीगराम पर डाल देगे हैं, जो भी आप के लिए जिरूरी है, क्योंकि कई लड़के पूछते जाते हैं कौन कौन सी बुक्स पढ़ने हैं, जो आपको पढ़नी है वो सभी डाल देगे हैं, इसमर्च अद्धिया में बात करेंगी जीबों में विवित को ही लेजे, क्या दोनों की लंबाई समान है, एज समान है, क्या आपकी नाग बिल्कुल आपके मित की नाग जैसी है, क्या आपकी और आपके मित की हदेली का आकार्व समान है, यदि हम अपने और अपने मित की तुल्ला किसी बंदर से करें, तो हमें क्या देखेंगे, निश सिकते तो हम देखते हैं कि गायख की तुला में बंदर और हमें अद्धिक समान था मिलते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि बंदरों से बाद ही तो हमारा यहां तक सफर हुआ इसलिए तो बोलता हूं कि सोचने वाली बात है कि ह responder के वो एक स्टेश पार कर लेकिन हम इनसान को देखिए, कि एक स्टेज पार करकर हम नहीं पहुँछ पा रहे हैं इनसान से भगवान नहीं बन पा रहे हैं, वहां बंदर से सीधे हुआ बन चुक है मतलब कोई उन्होंने इस तरह से उस तो नहीं किया बनाए तो भगवान हम लोगों नहीं है कि उनके अच्छे करम रहे हैं मारत दिर्सन रहा है उनका अच्छा तो कभी सोचा करिए इस तरह कि पॉइन पपा कि वो बंदर से सीधे भगवान तक होच गए है और हमें एक मतलब कदम नहीं बढ़ पाए हम लोग वो दो कदम बढ़ चुक्या नहीं चलिए खेर छोड़ि समझ रहे हैं कि देखिए सब लोग मानते हैं कि भगवान होते हैं और भगवान सब देख रहे हैं लेकिन अधीत तर लोग इसे फोलो नहीं कलते हैं किसी के साथ गलत काम कर रहे हैं किसी को नीचे गिरा रहे हैं किसी को मार रहे हैं किसी के साथ बुरा कर रहे हैं समझ रहे ह नहीं बग्वान नहीं दीखते है कि उसके साथ बुरा करें तो हो सकता है बगवान नहीं नहीं देखते कि कुछ की आ हुझ Quem Handle निकेन की चोंड़ी जैंब नहीं होंugen थेक्षटाहstill watches कि इभारे में सुना है यह देहीं जर्षी गाये जर्षी दिखती है क्या सभी देशी गाये इक जर्षी देशिती है क्या हम देशी गाया ओ की जुनू में जर्षी गाये को पहिचांन सकते पहचानने का हमारा आधार क्या होगा अब हम लोगों को तैय करना होगा कि कौन से विशिष्ट लक्षण वांचे समुहों के जीवों के लिए अधिक मत बोनेट इसके बारे में हम यह भी तैय करेंगी कि कि लक्षण को छोड़ा जाए अगर आपको इनके लक्षण पता चल ग हम एक और जहां सोक्ष दर्शी से देखें देखे जाने बाली बैक्टरिया जिनका आकर कुछ माइक्रो मीटर होता है यानि कि हम खुली आखों से देखेंगे तम नहीं देख पाएंगी हम इसके लिए आपका जो दुर्विय होता है उसकी जरूरत पढ़ती है सोक्ष और 600 15,000 बर्स तक चीवित रहते हैं कि कुछ कीट जिसे मंक्चरों का जीवन काल कुछी दिनों का होता है जवाबके जब आपके हाथ में आते हैं तब इनका जीवन समापत हो जाता है। जब विविता, रंग ही इन जीवधारियों और पारदर्सी कीटों और विविन रंगों बाले पक्चियों और फूल में भी पाई जाती है। हमारे चारों और की इस आसी में विविन्न दाओं को विक्सित होने में लाखों वर्ष का समय लगा है। इन सभी जीवधारियों को जानने और समझने के लिए हमारे पास समय का बहुत छोटा हिस्सा है। इसलिए उनके बारे में हम एक-एक करकी बिचार नहीं कर सकते हैं। इसकी जगे हम जीवधारियों की समानता का अध्यन करेंगे। जिससे हम उनको विविन्न बर्गों में रख सकेंगे। फिर भी विविन्न बर्गों वा समुगों का अध्यन करेंगे। जीवर के ने बिविन रोगों की बिविन नताओं का अध्यन करने की अनुरूप समुव बनाने की किरम में हमें यह सुनिश्चित करना होगा कि बे कौन से विसेट लक्षनें जो जीवधारियों में अधिक मौलिक अंतर पैदा करते हैं इसी पर जीवधारियों के मुख विस्तत समुवों का नेड़ारन निर्वर करेगा इन समुवों में से छोटे समुवों का नेड़ाय अपिक्षा के कम अत्कून लक्षनों की आधार पर किया जाएगा यह आपके कुश्चन से ने भी देख सकते हैं बर्गीकण के आधार पर हम लोग बात करेगा बर्गीकण का आधार तो जीवधारियों के बर्गीकण का प्राचीन समय सही किया जाता रहा है यह उनानी बिचारक अरस्तू ने जीवों के आधार बर्गीकण उनके इस्थल, जल और बायू में रहने वाल के आधार पर किया था जो युनानी बिचारक थे जो अरस्तु साथ इन्होंने जीवों का जो बरगीकन किया था इस्थल जल और बायू में रहने के आधार पर किया था यह जीवन को देखने का बहुत ही सरल कि दुब भामक तरीका है उधारने के लिए समुद्र में रहने वाले जीव जैसे प्रवा हेल, ऑक्टोपस, इस्टारफिस और सौक है एक कई मायने में एक दूसरे से काफी अलग भी है इन सब ही में एक मात्य समानता इनका आवास है अध्यान एवं विचार के लिए इस आधार पर जीवदारियों को समुद्र में बातना ठीक नहीं इन्होंने क्या किया कि जो इस् वर्ग का निर्माण किया गया है उसके बाद हम अन्द लक्षणों की आधार पर किसी वर्ग को ओप समुद्र में बांट सकते हैं नई लक्षणों के आधार पर समुद्र के भीतर इस तरह कि वर्गीकर्ण के पिक्रिया जारी रह सकती हैं इस विचार में आगे बढ़ने से आंगे बढ़ने से पहले हमें लक्षनों का अर्थ समझना पड़ेगा जब हम जीब के किसी विवित समूव को बगी कित करते हैं तो सबसे पहले हमें यह जानना होता है कि समूव के सदस्वों में क्या-क्या समनता है जिसके आधार पर कुछ को एक साथ रखा जा सकते बास्तों में यही उनका लक्षन है और विवार होता है या पर यह कहें कि यह यही उन जीबों का रोप और कार होता है किसी जीव के लक्षण से तातवर उस जीव का कुछ विशिष्ट रूप या फिर विशिष्ट कार है उधारन के लिए हमने से जाना तर लोगों के एक हाथ में पांच अंगुलियां होती हैं जो एक लग्छण, क्या है, एक लग्छण मानों का, फांच अगुलिया होती है, उसी तरह हमारे दोडने की छम्ता और बरगत की पेड़ ना दोडने की छम्ता भी एक लग्छण ही है, अब हम देखें कि कुछ लग्छणों को कैसे अन्गी तुल्ला में जानद मौलिक प्त्र की दिवार कैसे बनती है दिवार में पेयोग लाए गए पत्र बिविन आकार पिकार के होते हैं यहां ध्यान दैने की बात है कि उपर की ओर लगे पत्रों का आकार पिकार नीचे की पत्रों को प्रभावित नहीं करेगा लेकिन निचले स्थर के पत्रों के आकार से उन या क्रियात्मक लक्षन से सुतंत होते हैं लेकिन उसके बाद के इस्तर के लक्षन पहले की इस्तर के लक्षन पर तो निर्वर करते हैं बास्ते बात के इस्तर के विकार को निदारित करते हैं ठीक इसी तरह हम जीवों की वर्गिकर्ण के लिए परशपर संबंदी लक्षन का एक पदानुक्रम बना लेते हैं आजकल हम जीवों की वर्गिकर्ण के लिए कोशिका की प्रक्यत्ती से प्यारम करके वेवहने परस्पर संबंदिक अभी लक्षणों को देश्टी गत रखते हैं आईए हम ऐसे लक्षणों पर गौर करें एक यूके रियोटी कोशिका में केंद्रक समेट कोश जिल्ली से गरे कोशिकांग होते हैं जिसके कारण कोशिकीय क्रिया अलग-अलग कोशिकाओं में दक्चिता पूर्वक होती रहती है यही कारण है कि जिन कोशिगाओं में जिल्ली उक्त, कोशकांग और केंद्रक नहीं होता है उनकी जेव रहसानिक पिक्रियाएं भिन्न होती है इसका आसर कोश्किय सरचना के से भी पहलूमा पढ़ता है इसके अतरिक ते केंद्रक के कोशिकाओं में बहुत कोशिक जीव के निर्माड की चम्दावी होती है क्योंकि वे किसी खास कारेयों के लिए विसे फीकेत हो सकते हैं इसके लिए केंद्रक बरीटन का अधार बूर लच्छन हो सकता है पिसे नुटता है कि कोशी काहें अकिली पाय जाती है या फिर एक साथ समूव में पाय जाती है या फिर अभी भाजी समूव में मिलती है जो के कोशी गाएं एक साथ समूव बनाकर किसी जीव का निर्मार करती है उनमें स्रम्वे भाजन पाय जाता है सारेरिक सररचना में सभी कोछकाय एक समान नहीं होती बलकि कोछकारों कि समोवू कुछ से खालेयों के लिए विसरी α Вас टिकित हो जाते हैं यही बजय है कि जीवह की बहते हैं कि सारेरिक सररचना में इतनी घ्रियतiba हुती हैं कि एक वाले और बाहर से भूजन प्राप्ट करने वाले जीवों की सारे रिक सरचना में अवस्ता भिन्नता पाई जाती हैं। जो जीव पौधे पिलका संसिलेशन करते हैं उन्हें सारे रिक संगठन किस इस तरगा होता है। उसी तरह जनतुओं में किस तरह सारीर विक्सित होता है और सरीर के विविन अंग बनते हैं, इसके विक्सित विविन कारीयों अंग लिए विशेश्ट अंग कौन-कौन से हैं। इन पिशनों के माद्धियम से हम देखते हैं कि किस तरह बिभिन लख्षणु का पधानुक्रम बिखसित होता है। जबकि जनतूं का चरीर बाहर से बिभिन गिर्ण करने की अनुसार बिखसित होता है। यही लक्षण बर्गीकंड के दौरान उपसमोव और फिर बाद में बड़े समोव में वीवाजन का आधार बनते हैं एक कुश्टेंस दिये गए हैं इन्हें देखते हैं देख लिए न ठीक है फिर आपके बर्गीकंड और जैब विकास आप खुद देख रहे होगे इसा कोई सब्द नहीं है जो आपको समझ में ना रहा हो मतलब बड़ी अच्छी बुक्स लिखी गए हैं आप अगर एक से दो बार पढ़ते हैं आपको समझ में आ जाती हैं ऐसा कोई सब्दी नहीं रहता है जो समझ में ना रहे पूरा कहानी का पढ़िये आरहम से समझ में आ जाया अब बरगी केर और जेब विकास सभी जीवधारियों को उनकी सारे रिक सरजना और कार क्याधार पहचाना जाता है उनका बरगी कर किया जाता है सारे रिक बनावट में कुछ लक्षण अंद लक्षणों की तुल्ला में ज्यादा करते हैं दूसरे सब्दों में हम कहें तो सरीर की बनावट के दौरान जो लक्षण पहले दिखाई पड़ते हैं उन्हें मूल लक्षण की रूम में जाना जबता है इससे यह भी पता जलता है कि जीवों के वरगी कर्ण का जैब विकास से कितना लज्दी की संबल है जैब जैब विकास की इस अवधार्णा को सबसे पहले चार्स डार्विन ने अठा़राय सो उनसच में अपनी कुस्तक दाव ओरिजन ओप इससरी इस तरह की कुछ प्उइंट और पी March 265 seguir को भी या बरगी कंड से जोड़का देखने पर हम पाते हैं कि कुछ जीब समोग, कुछ जीब समोग की सारे रिख सरचना में पराचिंका से लेकर आज तक कोई खास परीवतन नहीं हुआ है लेकिन कुछ जीव समोगों की सारे रिख सरचा में परियाप्त परिवतन दिखाई पड़ते हैं पहले पिकार की जीवों को आदिम अत्वा निमन जीव कहते हैं जबकि जो दूसरे पिकार की जीवों को उनन या पर उच जीव कहते हैं लेकिन एक सब्द उप्युक्त नहीं है कैसे उप्युक्त नहीं है क्योंकि इससे उनकी भेनताओं का ठीक से पता नहीं चलता है इसके वज़ा हम इनके लिए पुराने जीव और नए जीव सब्द का परियोग कर सकते हैं चुक्कि विकास के दोरां जीवों में जटलता की संभावना बनी रहती है इसलिए पुराने जीवों को साधारान और नए जीवों को अपयच्छा की जटल भी कहा जा सकता है फिर आपका बर्गीगंड की समुहूं की पदानुकिरम किरमित सरजना अन्ट अर्नेंशट हैकिल अठाहाई सो चौरानवे रोबाट वीड टेकर अठाह उन्नी सो उन्तर कार्ल बोर्स बॉस वोस ए उन्नी सो सत्तर नामक बिज्यानिकों ने सारी सजीमों कूछ जगत नामक बड़ी बर्गों में विभाजित करने का प्रियास किया विभेटेकर द्वारा प्रिस्तावित बर्गी फ्रेंड में पात जगत मोनेरा प्रोट प्रोट टेश्टा फंजाई प्लांटी एनिमेलिया यह समगों कोशिगाओं कोश की सरजना पोशन की सुरोत और तरीके तथा सारीरिक संगठन की आधर पर बनाए जो आपके अगर वस्ताउथ करें दने अजगत को आर्की वक्तिटिया और यू में बंट दिया ह reference जो प्रेयोग में लाजाता है पुनहा बिविन इस तरों पर जीवों को समुवों में बर्गी टित किया गया है जैसे जगत किंगडम, फाइलम यानी की जन्तु, डिवीजन याना पादक, वर्ग मतलब किलास, गड़ मतलब ओर्ड, कुल मतलब हैमली, बंस मतलब जीनस, जाती मतलब स्पेसेज इस पकार बर्गीकन के पदारुकरम में, जीवों को विविन लक्षणों के आदार पर, छोटे-छोटे समुवों में, बाठते हुए हम बर्गीकन की आदार बूद एकाई का तक पहुंचते हैं अतहार किन जीवों को हम एक जाती के जीव कहेंगे एक ही जाती के जीवों में बाहर रूप से काफी समानदा होती है तो अब यह जनन कर सकते हैं क्या कर सकते हैं जनन यहां आपको कुछ पैरागराब दिया गया है इसे भी देख लिते हैं जै बिवित्ता से ताथपर क्या है आपका जै बिवित्ता से ताथपर बिणने जीवों जीव root में पाई जाने वारी बिवित्ता से अब आपको यही तो clear करना है यही concept तो आपको देखना है आपको थोड़ी ज्यानी कोई बनना है कि मतलब रटना है कुछ आप NCEIT पढ़ने क का इतना ही मतलब है कि आप समझ जाएंकि जो भी विद गायवता है, परियावन क्या होता है, पारिस्थितिति की क्या होता है, समझ रहे हैं, इनी को रहे हैं, इनी को कॉंसे fim क्लीएर करने के लिए ही आपको mq сfядhrit पढ़ा हिाती है, क्योंकि आगे जो भी टेक्स्ट वो खूंगी उसमें इतना सरल इतना कहानी का रूप देकर आपको कोई भी चेप्टर नहीं समझाया जाएगा क्योंकि ये उन बच्चों के लिए बनी है कक्चा नौवी के लिए तो नौवी के हिसाफ से उनको समझाया जा रहा है तो सबका मतलब यही होता है कि आपको अच्छे से समझवाए जाए यह सब्द किसी विसे इस चित में पाय जाने वाले विभिन जीव रोपों प्योर एंगिन करता है यह विभिने जीव ना सरफ एक समान पर्यावन में रहते हैं बलकि एक दूसरे को प्रभावित भी करते हैं इसके पाइडाम सरूर विभिने प्रजातियों का इस्ताई समझाय अस्तित में आता है आधूनिक समय में मनसर ने इस समझाय के संतुलन को बदलने में माचपूर भूमी का नेवारी है बास्ताओं में किसी समझाय की विवित्ता भूमी, जल, चलवाईव जैसी कई चीजों से प्रभावित होते हैं एक मौटी अनवान की मुतावि प्तिवी पर जीवों की करीब एक करोड़ पेजातियों पाई जाते हैं जबकी हमें सिर्फ दस लाग या फिर वीस लाग पेजातियों की ज मर्या करिए प्तिवी पर करकुरेखा hablar के चेट में जो गर्मी और नर्विवादल भाग हैं वहाँ पौधों पौधों और जंतुओं में काफी वित्ता पाई जाते हैं अतहा यह चित मेगा डाइवर्सेटी चित कहलाता है पित्वी पर जब वित्ता का आधे से जंदाभाग कुछ एक देशों जैसे ब्राजील हो गया कोलंबिया हो गया एक्वाडोर हो गया पेरू मैक्सको जायरे मेडागासकर ऑस्टेलिया चीन भारत इंडोनेसिया मलेसिया में केंदे थे सबसे जाना समझ रहे हैं जब वित्ता स जीवों में ना तो संगठित केंद्रक और कोशिकांग होते हैं और ना ही उनके सरीर बहु कोशिक होते हैं किनके मोनेरा की बात करांग इनमें पाई जाने वाली विवित्ता अन्य लक्षणों पर निर्वार करते हैं इनमें कुछ में कोशिकाभीती पाई जाती है और कुछ कुछ का भी थी के होने या ना होने के कारण आई परिवतनों से घन होते हैं पोसण के स्तर पर एद सौपोसी अथवा बिसंपोसी दोनों ही हो सकते हैं उधारन के लिए जीवाडू, नील, हरित, सेवाल अथवा साइडो बेक्टेरिया, माइक्रो फलाज्मा कुछ उधारन को 7 आद समलों एक चित में दर्स आये गया है, देखिए, मॉनेर, बेक्टेरिया हो गया है, इस तर भी जांडू, ए हेट्रो फिस्ट, एना बीम, फिर आपका प्रोटिस्ट ना, इसमें एकोसिक किरियोटिक जीव आते हैं, इस बरविक्टिक जीवों के गमन के लिए सीलिया, फेले, जेला, नामक सरजनाय पाई आते हैं, यह सौपोसी और विसमपोसी दोनों तरह के होते हैं, उधारन के लिए एकोसिक सेवाल, डाई, डाईटम, डाईएटम, पोटो जुआ, इत्यारी, उधारन के लिए चित में आप से साथ दसमलों दो देख सकते हैं, अब में आपका साइट्टो पाईच, भोजन दानी, साइट्टो सोंग, मुख जान, खांच, सूप्ण के अंदरक, गुरु के अंदरक, सैलिया, जल दानी, यह सभी आते हैं, पैरा, पैरा मीशियम है, ठीक, यह अमीवा, संखुचन सील, यह संखुचन सील दानी, यह आपका हो गया अग्मुखी कूटपाद, यह आपका भोजन दानी, यह आपका क्रेश्टल, यह आपका केंदर, माइटो कैंडिया, अंतरतिव, और भाईदिव, यानि के एक्टो कलाच, ठीक है, इसके बाद यूगलीना, एक केंदर, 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 किलोरोप्लास्ट, स्तर्ग, सं अब बात करते हैं फंजाई के बारे में, यह विसमपोसी यह किरियों टीजीव होए है, इन में से कुछ पौद्र, पोसन के लिए सड़े गले, कार्मनिक पदाप्तों पर निर्वाट रहते हैं, इसलिए इने मिर्ट जीवी कहा जाता है, क्या कहते हैं, मिर्ट जीवी कहा ज सवस्था में बहुको से छमता पराप्त कर लेते हैं, फंजाई अत्वा कवक में काइटीन, नामक जटिल सरकरा की बनीवी, कोजिता भीती पाई जाती है, उधारन के लिए आप इस्ट ले सकते हैं, मोल्ड यह मस्रूम उधारन के लिए लिए सकते हैं, यह आपका क्या गआरे कि मुझी पता नहीं था पहले, बहुत पहले कि इस सब्जी माता हुदू कि बनती है, मेरी मेज मैशती है, केंटीन, वहा udah यह बनाय गया, मैंने उस दिन खाना ही नहीं खाए, मुझी लगए जल लिए, इसका भी मतलब होता है, बात में मुझे गया मुदारन की द्म मैंने खाना सुरू किया तो यही है आपका देहा तीन ग्रामीर नाम है कोपरमुट्त्थ कहते हुए आपके ४ छितिम में कौंट जीन या नील हरे सहवाल, साइनो बेक्टिरियार की सब इस्थाई अंतरसमंद बनाती हैं, जिन्हें हम लोग सह जीविता कहते हैं, ऐसे सह जीवी जीवों को लाइकेन कहा जाता है, ये लाइकेन अक्तर पेड़ों, चालों, परागी दब्बों की रूम में हमें दिखाई देते हैं फर आते हैं के प्लांटी, इस बर्ग में कोशिका भीति वाले बहु कोशिक, यूकिरियोटी, जीवाते हैं, ये 100 पोशी होते हैं, और बेकास संसलेशन के लिए किलोरोफिल काफ्रियो करते हैं, इस बर्ग में सभी पौधों को रखा जाता हैं, चुकुक पौधे और सरवादिक तिरिष्टी को चरूते हैं, अता है इन उक्रमों की चर्चा बाद में करेंगे हैं लोग, खंड 7.2, 7.4, अब जीवधारी, प्रोकिरियोटी, यूकिरियोटी, इसमें आपका एक कोशिक हो गया, जैसे प्रोटेश्टा, बहु कोशिक हो गया, इसे भी दो बाग पिकास तंसलेशन नहीं करने वाले, जैसे फंजाई, इसमें आपके पिकास तंसलेशन बारे एक तूच, जैसे प्लांटी, पांच जगत बर्गी करन किया गया है, पांच जगत में, ठीक है, आँगे चलते हैं हम लोग, अब बात करते हैं, एनी मिलिया, इस बर्ग में ऐसे सबी बहु कोसिक योकेरियोटी, जीब आते हैं जिनमें कोच्टाइबीती नहीं पाई लाती है, इस बर्ग के जीब बिसम कोसी कहलाते हैं, इस बर्ग की चट्चा हम लोग बाद में खंड साथ बिसमलोग पांच में करेंगे, अब यह आपके कुश्चन्स हो गए, उपर ज बिदे थे, अधवा नहीं, बर्गी करण का अंगला इस्तर पादप शरीर में जल और अन्न पदार्तों को संभाहिण करने वाले विशिट उतकों की उपर्तिती के आधार पर उतर, ततपर्चात बर्गी करण पिक्त्रियाद की अंदर का त्रियाद देखा जाता है कि इन पौदों की सारे रिख सर्थियाव में विवेदी करण नहीं पाए जाता है, इस बर्ग के पौदों की को सामान का सहवाल का जाता है, क्या कहते हैं सहवाल, ए मुख रूप से जल में पाए जाते हैं, पुदारण के लिए युलो थिक्स, किलेट, डो, हुरा, अलबा, इ इस पाहिरोगायरा को सिकावी तीज में किलोरोपलाट किया, पाहिनी, पाहिनी नोयट, केंद्रक जीब दरफ इसमें देखने को मिलगा, यह आपका कारा हो गया, ठीक है सहवाल, फर आपका बायूप खाईटा, इस बर्ग के पौदों को पादप बर्ग का ओवह चे कहा जा इस स्टू तक नहीं पाए लगते हैं, उधारन के लिए मौस, फ्यू नेरिया, मारकेशिया, इस बर्ग के पौदों को का सरीर, जड, तना और पत्ती में विभाजित होता है, इनमें सरीर के भाग से दूसरे भाग तक, जल तथा अनपदातों के सम्भाहन के लिए, सम्भाहन उतक भी पाए जाते हैं, उधारन के लिए मारसिया, फार्ण, होड, होस्टेल, इत्यादी, इन तीन सब्वों के पौदों में जन्नान आपित्यक्ष होते हैं, तथा इनमें वीज उत्पन करने की चमता नहीं होते हैं, अता है क्रेप्टो गेम कहलाते हैं, क्रेप बीज लेंगिक जनन के बाद उत्पन होता है, बीज के अंदर भूर के साथ संचित खात्यक्ष होता है, जिसका उपयोग भूर के पहरमेविकास एफंग अंकरन के समय होता है, बीज की अवस्था के आधार पर इस बर्ट के पौदों को फुनाहा दो बर्गों में विभाथ किया जाता है, जिम्नो इस्पर्म नगने बीज उत्पन करने वाले पौदे और एंग्यो इस्पर्म फल के अंदर बंद बीज उत्पन करना वाले पौदे होते हैं, कुछ आपके तरीरू भाइटा इस प्रिपारे, मार्सीलिया इसमें तना हो गया, यह आपके तना नीचे जड़ें देते हैं, यह आपको, यह थिए पोरो कार्प, यह यह पराणन Alm, जिसमें जिम्नो का उरत होता है नगन 우, नगन पौदे भी, गोदे भी, नगन नम ऑह बहु परशीलियादा वाहर काट्टि हे उदारन के लिए Pinus और आस्परमा करता होता है इन्हें पुछ्पी पाधबी हम लोग कहा जाता है अर्थात इन पौदों के भीज फलों के अंदर धखे होते हैं इनके भीजों का विकास अंडासर के अंदर होता है जो बाद में फल बनता है वो भीजों में भीजपत होता है एक भीजी पत्त हो गया पिर धाखावता है, जो वीज पत्ति के अंकुरण के पश्चार्फ ठरा हो जाता है वीज पत्तोव की संंख्या की आधर पर Nisasun बर्ग को दो वर्गो मेँ मारते हैं, एक बीज पत्ति वाले पोदों को, एक बीज पत्ति वाले जो पत्ति पौधे होते हैं उन्हें दो बीज पत्त ही कहा रहता है पौधों के बर्गीगन का आले चित्र साथ इसमलाओ 11 में 10 आगे लाए यह आपके एक बीज ही पत्त हो गया यह आपके दो बीज पत्त हो गया ठीर पादप पादप सरीर के रिया शरीर बिना विवेदर के थेलो रहे बीज रहे टैरीडू फायटा और दूस्रा है बीज उतवादित करने वाला फैंडरो गयं इसे बीज दो बादो बीज पत्त वाले बीज दो इवीज पत्त होते हैं उन्हें हम लोग एक बीज पत्त चिंग कहते हैं यह आपके पादों का बर्विजन किया गया इस आपको पढ़ना है और निकल जाना है भेगे हुए चने गेहुं मक्का मटर और इमली के बीज लिए बीज जब आवसोशन के कारण नरव हो जाते हैं तो इन बीजों को दो भागों में बांटने का प्रियास कीजिए कैन में सभी के भी भाट कर दो भरावर भागों में बढ़ जाते हैं जिन बीजों में दो दालें दिखाई देती हैं वो दालें नहीं दिखाई देती हैं अब इन पौदों की जड़ें पत्तियों और पुलों को दिखे क्या ये जड़े मूज लाएं फिर रेशिदार हैं क्या पत्तियों में समाधनता रत्वा जाली का वद्ध सिराव बिल्न्या इन पौदों के पुलों में कितनी पंकुडिया हैं क्या आप एक बीजपत्री दुई बीजपत्री पौदों और अधिक लक्ष हैं अपने आउलूक में बांठा जा सकता है इससे जब खूल जाए तो जब बीज आपने देखा हुगा जमता भी है उखता है तब ये दो भागु में बट जाता है तो इसे आप लोग दो बीजी कह देते हैं समझ रहे हैं जहीं है फिर आपका एनी मेलिया इस बर्ण में यूकरियोटी बहु कोशिक विसम कोशी जीवों को रखा जा गया है इनकी कोश्काव में कोश्का भीती नहीं पाई जाती है अधिक तर जन्तु चलायमान होते हैं और सारे रिक सरतिना एवां विवेदी करण के आदार पर इनका आंगे बरिकरण किया गया है पूरी फेरा पूरी फेरा करत होता है चित्य चीवधारी यह अचल जीव हैं जो किसी आदार से चिपके रहते हैं इनकी पूरी सरीर में अनिक चित्य पाया जाते हैं इस चित्य सरीर में वोस्के नाल पेणाली से जुड़े होते हैं जिसके बाते हमसे सरीर में जल ऑक्सीज होती हूए जिन्मैं ऊता का विवेधन नहीं होता है इने सामरता स्पांज की नाम से जाना जाता है जो बहौदा समुद्री आवास में पाए जाती है उधारन के साईकॉन साईकॉन लूप्ले करेगी छिलह सभी उधारन इसकी स्पांजी लाई संदोर पर्त इनकी कुछ जातीयां समुख में रहती हैं, जैसे कोरल, कुछ एकाकई होती हैं, एक आकी भी होती हैं जैसे हाइड्रा हो गया उधारने के लिए हाइड्रा समुद्री समुद्री एनीमॉन और जैली पर इत्यादी चित्र साथ समलो तेरे में आप देख रहे होंगा इस सेली सेल सीलेंट प्रेटा समुद्री एनीमॉन हो गया इस पर सक इस पर सक इहाइड्रा हो पाद जटल सम्मयनी गवाह हो गया इसमें देखिए एक गेस्टो डर्मिस यापका हो गया मैसोगिलिया एपीडर्मिस इमोख हो गया दंस पोचिगाल हो गया कुलेटी ह्ल्मी पूरगवबंद वर्मु क्या पिक्षा इस बढ़ के जंतों की सारीक सरणा अधिक जट्य प्रकोण хотел होती है इनका शालेएफ किसा सम्मिध होता है अर्था-्शरीयय के दय और बायवात की सरचना समाल होती ऑ इनका शरीय Tmukhu हूता है क्या होता है और आर्था अर्था कि ओतक विविदन तीन कोशिका वा इस ज्लिव WILL सिरों से होगा इसमें शरीय και बाह है और आंत्रिक दोनों पिकारकि कि अप बनते हैं तथा इनमें कुछ इन्ग भी बन्ते ुन में बात्विक देर गौा का अबा होता है जिसमें सुव्कृषित अंग वंक्रेश्ट हो सकते हैं इनका उर्ष धायों, सप्टव किनमी भी पहा जाता है इनमें प्ले जैसे कुछ स्वय छंद जंदू लेवर फूल फिलूग जैसे परजी भी उधारन के लिए चितन साथ दिसमलों चोदर में देख सकते हैं इनकी बात करा हम प्लेनेरी आ हो गया देखिए एव मोख हो गया फ्रेंग्स आर हो गया संबंध्नी को आ हो गया यह आपका लेवर फिल फिलूग हो गया एसेटी गूलम यह आपका टेव टेव वर्स हो वर्म हो गर्दन चूसक इस लो इसको लेक्स फिर आपकी निमें टोड़ा निमें टोड़ा यह भी त्री त्री कोरक जंदू है इनमें भी दूरी बास सम्मिद्धी पाई जाती है लेकिन इनका सरी चप्टा ना होकर बिलनाकार होता है इनके देलेगवा को कूट सी लौं कहते हैं इसमें उतक पाई जाते हैं परंतु अंगतंत पूर्ड विपसेत नहीं होते हैं इनकी सारे सरजना भी तिकोरिक होती है ए अधिकास का परजीवी होते हैं परजीवी के तौर पर यह दूसरे को गुत पंद करते हैं उधारन के लिए गोल किर्मी फाइलेरिया किर्मी पिन किर्मी आती उधारन के लिए शात दसमल लगव 15 में दिखाए गया एसकेरिस्ट और बुचेरिया रेरिया टिक नर्व हो गया ही मदा हो गया कुछ निमें टोड अब बात करते हैं एनी लीडा ईनि लीड़, जनतू दूई पार सुसं में एक एवां तिकोरिक होते हैं, इन्ने में बास्तविक देगवा भी पाय जाते हैं, इसे बास्तविक अंग सारे रिख सलचना में नहीत रहते हैं, अतहां अंगों में व्यापक विभन्नता भी होती है, यह बिधन्नता इन्न के जलिए एनी लीड आलबड और लबडी अजल दोनोओं में पाए जाते है। इनमें समाह ये गुदा हो गई इसकी जॉंक इसे भी आप बरसात की इन सभी को बरसात कि वो सम्में आप अधिकतर बाद देखते होंगे आर्थो पोड़ा यह जन्तु जगत का सबसे बड़ा संग है इसमें दूई पासर सम्म बिती पाई जाती है और सरी खंडिवत होता है इनमें खुला परी संचल तन पाई जाता है अता रोधिर वायकाओं में नहीं बढ़ता है तेह हुआ राक्त सिभारी होती है इनमें जुड प्रण उदारण जहीं आपितली मक्की मकडी बिल्चू कहती इत्थ्यादी पाई जाती है यह आपका जाता होगया यह आपका विश्चू पहले मॉनि से कहते है उसे पहल मी administrators कहते है ृरी और मुझे नहीं को कथा है अगर आप देखा हो और आप बताई ए git मुझी तो इक काठा है लेकिन मुझे ज्यादा असर नहीं पड़ता है इसका पता मुझे तो लगा किसी चिंटी ने काठा है चीटी ने भूल गया था बाद में मालू चलाएं कि मेरे कपड़े में विच्छु भी पला है कुछ आपके आर्थो पोड़ भी है जैंदू पहरी पिली नीटा तिल चंटा मक्का मसका घरर मक्की तितली इसकुलो पेड़ा सत्पा एक बात तो आप लोग समझ लीजिए जो सिविल सर्वेस है या फिर स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं जो करते हैं वैसे करते हो तो हर सो हर कोई है आप देखते होंगे कि हर समय हर कोई कर रहा है तैयारी तो और फेस्बूक पर आपको हजार लोग मिल जाएंगे बहुत सा फेस्बूक इस तरह की सोचल मीडिया पर हजार तैयारी करते माले मिल जाएंगे लाखों की संक्या में लेकिन जो हकीकत करता है कि उसकी जिंदगी बहुत बुरी स्टेथी रहती है जब वो तयारी जद्दा है उसक डौरान बहुत बुरी स्टेथी रहती है वैसे और बाकी लोगों का चोड़ी है जो मतलब वो घर से सbn हैं उनकी बाद चोड़ी है। जो मतलब एस्ट्यघल कर रहे होते हैं जिन्दगी से रड़ रहे होती है और खुद की दम पर कुछ खड़ा करना चाहते हैं उनकी जिन्दगी बहुत उस समय बुरी देखने को मिलती है मॉलस्का इसमें भी दोई पार्शविक्स पार्श सम्मिल्टी पाई जाती है इनकी देखववा बहुत कम होती है और सरीर में थोड़ा विखंड़ होता है अधिकांस मॉलस्क जन्तुओं में कबच पाई जाता है इनमें खुली सम्भानी तन और उत्तरजन के लिए गुर्द जाता है पर आपके इकाई नोड मेटा ग्रीक में एकाई नोस का अरत होता है ज्याहक है वो डर्मा का अरत होता है तुछा अता है जन्तों की तुचाह libertagon sì, अे जीवी समुद्री जन्तु है यह देवे देग वहायुक्त तिकोरिक जन्तु है इनमें विशेष्ट जलसमाहन नाल तंत पाये जाता है जो उनके चलान में सहाय अपुता है इनमें कैलिसियम कार्बोनेट का कंकाल एवं कांटी पाये जाते हैं कुधारन के लिए स्टार पिस सम अंचेन अस्टिवी इस इतारा मचली हो गया देखर आ है इस तरह से मचली होती है इस समुद्री खीरा होगया चैनि जरूर्ट पड़े तो ले आना फुर आपका प्रोटव कार्ड डेटा दोई पार्व है सम मित होता है और श्रीर देह बहाहायुक्त जन्तु होता है इस सा पारीरिक सरज्ञणाओं के कुछ नए लक्षन दरसाते हैं जैसे कि नोटो कार्ड ए नए लक्षन उनके सरीर में उनके जीवन की कुछ अवस्ताओं में निश्यरूप्त से उबस्तित होते हैं नोटो कार्ट छड़की तरह कि एक लंबी सरजना है जो जन्दों के पिष्ट भाग पर पाई जाती है यह तंतिकां उतक को अहाल नाज से अलग करती है यह पेशियों के जुड़ने का इस्तान भी पिदान करती है जिससे चलने में आसानी हो और प्रोटो कार्डेट जन्तों में जीवन का सभी अवस्ताओं में नोटो कॉर्ड नहीं उपस्तित रह सकता है इस समुद्री तंत्र हैं वदारण के लिए बेले नागलो सस हर्ड मेनिया एंफियों कस हित्यादी है आप देख रहे होगे एक प्रोटो कार्डेट बेले नागलो सस इसमें एक उदा हो गया यह क्रित पस्चे किर्चेत उसकी बाद यह क्रितिये चेत यह क्रितिये सीका मद पेश्टियोवार पेश्टिये जननपंक किलों यह आपके ब्रकियल चेत कॉलर कॉलरल और सुमूंद अब आपका वाटिवेट ब्रेटा कसे रुखी इन जनतुम में बास्तियविक मेरूदन एव़ अंतरा कंगाल पाया जाता है इसकारण जनतुम में पेशियों का विबरन अलग होता है एव़ पेशिया कंगाल से जोड़ी होती है जो इन्हें चलने में साहटा करते है वाटि सोरी की जीवों में निबलिके लक्षान पाए जाते हैं नोटो का कोड प्रेश्ट नलिये कसी रूप दंड एवं वेरुजे रज्जु तिकोरिक सरीर योगमित किलों थेली देवगवा वर्टी बेटा है जो बर्टी वरेटा इसे पांच भावों में विवाधित किया गया है पहला क्या है साइकलो इस्टोमेटा साइकलो इस्टोमेटा जबड़े रहत कसे रूपी है इनकी पेसिस्तान लंबे इल के आकार का सरीर गोलाकार मुक एवं सलक रहत चिकनी तुछाका होना है ये बाहर परजी भी होते हैं जो दूसरे कसरूपी से सम्मंद हो जाते हैं उध मचली की तरह विल्कुल मत्स ये मचलियां हैं जो समुद्री और मीटे जल्व दोनों जगहों पर रहती है इनकी तुछा सलक अत्वा पिलीटों से ढकिये होती है अता है अपनी मासल पूंच का उप्यूब चैनने के लिए करते हैं इनका सरीर धारा रेकिये होता है इनका सर बड्रोन की रिया के लिए खिलों पाये जाते हैं जो जल्व में बिलीन ऑक्सीजन का उप्यूब करते है इनका है अंडे देता हैं कुछ मचलियों में कंकाल के बल उपास्ती का बना होता है जैसे सार्क अन्य पेकारे की मचलियों में कंकाल कस्ती बना होता है त्यूना हो गया रोह हो गया वो धारन के लिए आप देख सकते हैं यह सिंग किरोपस इस्पेलेंड डीडस मेंडारिन फैसे टेरोडस बॉली टंस लुएन फैसे कालू फाइरिन जॉर्ड रानी एंगर फैसे यहांकी तौर्पीडो यारें की विद्धुत रें एक्ट्रिंग रें दंस रें यहांकी डॉक फैसे देख लिए ठीक है कुछ मत्स ह है यह आपके हैं कुछ मत्स है यहां भी दिये गए है यह लूब्यार विद्ध नर्व पोकेमपस दरियाई गोडा भी गहते से यह आपका एक्सो सीटस उड़न मचली उड़ने वाली मचली एनावास किलाई विंग पर्च यह है आपका समझ में आए अब यह आपका जल से भिन होते हैं क्योंकि इनकी जो सलक नहीं पाए जाते हैं इन इनकी तचहाकवस सिलेस में गरत्या पाय जाती है तो सांस लेने की पिक्रिया है के लौन अत्वा फेपड़ों द्वारत होता है यह अंडे देने वाले जन्तु होते हैं यह जल्दता इस तल दोनों में रह सकते हैं जैसे उधारक आप देखते हैं मेड़क सिलामेंडर टोड इत्यादी अपने देखा होगा कि मेड़क का उसमें भी रह लेती है पानी में भी यह बाहर भी इराना ट्रे ट्रगेनित का ट्रे टीगरेना इस आधार मेड़क है हाईला यह व्रक्ष मेड़क है टोड वह आपकी सेलामेंडर है ठीक है उसके बाद सरी सिपाते हैं यह आसमतापी जन्तु है पहनिका सरी सलकों द्वारा धका होता है इनमें जो सुसन की किरि इसमें हिदय में चार कक्ष होते हैं कितने काग चार कक्ष होते हैं एक तरह से आप कह सकते हैं कि मगरमच इसका आपबाद है क्योंकि सभी में तीन कक्ष पाये जाते हैं इसमें चार कक्ष ब्रक पाये जाता है इसमें यह भी अंडे देने बादे पिराणी है इनके अंडे क प्रकपुर्क बस से डखे होते हैं अथा जल स्थल्चाए की तरह इन्हें जल मेंडे देने की आवसकता नहीं पड़ती है उधारन के लिए कच्वा साप छिपकली मगर्मच कि याप कैमेलियोन टर्टर गिंग कोबरा धेरेलू चिपकली वडन चिपकली उडनेवाली डेपक्रो कोछ सरी से ठेली ठीक है आपके है पक्ची एस संतापी प्राणी है इनका हिदय चार कच्ची होता है याद के इनके हिदय में भी चार कच्च होते हैं इनके दो जोड़ी पैर होते हैं इनमें आंगे बाले दो पैर उडने के लिए पंकों में परिवर्टित हो जाते हैं सरी परों से ठका होता है सुसन फैपड़ो द्वारा होता है इन बरग में सभी पक्चियों को रखा गया है उधारन के लिए आप देख सकते नीचे सफेद श्टॉक सीकॉनिय सिकॉनिया और श्टिच इस्ट्रो थी थियो केमिलस नर गुच्चिदार बतक आयथिया ठ्योली गुला कभूतर गोरेया और एक कोवा है कभूत कोवा कुछ पक्ची हो गया ठीक है तुर आपके पाए जाते हैं इस्तन पाई इस्तन पाई इस समता भी पढ़ा लिए हिदे इनमें चार गक्चिये होता है दो नेले दो अलिन इस बर्ग के सभी जंतुओं में नवजाद के पोस्टन के लिए दुव्द गरंथिया पाई जाती हैं इनकी तुचा परबाल स्वेध और तेल गरंथिया पाई जाते हैं इस बर्ग में जन्तु बर्ग के जन्तुओं कुछ जनम देने के बाले होते हैं सिथुओं को यह अंडे नहीं देते हैं डारेक्ट बच्चे को जनम देते हैं आला कि कुछ जन्तु अपवाद स्वरूप अंडे भी देते हैं जैसे आपने देखा होगा एकीडिन, पहली टीपक्स, कंगालू जैसे कुछ इस्तन पाई, मैं आविक्सित बच्चे मार्सु पियम नामक थेली में तब तक लटकती रहते हैं, जब तक कि उनका पूर्ण विकास नहीं हो जाता है, कुछ उधारन नीचे आप देख सकते हैं, बिल्ली हो गया मनोस, चुहा, चमगादर, हेल, चमगादर उडने वाली है, फिर भी यह अंडा देती है, बच्चे को जनम देती है, टारेक्ट, एक वच इसतन पाई हो गए, अब नाम में पद्दिती कि अगर हम बात करें, तो जीवों के वर्गी करन का नाम की आपसकता आ इससे पहले हम लोग एक नाम अपने केरोलीनियस सुनाओगा, इनके बारे में जान देते हैं, केरोलीनियस कार्ल वान लेने का जनम स्वेडन में हुआ था, और भी पेसे से डॉक्टर थी, लेकिन पौधूं के अध्धियन में उनका खासी दिल चस्पी थी, 22 वर्ष की आव नौकरी करती है, उन्होंने अपने मालिक के बगीचे में पौधों की विवित्ता का अधिन किया, इसके बाद उन्होंने सिष्ट नेमा, नेच्टूरी, नामक पुस्तक लिखी, जो आगे चलकर विवे ने बर्गीकार पिडालीयों का आधर बनी, इस बिसाय पर उनके 14 समझने की कौसिश करते हैं, नेमलेखित जन्तों और पोधों की नाम जितनी भासा हैं में संभव हो सके आप बताएं, चीता, मोर, चिंटी, नेम, कमल, आलू, इनमें सभी के नाम भीन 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 भासाओं में अलग-अलग होते हैं, इसलिए जब कोई एक बासा में जीव की बात कर रहा हो, तो हो सकता है कि दूसरी भासा में जानने वाला समझ भी ना पाएं, इस समस्या का हल बिग्ञानी को ने सभी जीवों को एक बिग्ञानिक नाम देकर उसी भल किया, जैसे कि विवन रसाइनिक पत्तों को संकेत में निरूपित करके किया जाता है, इसी पिका कि कि दौरा स्थारूलस लिनियस दौरा 58 सताधी में शुरू किया था, किसके दौरा के दौरा के लिनियस दौरा, बिग्ञानी नाम पद्धिती पढ़ा लिए जीवों की एक दूसरे, एक दूसरे में पाई जाने वाली समानता और आसमानता पर निर्भर करती हैं, हाला कि नाम पद्दिती में हम जीब के वर्गीकर्ण के सभी पादानक्रम को ध्यान रखते हैं, बलकि के वर जीनस एवों इस्पेसीज का ही ध्यान रखा जाता है, नाम पद्दिती के लिए दुनिया वर में कुछ पिसेश बातों पर विचार किया जाता है, जीनस का नाम पर रिखांकित करके किया जाता है, एक बात आप लोगों हमें सा याद रखी, क्या होता है कि अलग-अलग छेत्रों में आपके भारत में ही कई पक्षी, कई जीब ऐसे हैं, कि उन्हें अलग-अलग नामों से जाना जाता है, इसके लिए दुनिया में अलग-अलग नाम कोष की स्तर की सरचना, पोरी फिरा, इसमें उधाराने, उतक की स्तर की सरचना के आदार पर बात करें कोई से तीन भागों में बात अगये हैं, बाहत तुचाय वं जटरों तुचा की बीच कोई देगवा नहीं, इसमें आपका सेली, सील, लेंट रेटा, और पलेटी, हेलम इन्थीज हो गया, कूट देगवा धारी, इसमें निमेट ओडा हो गया, देगवा धारी, इसमें आपका इसे दो भागों में बातते हैं, भूर की विकास की समय, एक कोशिका से मैसोडर्म की कोशिका का विकास, इसमें आपका यानि लीडा, मुलस्का, आर्थो पोडा हो ग इसमें आपने देखा होगा कि noto kardibin, IKI node meta और noto kard code data इसे भी आप दो भागों में बाट सकते हैं लाबा में उसे सिर्फ noto code की उपस्ते थी इसमें आप जैसे ले सकते हैं proto code data और दूसरा है आपका OSC में मेरुधंडदवारा noto kard tag का 30 स्थाफन किसे रूगी इसे आपने देखा है कि इसे पांच भागों में बाट देते जबडा रहत, इल के आकार का, कोलाकार मुख, सल्क रहत, चिकनी तोचा इसमें आप देख सकते हैं कि साइकलो इस्टो मेटा की बाद करा हो दूसरा है सल्क का बाहे कंकाल, अस्ती उपास्ती का अंध, कंकाल और किलोम द्वारा सुसर, इसमें मद्स रखा जाता है फिर लावा में किलोम अधिकतर, वैस्क में फिंपड़ी, सलेसमा युक तुचा, जल स्थल्चर जिगों को रखा जाता है फिर आपका सल्क का, सल्क का बाहे कंकाल, जल के बाहर अंडे देता है, सरी से फोगया है पंगों का बाहे कंकाल, जल के बाहर अंडे देता है, उड़ने की छंता है, एक बख्ची बाल का वाहि, खंगाल, वाहिकरन, अधिकतर सित्वों को जरम देने वाले होते हैं, इस तर पाई, यह आपके 6 प्रगार के होते हैं, ठीक है, कसी रूपी, यह आपका किरिया किलाब दिया गए, ऐसे भी देख लेते हैं, किनी ही पात जन्तुओं पोदों के विग्यानिक नाम का पतार लगाई है, क्या इनके विग्यानिक नाम और सामान नाम, सामान नाम में क्या सवानता है, इसमें सवानता क्या है, जैसे आपने देखा होगा, मनुस को कहते हैं, होमो सीम पियर्स, मनुस को क्या कहते हैं, विग्यानिक नाम क्या है इसका, विद्द के नाम में कोष्टक में दिया गया है आफने में देखा यदा ओगा तो इस अध्याय में आपने क्या क्या सीखा सबसे अच्छी बात यह है कि इसका निसकस भी दे दिया जाता है जैसे आपने जो पड़ा है उसका रिवीजन एक तरह से आपको क्या पढ़ना चाहिए था क्या नहीं उसका पता चल जाता है बरीकी करण जीवों की विवित्ता को को इस पश्ट करने में सायक होता है जीवों को 5 जगत में वर्वक है के लिए नेमनेविशी स्ताओं और ध्यार में जलता, उपयोखता आदार सभी जीवों को पांच यगतों में बाठते हैं, मॉनेटा मॉनेरा, प्रोटीस्टा कबथ, भंजाई, पिलांटी एनी मिलिया, जीवों का वर्गी कर उनके विकास से संबन देते हैं पिलांटी और एनी मिलिया, उनकी किरमिक सारे रिक्स जटलता के अधर पर वर्गी कित किया गया है पधूँ को पांच बर्गों में माटा गया है सेवाल बायोफायटा तरीड नोफायटा जमडोसपर्म और एंज्जू़ इस पर्म जन्तुओं को दस हाइलम में माटा गया है पौरिभेरा, सेल, सीलेंड रिटा, पिलेटी, हैल विन्थीज, निमे टोडा, एनी लीडा, आल्थोपोडा, मुलसका, एकाई नोड मेटा, पोटो, कारडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडडड नाम पत देती में पहला नाम जीनस और दूसरा स्पीसीज का होता है यह आपके अध्याय से संबंदित क्रूश्चन्स दिये गए नहीं भी आप देखते रहिएगा तो यह था आपका साथ बात ज्याय जीवों में विवित्ता है अंगली अध्याय में हम लोग आठवी अध अध्याय के बारे में बात करनी हमें एक बात आप लोग हमेशा याद रखी है अगर स्टेट पीसीय से अफ़र सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे है तो आपको एंध्याय पढ़ना जरूरी है इसका कोई दूसरा विकल्प नहीं है आपके पास तो समय रहते हुए आप पढ करेंगे गती के बारे में इसके गती मोशन दैनिक गीवन में हम कुछ बस्तूओं को बिराम अवस्था में तथा कुछ बस्तूओं को गतीमान अवस्था में देखते हैं पक्ची उड़ते हैं मचलियां तेलती हैं रक्त का प्रवार सिराओं और धमनियों में होता है तथा म तदापी ऐसा कई एसी कई अवस्थाएं हैं जिसमें गती की अस्तित की आपित्यक्ष साक्ष हैं उधारन के लिए हम हवा की गती कानवान धूल कड़ों के उड़ने बपेडों की साखाओं और पत्तियों के हिलने डुलने से करते हैं सुर्यवदर और सुर्यास्त एम मौसम परिवर्दन की परिखटनाओं की क्या कारण हैं क्या यह पित्वी की गती के कारण हैं यदि यहीं सही है तो आम पित्वी की गती कानमान पित्यक्ष रूप से क्यों नहीं लगा बाते हैं किसी बैटि के लिए एक बस्तु गती सील पितित हो सकती है। जब कि दूसरे के लिए इस तरह यानि के स्थाई हो सकती है। गती कर रही बस की यात्रियों के लिए सड़क के किनारे लगें, पेड़ पौधे पीछे की और गती मान पितित होते हैं। इसे आपने अपने जीवन चर्या में भी फेल किया हुगा, जो आप गाड़ी या पिर किसी इस तरही की बंद में बैठते हैं, जैसे कार हो गई, ट्रैन हो गई, तो हमें पेड़ पौधे इस तरही की जो भी बस्तुमा जलती हैं, वो गति मांग दिखाई देती हैं, जबकि स संकित करते हैं, बहुती गतियां जटिल होती हैं, कुछ बस्तुमें सीधी रेका में, तो कुछ बस्तुमें बित्ती पर गतिमान हो सकती हैं, कुछ गूडन कर सकती हैं, एवं कुछ कमपन कर सकती हैं, ऐसी भी इस्तिती हो सकती है कि जिसमें एक अक्छा किरियाएं साथ साथ इस अध्याय में हम सबसे पहले सीधी रेका में गति मानवस्तूओं का बढ़न करेंगे हम इस तरह की गति को साधारन समी करनों और ग्रापों के माद्यम से बैठ करना भी सीखेंगे और बाद में हम बित्तिय गति के साथ के गति के बारे में चर्चा करेंगे सबसे पहले क्रिया क्लाफ 8.1 देखते हैं आपकी कर्चा की दीवार बिरामस्था में है या प्रिगती में चर्चा कर सकते हैं क्रिया क्लाफ 8.2 क्या आपने कभी अनुबव किया है कि रेल गाड़ी जिसमें आप बैटे हैं क्रचा करें वो बिर्चार को आदानपदान करें सोच कर भरें सोच कर करें हम सबी अपने आसपास की बस्तों की गति के कारण खत्रे में घिर जाते हैं किसे इसकर्यदी वह गत्ती अनिश्चित वह अनेंतित हो जैसे बाड बाली नदी तूफान या सुनामी में देखा गय है दूसरी वह नेंतित गती मानों की सेवा में सहायक हो सकती है जैसे पानी कि द्वारा विद्धु दुच्पादन क्या आप महसूस करते हैं क्या बस्तू कोई ऐसा वी सब्द नहीं है जो आपको समझ में आ सके बस आप अच्छे धैर के साथ पढ़िए और लास्टमे इसका निसकर्स बता दिया तो आप जान्दा परेशान मत हुआ करिएगा आराम से सुनिएगा और बढ़ते जाएगा और कोई भी किरिया कलाब दिया हो उसे आप पढ़ना है कि बद आपको करते नहीं गट जाना है मालू जला कि 2-4 साल इसी किरिया कलाब में भीदा दिये आपने गती का बार्डन हम किसी वस्तु की इस्तिती को एक निर्देश बिंदू निर्धारित कर ब्यक्त करते हैं आईए हमें से एक उधारन के द्वाना समय माना किसी गाओं में एक स्कूल रेल्वेश स्टेशन से 2 किलोमीटर उत्तर दिसा में हमने स्कूल की इस्तिती को क्लिए हमें एक निरतेस बिंदु के आवस्ता होती है जिसे मूल बिंदु कहते हैं, मूल बिंदू कहते हैं, फर सरर रेखी है गती, गती का सबसे साधारन पिकास सरर रेखी है गती, हम सब से पहले एक उधारन के द्वारा इसे बैक्त करना सीखना होगा, माना कोई बस्तु सरर रेखी है पर गती माने, बस्तु अपनी गती बिंदू, ओ से प्यारम करती है, जिस इसके पास यह उसी पत्पर लोटती हुए B से वो उत्ते हुए बुज़ते हुए C तक पहुंचती है बस्तु के द्वारा तैकी की दोरी O A प्रस A C अर्था 60 km प्लक 35 km यानि 95 km इस तरह से दोनों को जोड़कर हो जाए यह अवस्तु के द्वारा तैकी की दोरी है किसी वस्तु की दोरी को निद्धारित करने के लिए हमें केबल अंकी यह मान की आवसकता हुए ती इस तरह से आप देख रहे होगे किसी सरल रेखिए पत पर गती मान बस्तु की इस्तिती सीधी सरल रेख पर ठीक है उसके बाद आवस सकता होती है ना की गती की दिशा की कुछ ऐसी रासियां होती है जिने केबल उनके अंकी एमान द्वारा वेक्त किया जा सकता है किसी गहतिक रासी का अंकी एमान उसका परिमार है इस उधार सी तक कि विस्थापन का अंकी एमान देगा तो बस्तू की प्यारंबिच बांते विस्थिती के वीच की दूरी नियूमतन दूरी को बस्तू का विस्थापन कहते हैं क्या विस्थापन का पैड़ा परिमाड बस्तू के द्वारा तैक की गई दूरी के वरापर हो सकता है चित एट कॉइंट वर में दिये गए उधारन कुले 0 से A के तक बस्तू की गती के लिये तैगी की गई दूरी 60 km तथा विस्थापन का परिमाड भी 60 km है वो से A तथा पुनाः B तक गती के दुरान तैगी गई दूरी 60 km प्लस 25 km इस तरह से 85 km होती है जबकि विस्थापन का परिमाड होता है 35 km कितना? 35 इसके लिए विस्थापन का परिमाड तैग की गई दूरी 85 km के बराबन नहीं होगा वोना हम देखें कि गती के दौरान विस्थापन का परिमाड सुन हो सकता है परम्तु वह तैकी की दूरी दूरी सुनने नहीं होगी यदि हम जान्दमान लेते हैं कि बस तो गती करते हुए फुनाह ओ तक जाती है तो प्याराम की स्थिति और अंतिम स्थिति आपस मिल जाती है अता विस्थापन सुनने यग भी इस यात्रा में तैकी की दूरी आपकी O A पिलस A O मतलब साथ टोटल साथ साथ एकसो वीस किलोमीटर हो जाती है इस पेकार से आप यहां से यहां तक जाएंगे साथ किलोमीटर फ़र बापसी O तक आएंगे साथ किलोमीटर ठीच इस पेकार दोपिमेंटर बहुत दिक रासियां दूरी एवं विस्थापन का प्रियूबस्तु की पूरी कती पिकरिया को करने में तथा किये गए समय में बस्तु की प्यारंबिक इस्तिती के साथ चंतिम इस्तिती ग्याद करने में किया जाता है किरिया के लिए आप देखिए 8.3 एक मीटर स्केल और एक लंबी रस्ती लिए बास्केट बॉल कोट के कौने से दूसरे कौने तक उसके किनारे से उद्य हुए जाए अपने द्वारा तैकी की दूरी वविस्थापन के परिमार को माते दोनों बहुत इक रासियों के मापन में अब क्या अंतर पाते हैं देख सकते हैं 8.4 सौलच्चालित बाहनों का में एक यंत लगा होता है जो उसके द्वारा तैकी की दूरी को बिदर्शित करता है इस यंत को क्या कहते हैं ओडो मीटर कहते हैं आप इसे भी याद रख सकते हैं कि जो बहानों की गती मापने क्या यंत होता है उसे ओडो मीटर कहते हैं एक कार को भूमनेसो से नही दिल्ली ले जाया जाता है औरोमीटर के अंतिम पाठ्यांक और आरंपिक पाठ्यांक के वीच का अंतर 1850 किलोमीटर होता है भारत के सटक मांचित की सायता से भूमनेसो नई दिल्ली के वीच की विलताफन परिमार को ग्याद कर सकते हैं उपर आपने देख लिया है उतना बेहतर है आपके लिए इस क्रिया के लाप वो करते बैठे रहेंगे आपने देखा होगा कि पहले एकजापत दे दिया जाता था हम लोग जब कप्छाओं में थे दस भी ग्यार भी में उसके बाद कुश्चन्स दे दिया जाते थे तो एक क्रिया के लाप उसी तरह के हैं तो आप इन्हें करते मत बैठा करिए एक से दुबार वो पढ़ेंगे खदम कर दीजे एक समान गती और आसमान गती यह क्या है माना कि एक बस्तू एक सीधी रेखा बचल रही है माना पहले एक सेकंड में यह है पचास मीटर दूसरे सेकंड में पचास मीटर तीसरे सेकंड में पचास मीटर और चोतरे सेकंड में पचास मीटर दूरी तै करती है इस इस्तिती में बस्तू पितेक सेकंड में पचास मीटर की दूरी तै करती है क्योंकि बस्तू समान समयंतराल में समान दूरी तै करती है तो उसकी गती को एक सम गति कहते हैं इस तरह की गति में समयंतराल छोटा होना चाहिए यह देनिक दीवन में कई वार देखते हैं कि वस्तुओं के द्वारा समान समयंतराल में आसमान दूरी तरह की जाती है उधारन के लिए भीडवाली सडक पर जा रही कार या फिर पार्क में दोड़ रहा एक व् गति के कारण के कुछ उधारन है इसे आप देख सकते हैं कि रिया अकला कुसी तरह है ठीक है दोनों बस्तुओं ए और वी की गति से समद्द आपनों को साड़ी एक पॉइंट वन में दर्स आएगा है धियाल से देखें और बताएं कि बस्तुओं की गति एक समान है आसमान समय होगे है बस्तुओं एक के द्वारां तैकी की दूरी और बस्तुओं बी के द्वारां तैकी की दूरी नौ तीस नौ बचकर तीस मिनिट सुभाई के दस मीटर एक के द्वारां और बी के द्वारां बारे मीटर उसके बाद आप देखते हैं कि नौ पैंतालिस पर बीस म बात करते हैं कि कि गद्दी की दर कम आपन तो मैं éléments दी गई स्किति को देख मैं इसे भी आप देख रहें आप इसे भी देख रहें हैं कि आप आपने करने कि गांथ इतने। कि सपीड से जा रही है इतनी सपीड से ये गेंदर फेकता है और कि गेंद करने वाला इतनी सपीड से ठीकता ह्याँ गयंथ को चित एट क्वांट, टू के जैन है यद्धि गेंद की गती 149 km mm पिती गंड़े है तो इसका क्या आर्थ है, चित 8.2B में दिए गए साइन बोर्ड से आप क्या समझते हैं किसी दिगरी निश्चे दूरी को तैय करने के लिए अलग-लग बस्तु में अलग-लग समय लेगी इन में से कुछ तेज चलती हैं और कुछ दिमी चलती है बस्तु की गती करने की दर अलग-लग बस्तु में समान दर से भी गती कर सकती है बस्तु द्वारा इकाई समय में तैकी गई दूरी के उपयोग से उस बस्तु की गती की दर प्राफ्ट की जा सकती है कि एम एस माइनस बन चिन द्वारा विदर्शित किया जाता है चाल का न मात्रक सेंटी मीटर पिती सेकंड भी और किलो मीटर पिती गंटा भी होता है इस अभी आपके चाल के कि मांत रखें बस्तू कि गती को वैक्त करने के लिए हमें केवल उसके परिमार कि आवस्तों कि नहीं नियत हो अधिक अदिकतर आवस्थाओं में बस्तू कि गती कि इदर को उनकी ओसदू के भार्यों Super阪 करते हैं यदि एक बस्तू T समय में S दूरी तय करती है, तो इसकी चाल भी अब बरावर S T होगी, आइए से उधारन के द्वारा हम समझ सकते हैं, एक कार दो गंटे में 100 किलोमीटर की दूरी तय करती है, इसकी ओसत चाल होगी 50 किलोमीटर पिती गंटे, यानि कि एक गंटे में 50 किलोम सब्सक्राइट की गंटे 27 किलोमीटर पिती गंटे कि चाल से नहीं चल सकती। बीच में आपने देखा होगा कि, हre से ऑसत का समझ कि आपने सुना होगा कि ऑसत आयो इतनी है आपने देखा होगा को इतो हम नीदारिद उम्म चाहिए होती ही कि उसत एहम इतना जीता है ब्यक्ति तो आप समझ रहा है कि एक 120 साल जी रहा है तो सब की एक कौमन निकाल ले जाती है यानि कि सब की आयू को जोड़कर ब्यक्तियों का भाग देकर टोटल निकालाईगी उसत तो यहीं करते हैं इसमें भी आपने देख महिए निकाल काने इस civ воды बात कि इौट में तेय करती है तताव पुणा सोले मीटर की दूरी दो सेकंड में तै करती है तता कि दौरी कि बस्टू की ओसत क्रिदर में जोगीं जोगी देख बात करें तो 32 मीतर है सै है 6 मीटर औस चाल इस तरह से निकालेंगे तय की गई दूरी अपन लिया गया समय इस तरह से 53 कि साथ चाल को वैक्ट करती है उसे हम लोग बेट कहते हैं क्या कहते हैं अता है एक निष्चे दिसा में चाल को कहते हैं अता किसी बस्तु का वेक समान या समान हो सकता है एक समान भी हो सकता है या बस्तु की चाल गती की दिशा या दोनों के परिवर्तन के साथ परिवर्तित हो सकती है जब एक बस्तु सीधी रेखा में वदनती हुई चाल के साथ गती कर रही है तो हम इसके गदी की दर के परिमाड को औसद बेग के द्वारं ब्यक्त कर सकते हैं इसकी गड़ना औसद चाल की गड़ना की समान की ही होती है यदि बस्तू का बेग समान रूख से परिवर्थित हो रहा है तो दिये गए प्यारम बेग और अंतिम बेग के अंगि गड़ती है मादि के द्वारा ओसद बेग प्रापत किया जा सकता है ओसद बेग की बात करें तो प्यारम बेग बेग अपोन अंतिम बेग अपोन 2 इस तरह से आँ निकाल सकते हैं यहां UAV, ओसत बेग, U आपका प्यारम बिक का बेग हुग है, beter बेग ह चाल और बेग दोनों का मातरग समान हुगा है m, meter ko życie second, क्या होता है चाल और बेग का दोने का मातरग भी समान होता है, meter ko sauna 2 यह आपके कैरीया क्लाप दिए गया है 8.6 अपने घर से बसे stop या स्कूल जाने में लगे समय खुमाफिये यह धिम आप मालने की आपके पैदल चलने की और सच चाल 4 km गंटे है तो आप अपने घर से बसे stop या स्कूल की दूरी का आंकलं कर सकते हैं अब आप समझ सकते हैं कि आप 4 ओसन मतलब 4 किलूमीटर एक गंटे में चल लें तो जितनी दूरी पर होगा उसे इसाब से आप निकाल सकते हैं इसी तरह किरिया कलप 8.7 है जब आस्मान में बादल चाय होते हैं तो बिजली के चमक ने वो बादल की गरजने की किरिया बार बा से माप सकते हैं आप छोड़िए एनर क्योंकि आपके पास इतनी सोविधार नहीं है कि आप मापते बैठे रहें इसे देख लिए वो दारण 8.2 यात्रा सुरू होते समय कार का ओडूमीटर 2000 किलूमीटर पिदरसित करता है और यात्रा समापती पर 2400 किलूमीटर पिदरसित है कि 2000 किलूमीटर पहले था उसके बाद 2400 पर पहुंच गया तो आप 400 किलूमीटर ही तो दूरी तय किये ना दूरी तय करने में लगा समय की बात करें तो आठ गंटे कार की वोस्त चाल किस तरह से निकाल सकते हैं 400 कौन 8 मतलब 50 किलूमीटर किती गंटे के साब से ठीक है इ इसी तरह आप ए उधारन भी देख सकते हैं ठीक है अब चलते हैं हम लोग बेग में परिवतन की दर्व की बात करते हैं किसी बस्तू की एक समान सरलरी किये गती के दौरा समय के साथ बेग नियत रहता है इस अवस्ता में किसी भी समय अंतराल में बस्तू के बेग में बिवर्तित होता है इसका मान बिविन समयों पर इवं बिविन बिन्दूओं पर बिन्दविन होता है इस बेकार किसी भी अंतराल समय अंतराल पर बस्तू के बेग में परिवतन सुन नहीं होता है क्या अब हम बस्तू के बेग में परिवतन को ब्यक्त कर सकते हैं इस तरह के तो तुरंड बराबर बेग में परिवतन अपून लिया गया समय, यदि एक बस्तु का बेग कारमिक बेग U से T समय में बदल कर B हो जाता है, तो तुरंड निम्न होगा, A बराबर B-U अपून T, इस पेकार की गति को तुरत गति कहते हैं, क्या कहते हैं, तुरित गति, यदि तुरंड और बेग की देशा में हैं, तो इसे धनात्मक लिया जाता है, यदि यह बेग के बिपरी देशा में हैं, तो इसे रड़ात्मक लिया जाता है, तुरंड का मातरक मीटर पिती सेगिंड, इसको आर होता है, ठीक है, यदि एक बस्तु सीधी रेखा में चलती है, और और इसका बेग समान समयंतराल में समान रूप से घड़ता या बढ़ता है तो बस्तु के तुरण को एक समान तुरण कहा जाता है सोतंत रूप से गर रही एक बस्तु की गती एक समान तुरित गती का उधारन दूसरी और एक बस्तू आसमान तुरन से चल रखती है यदि उसका भी आसमान रूप से बदलता है उधारन के लिए यदि एक कार सीधी सड़क पर चलती हुई समान समयंतराल में समान दर्थ सिर्थ चाल को परिवग्दित करती है तक कहा जाता है किकार आसमान तुरन के सबढसे आप दैनेक जीवन में बहुत्फी गतिया देखते हैं तोरं की दिसा में की विरोध, एक समान तुरन आसमन तुरन चल देखे weather यह कन देखे इस अब दाता है वहीए इस कार वैटेश भी holiness सकते हैं कि साइकिल के प्प्रेंग अंगले 5 सेकंड में कम और 3 sens हो जाता है दोनों स्तितियों में साइकील की तुरkay निकालना पहली स्थिति प्यारमिक भी यूबरावर जीरू अंतिम भी यूबरावर शिक्स चे मीटर पिती सेकंड टी हो गया थी सेकंड समय समय कर इस तरह से निकालना ए बरावर भी माइनस यू अपून टी इससे आप लोग या रख देना इस पर ऐसे निकाल याई दोसके अवस्ता निकाल सकते हैं अब बात करते हैं गती का गराफ ही है पिदरसन कई गटनाओं के बारे में मोल जानकारी सुगिधा जनग पिदी से गराफ द्वारा पिदरसित किया जा सकती है उधारन के लिए किसी एक दिवसी एक रिकेट के मैज के पिसारन में किसी टीम द्वारा पिते क किसी वस्तु की गती को दसाने के लिए एक रेखिया ग्राप किया उसकता होती है इस्तिति में रेखा ग्राप किसी एक बहुतिक रासी का पर निर्वर्ता को दर्साता है जैसे दूरी या फर बेख का दूरी रासी जैसे समय पर फिर आपका दूरी समय ग्राप समय के साथ किसी वस्तु की इस्तिती परिवर्तन को एक सुविधाजनक पैवाना अपना आकर दूरी समय ग्राप द्वाना बैक्त किया जा सकता है इस ग्राप में समय को एक सक्ष और दूरी को बायक्ष पर पिदरसित किया जाता है दूरी समय ग्राफ को बिविजिन अवस्ताओं में पिदर्सित किया जा सकता है जैसे बस्तू एक समान चाल या आसमान चाल से चल रही है ब्रावमा अवस्ता में इत्यादे एक समान चाल से गतिमान किसी बस्तू की दूरी समय ग्राफ या आप देख सकते हैं ठीक है? हम जानते हैं कि जब कूई बस्तु समान दूरी समान अंतराल में तै करती है तब इसकी चाल एक समान होती है अतना बस्तु के द्वारण तै की दूरी के लिए लिए गया इसमान की समान परदी होता है इसमान finan ग्राप का ओ भी भागया दर्साता है कि दूरी एक समान दर्से बढ़ रही है ओ भी क्या दर्साता है कि दूरी एक समान से बढ़ रही है यदि आप Bayws पर विस्थाव पंध का परिमाड़ तय की गई दूरी के बराबर लेते हैं तो आप एक समान चाल के इस ठान पर एक समान बेग पद का प्रियोग कर सकते हैं यह यह बाइक हो गया एक साच हो गया समानंतर एक रेखा और बिंदू B से बाई अक्ष के समानंतर एक रेखा खीचे ए दोनों रेखा हैं बिंदू C पर मिलकर एक त्रवोज ABC बनाती हैं अब ग्राप AC और समयंतराल T2-T1 को दरसाता है जबकि BC आपका S2-S1 को दरसाता है हम ग्राप से देख सकते हैं कि बस्तू A से B बिंदू तक जाने के लिए T2-T1 समय लें मैं S2-S1 दूरी तैय करती है अता बस्तू की चाल निम्ने पेकार से व्यक्त की जा सकती है B बराबर S2-S1 नीचे आपका समय दिया गया है T2-T1 ठीक है हम तो लिद गती के लिए भी दूरी समय गराप अंकित कर सकते हैं S1-E8.2 में एक कार के द्वारा दो सेकंड के समयंदराल में तैकी की दूरी को पिदरसित किया गया यह समय होगे है यह दूरी होगे दो सेकंड यह आपका मीटर में एक मीटर 4 सेकंड 4 मीटर 6 सेकंड 9 मीटर 8 सेकंड 16 मीटर 10 सेकंड 25 मीटर 12 सेकंड 36 मीटर यह आप आसमान चाल से गतीमान किसी कार की दूरी का गराप बताए गया देखिए टेड़ा गेड़ा कार की गती के लिए दूरी समय गराप चित 8.4 में दरसाए गया ध्यान दें कि इस graph की आक्रिती चित 8.3 में दियेगा graph से भिनने इस graph की प्रकिती समय के साथ कारद्वारे तेकी की दूरी को आरेकित परिवतन दर्साता है इस विकार चित 8.3 दिर्खाया गया है कि आ समानचाल को व्यक्त करता है graph ही फिर आपका बेग समय graph एक सरल रिखा में चल रही वस्तू के बेग में समय के साथ परिवतन को बेग समय graph द्वारे दर्साये गया इस तरह से एक समानचाल से गतीमान किसी कारिका बेग समय graph यह आपका समय है देख रहे होगी इस ग्राब में समय को एक सक्ष पर और बेग को बाही अक्ष पर दसाये गया यदि वस्तू एक समान बेग से गतीमान है तो समय के साथ बेग समय graph की उचाही में कोई परिवतन नहीं होगा यदि एक सक्ष के समान तक एक सीधी रेखा है तो चित 8.3 में एक कार जो 40 km पिती गंटे के एक समान बेग से गती कर रही है कि यह बेग समय ग्राब को दर्साये गया है हम जाते हैं कि एक समान बेग से चल रही किसी बस्तू की बेग तत्ता समय की गड़नफल से विस्थाफन प्रापresh किया जाता है बेग समय ग्राब तत्ता समय अक्ष के द्वारा गेह रागए चित विस्थाफन परिजमार के बराबर होता है चित 8.5 से T1 से T2 समय के भी कारद्वारां तैकी की दूरी को ग्याद करने के लिए समय T1 और T2 के संगत बिन्दियों से ग्राफ पर लंबे खीचे 40 किलोमीटर पिती गंडे के बेक की उचाई AC और BD और समय T2 माइनस T1 को लंबाई AV से प्दर्शित किया जाता है इसलिए समय T2 माइनस T1 में कारद्वारें तैकी की दूरी को इस पेकार बेक्ट किया जा सकता है S बराबर AC इंटू CD आपका यह हो गया 40 के किलोमीटर पिती गंडे इंटू समय हो गया T2 माइनस T1 कोष्टर बंद H गंडे हो गया इस तरह से निकाल सकते हैं बेक्ट समय के राब के दौरा हम एक समय रूप से तुरित गती काद्यान भी कर सकते हैं मालने कि एक कार के इंजिन को जाजने के लिए सीधे मार पर चलाया जाता है माना कि चालक के साथ बैठा एक बैक्ती विदेग पांस सेकंड के बाद कार किस पोडू मीटर का पाठ्यान लेता है कार का बेग विविन समय हो मन एम यानि की मीटर पिती सेकंड किलो मीटर पिती घंटा की में सायनी 8.3 में विदरसित किया गया है यह आप देख रहे हैं यह समय हो गया कार का बेग एक मीटर पिती सेकंड और किलो मीटर पिती सेकंड जीरो सेकंड पर जीरो जीरो है तो के आद यह इस तरह से इस इस इस्थिति में कार की गति के लिए श्माइब गराब जिस-द यूद्ध के और गो तहं कि अधिये और की प्रक्विंटी यह बताती है कि समय समयनधिर राल में बेग में परिवर्टन समान रूप से होता है इस पेकार के सभी एक समान तुरित गतियों के लिए बेग समय गिराफ सीधी होती है इस तरह से आप देख सकते हैं एक समान तुरित गती में एक से गधिमान किसी कार का समय बेग समय गिराप है आप कार के द्वारे तैकी की दूरी को बेग समय गिराप द्वारा प्राप्त कर सकते हैं बेग समय गिराप का छित पल दिये गए, समयंतराल में कार द्वारा तैकी की दूरी विस्थापपन की परिमाड को बताता है, यदि कार एक समान बेग से गत्ती करें, तो गिराप 8.6 में दरसाएगे, छित छित APCD द्वारा तैकी की दूरी को दरसाता है, चुपकि कार बेग क उसे चित यह आपका ABCDE है, द्वाराब्यक्त किया गया, S बराबर ABCDE का चित पल हो गया है, आयात ABCDE का चित पल, फिलस तरहोज ADE का चित पल, इस तरह से AB इंटू BC, फिलस बन अपून टू, पर AD इंटू DE, आसमान तुरिट गती की स्थिती में बेग समय गराब किसी भी आकर्टी का हो सकता है, चित 8.7, एव के बेग समय गराब को दरसाता है, जो कि एक बस्तू के गती को पितरसित करता है, जिसका बेग समय के साथ घटता है जबकि चित 8.7B में किसी बस्तु के बेग में आसमान परिवेतन को बेग समय किराब द्वारा दलसाए गया है इसमें आप देख रहे होगे कि गट रहा है ये समय हो गया है एक बेग ठीक है और नीचे जो है आसमान तुरिद गती से गतीमान एक बस्तु के बेग समय गिराब को उदर सा रहा है ये पहले बढ़ रहा है फिर बढ़ रहा है फिर बढ़ रहा है इस तरह से चल रहा है ठीक है किरिया कलाब को देख ली जे 8.9 को एक ट्रेयन के तीन विवन इस्टेशन A, B, C पर आगमन और पिस्थान करने के समय एवं स्टेशन A से स्टेशन B और C की दूरी साड़ी 8.4 में दीगे लिए A, स्टेशन A, B, C की दूरी तरह 10 के आगमन वा पिस्थान करने का समय एवं स्टेशन हो गया A से दूरी आगमन का समय गंटी में पिस्थान का समय गंटी में A, 0, A, 8 बजे 8.15 पर पिस्थान आगमन राट पर 8.15 पर पिस्थान होता है B में 120 किलोमीटर दूरी A से और 11.15 पर आधमन होता है 1130 पर चलती है सी में 180 किलोमीटर एसे दूरी और यह आपका 13 यानि कि एक बच कर सुभाय दिन में एक बच कर एक बज़े आती है और एक पंद्रए पर निकल जाती है आप देखते हैं रेलवे में आपका 24 गंटा गिना जाता है जब आप देखते हैं तो कईवा सूले बच कर 10 में ठोट रहना आ रही होती है यानि कि 24 गंटा पूरा गिना जाता है उसमें एम पीएम का यूज नहीं करते हैं करिया कलाब 8.10 को भी देख सकते हैं फिरोज और उसकी बैं सानिया अपनी साइकलों से स्कूल जाते हैं वे दोनों घर से एक ही समय पर ब्रस्तान करते हैं एवं एक ही मार्ग से रहे यहाँ इक किलो मीटर यहाँ जीरो ऐट किलो मीटर आट सो मीटर आप समझते हैं कि मतलब को थेजी चला रहा है को दीमा चला रहा है गाते साहिकल वि thinking सकते ना जा कि कोई आप देखते हैं कि आपकी गाड़ी 100 km एक घंटे में पहुंच जाती है, किसी की दो घंटे में, किसी की ती घंटे में, तो आपकी गाड़ी पर निर्वर करता है कि किस गती से आप उसे चलाते हैं, धीमा ही चलाया करिएगा, थोड़ा टाइम लग जाया, लेकिन अच्छे से पहुंच जाएं, ग्राफिय विदी से गती के समीकर्ण, कोई बस तो सीधी रेखा में एक समान तरण से चलती है, तो एक निश्चे समय अंतराल में, समीकर्णों के द्वरा उसके बेव और गती के द्वरान, तरण भा उसके द्वरान तैकी की गई दू जहां यू आपका बस्तु का प्यारम विग है, टी समय के लिए, एक समान तरण ए से चलती है, भी आपका अंतिम विग, तो था टी समय में बस्तु द्वरा तैकी की दूरी एस, समीकर्ण 8.3, sorry 8.5 विग, समय में समंध व्यक्त करती है, समीकर्ण 8.6 समय बाश्तिती के भी स समीकर्ण 8.7 को, जो कि बेग एवों स्तिती के भी समंध विगट करती है, जिसे समीकर्ण 8.5 और 8.6 से t को विलुप कर प्राप्त किया जा सकता है, इन तीनों समीकर्णों को ग्राप के विदी से प्राप्त किया जा सकता है, अब बात करते हैं, बेग समय समंध में के लिए इस ग्राब से आप देख सकते हैं कि वस्तू का प्यारंबिक बेग U बिंदू A पर और यह T समय में बढ़कर B यानि की B पर हो जाता है बेग एक समय दर्ग A के साथ परिवर्दत होता है जित्ते 8.8 में बिंदू B से 2 लंग B C और B E क्रम सा समय तथा बेग अक्षों पर खींचे जाते हैं परंबिक B O A के द्वारा अंत्यम बेग B C के द्वारा तथा समय दर्ग T बढ़र O C के द्वारा प्रिदर्शित किया जाता है BC B D बढ़र C B C माइनस C D समय दर्ग T में B E में परिवर्द्न को दर्षा उस अब OC उसी के समानंतर AD रिखा खिंची, ग्राफ से हमें, हम क्या पाते हैं, कि BC बराबर VD प्लस DC, बराबर VD प्लस OA, इसमें आपका BC बराबर V और OA बराबर U दखने पर, हम पाते हैं कि इसे आप इस ग्राब में देख सकते हैं, यहाँ आपका BC होगया, यहाँ आपका BC होगया, यहाँ देख रहे हैं, बस्तु के तुरण को व्यक्त करता है 8. A बरावर बेग में परिवतन लिया गया समय A अपॉइड BD अपॉइड बरावर BD अपॉइड बरावर OVC उसी आपका T रखने पर हम पाते हैं कि A बरावर BD अपॉइड या फिर बात करते हैं समय स्थिति संबंद के लिए समिकार मालिय के बस्तु ने एक समान तुरण A से T समय में S दूरी तैकी है चित 8.8 में बस्तु के द्वारा तैकी की दूरी B एक समय गराव A B के नीचे धीरे नीचे गरे चित O B O A B C के द्वारा ये आप क्या A B C और ये O हो गया द्वारा प्राप की जाती इस पेकार बस्तु के द्वारा तैकी की दूरी S निमने पेकार वेक्ट की जा सकती S बराबर ABC का चित्पल जो एक समय लब है नीचे आयाद O A B C का चित्पल पिलस तरोज AB T का चित्पल यहाँ वह हो गया O C हो गया पिलस 1 अपॉन टू A इंटू टी इंटू बीडी A आठ 1.10 यानी की समय लब बन चुका है O A बराबर U है O C बराबर AD है बराबर T BD बराबर AT मार लखने पर हम पाते हैं कि S बराबर U इंटू T पिलस 1 अपॉन टू T इंटू 80 इस तरह ऐसे आप निकालेंगे S बराबर U T पिलस 1 अपॉन टू 80 इसक्वार इन निकालाता है अब बात करते हैं बेग इस्तिती के संबंद के लिए सिमिकर्ण चित 8.8 में पिदरसित बेग समय गराब से बस्तू के द्वारा एक समान तुरण A से T समय में तैकी गई दूरी S को ग्राब के नीचे समलम चत्रवज O, B, C, D O, B, C द्वारां गिरे गए चित्पल द्वारां पिदरसित किया गया अल्था तेस्वा बराबर समलम O, A, B, C का चित्पल बराबर O, A पिलस B कोश्टक बन T अपॉन 2 यह आपका 8.11 यानि कि आर्थ तसमलम ग्यारे समीकर नोगे बेक समय सम्बंद समीकर 8.6 से हम पाते हैं कि T बराबर O, B-U अपॉन A आपका बारेबार समीकर बन भाता है समीकर 8.11 और समीकर 8.5 से हम पाते हैं कि S बराबर B plus U into B minus U A कोश्टक में अपॉन 2 इसते आप 2A यहां चला जाएगा और इनका दोनों का into यानि की गुणा कर देंगे तो आप इस तरह से पालेंगे ठीक है अप इससे उधारन को देख सकते हैं एक रेल गाड़ी बराम अवस्ता से चलना प्यारम करती है और 5 मिनिट में 72 किलो मीटर का बेग प्राफ्ट कर लेती है मालने की तुराण एक समान है परीकलन कीजे कि तुराण और इस बेग को प्राफ्ट करने के लिए रेल गाड़ी ताई के लिए दूरी क्या है दिया गया है U बराबर 0 22 किलो मीटर दूरी होगा एक घंटे में बराबर 20 मीटर पिती सेकंड की गती से चलती है टी बराबर 5 मिनिट हो गया है ठीक है समय यानि की 300 सेकंड समीकारण 8.5 से हम पाते हैं कि A बराबर B-U upon T यहां यह सभी आप रोपुट कर देंगी यानि कि रख देंगे और इस तरह से आप निकाल सकते हैं इसी तरह हम इसते निकाल सकते हैं ठीक है 2As U बराबर B-U U स्क्वार माइनस U स्क्वार और 0 U का या था आपका 0 था B स्क्वार B आप यहां A रख देंगे इस तरह से 3 किलोमीटर बेलगाडी का तुरंड 1 upon 15 MS स्क्वार ततना तैकी की दोरी 3 किलोमीटर होगी इसी तरह इसे भी देख लें आप लो फेडी अप लेकर एक दो बार इसे अच्छे से पढ़ लें ठीक है उसके बाद आपका है एक समान बित्ती है गती जब बस्तू के बेग में परिबंदन होता है तब हम कहते हैं कि वह है बस्तू तरेत हो रही है बेग में परिबंदन बेग के परिमाड या पर गती की दिशा या दोनों के कारण हो सकता है क्या आप एक उधारन के बारे में सोच सकते हैं जिसमें एक बस्तू अपने बेग के परिमार को नहीं बढ़ द्ती बस्तू परबन तो कि गती कटी की देशा को बादती किसी पथ बंध पर मार्ग पर एक बस्तू की गती का उधानली चित 8.9 A में किसी एथलीट यानी की धाबब को एक आयताकार पत ABCD के अनुदिस दरसाता है माना एथलीट पत के सीदे भाग ABC, BC, CD और DA पर एक समान चाल से दोड़ता है आप अपने आपको पत पर बनाये रखने के लिए कोनों पत वो ऐसी इगदा से अपनी चाल बदलता है एक चक्कर पूरा करने में से उसे कितनी बार अपनी गथी की दिशा बदलनी पड़ीगी एवी सीडि एक सट्थाय फत्व गोल एक एठलीट धावक की विवेंड लुट्तियों के पत्व बंदपत पर गती की बात पर अमाले की एक एठलीट आयता कर पत्की स्थान पर 60 खोड़ी है तो पत यानि कि ABCDE या कि अनुदिस दोड़ रहा है तो जैसा कि चित 8.9 B में यानि कि इस तरह से इस इस्तिति में एथलीट को एक चकल पूरा गरने में 6 बार अपनी देशा को बदलना होगा यदी पत 60 बुजाकार ना होकर सम 8 बुजाकार है पत ABCDEFGH हो तो क्या होगा इसे 8 बार अपनी देशा को बदलना होगा यह दिखा कि पत की बुजाओं की संख्या में विध्धी के स तो उन भुजाओं का आकार कैसा हो, यदि आप ऐसा करते हैं, तो आप आएंगी कि सभी भुजाओं की लंबाई घटकर एक बिंदू के समान हो जाएगी, पत का आकार लगबग बेल्द के समान हो जाएगा, अगर एथलीट एक वित्तिय पत पर निमित परिमाल, परिमाल बाल जानते हैं कि तिज्या आर वाली बेल्द की पर्दी 2 पाई आर होती है, अगर एथलीट आर तिज्या वाली वित्तिय पत पर का एक चक्कर लगाने में T सेकंड का समय लेता है, तो वेक B बराबर 2 पाई आर अकून T, ये 8.13 यानि कि 8.13 आपका समीक्राण हो जाता है, जब एक बस्तु बित्तिय रास्ते का एक समान चाल से चलती है, तब उसकी गतिकी को एक समान बित्तिय कहा जाता है, अगर एक रिया कलाब 8.11 को यानि कि 8.13 ग्याहराय को जीख सकते हैं, एक धागे का टुकडा लें और उसकी एक छोर पर एक छोटे से पत्थर को भाने, धागे बेख से बित्तिय पत्त को यानि कि बित्त के आकार में गुमेगा अब पत्तर से धागे को छोड़ दें क्या आप बता सकते हैं कि धागा छोड़ने के बाद पत्तर किस दिशा में जाएगा इसकरिया को बार बार दोह रहा है और बित्तिय पत्त की अलग-अलग जब आपके से कि पत्थर को छोड़ने हैं और या देखने कि पत्थर गत्थी करने की दिशा समाने हैं या कम इसे आप भूल जाएं क्योंकि आप इतना मत पढ़ा करिएगा आपको वस्किरिया कि अकला को पढ़ना नीचे निकल जाएं ध्यानपूरों आप देखने पर आप आएंगी कि पत अथिके इसपस रेखे सीधी रेखा के साथ गती करता है ऐसा इसलिए क्योंकि जब पत्थर को छोड़ा जाता है तो वह उसी दिशा में गती जारी रखता है जिस दिशा में उस चड़ वह गती कर रहा होता है इससे पता चलता है कि जब किसी पत्थर को बित्तिय पत पर बिवर्दित होती है जब कोई एथलीट खेल पिते होता में एक चप यानि कि डिस्क्रस या गोले को फिकता है तो उसे अपनी हांत में पकड़ता है तो अपने सरी को गुमा कर उसकी विद्धिय गती पिदान करता है एक चित दिसा में एक बार चूटने के पाद खुला या प के एक समार विद्धिय गती के बहुत से चिर परसवत दारन जैसे चंदमाप विद्धिवी के शारहों और विद्धिय पश्चा में बूढना करता हुए एक ओगरहें बित्टिय पत्पर नियाचाल से चलता हुआ साइबल सवार यह सभी इसी की वित्टिय गति की कोधारन हो सकते हैं यह समान बित्टिय गति की तो आपने क्या सीखा है इसमें इस अध्याए को पढ़ने का उद्धिष क्या था आपका इस्तिती में परिवतन एक गती है इसकी ब्याक्ता तैकी की दूरी और विस्थापन की रूम में की जाती है एक बस्तू की गती का सामान या पर आसमान होना उस बस्तू के भीग पर निर्वा करता है जो की नियत या पर वदर रहा है पिती एकाई समय बस्तू के द्वारा तैकी की दूरी उसकी चाल है और पिती एकाई समय में हुआ विस्थापन उसका बेग है किसी बस्तू का तुरण पिती एकाई समय में उसके बेग में होने वाले परिवतन है गिरापों के द्वारा बस्तु के समान और आसमान गति को दर्साया जा सकता है एक समान तोरण से चल रही एक बस्तु की गति कि ब्याक्षा निम्न समीने करण के द्वारा कर सकते हैं इस तरह से ब्याराबर यू प्लस एटी एस आपका यूटी पिलस वन अपन टू एटी स्क्वार टू एस भी स्क्वार यू यहां आप देखेंगे कि यू जो यू है आपका यह पैराम्बिक बेग है बस्तु का जो टी है आपका टी समय के लिए एक समान तोरण एसे गति करता है इसका जो अंतिम बेग है भी है इस समय में तैकी की दूरी ऐसे अगर कोई बस्तु वित्तिय पत पर एक समान चाल से चलती है तो उसकी गति कोई एक समान वित्तिय गति हम लोग कह सकते हैं यह आपके कुछ अभ्यास के लिए कुश्चन्स दिये गए हैं आप लोगाते र गाये तो इस तरह आपका यह आठ्वा अध्याय कहतं होता है नवी अध्याय में हम लोग बात करेंगे बल तथा गरती के नियम के बारे में चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कक्षा 9 की बिग्ज्ञार के बारे में याद रखे इसमें हम लोग 8 चेप्टर आपकी खतम कर चुके हैं और याद रखे कक्षा 9 की ये लाट पोगे बिग्ज्ञार कक्षा चटवी से कक्षा 9 तक की सभी वुक्सम लोग कम्प्लीट कर चुके हैं इसे कम्प्लीट करने के बाद और उसके बाद 10, 11, 12 की भी वज़तीन आप लोग एक बार हमेशा याद रखे कि अगर आप स्टेट PCS याप सिविल सर्विस की तयारी कर दें तो समय रहते हुए आप लोग NCEIT पढ़ लें क्योंकि इसका कोई दूसरा आपके पास दिकल्प नहीं है बिना NCEIT पढ़े कुछ नहीं उखड़ने वाला है तो इसे पढ़ लें और आपकी जो पीडिएफ होती वो टेलीग्राम पर डाल दी गई है जो भी आपके लिए सिविल सर्वेस के लिए बुक्स जरूरी है उन सब की टेलीग्राम पर पीडिएफ डाल दी गई है और एक बात हमेशा याद रखिए अगर आपके पास समय है तो कक्छा चटवी से ही पढ़ना सुरू कर दीजे अगर नहीं है आपके पास तो कक्छा नौवी से बारवी तक की तो आपको वुक्स पढ़नी है और वैसे भी कक्छा चटवी से कक्छा आटवी तक की वुक्स जो भी है बहुत पतली-पतली है एक सब्ताय में आप लोग कतम कर सकते हैं अगर अच्छे से पढ़े तो उसे भी पढ़ ले मेरी तो यही सलाय फिर आप पर निर्व करता है तो चली हम बात करते हैं बल बल तथा गती के नियम के बारे में यह आपका नौवा चेक्टर है तो याद रखिए आपकी जितने भी चेक्टर हैं जितने भी क्लासें लेगे हैं वो सभी NCEIT पूर कवरेज के नाम से जो प्लेलिस्ट सुची बनाई हुई थी उसी में डली हुई है क्लास बाइ क्लास ठीक है पिछली अध्याय में हमने एक सरल रेखा में बस्तू की इस्ति बेग तथा तुरण के बार क्याधार पर बस्तू की गती का वर्डन किया था हमने देखा कि ये ऐसी गती में कभी एक रोपता होती है तथा कभी नहीं होती है लेकिन अभी हमने ये चर्चा नहीं की है कि गती का कारण क्या होता है समय के साथ बस्तू की चाल क्यों बदलती है क्या सभी बेकार की गतीयों का कोई कारण होता है यदि ऐसा है तो इस कारण का सोभाव क्या है इस सद्ध्याय में हम ऐसे ही सभी जिग्यासयाओं को पुझाएंगे यानि कि इन सभी के जवाद दूहने की कौसिस करेंगे सद्धियों से गति और इसके कारणों ने जिग्यान को और दार्सने को उल्जा रखा है फार्स पर रखी एक गेंद कुद्धी में से ठोकर लगातने पर वह हमेशा के लिए गतिसी नहीं रहती है ऐसी परिस्तितियों से यह पता चलता है कि किसी बस्तु की विराम की अवस्ता यह उसकी सौभाविक अवस्ता है ऐसी मानता तब तक बनी रही जब तक कि गलीलियो और आईजक नियूटन साहब ने बस्तु की गति के बारे में एक पूर्ता विन संकर्पना प्रिस्तुत नहीं की यानि कि नियूटन साहब ने आपने देखा हुए तीनों नियम नहीं दिये तब तक इस तरह ही की जिंग्यासा है मन में बनी रही और मुझे नहीं लगता है कि आप लोगों को इसमें कुछ जान्दा समझाने लायक कुछ होता हुए क्योंकि बहुत ही सर्व सब्दों में लिखी गई है आपकी बुक्स इसलिए तो आपको सलाय दी जाती है कि एक आपका बेस बन जाएगा के लिए कि आपको सभी सब्दों की परिवासा भी मालू चल जाए और सभी के बारे में आप जानने भी लगे तो अच्छे से पढ़ियो लास्ट में निस्परस इसका जो भी होता है वो बता दिया जाता हुआ दिया है तो आपको टेंसन जाना नहीं लिना है वस आपको धह रख कर प पड़ता है सामान भासा में इसके लिए हमें सारे प्रयास करना पड़ता है तथा हम कह सकते हैं कि किसी वस्तों को गती की वस्ता में लाने के लिए हमें उसे खीचना या धकिलना या पर ठोकल लगाना पड़ता है खीचने धकिलने या पर ठोकल लगाने की इस क्रिया पर ब बल के बिचार करते हैं, यह क्या होता है बल, बास्तु पर बल को ना तो किसी ना तो किसी ने देखा है, ना चका है, उन्हा ही महसूस किया है, हाले है कि बल का प्रभाव हम परहा देखते या महसूस करते हैं, इसी बस्तु पर बल लगाने पर क्या होता है, यह जानकर हम बल की ब्याक्या कर सकते हैं बस्तु को खिंचना धकेलना या फिर ठोकर लगाना ये सभी किरिया हैं बस्तु को गती देने की युगतिया हैं यानि कि आंगे या पीछे धकेलने की कतिया हैं हमारे द्वारा किसी तरह का बल लगाने पर उनमें गती होती है यह आप देख रहे होंगे धकेलने उपर ट्राली लगाए हुए बल की दिसा में गती करती है दरवाजे को खींचा जाता है इस तरह से इस तरव हौकी इस ट्रिक्ट से गेंद को आगे की ओ ठोकल लगाने पर वह आगे जाती है इस तरह से आप देख रहे हैं में बस्तूओं को धकेल कर खींच कर या ठोकल लगा कर उनकी गती की अवस्था वो बदला जा सकता है पिछली कप्छाओं में अर्जित ग्यान की आधार पर आप इस बात से परचित हैं कि किसी बस्तू में बेग का परिमार बदलने अर्था बस्तू की गती को तेज या धीमी करने के लिए या पिर उसकी गती की देशा में बदलने के लिए बल का प्रियोग होता है आप यह भी जानते हैं कि कि किसी बल के प्रियोग द्वारा बस्तू का आकार फिर आकरती भी बदली जा सकती है चित आप देख रहे हैं गोई 9.2 में बल लगाने पर स्प्रेंग खिषती है यहाँ आप देख रहे हैं गोई यह सामान स्प्रेंग होई और बल लगाने पर इस तरह से खिषती है दूसरा है बल लगाने पर गोलाकार गेंद अड़ाकार हो जाती है इस तरह से आप इस सामान ग्यंद होगी और बल लगाएंगे आप तो इस तरह से हो जाएगी फिर आपका संतुलित और आसंतुलित बल चित्थ 9.3 में चित्थ 9.3 में इस तरह से लगडी का एक पिंड एक संतल मेज पर रखा है जित्थ में दर्साय अंसार दो धागे ओर पिंड पिंड के बीद रही सिनों से जुड़ेगें अगर हम किसी बल दो नहीं पिंड गति नहीं करता है इस तरह के बलों को संतुलित बल करते हैं तथा यह गति की अवस्ता दो पर्यवर्तित नहीं करते हैं गत्ती की अवस्ता को परिवार्तत नहीं करती है यह एक ऐसी अवस्ता की खलोगना करें जिसमें बिइन बिपरिमाडंग के दो विप्रीद बल्व फिंड को खीचते हैं इस अवस्ता में पिंडा दीक बल्व बाली दे जान करता है यहां आप देख रहे हैं आप जिस तरफ से खींचेंगे जिस तरफ को उस तरफ जाएगी ना अगर आगे की तरफ बल लगाते हैं आप तो आगे बस तूर जाएगी ठीक क्या होता जब कुछ बच्चे एक बक्से को खुरदरी फर्स पर धकेलने की कौसिस करते है यदि बेकम बल के साथ बक्से को धकेलेंगे तो बक्सा नहीं किचले खिसकेगा आगे क्योंकि घाषन बल धकेलने की बिप्रीद सामें काम करता है आप इस तरह ऐसे देख रहे होगे चित्टे चित्वी और चित्ट सी यह घाषन बल दोनों संपर्ग सत्थों की बीच में उत्पन होता है अर्थाद बक्से के नीचे की सताय तत्म फर्स की खुर्दरी सताय की बीच यह घाषन बल धकेलने में लगे बल को संतुलित कहता है और यही कारण है कि बक्सा नहीं किचकता है चित्ट 9.4 में बच्चे बक्से को जोड़ से धकिलते हैं लेकिन बक्सा फिर भी फिर भी नहीं किसकता है ऐसा इसलिए क्योंकि घाषन बल अभी भी धकेलने वाले बल को संतुलित कर रहा है जो घाषन बल है वो धकेलने वाले जो आप धक्का दे रहे हैं उस पर बल लगा रहे हैं इसी संतुलित कर देता है अगर बक्चे बक्से को जांदा जोड़ से द Switzerland बल से अधिक हो जाएगा फिर क्या होगा एक घर्षन बल को पार कर जाएगा यानिकि घर्षन बल से अधिक हो जाएगा और यहां आसन्तुलिंध बल कार करता है इस लिए बक्सा ठैसा क्ने लगेगा जब हम cycle चला थें तो क्या होना है पेडल चलाना बंद करने का पर cycle यानि कि जो घर्षन बल है उससे जाना में बल लगाना पड़ता है यह सवस्था में ऐसा पिदीत होता है कि किसी बस्तु को सतत गती सील बनाया रखने के लिए एक आसंतुलित बल की आपसक्ता होती है तता पी वह बिल्कुल गलत है कोई बस्तु समान बेग के साथ के बल तभी गती सील रख सकती है जब उस पर लगने बाला बल बाहे तथा घर्षन संतुलित होते हैं तता बस्तु पर कोई नेट बाहे बल कार नहीं करता है अगर किसी बस्तु पर आसंतुलित बल लगाया जाता थो इसकी पीकार किसी बस्तु को तुरित करने के लिए एक आ संतुलित बल की आषत्ता होती है उसकी गती या पर गती की दिशा में तब तरफ परिवत्न होता रहेगा जब तक या संतुलित बल उस पर कार करता रहेगा तदा पिये बल हटा लेने पर बस्तु प्राप्त हुए बेक से गतिमान रहेगी आपने गती का पितमनिया यहां आपको कुछ अच्छे से समझ में आएगा बस्तु की किसी आनत तलपड गती को देखकर गेली युलीयो ने निसकस निकाला कि जब तक कोई बाहेवल कार नहीं करता है बस्तु एक निश्चित गती से चलती है उन्होंने देखा कि काज की गोली आनत तलपड लोड़ती है तो उसका बेक बढ़ जाता है अगली अध्याय में आप पढ़ेंगे कि गोली आसंत लित गुर्ते वाल के कारण नीचे गिरती है और नीचे पहुंचते पहुंचते यह निश्चित बेक प्राप्त कर लेती है चित्त नो दसमलो पांच ए ए देख रहा है बी ए दर्शाय और नुटरार यह कारण की गोली उपर की ओर चट्ती है तब इसका बेक घटता है चित्त नो दसमलो पांच सी में दोनो ओर से एक आदर्स घर्षन रहत आनत तल परेगोली हिस्तेर गोल गेरीरियों से तर्दिया की जब गोली की बाई ओर से छोड़ा जाता है उचाय से उसे छोड़ा छोड़ दिया गया था यदि दोनों और के तलों के जोकाव समान है तो गोली उतनी ही दूरी चड़ेगी जितनी की दूरी तक की वह लोड़कती हिती अगर दाई और के आनत तल के कोण को धीरे धीरे कम किया जा तो गोली को मूल उचाय पराप्त कर करने के लिए अधिक दूरी तैय करनी होगी अगर इस तल्क को छेतित कर दिया जाए अर्था धाल को सुन कर दिया जाए तो गोली मूल उचाई पर राप्त करने के लिए छेतित तल्क पर लगाता चलती ही रहेगी यहां गोली पर लगने वाला आसंतुलित बल सुन होता है इस नेट बल की आवसकता नहीं होती हैं वास्तवी गर्स्ता में सुन असंतुलित बल बाहेबल प्राप्त करना कटने ऐसा गती की विप्रीत दिसा में चलने वाले गर्षनर बल की कारण होता है इस पेकार विवहार में गोली को कुछ दूर चलने के बाद रुख जाती है घर्षन की पेवाओ को नेउंतम करने के लिए चिकनी काच की कोली अत्वा चिकनी समतल का विरयोग एक समतल की सतय पर चिकनायोग पदार्थ लुंबरी बेंट का लेव किया जाता है एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए इनका सीधा सा कहने का मतलम है कि आप जूले पे बैटे हैं जूल रहें अगर आपको एक बार जुला दिया जाए तो आप हमेशा जूलते रहेंगे अगर आप पर बाहे बल कोई ना लगे आप देखते हैं कि हवा आपके आपको रोग देती अगर हवा नहीं आपको यशी इस्तिति में रखा जाए जहां हवा बिल्कुल भी आपका पर प्रप्रभाव ना पड़े हुआ किसी भी वस्तु का आप पर बल ना लगे तो आप हमें साथ गूंगते रहेंगे जूले पर जूलते रहेंगे कभी नहीं रुखेगा यहीं मतलब है कि बल इसे रोग देता है नियूटन ने बल इवं गती के बारे में गलीलियो के विचारों को आँगे विपसित किया उन्होंने तीन मौलिक नियमों को विस्तु किया जो की वस्तु की गती को बड़ित करते हैं इन नियमों को नियूटन के गती के नियम के नाम से आप लोग जानते हैं गती का पितम नियम इस पेकार है। इससे पहले हम लोग उनके बारे में जान ले हैं या पॉइंट दिये गए हैं के बारे में फिर हम गती का पितम नियम पर चलते हैं। गैलीली का जनम 15 फरवरी 1564 में होता है। इटली के पीशा सहर में हुआ था इनका। गैलीलीयो की बचपन से ही गड़ित तथा प्राक्तिक दर्शन में रुची थी। परन्तु पिता बनेंजो गैलीलीयो उन्हें एक चिकर्सक बनाना चाहते थी। ये इनकी पिक्चर्स तदरुन सार गैलीलीयो ने सन 1581 में चिकर्सावबादी के लिए पीशा विस्विद्याले में नामंकन किया। इस पाटकरम को भी कभी बूरा नहीं कर पाए। क्योंकि उनकी बास्पी कुरूची गड़ित में थी। सन 1586 में उन्होंने अपनी पिथम विज्ञानी कुस्तक दा लेटिल बैलेंस ला बैलेंस टिक्टी का लिखी। जिसमें उन्होंने एक तुलाद द्वारा पदार्तों के अविक्चित घनत तत्वा विश्ष्ट गुरुत प्राप्त करने की आकड़ आर्किमिडीच की बिद अपने की दर कम होने समंदी अपने सिध्धान्त को पिष्टुत किया सन 1952 में उन्होंने बैनेस गड़राज की पाड़ुआ विश्वत्याले में गड़ित की प्रोफेसर पत्पर न्यूक्त किया गया था यहां भी उन्होंने लगातार गदिश सिध्धान्तों पर अपने देखा होगा कि वह हमेशा गूंग ऐसी एक तरप से दूसरी तब जाती रहती है उसमें जो गंटी टंगी रहती है गंटी टाइप की वह हिलती रहती है क्योंकि वहां कोई भी बल प्रियोग नहीं कर आया यार वहां भी बल अगर लगता होता वहां निर्वात की अच्छी था उस समय ओपलग्द दूरदर्थियों से काफी कुप्तम थी सन 1640 के असपास उन्होंने पिथम लोलग घडी की सरजना की उनकी खाबोली आविस्कारों की एक पुस्तक इस्टार मेसेंजर में गैलीबियों ने चन्दमा परभाणों चोटे-चोटे सितारों से म प्लोटनिंग बोडिज तता लेटर्स ओन दी सन इस्पोर्ट्स में सूर्क पर धब्बे उपस्ते धब्बों के संदर में अपने पिरिचणों का रहस्तों दगातन भी किया अपने स्वयम के द्वारा निर्मत दुरवेनियों दूरदर्थियों की प्रयोग द्वारा सनी त तरक दिया कि सभी ग्रह सूर के फरीता ही कप्छी अगति करते हैं ना कि पितवी के फरीता या वो समय पिछले विचाज़धारा की भी प्रीच था एक बात तो आप लोग भी देखते हैं कि जो माबाब होते हैं आपकी रुची किसी और चीज में है लेकिन आपके माबाब क कि बज़े से आप दूसरा रास्ता चुन लेते हैं वह मेरा मानना है कि अगर आप जवजष्ति कोई रास्ता चुन ड़ें तो मुझे नहीं रह लगता है कि उसमें आप सफन होपाएंगे क्योंकि जिसमें हमारा मन है जिसमें हम पूरी तरह से संचे में उसी को राख्ते को चुड़ना चाहिए पितेव आंगे बात करते हैं यह है आपके गती के पितम्रिया पितेव बस्तु अपनी इत्थर अवस्था या पर सरल रेखा में एक समानगती की अवस्था में बनी रहती हैं जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कारवत ना हो इस्थे रवस्था यानि कि कोई अगर खड़ा है जूला आप जूले को ले लिजें क्योंकि आपका सरलोधारन है और सब लोग इससे पर परच्चित भी है जूला अगर इस्थे रहे अगर इस पर आप बल नहीं लगाएंगे तो इस पर बना रहेगा और इसे एक बार आप जूला देंगे खींच के छोड़ देंगे तो यह हमेशा चलता रहेगा अगर इस पर कुई बाहरी बल ना लगाये जाए यही आपका न्यूटन का पिथम कि दूसरे सब्तों में सभी वस्तु हैं अपनी गती की अवस्था में परिवर्तन का पिरोध करते हैं गुडात्मक्रोप से किसी वस्तु के विरावस्था में रहने या समान पेक से गती सीर्व रहने की प्रिवित्ती को जड़त का नियम कहते हैं एक बात आप लोग उन्हें और याद रखिए रख लीजिया कि जो गर न्यूटन के गती का पेथम नियम है इसे जड़त का नियम भी कह देते हैं यही कारण है कि गती के पहले नियम को जड़त का नियम भी कहते हैं आप लोग किसी मोटर गाड़ी में यात्रा करते समय होने बाले अनुभवों की व्या के कारण गते जूर अवस्ता में ही बने रहते हैं और अचानक ब्रेक्ट लगने पर सीट के आंगे लगी पैनल से टकरा का हम घायल भी हो सकते होगे आपने देखा होगा कि अगर आप सीट पर बैठे हैं का एक ब्रेक्ट लगाए जा तो आप आंगी की ओर गिर जाते हैं या हम मोटर बस में खड़े होने होते हैं और मोटर बाहन बस अचानक चल पड़ती है तो ऐसी स्थिति में हम पीछे की ओर जुग जाते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मोटर बस के अचानक गती में आ जाने से हमारा पैर तो मोटर बस के फर्ष के संपक में रहता है और गती म लगते हैं इसे भी जड़त के नियम से समझा जा सकता है हमारा शरी अपनी एक सरव रेखी ये गद्धी को बनाया रखतना चाहता है जब मोटल कायर की दिशा को बदलने के लिए इंजिन द्वारा एक आसंतुलित बल लगाया जाता है तब हम अपने शरी के जड़त के कारण स से दर्सित किया जाता है किरिया अकलाब को आपको पढ़ना है करते नहीं बैठ जाना है ठीक है एक बार पढ़िए आराम से निकल जाए एक दू बार आप उक्स बढ़ेंगे आराम से आपकी कॉंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे चित नौद असमलो छह में की अनुसार एक ही तरह की केरम की गोटियों उसको एक के ऊपर एक रखकर धेरी बनाए इस तरह की बात की जाए एक अन गोटी यानि की स्टाइकर को अपनी अंगलियों से तीबता से छेते जटका देखर धेर की सबसे निचली वाली गोटी पर टकराएं यदि आप गोटी को पर आप तीबता गिर जाती है, इस तरह ऐसे आप, किसी तीब गती की केरम की गोटी, या पर इस टाइकस जटका कर डेरी की धेरी जो लगी होती है, उसकी सबसे नेचे वाली गोटी की डेरी की से बहार निकल जाती है, वो बागी बनी रहती है, क्रिया कलाब 9.92 काज की एक खाली गिलास के ऊपर एक कड़े तास का पत्ता रखें अपचित इस तरह से अपचित में दरसा हैं हमसार पत्ते की ऊपर 5 रोपे का एक सिख्का रखें पत्ते की अंगलियों से 3-6-3 जटका दें आप पाएंगे की पत्ता आंगेटर सक जाता है और सिक्का उपनी जडत के कारण नीचा की और गिलास में गिर जाता है एसा इसलिए हुता है क्याम microphones के योटने के बाद भी सिक्का आपनी बरावस्ता को बनाए रखता हूँ और यहां रैता है उसीआप से नीचे आपका यहां देख रहे हैं आपको अंगली से तास के पत्ती को जटका दैने पर पत्ती के उपरी रखाव सिख़त हैं पिर आपका कहने या नौ तसम T. पानी ते धिम्लास की ट्रे में त्रे को यहां से पगल कर जितनी तेजी से अंधर हो सके घूम θα जाए यहुट हम देखें कि गलास लोड़त जाता है और पानी चल़ता है क्यों क्या आप यह अब समझने कि प्लेट को देखने के लिए खाचक क्यों बना होता है अच questionable का लगने की दिसा में पिलेट का खांचक कपको गिरने से रोपता है और उसमें जो भी आप चाय, कौपी, पानी रखे हुए हैं वो गिरने से बच जाता है अब बात करते हैं जड़त और द्रमाई अभी तक दिये गए सभी उधारणों और गतीविधियों से ग्यात होता है कि पितेग बस्तू अपनी गती की अवस्था में परिवर्दन का बिरोध करती है चाहे हो है फिर बिराब अवस्था में या फिर गती सीर में वो अपनी मूब अवस्था को बनाये रखना चाहती है बस्तू का या गुड उसका जड़त कहलाता है क्या कहलाता है जड़त कहलाता है क्या सभी बस्तुमों को जड़त समान होता है हम जाते हैं कि पुस्तुकों से बारे बॉक्से को धक्का देने के अब एक्छा खाली बक्से को धक्का देना आसान होता है उसी पिकार हम एक फुटवाल को किक लगाते हैं तो है दूरी दूर चली जाते हैं जबकि अगर हम उतने ही बल से किसी उतने ही बड़े पत्थर पर किक लगाएंगे, लगाते हैं तो हो सकता है कि वक्षे सक्के वीला, हो सकता है कि ऐसा करते समय हमें भी हमें ही चोट लग जाए, क्रिया कलाब 9.00 दो मेहम 5 रोपे के सिक्के के स्थान पर यदि कम दिर्मान के स लगाए जाए, तो उसकी गती में ना के बरावर परिवतन होगा, क्योंकि ठेलागाडी की तुल्ला में रेलगाडी अपनी गती में कम परिवतन चाहती है, इस पेकार हम कह सकते हैं कि रेलगाडी का जणत ठेलागाडी से अधिक है, क्या आप कह सकते हैं, रेलगाडी जो है उसका जड़त जो ठेलागाड़ी है उससे अधिक है इससे इसफ़ष्ट है कि भारी वस्तुओं का जड़त अधिक होता है जो भारी वस्तुओं होती है उनका जड़त क्या होता है अधिक होता है मात्रात्मक रोप से किसी वस्तु का जड़त उसके द्रहमान से मापा जाता है अता हम जड़त और द्रहमान को निम्न रोप में परिवासित कर सकते हैं किसी भी वस्तु का जड़त उसका वह प्राक्टिकूर है जो उसकी ब्राम या फिर गती की अवस्था में परिवतन का विरोध करता है इस पेकार किसी बस्तू का द्रमान उसके जड़त की माथ है इन questions को आप देख सकते हैं जो आपने पढ़ा है उनी से संबन देते हैं अब चलते हम लोग गती के दुतिय नियम की होगा पहला नियम आपको वहतर समझ में आगए होगा अब हम देखेंगे किसी बस्तू का तुरन उस पर लगाए गए बल पर कैसे नियम होता है टेबल ट्रमाने के दोरान यदि गैन किसी खिलाडी के सरीर से तक राती है तो ऐगाल नहीं होता है गती से आती हुई किर्किट की गैन किसी दर्सक को लगने के बाद उसे गायल कर सकती है सड़क के किनारी खड़े किसी ट्रक से कोई दुल गटना नहीं होती है परंतु 5 मीटर 30 सेकंड जैसी कम गटी से चलते हुई ट्रेफ से टक कर राष्टे पे कड़ी किसी ब्यक्ति की मिर्थिव का कारण भी बन सकती है एक छोटे द्रमान की बस्तु जैसे गोली को अगर बंदूग से तीम गती से छोड़ा जाए टो आइक किसी ब्यक्ति की मिर्थिव का कारण भी बन सकती है। इससे पता चलता है कि बस्तु के द्वारा उत्त्पन्न प्रभाव वस्तु के ध्रमान और बेख पर निर्वर करते हैं क्या बस्तू के दौारा उत्पन जो करभा होता है वह बस्तू के द्रमान और बेग पर निर्फट करती है इसी पेकारी जात कИसी वस्तू को तुरिद किया जाता है तो अधिग बैध प्राप्त कानने के लिए या दिखबल किया उसकता होती है दूसरे सब्दों में हम कह सकते हैं कि वस्तु के द्रभमान एवं बेग से संब्दीर एक मत्कून रासी होती है संबेग नामक इस राशी को न्यूटन ने पिस्तुत किया था किसने न्यूटन ने किसी बस्तु का संबेग P है उसके द्रमार M और भेग B के बुड़नफ़ से परिवासित किया जाता है इस तरह P बराबर MB यहां आपका M द्रमार हो गया B ही आपका बेग हो गया और P संबेग संबेग में परिमार दिसा दोनों होते हैं इसकी दिसा वही होती है जो बेग की होती है संबेग का यसा ही मात्र किलो ग्राम मीटर पिती सेकेंड होता है क्या होता है किलो ग्राम मीटर पिती सेकेंड है चुकि किसी आसंतुलित बल के प्रियोक से उस बस्तु के बेग में पर परिवर्थित करता है एक अबस्था के वारे में वैचार करें जिसमें खराब बैटी वाले एक कार गोस्ती थी सड़क पर एक मीटर पर 30 से करने की गति पिदान करने के लिए धक्का दिया जाता है जो कि उसके इंजन को इस्टार्ट करने के लिए परहते हैं यदि एक या फि व्यक्ति से अचानक धक्का दे थें, तो भी एडश्टार्ट नहीं होती है, लेकिन कुछ समय तक लगाता धक्का देने से कार उस गती पर आ जाती है, इस पर इस पर्ष्ट है कि कार की संवेग में परीवतन केबल बल के परिमार से नहीं होता है, बल कि उस समय से जितने समय त तक समय दर पर निर्भर करता है जिसमें कि संबेग में परीवतन होता है गती का दुतिया नियम क्या बताता है आपको किसी बस्तु के संबेग में परीवतन की तर उस पर लगने वाली आसंतुले बल की दिशा में बल के समानुपाती होती है गती के दूतिय नें हम की गड़ती है गड़ना करेंगर हम लो तो माना की M दिरमान की कोई बस्तू U प्यारंबिक बेक से सीधी रेखा में चल लए है T समय तक एक निश्चित बल एप लगाने पर उस बस्तू का बेक B हो जाता है तब इसका प्यारंबिक और अंतिम बेक करमसा P1 बराबन M U और P2 बराबन M V होगे समय में परिवतन P2 माइनस P1 इस तरह से M V माइनस M U M आपको कॉमन ले लिए यहां से और B माइनस Q समय में परिवतन की दर की बात करें तो आपका अनुबात दे यहां आप देखेंगी कि M इन्टू कोष्टक V माइनस U अपॉन T फिर यहां बल लगाए गए बल F समानुपति M इन्टू V माइनस U अपॉन T F बराबर KM KM इन्टू V माइनस U अपॉन T KMA यहां आप A पराबर V माइनस U अपॉन T रख देंगे बेग में परिवतन की दर होगी और यहां जो K है यह अनुपातिकता इस्थरांग है द्रमार और तुरन के SI मात्रक क्रम सा किलोग्राम और मीटर पिती सेकेंड स्कॉार है हम बल का मात्रक इस पेकार लेते हैं कि इस तरांग के कमान एक हो जाता है इस पेकार बल को उस मात्रा की रूम में परिवासित करते हैं एक किलोग्राम द्रमार वाली किसी बस्तू में एक मीटर पिती सेकेंड स्कॉार का तुरन रहाद पन करती है जर्टात एक टिकाईबल के कोश्टर गवन इन्टू 1 G इन्टू 1 M M M 2 2 2 2 इस पेकार के कमाल एक हो सकता है एक हो जाता है और समीकर M बराबर M A बलका मातरक के किलोग्राम मीटर पिती सेकेंड इसक्वार जैसे न्यूटन आएक न्यूटन के नाप पर भी नाम पर भी कहते हैं यानि कि इसे न्यूटन भी कहते हैं जैसे एंद्वारां प्रिदर्शित किया जाता है गती के दुदिय नियम से हमें किसी बस्तु पर लगने वाले बल्कुम आपने की विती मिलती है बल्कुस बस्तु में उत्पन तुरा रेवं बस्तु की द्रम मार के गोड़न पल से प्राप्त किया ज़ता है ये इस तरह से गती के दुदिये नियम का प्रयोग हम अपनी दैनिक गीवन में प्रया देखते हैं क्या आपने क्रिकेट मैज के दौरान मैदान में छेतरक्षक को तेजी से गती से आ रही गैन को लपगते समय हाथ को पीछे की उर खीचते हुए देखा था इस पेकार से चेतरक्षक गैन के बेग को सुन करने के अधीक समय लगाता है इस पेकार गैन में संबेग परिवतन की दर कम हो जाती है इस कारण तेजी से आरही गैन का प्रभाव हाथ पर कम बढ़ता है अगर गैन को अचनाक रोका जाए तो तीवगती से आरही गैन का बेग कम समय में सुन रहुता है अधात गैन के संबेग में परिवतन की दर अधिक होती है इसलिए केंच लिपकने में अधिक बल लगाना होता है जिससे हो सकता है कि खेलाडी के इस अमधेली में परीवतन की कम धियां सोचों कि कैसे कराटे का एक खलाड़ी एक ही जटके में बरब की एक सिल्दी को तोड़ देता है एक क्रिकेट के खेल में कैंच लवकने के लिए छेतरक छगेंद के साथ अपने हाथों के धीरी-धीरी पीछे हुए खेंचरा है इस तरह से गती के दुदिये नियम क्यों गड़ती है सुथ कि उपयोग से गती के पिथम नियम को गड़ती है रोग से फिराप किया है सकता है F बराबर M F बराबर M कोश्ट गंद U B माइनस U अपन T या फिर F T बराबर M B U जहां F आपका 0 है तो किसी समय किसी भी समय T पर U भी बराबर U इसका अब था है कि बस्तु समान बेक U से चलती है यदि U सुनने तो भी भी सुननोगा अर्था बस्तु विरावस्ता में रही यहां आपका एक उधारन दिया गया इसे भी देख लेते हैं एक 5 किलोग्राम द्रमान बाली बस्तु पर 2 सेकंड के लिए एक नियत बल कारगत होता है यदि बस्तु के वेक को 3 मीटर 30 से बढ़ा कर 7 मीटर 30 से कर देता है तो लगाएगे बल की मात्रा गयाद करिए यदि इस बल को 5 सेकंड के लिए आरूपित किया जाए तो बस्तु का अंतिव वेक गयाद करना है हमें गयाद है कि U बराबर 3 मीटर 30 सेकंड है और भी बराबर 7 मीटर 30 सेकंड ती याद 2 सेकंड है समय एम याद द्रमार 5 के लोग है समीकेंड यह आपका मार रखने पर आप क्या करेंगी मार रख देंगे सबके इस तरह ऐसी अब अगर 5 सेकंड टी बराबर 5 सेकंड याँ है तब बल लगाया जाता है तो समीकेंड 9.5 को बना लिखकर अंतिम बेक प्राप्त कर किया जा सकता है B U F T अपून M U F M N और T का मार रखने पर अंतिम बेक आपका इस तरह से प्राप्त हो जाए इस दूसरा उधार रहने आप इसे देख लेना ठीकर इस तीसरा हो गया आपका इस अभी आद देखते रहे है हमारा देश यहां सरफ न्यूटन की गति को समझना है और निकल जाना है क्योंकि यह तो उसी के लिए हैं कि जो इस class में पढ़ रहा होगा हो अब भी देखते तो रहना चाहिए ना आपको अब चलते ही गतिका तित्य अनियम देखते है पहले दोनों गती के नियम से हमें ग्यात होता है कि कोई बस्तु बल बस्तु की गती के अवस्था में परिवतन लाता है तथा इनमें हमें बल कुमापने की बिदी भी प्राप्त होती है गति के तीसरे न्यम के अनुसाल जब एक बस्तू दूसरी बस्तू पर बल लगाती है तब दूसरी बस्तू द्वारा भी पहली बस्तू पर ताक्षनिक बल लगाए जाता है यह दोन बल परिमाड में सदेव समान लेकिन दिसा में परिपिरियर्ट होता है इसका ताकपर यह है कि बल सदेव एबल रूम में होता है एबल कभी एक वस्तु पर कार नहीं करते हैं बलकि दो अलग-अलग वस्तु पर कार करते हैं फोटोगॉल के खेल में पुराहम गेंद पुत्यजी से गती से किक मारने के क्रम में विपक्ची टीम की खिलाडी से चकरा जाते हैं इस क्रम में दौनों खिलाडी एक दूसरे पर बल लगाते हैं अतेव दौनों ही खिलाडी चोटिक होते हैं दूसरे सब्दों में किसी एकल बल का अस्तित नहीं होता है क्या एकल बल का अस्तित नहीं होता है तुला B का इस्तिरसरा दीवार से जुड़ा है जब तुला A के मुक्त सिरे पर बल लगाए जाता है तब हम पाते हैं कि दोनों तुला A की मान दरसाती है था तुला A द्वारा तुला B पर प्युक्त बल तुला B के द्वारा A पर लगाए हुए बल के परिमान में समान होता है परन्तु इन दोनों बलों की दिसा दिसाएं परस पर विप्रीद होती है। इन दोनों बलों में से कोई बल किरिया और दूसरा बल पिति किरिया कहलाता है। अता अगती के तितिया नेम को इस पेकार भी बेक्त किया जा सकता है। के वंभी किरिया के लिए ठीक उसके समान किंतु विप्रीते सामें कि ती कार करती है जाये लुट सद्व हाम करती हैे commence कि यहाल यहाल जाये कि आप इस्राम की अवस्था में और सर्रक पर चलनाा पहरम करते हैं तो दुतिय नियम और दुतिय इंहिले के लिए एक बल की आवसकता होती है तो आपके शरी में तुरंट उप्पन्र करता है यह कौन सा बल है क्या यह प्यसिय बल है तो आप शड़क पर लगाती है जिस देसा में आगे बढ़ती है नहीं, अम नीचे पितवी की सदय को अपने पेरों से पीछे धखिलते हैं और सड़क भी आपके पेर पर उतना ही बल बिप्री दिसा में लगाती है जिसके प्रवाव से आप आँगे बढ़ पाती है यही जातना आप सक है कि यग भी किरिया और पिति किरिया बल मान में हमेशा समान होते हैं फिर भी ए बल एक समान पर उमाड के तुरन पन नहीं कर सकते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि पिते बल अलग अलग दरमान की बस्तुमों परकार करता है बंदूक से गोली छोड़नी की आउस्ता में बंदूक द्वारा गोली पर आँगे की ओर एक बलनी रूपित होता है गोली भी बंदूक पर एक समान परंतु बिपरी दिशा में बल लगाती है इससे बंदूक पीछे की ओर पिते छेपित होती है चुकि बंदू का द्रमान गोली के द्रमान से बहुत अधिक होता है इसलिए बंदू का तुरण गोली के तुरण से काफी कम होता है एक नाविक द्वार नाव से आंगे की ओर खुंगने किस्तिती में गति के तीसरी नियम को पैदाशित किया जाता है नाव एक आंगी की ओर कुंता है तो नाव लगने वाली पिति की रिया बल नाव को पीछे की ओर धेखिल देती है आप एक सोचिए एक गोली पर लगने वाला तुरित बल है बंदूग पर आरूपित पित्य अच्छित बल आप सोचिए कि आपके द्वारा जो बल लगा जा रहा है वो पित्य की रिया बल अगर खतना करें तो सामने वाले इसे ज्यादा चूट आपको लग सकती है और इसे साहधारण से जिन्दगी समझे कि आप सोचिए कि किसी के गाल पर एक तमाचा रगड की देते हैं दबा के और उसी चक्र में एक भुख सामने से देता है तो आपने क्रिया की उसके विफृत आपको भी पित्य क्रिया मिली हुई है यही रायता है बंदूग भी चल अब क्रिया क्लाब 9.4 को देख लेते हैं दो बच्चों के को पहिये वाली गाड़ी पर खड़ा होने को कहें जैसा कि चित 9.13 में दर्सा आए गया इसमें उन्हें बालू से वरा थेला या कोई बस्तू भारी बस्तू दे अब उन्हें थेले को लपकते हुए खेलने को कहें क्या बालू के थेले को फेकने के बाद उसमें से तिदेग तक तिद छेंडिक बल कानभाव करते हैं आप गाड़ी के पहिये पर कोई सफेद रेका खीश कर दें ताकि बेज दौनों बच्चे थेले को फेकने तो गाड़ी की गती का ओलोकन किया जा सके अब दौनों रेखाई गई गाड़ी 50 cm x 100 cm आकार के 12 mm या फिर 18 mm मोटे प्लाइबोर में दो जोडे पहिये लगा कर बनाई जा सकती है स्केट बोर्ड प्रभाव भी नहीं होगा क्योंकि इसका सीधा रेखा में सीधी रेखा में गती करना कठेन होता है अब चलते हैं संबेख सरक्षान माना की दो बस्तु हैं दो गैने एबी जिनका दिरमान किरम्षा में और में एक ही सरल रेख की यह दिशा में अलगलग बेख यू ए और यू भी से गती कर रही है इस तरह से दाओ ऑन पर कोई अन्ञासंत्री वलकारगत नहीं है माना यू लिदो कि दोनों गैन में वैक दूसरे से टकराती है जैसा कि चेत्चल नोग संब्लाव बे deliced देख हो FAB रगाती तथा गयन B गयन A पर BA बल लगाती है मना कि टकराने के बाद A और B गयन B कवेक करम सा U A और U B है टकर की पस्चाद दो गयनों की टकर में समभेग समहिके नौद असमलाव 1 में गयन A का समभेक टकराने के पहले और बाद में करम सा MA UA और MA भी यह होंगे संबेग में परिवत्न की दर F AB होगी टक्रानी के समय MA UA BA minus UA upon T उसी समय गैन्द B की अगर हम लोग बात करें तो परिवत्न की दर F BA होगी टक्रानी के समय M B U B UP upon T गती के दिदियाने M के द्वारा गैन्द A के द्वारा गैन B पर लगाया गया बल M A B तथा B के द्वारा लगाया गया बल B A एक दूसरे के बराबर उभी पिरीत होगा समझ रहें इस तरह से आप रखेंगे हाँ MA UA plus MB U B बराबर MA BA plus MB टक्राने के पहले गैन A और B का कुल संबेग M A U B तरह से टक्राने के बाल कुल संबेग MA BA plus MB BA समीके 9.7 से हम पाते हैं कि जब गैन्दों पर कोई बाहरी बलकार नहीं कर रहा हुआ तो दोनों गैन्दों का कुल संबेग बललता रही है या कुल संबेग संरक्चित रहता है इस परियोग के आदार पर हम कह सकते हैं कि दो बस्तियों के संबेग का बेग योग टक्राने के पहले और टक्राने के बाद बराबाद रहता है यदि उन पर कोई आसंतिर निद्बल कारण ना कर रहा हो तो उसे संबेख संरक्षण का नियम कहते हैं इस पेकार भी व्यक्त कर सकते हैं कि दो बस्तियों का कुल संबेख ठकरानी की फिक्रिया में आप परीवरत नहीं या फिर संरक्षण रहता है किरिया कलाब 9.5 को देख लगते हैं एक बड़े आकार का गुबारा बैलून लें तता इसकी पूरी तरह से हवावार है इसके मुख को धागे से बांदें इसकी तताय पर किसी चिपकने वाले टेप की सायता से चित 9.15 में दसाय अनुसार पिलास्टी की पत्लियाडी लगाएं इस तरह से इसकी तताय की बीच से एक धागे को पार कराएं जिसमें दोनों सरौंट को दीवार पर चित 9 साल लगाएं गुबारे के मुए पर पांदे धागे को खोल देए अब गुबारे में भरी हवा उसके मुख से बाहर की ओ निकलने लगेगे इसका आत बात गुबारे की गती के किरिया कलाब 9.6 अच्छे काज की परकनगली टेस्ट टीव लें तता उसमें थोड़ा पानी बढ़ें परकनगली के मुख पर एक स्टॉप कॉप लगाएं चित 9.9 की तरह इस तरह से अब परकनगली को दो दागों के द्वारा इस्टेंड पर छेती देसा में लटकाएं बर्नर की साहरता दे परकनगली को तर तक गरम करें जब तक की परकनगली की पानी बास्तपित ना हो जाए और कौर बाहर ना जाए हम पाते हैं कि परकनगली कॉप की गती की गिर्दी द सामें पिच्छे-पित होती है कौक दथा पिच्छे-पित परक्नली का अंतर का उलोखन कर सकते हैं छोड़े इस उधारन को देख लीजे आपनों दो किलोग्राम की एक पिश्टल से 20 किलोग्राम द्रमान की गोली एक सोपचास मीटर पिती सेकेंड के 36 बेक से छोड़ी जाते तो पिष्टल की पीछे हान के वेक का परी कलन कर सकते हैं गोली का दरामान M बराबर 20 कोग्राम पिश्टल का दरामान M बराबर 2 kg और गोली का प्यारंबिक बेक U1, पिश्टल का प्यारंबिक बेक U2, किरमसा ये दोनों सुनने हैं, क्या है सुनने हैं, अर्थाक U1-U1, U2 बराबर 0, गोली का अधिक्तम बेक की बात करने तो B1, बराबर पिलस 150 मीटर पिती सेकंड, गोली की दिशा बाइस के दायें परीपा अधिक बेक कुल संबेग 2 पिलस 0,02, इन्टू केजी में हैं, और इन्टू 0, मीटर पिती सेकंड, बराबर 0, किलो मीटर, किलो, किलो गराम सोरी, मीटर पिती सेकंड हुआ, गोली छोड़ने के बाद कुल संबेग आपका इस तरह से रखेंगे, पिलस 2 केजी, इन्टू V M, मीटर पिती सेकंड, 3 पिलस 2, KM, संबेग के सरक्षन की, नियम किर्थाख, गोली छोड़ने के बाद, कुल संबेग बराबर गोली, चूटने के पहले का, कुल संबेग, या आपका, गोली छूटने के बाद का, कुल, और ये, चूटने से पहले पिच्छन से पहले, यह आपकी पिच्छन की पश्चार, यह आपका इसे भी देख लिए ना, यह दार नोग दस्मलाव आठ है, इसकी इनसाट ले लिजे या फिर आप लोग इसे क्या करिए कि पीडिया डाउनलूड कर लीजियों आपकी डलीवी यह आपकी कुश्चन से दिये गए हैं, सनरक्षन की नियम की बात करने यह दिया गया, सनरक्षन के समस्त नियमों जैसे संबेग हुजा कोड़िये संबेग, आवे साधी के सनरक्षन को बहुत की में मौलिक नियम माना जाते हैं, यह सभी सनरक्षन नियम प्रायोगित पिक्चनों पर आधारित हैं, यह इसमार सद्रक्षन सद्रक्षन नियम को सत्याविद करते हैं लेकिन उसको सिद् TIM जाकते हैं यह सद्राव सद्रावाइ् 2 एंग भी परियोगों एस नीयम की विरुथ लोग बैंव पर elk cockroach निगमित किया गया है इस नियम को लगवग तीन सतनातीकूर पितिवादिप किया गया है तो उसे अधियाय में आपने क्या-क्या सीख लिया है यह अच्छा है की पिग्जियान जितनी ही आप देखते हैं याद रखिए अगर आप लोग इसे प्रेयोग साधा में करके इसे पढ़ें तो बड़ी इंटरेस्टिंग रहती है इसे लेकिन पढ़ें अकेले केवल पढ़ें तो बड़ी बोरिंग टाइप की होती है लेकिन इसमें ये एक अच्छा दिया गया है कि लाश्ट में दिसकास भी दिया जाता है कि आपने इस पढ़ने का उद्देश क्या था आपको इस पुस्तर को गती का पितमनिया बस्तु अपनी विरावस्ता पर सरल रेखा पर एक समान गती की वस्ता में तब तक बनी रहेगी जब तक कि उस पर कोई आसंतुलिक बल कारना करें यानि कि एक बस्तु अगर गदी मान अवस्ता में या फिर ब्रावा वस्ता में तब तक बनी रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाहबल न लगा जाए बस्तु द्वारा अपनी गदी के वस्ता में परिवतन का पितरोद करने की पिरुद्थी को जड़त कहते हैं इसलिए आपने सुना होगा कि गदी के पितम नियम को जड़त का नियम भी गए थे हैं किसी बस्तु का दिरमान उसके जड़त की माप एसाई मात्रक इसका किलोग्राम में हो गार्शनर बल सदेव बस्तु की गदी का पितिरोद करता है गती का दुदियर्या किसी बस्तु के संबेग परिवतन की तर बस्तु पर आरोपित आसंतिलिद बल के समानपाती एवं बल की देचा में होती है बल का इसाई मात्रक किलोग्राम मीटर पिती सेकेंड स्क्वार होगा इससे नियूटन के नाम से भी जाना जाता है इसका पितीक एन द्वारा बेक्त किया जाता है के पीटन में एक नियूटन की बल किसी एक किलोग्राम द्रमार की बस्तु एक मीटर पिती सेकेंड स्क्वार द्वारा का तुरं उत्पन करती है बस्तु का संबेग उसकी द्रमार एवं बेक का गोड़न पल होता है तथा इसकी दिशा वही होती है जो बस्तू के वेक की होती है इसका मात्रक किलोग्राम मीटर पिती सीकन होता है अगर गती के तितिय नियम की बात करें तो पिते किरिया के समान और विपरित पिती किरिया होती है यह दोनों बस्तुएं बस्तुओं पर बाद पर कायर करते हैं किसी बिलग निकाय में कुल संबेख संरक्षित रहता है आपके सत्याय से संबंदी questions दिये गए हैं इन्हें आप लगाते रहे हैं और पीडियाप आप डाउनलोड करके रख लिए कख्चा नौवी से कख्चा वा ना देंगे इसके बाद आप टेक्स्ट वो जब भी पढ़ेंगे जैसे एम लक्षमी कांथ पहले आप एंसी जी आईटी पढ़ लेंगे उसके बाद एंसी आप एम लक्षमी कांथ पढ़ेंगे तो आपको बहुतर समझ में आएगा और सबसे बड़ा फायदा इसका प्रेल दिल्ली के बारे में लिखिए तो आपको दिल्ली के बारे में जानकारी हो तफ्तो लिखेंगे आप आप में पूरी तरह से इतियास दिल्ली का भढ़ा हूँ और फिर दूसरी तरह आपको केवल कुछी पॉइंट दिल्ली के बारे में दे दिये जाए तो टेक्स्ट वो बात कर रहे थें, NCEART, books के बारे में, तो कक्षा 9-2 की विज्ञान के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, कक्षा 9-2 तक की जो भी आपके लिए civil service की या पर state PCS के लिए books जरूरी है, NCEART की, वो सभी हम लोग उने cover कर ले हैं, कक्षा 9-2 की last book है आपकी विज्ञान, इसके 10-2 से हम लोग बार्वी तक की भी देखते रहेंगे, तो इसमें आज बात करेंगे हम लोग गुरुत्वा कर्शन, बल के बारे में, गुरुत्वा कर्शन, एक बात आप लोग हमेशा याद रखे कि आप अगर civil service या फ्रेश्टेट PCS की तयारी कर रहे हैं, तो आप समय रह कि अध्याय 8-9 में, हमने बस्तू की गती के बारे में तथा बलकी को गती के कारक के रूम में अध्यन किया है, हमने सीखा है कि किसी बस्तू की चाल या गती की दिशा बदलने के लिए बलकी आवद सकता आपको होती, हम सदेव देखते हैं कि जब किसी बस्तू को उंचाई स गिराया जाता है तो यह बित्वी की ओर ही गिरती है किसकी पित्वी की ओर ही गिरती है हम जालते हैं कि सभी गिरह सूर के चारों और चक्कल लगा रहे हैं किसके ओर सूर के चंदमा पितवी की परिक्मा करता है इन सभी अवस्थाओं में बस्तूओं पर गरह गिरहों पर तथां चंदमा पर लगने वाला कोई बल अवस्थ होना चाहिए आजिक न्यूटन इस पत्त को समझ गए थे कि सभी के लिए एक ही बल उत्तरदाई है इस बल को गुरुत्वा कर्शन बल कहते हैं क्या कहते हैं गुरुत्वा कर्शन बल कहते हैं इस अध्याय में हम लोग गुरुत्वा कर्शन दथा गुरुत्वा कर्शन की सारवत्तिक निय कि सव्बत्रों के बारे में भी अम व्यचार के जो देखेंगे हम जालते हैं कि छंदमा पित्वी का चक्ल लगाता है . किसी भस्तु को जब उपर की और ठेगते हैं तो एक कुछ हुचा ही तक ऊपर पहुंचती है और फिर नीचे की और गिरने लगते हैं कहते हैं कि जब नीवटन एक पेड़ के नीचे बैठे थे, तब सेव उन पर गिरा, क्या गिरा सेव? सेव उन पर गिरने की पिक्रिया से नीवटन को सोचने के लिए पेरित किया। उन्होंने सोचा कि गति यदि पित्वी सेव को अपनी वर आकर्षित कर सकती है तो क्या यह चंदमा को आकर्षित नहीं कर सकती है क्या दोनों इस्तितियों में वही बल लग रहा है उन्होंने अनुवाल लगाया कि दोनों अवस्ताओं में एक ही पिकार का बल उत्तलदाई है उन्होंने तक दिया कि अपनी कर्चा के पिदेग विंदू पर चन्दमा किसी सर रेखिया पत पर गती नहीं करता परन पिद्वी की ओर गिरता रहता अता अवस्ती पिद्वी द्वारा आकरसित होता है लेकिन हम बास्तों में चन्दमा को पिद्वी की ओर गिरते हुए नहीं देखते आईए चन्दमा की गताई को समझने के लिए किरिया कलाब 8.11 पर पुना विचार करते हैं एक बात आप लोगो याद रखें किया याद रखें कि जो भी ये बुक्स लिखी गई है बहुत ही साधराण सब्दों में लिखी गई है और इनमें जो भी आपके किरिया कलाब दिये गए होते हैं इन्हें आपको जनत दिमात मत लगाए इनमें बस पढ़िए और निकल जाएगा आराम से एक दो बाद पढ़ेंगे आराम से समझ में आ जाएगी आप किसी की मदद की भी जरूरत नहीं पढ़ेगी अगर आप बैठकर आराम से पढ़ते हैं तो सभी बुक्स आपको किलिया समझ में आ जाएगी किलिया कलाब 10.1 यानि की 10.1 धागे का एक टुपड़ा ले जिए इसके एक स्री पर एक छोटा पत्तर वा दिए धागे के दूसरे स्री को पकड़ी और पत्तर को बित्ताकार पत्मे गुमाई जैसा की चित्तर 10.1 में दिखाया जा रहा है यह आपने बच्पन में इस तरह क खेल भी बहुत खेले होंगे पत्तर द्वारा नियत परिमार के वेक से बित्ताकार पत्मे गती इस तरह से पत्तर की गती की दिशा को देखिए अब धागे को छोड़िये फिर से पत्तर की गती की दिशा को देखिए धागे को छोड़ने से पहले पत्तर निश्चित चाल से बित्ताकारपत में गती करता है तो था पिते एक बिंदू पर उसकी गती की देशा बदलती है देशा के पड़ी बतन में बेग पड़ी बतन या फिर तुरन शमलित होता है जिस बल के कारवाज तुरन होता है उसे हम बस्तू का को बित्ताकार पत में गतिसील लगता है जो बस्तू को बित्ताकार पत में क्या करता है गतिसील लगता है वह है बल कैंद की ओर लगता है इस बल को हम लोग अभी कैंद बल कहते हैं क्या कहते हैं अभी कैंद बल कहते हैं इस बल की अनुकस्तिती में पत्फर सरलेखा मेमेरी मुफ्त रूप से गती सील हो जाता है या सरलेखा बिती एंपक पर इसपर्स पर exist. देख रहे हैं कोई सरलेखा जो बित्स से के वल एक ही बिन्दू पर मिलती है W winter 2 पर is first पर कह लाइन इस चित-में घ्रिकष्वा और सरल एक सार लेखका यह भी इसी बिंदू विंदू बी पर इसपर्स लिखकर रहे हैं। प्थवी के चालों और चंदमा की गति अभिकेंदबल के कारण हैं। अभी केंद बल पित्वी के आकर्ष्मपड की कारण मिल पाता है। यदि ऐसा कोई बल ना हो तो चन्वा एक समान गति से सर्व रही है, पतपर चलता रहेगा। यह देखा गया है कि गरता हुआ सेफ पित्वी की और आकर्ष्मपड होता है। क्या सेफ भी पित्वी को आकर्ष्मपड करता है। यदि ऐसा है तो हम पित्वी को सेफ की और गति करते क्यों नहीं देख पाते हैं। गति के तीसरी नियम के अनुसार सेफ भी पितवी को आकर्षित करता है, क्या करता है, सेफ भी पितवी को आकर्षित करता है, लेकिन गति के दूसरी नियम के अनुसार, किसी दिये वए बल के लिए तुरन बस्तु के द्रमान की वे वियुद के अनुमान बाती होता है, पितव को सेव की और गति करते नहीं देखते हैं इसी तरह का विस्तार या जानने के लिए कि पित्वी चंदमा की और गति क्यों नहीं करते हैं समझ रहे हैं आप लोग क्योंकि पित्वी का द्रमान अधिक है और सेव का द्रमान क्या था यहां नगन इसी तरह आपकर चंदमा का है हमारे सार परिवार में सभी गरए सूर की परिख्मा करते हैं पहले की बाती तर्क करके हम कर सकते हैं कि सुर्व ततंडा गिरों के बीच ऐक बल वित्वार है उसी दिए ऊपने अपनी इस्था इस्तिती पर बने होगा है आप सोचेए दूसरे की तरब अगर जाना ही कुछ जुका हो जाता तो एक दूसरे से टकरा जाते गुड़्त्वाकरशन का सा्रग्तिक्नियम बिश्व का पितेग पिंड को एक बल से आकर्सित करता है जो दोनों पिंडों के द्रमान के गुडन फल के समान पाती है और उनके बीच की दूरी के बरग के व्यूद करन मान पाती होता है यह बल दोनों पिंडों को मिलाने वाली रेखाओं रेखा की दिशा में लगता है यहां देख रहे होंगे आपनों पराबर G मिलाने वाली रेखा दिशा रेखा की दिशा में निदिशित करते हैं यहां देख लीजे आगे चलते हैं फिर हम लोग यहां कि आईएक न्यूटन साफ की बारे में दिया गया है आज आईएक न्यूटन का जनम इंगलेंड में ग्रेंद थम के निकट बुल्स थ्रोपे में हुआ था बिज्ञान के इतियास में वह है प्रया सबसे अधिक मौलिक तहां प्रभावसाली सिध्धान्त वादी के रूब में जाने जाते हैं बेग नेथन किर्सक परिवार में जनबे थी लेकिन विक खिती के काम में कोसल नहीं थे क्या थे कोसल नहीं थे 1861 में सिक्षा ग्रेंड करने के लिए उन्होंने केमड़ेज बिस्वित्याले भीत जिया गया उने सन 1665 में क्रेंबेज में प्लैक फैल गया और न्यूटन को एक बर्स की चुट्टी मिल गई ऐसा कहा जाता है कि इसी बर्स उनके उपर सेव गिरने की घटना गड़ी इस घटना ने न्यूटन को चंदमा को उसकी कक्षा में बनाए रखने वाले बल तथा गुरुत बल के भ निमों से महान बिग्यानिक गुरुत के बारे में जानते थे इतुब यह उनसे महत को समझ्य में आसा पल रहे न्यूटन ने गती किये सुपिसे द निमों का भी पित पादन किया तीनों का उन्होंने पेकास एवन तता तरंगों के सिध्धान पर वीकार किया उन्होंने खा गोले के बाहर इस्तित बंदूओं के लिए गोले का वेवार इस्पिकार होता है जैसे ही उसका संपूर्ण दिरमार उसके केंदर पर इस्तित पर नियूटन ने अपने गती के तीन नियमों तथा गुरुत्त अक्रशन है कि सार्वत्तिक नियम से बहुत किये बिग्यानिक ग्राथ्य को बदल दिया है सत्तरवी सताथी की प्रमों के बिग्यानिक किरांती कि रूम में नियूटन ने कॉपर निश्कस केपलर गलीलियो तथा अन्य की युगदान को अपने कारियों के साथ एक नए सक्ति साली संस्लेशन के रूम में सम्मेसिद्ध किया जाए यह एक विशेश्ट वात हैं कि उस समय तक गुरुत्तुय सिध्धान का सत्यापन नहीं हो सका यक पी उसकी सत्यता के बारे में कोई संदे नहीं था इसका कारण था कि नियूटन का सिध्धान ठोस विग्यानिक तरफों पर आधारित था और गड़त से उसकी पुष्टी भी की करें कि विशेश्टा विशेश्टा आज भी अच्छे विग्यानिक सिध्धान के लिए आफेक्षे नियूटन के जीवन काल चला है 1642-1727 तक इनकी जीवन काल रहा है नियूटन ने वियूद्पन बर्ग की नियम का अनुमान कैसे लगाया गिरहों के गति की अध्यन में सदेयों से ही हमारी गहरी रोची रही है 16 सदावजी तक अनेक खबोच जास्तिरियों ने गिरहों की गति किसे समद्धित बहुंसे आगड़े बहुंसे आगड़े के कलिये थी जोहांस कैपलर ने इन आकड़ों के आधर पर तीन नियम खाया गया इस चित में सूर की स्तिती ओ दर्साइगे कहां ए ठीक है दूसरा नियम है इसमें सूर तता ग्रहों को मिलाने बाली रेका समान समय में समान चित पल तैकरती है इस पेकार यादी ए से भी तर गति करने में लगा समय सी से दी तर गति करने में लगे समय के बराबर जानना मत पूर है कि ग्रहों की गती की व्याक्य करने के लिए केफलर कोई सिध्धान पिश्थुत नहीं कर सके Newton ने ही यह दिखाये कि गरहों की गती का कारण गुरुत्वागर्षन का वह बले जो सूर पर उन पर लगता है सूर उन पर लगता है Newton ने केपलर की तीसरी नियम का उपयोग गुरुत्वागर्षन बल की परीकलन करने में किया है पितिवी की गुरुत्वाकर्षण बल दूरी की साथ घड़ता है एक सरल तरक इस पिकार हैं की हम कलब ना कर सकते ही कि कि गिरहों की कच्छाएं बेटता का रहे माली की कच्छी कच्छी बेक यू स्वरी भी है और गिरहों की कच्छा की तिद्या आरे तब परिक्मा करते हुए गिरह पर लगने वाला बल f समानपाती b2 r है पिति r ठीकर अपों r यदि परिक्मा कार t है तो अब b बढ़ाबर 2 πr अपों t अब तर b2 समानपाती r स्कौर अपों t इस प्रिकार इस सम्मंद को इस प्रिकार भी लिखा जा सकता है B-square समानपती 1 upon R into RQ upon T-square क्योंकि RQ upon T-square Kepler के तीसरे नियम का एक स्थ्रांक है अतहा B-square तमानपती 1 upon R इसे F समानपती B-square के साथ सहोज़ेद करने में हमें प्राफ्ट कर सकते हैं माल लिए M तथा M यानि कि capital M वर small M कि दो पिंड A तथा B एक दूसरे से D दूरी पसके थें चित 10.2 की तरह माल लिए दोनों पिंडों के वीच आकरशनद बल M तो गरोत आकरशनद के साथ से नियम के अमसार दोनों पिंडों के वीच लगने वाला बल उनके दिरमार के गुड़न के समान पाती हुगा क्या होगा समान पाती F समान पाती M into M तथा दोनों पिंडों के वीच लगने वाले बल उनके वीच की दूरी के बर्द के बियुद के नमान पाती हुगता है समीकर 10.1 और 10.2 से यह में पराप्त होगा F समान पाती M into M upon D square F बराबर G M into M upon D यहां G आपका अनुपातिक ता इस परांग है इसे सारवित्ती गुरुतिये इस परांग कहते है वाज रिकुडन करने पर समीकर 10.4 से पराप्त होता है F into D square बराबर G M into M समीकर 10.5 में बल दूरी तता दिरमान के मान मातरक पिती इस पराप्त करने पर हमें G के ऐसा ही मातरक पराप्त होंगे जो N M square के किलोमीटर इती किलोमीटर होगा स्क्वार में Henry Cavendish इनका जीवन कर रहा है 1731-1810 तक ने एक सुग्राही तुला का उप्यूब करके G का मान ग्याद किया G का वर्तमार मान आपका 6.673 into 10 की पावर माइनस 11 है N Newton हो या M square P3 किलोग्राम स्क्वार है हम जानते हैं कि गिनी भी दो बस्तुओं के बीच का करशनबल विद्धमान होता है आप अपने तता समीब बैटे अपने मित्त के बीच लगने वाले इस बल को कि मान का अभी खलन के जिए निस्कर्स निकालिए कि आप इस बल कानवाओ क्यों नहीं करते हैं यदि नियम सार्वित्तिक अभी प्राय से है कि यह सभी बस्तुओं पर लागव होता है चाहे वे बस्तुओं बड़ी हो या पिर छोटी चाहे यह खाभूली हो या फिर पार्तिक बित्कॉर्ण बड़ एप डी के वर्ग के वियुत कमान पाती होता है इस कथान का रहत है कि यदि डी को चेक गुणा कर दिया जया है तो एप कमान चत्तीस बाभाग रह जाएगा उधारण के लिए आफ 10 इससे देख सकते हैं उधारण पित्वी का दरमान 6.6 into 10 की पावर 24 kg और चंदमा का दरमान 7.4 into 10 की पावर 22 kg है यदि पित्वी तथा चंदमा के बीच की दूरी 3.84 into 10 की पावर 5 km है तो पित्वी द्वार चंदमा पर लगाय गया बलका परिकलंड क है यहां जी कमान दिया गया है फीन पीदव तथा चर्णत्यमा की दूरि ए हो गज़ जया इस त्रह इसे आप किलो मीटर में मीटर में पावर आठ मीटर होगे जी का मान 6 इंटू 6 दसंबलो साथ इंटू 10 की बाव माइनस ग्यार है एन एम स्क्वार के केजी माइनस टू पावर में सम्हेंगे दस दसंबलो चार से पित्वी दोहना चंदमा पर लगाएगा इसमें आप पोट करेंगे इस पर ऐसे मान नेखल आएगा बात करते हैं गोरुत्वाकर्शन का सार्वितिक नियम अनेक ऐसी परिगहरतनाओ की सफलता पूर्वग बयाक्या करता है जो आसमत मारी जाती ही हमें पित्वी से हमे ग्रहों की जती, चन्दमा तथा सूर के चार कारण ज्वारवाटन, ये इसी के उधारन, मुक्त पतन, मुक्त पतन का अर्थ जानने के लिए आईए एक क्रिया कलाफ करें, 10.2, 10.2, यानि कि 10.2, एक पत्थर लीजे, इसे उपर की ओर फेकिये, या एक निर्चित हुचाई त और तब नीचे गिरने लगता है, हम जानते हैं कि पित्वी बस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करते हैं, पित्वी के इस आकर्ष्ण बल को हम लोग गुर्थिये बल कहते हैं, क्या कहते हैं, पित्वी का गुर्थिये बल कहते हैं, आता है जब बस्तुओं पित्वी की ओर परिवतन होता है। बेग में कोई परिवतन तौरण के और कुरतमन् से कहते हैं इसे जी से निर्थिश्ट करते हैं। G के मात्रक वही हैं जो तुरंड के हैं अरताद M mo2 सेकंडर स्क्वार 20 विजर लेंट से हमें गया थे कि बलत द्रमान तोरण के- विपाळन अवें मालीड कि यख दraw झालाब 10.02 में पथार का Dutchocrine M है हम पहले से जानते हैं कि मुँप्तु रूप से गुर्थी वस्तू हैं में गुरुतिये बल का कारण तुरन लगता है और इसे जी से निर्दिश्ट करते हैं इसलिए गुरुतिये बल का परिमाड एप द्रभमान तता गुरुतिये तुरन की गुड़नफल की बराबर हुगा इस तरह से एप बराबर में दूरी डी पितवी की तिज्या आर के बराबर होगी इस पेकार पितवी की सताय परियाज के समीब रखी बस्तूओं के लिए एम जी बराबर जी एम इंटु एम अपुन आर स्क्वार जी बराबर जी एम अपुन आर यह मान रख दिया हैं पितवी एक पूर्ड गोला नहीं है पितवी की तिज्या दुर्मों से विस्वत बिर्द की ओर जाने पर गुर्द्वी मान होता है यह बढ़ जाता है और विस्वत रिखा पर एक कम रहता है अधिकांस करणाओं के लिए पितवी की सताय पर इसके पास जी के मान के को लगबग इस्तिर मान लट लगत रखते हैं लेकिन पितवी से दूर की बस्तूओं के लिए पितवी के गुर्द्वी तुरंड जी के मान का परीकलन गुर्द्वी तुरंड जी के मान का परीकलन करने के लिए हमें समिकें 10.9 में gm और r के मान लखने होंबी जैसे सार्वेक की गुर्द्वी नेतंग पितवी का द्रमση मान अबर आप इससे प्राप्त कर लेंगे पितवी के गुरूतिय तुरन का मान ये निकला आया ठीक है 9.8 मीटर पिती सेकेंड स्क्वार अर बात करते हैं पितिवी के गुर्टुए बलके प्रभाव में बस्तुओं की गति या समझने के लिए क्या सभी बस्तुओं एक होकली हैं या कोज या फिर बढ़ी हैं या छोटी किसी उचाइस समान दर से गिरेंगी आये कि इस किरिया किलाब से समझने की कौसिश करते हैं 10.3 किरिया गिलाओ कागत की सीट अधवा एक पत्थर लिए दोनों को किसी इमारत की पत्थर दी मंजे से एक साथ गिराईए देखी किया दोनों धरति पर एक साथ गिरद पहुंछते हैं हम देखते हैं कि कागत धरति पर पत्थर की अभिर्चा कुछ देर में से पहुंचता एक। लगाती है, कागच पर लगने बाला बायू का पितिरोट, पत्थरप लगने बाले पितिरोट से अदिक होता है, इस पेकार प्रियों को यदि हम काच के जार में करें जिसमें य 6 हवा निकाल दिजाती हैं तो कागज तथा पत्थर एक ही तर से नीचे गिरेंगे। हम जालते हैं कि मुक्त पत्थर में बस्तु तुरंड का अनुभव करती है। समय के अनुभव किये जाने वाला या तुरंड इसके द्रमान पर निर्वात नहीं करता है। इसका रत्वा की सभी बस्तु हैं खोकली या फिट्थोस हैं। बड़ी है या चोटी हैं। एक ही दर से नीचे गिरनी चाहिए। एक कहानी के अंसार इस विचार की पुष्टी के लिए गिलेगी उन्हें। इटली में पीशा की दुखी हुई मीनार से विवेन बस्तु हों को गिराया। क्योंकि पिद्वी के निकट जी का मान इस्तिर है। एक समान तुरंड गती के सभी समीकंड। तुरंड एक के स्थान पर जी रखने पर मन रहेंगे। देखी अनुबाद 8.5 ये समीकंड होगे। देखिए। बी बराबर यू पिलस 80, एस बराबर यू, टी पिलस 1.2, बी बराबर यू, यहां यू एवं भी, जो एक प्यारम भी के अंतिम भी है। जो एस है बस्तुद्वारा टी समय में चली गई दूरी है। ठीक है? यह समयकरणों का उप्यूक करते साथ है समय, यदि तुरंड एक की दिशा में अर्थात, गति की दिशा में लग रहा हूँ, तो हमको इसको धनात्मक लेंगे, अगर गति की दिशा में लग रहा हूँ तो इससे धनात्मक लेते हैं। यह आपका उधारन है, इससे एक उधारन देख लेते हैं। बाकि आप देखते रहें। एक कार किसी कगार से गिर कर, 0.5 सेकंड में धर्ती पर आ गिरती है। तो परीकलन में सफलता के लिए जी कमाद 10, मीटर पिती सेकंड स्क्वार लीजिए। धर्ती पर लट टकराते समय कार की चाल क्या हुए। 0.5 सेकंड के द्वरान उसकी वहसत चाल क्या हुए। धर्ती से कगार कितनी उचाई पर थे। तो समय कितना है ? 0.5 सेकंड प्यारम विबेग क्या है ? गुरुपत्व तरण क्या है ? J बाबब 10m सेकंड स्क्वार जी कार का तरण ए बाबब 10m सेकंड स्क्वार अधों मुखी। चाल भी ब्राबरीटी, यह आपका सूत है, इस तरह इस निकालेंगे, यह आजाएगी चाल, ऐस्थ चाल इस तरह से निकलाएगी, टेकी कई दूरी इस तरह से निकलाएगी, धटी पर टकराती समय है, उसकी चाल भी 5 मीटर पिती सेकंड, 7.5 सेकंड के दुरार इसकी अस्थ हो जाएगी 2.5 मीटर 30 सेकंड और 30 कगाल की उंचा ही हो जाएगी 1.5 1.25 मीटर ठीक है इसे भी आप लोग देख दीजे अब बात करते हैं लोग दिर्मान हमने पिछले इतिहाय में पढ़ाएगी बस्तू का दिर्मान उसके जड़त की माफ होता है बस्तू का दिर्मान किसी बस्तू का दिर्मान उसके जड़त की माफ होता है हमने यह अभी सीखा है कि जितना अधिक बस्तू का दिर्मान होगा उतना ही अधिक उसका जड़त भी होगा किसी बस्तू का दिर्मान उतना ही रहता है चाहे बस्तू की थिवी पर हो या पर चंद माफ हो या पर किसी बा पाहे अंतरेक्ष मिलोग, इस पेकार बस्तू का द्रमान इस्थे रहता है, तो था एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर जाने पर बदलता नहीं, अब आप समझ सकते हैं कि एक किलो ग्राम का ने कुछ भी लिया कुछ सामान, वो सभी जगए एक ही रहेगा, एक ही किलो तुरण G पर निर्वर्ग है, किसी बस्तू का बाहर वह बल है, जिसले एक पितवी की और आकर से थोटा है, हमाई गयात है कि A बराबर M इंटू A, अर्थाक A बराबर M इंटू G, बस्तू पर पितवी का आकर बल बस्तू का बाहर कहलाता है, इसे W से निर्देश्ट करते है इसे समीकरण में पिती स्थापित करने पर W पराबर M to G, क्योंकि बस्तू का बाहर एक बल है, जिसले एक पितवी की और आकर से थोटा है, अगर भार का ऐसा ही मात्रक की बात करें, तो वही है जो बल का है, अर्था निउटनिस का ऐसा ही मात्रक है, बाहर एक बल जो उर्द इस्थान पर बस्तू का बाहर बस्तू की द्रमान M की समानपाती होता है, अर्था W समानपाती M, यही कारण है कि किसी दिये हुए इस्थान पर हम बस्तू के बाहर को उसके द्रमान की माप की रूम में उपयोग कर सकते हैं, किसी बस्तू का द्रमान पिते की इस्थान पर च देटिक का चंधमा पर प्र किसी बस्तु का भारुए बहलék जिस से चंधमा पर उस बस्तु का भारुए बहले हैं, आप सोभी को बता है कि चंधमा का जो द्रमान होता है, इस कारण मालीजी किसी बस्तू का द्रमान M, तरह मालीजी चंदमा का द्रमान M है, इसकी तरजया R M है, गुरुत्व आकर्षन्ड का सारवित्तिक नियम लगाने पर, चंदमा पर बस्तू का भार इस तरह से, माल दीजे कि उसी बस्तु पर पिधिवी का भार W है तो पिधिवी का द्रमार M और इसकी तिज्या R इसे खागुली पिंड होगा है इस द्रमार किलोगराम में तिज्या होगी पिधिवी कि अगर द्रमार की बात करने तो 5.98 इंटू 10 की पावर 24 होता है अगर तिज्या की बात करने इसकी तो 6.37 इंटू 10 की पावर कितनी होगी 6 अगर चंदमा की बात करने तो 7.36 दसकी पावर 22 इंटू में और अगर तिज्या की बात करने तो 1.4 इंटू 10 की पावर 6 होगी ठीक है समीकर्णों 10.9 10.15 से हम पराप्त करेंगे w e g m into m upon r square 10.17 यह आपका समीघन बन जाता है समीकर्ण 10.16 10.17 में sin e 10.1 से उप्यक्त मान रखेंगे हम लोग इस तरह से यह आपके जो माने इन्हें रखेंगे हम लोग तो आप पाएंगे यहां इस तरह से w m 2 into 431 into 10 की पावल 10 g गुरू 21 into m इस तरह से समीकर्ण 10.18 कुल समीकर्ण 10.18 भी से भाग देने पर हम लोग प्राप्त करेंगे 1 upon 6 इसका प्र इसक पितिवी परार यह आप इस एक उधारन ले दियए एक पस्तू कद्रमान दस कीलो गराम है पितिया इसका प्राप्त ठीक है आपका प्रडोद तथा दाप क्या कभी आपने सोचा है कि उंट रेगिस्थान में आसानी से क्यों दोड़ पाता है सेना का टेंक जिसका भार 1000 तंसे भी अधिक होता है एक सतत चैन पर क्यों टिकाया होता है किसी टेर्क या बस के टायर अधिक चोड़े क्यों होते हैं काटने वाले ओजारों की धार तेज़ क्यों होती है इस पिकार का उत्तर जानने के लिए हमें इन में सामिल पर इकटनाओं को समझने के लिए दी गई बस्तुरियों बिसेश दिसा में लगने वाले नेट बल पिडो तथा पिती एकांग चेत पल लगने वाले बल की धारना से परिच्छा कराना अवस्षप हुए पिडो तथा दाब कर समझने के लिए आए निमलिकित इस्तितियों पर विचार करें इस्तिती एक किसी बुलिटिन बोर्ड पर आप एक चार्ट लगाना चाहते हैं जैसा कि चित्ते दर्स अमलाव तीन में दर्साय गया है एकार करने के लिए आपको ड्राइंग पेनों ड् अबल बोर्ड की सतय की लंब बद लगता है यह बल पेनी की नौफ पर अपेक्चा के छोड़े चित्वर पर लगता है यानि कि आप नहीं देखा होगा कि जिस तरफ चित्रा रहता है कील उस तरफ ठोकी जाए और जिस तरफ से हतोड़ा उस तरफ से लगाय जाए जिस हो जाती है चार्ट लगाने के लिए ड्राइंग पेनों की को अंगूठी से बोड के लंबद दबाया जाता है इस्तिती सेकंड आप सिथिल डीली रेत पर खड़े होते हैं आपके पेर रेत में गहरे धस जाते हैं अब रेत पर आप लेटेंगे तो आप देखेंगी कि आप पर शरीर रेत में पहले जितना नहीं दसता है दो रुखत अब रेत पर लगने वाला बल आपके सरीर का भार है आप पड़ चो कहें कि भार ऊदबा धर 1ऑ देसा में नीचे के भी लगने वाल बल है यहां बल रेत की hearing कि लमबद लग लग रहा है ऐसी वस्तू की सटय कि लंबद लगने वाली बल को पिडोद कहते हैं, जब आप सित्र लेट पर खड़े होते हैं, तो बल अथत आपके शरीक के भाग बाहर आपके पेरों के चितपल के बरावर चितपल पर लगता है, तो अधिक लगता है, आप लेट जाते हैं, तो अई बल आपके पूरी शरीक के समपर चितपल के बरावर चितपल पर लगता है, यानि कि चितपल बढ़ जाता है, इससे इस पर फरक कम बढ़ता है, आपके पेरों के चितपल से अधिक होता है, इस पेकार समान पर इमाड की पलों का बिन बिन चित फलों पर बिन बिन प्रभाव होता है उपयोग तिस्तिती में प्रभूद समान है लेकिन आपस के प्रभाव अलग लग है इसलिए प्रभूद का प्रभाव चित फल पर निर्भा करता है जिस पर वह लगता है रेत पर प्रदूद का प्रभाव लेटे हुए कि अफिक्चा खड़े होने की तिती में अधिक लगता है पिती एकांग छितफल पर लगने बाले प्रदूद को दाप कहते हैं इस पेकार दाप बरावर प्रदूद अपून अपून छितफल समीकर 10.20 में पिडोध तथा चितफल के ऐसाई माध्रक पितीस्टापित करने पर हम दापका SI माध्रक गराप करेंगे या माध्रक N-pity M-square या फिर N-met'r 3-square होगा बिज्यानिक बिलेज پासल के सम्मान में दाप के SI मात्रक को पासकल कहते है । जिसे पी ये से वेक्ट किया जता है वेविन ने चेतल फलों पर लगने बारे प्रोद की प्रभाव को समझने के लिए आईए एक संख्यात में उधारन देख लेते हैं उधारन के लिए 10 देख लेते हैं एक लगड़ी का गुटका मेज पर रखाया है लगड़ी के गुटके का दिरमान 5 kg इसकी विमाएं आपकी 40 cm x 20 cm x 10 cm यानि 10 cm है इस चित में आप देख रहे होंगे लगड़ी के टुकड़ी द्वारा मेज पर लगने वाले दाफ ग्यात की यदि नेम लेकित इसकी नेम लेकित विमाओं की सताय मेज पर रखी जाती है इसे आप अहल करिए लगड़ी के गुटके का दिरमान क्या है 5 kg इसकी विमाएं क्या है 40 cm x 20 cm x 10 cm यहां लगड़ी के गुटके का भाल मेज की सताय पर पिडोध लगता है पिडोध किस तरह से निकालते हैं यह बराबर m x g यहां द्रम मान हो गया प्रहिए आपका धनत हो गया गुरुत्य है मान हो गया ठीक है बराबर 49 सताय का छिदपल निकालेंगे लंबा इंटू चोण यह मेज की सताय पर पहले जितना ही पिडोध लगता है छेदपल चालेशन टू बराबर आपका सेंटीमीटर यह मेटर में आपका 0.08 समीकर 20.10.20 से इसे भी आप निकालेंगे दाब को तो 612 इंटू 612 इंटू 5 न्यूटन मीटर स्क्वार हो जाएगा सताय 20 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर द्वार लगाया गया दाब 2450 न्यूटन मीटर स्क्वार है ततना सताय 40 सेंटीमीटर इंटू 20 सेंटीमीटर द्वार लगाया गया दाब 612 इंटू 5 न्यूटन पिती मीटर स्क्वार में है ठीक है इस परकार वही बद जब चोटे चितफल पर लगता है तो अधिक दाफ और बड़े चितफल पर कम दाफ लगता है। यही कारण है कि कीलों के सरे नुकीले होते हैं, चाकू की तेज़दार होते हैं, और बावनों की निव चोड़ी होते हैं, समझ लें आप लोगतों? आप सोचे के निव बिल्कुल सक्री रखते हैं और उपर जो मकान बनेगा वो चोड़ाई में दीवार उसकी रखी यह संभव हो सकता है लेकिन पूरी तरह से संभव नहीं है कुछ दिना बाद गिर सकता है आपका मकान इसलिए आपने देखा हुगा नहीं बड़ी लंबी चो इसी बिकार तल्लों में भी भार होता है तहना भी जिस बरतन में रखे जाते हैं उसके आधार ति दिवारों पर दाब लगाते हैं किसी ृधि द्रफवान के सल तरल पर लगने बाला बाल, बाला, दाब, सभी दिसाओं में बिना घटे, संचारित हो जाता है। उत्पिलाव वक्ता, क्या आप कभी किसी इस तलाब में तेरे हैं। आपने स्वयम कुछ हलका अनुबाव किया हैं। क्या कभी आपने किसी कुए से पानी किंचा है। और अनुबाव किया है कि जब पानी से बाहर ही बाल्टी, कुए के पानी से बाहर आती है, तो आपने एक बाहर ही लगती है। आपने देखा होगा पानी में आपको कम बाहर ही लगती है। क्या कभी आपने सूचा है कि लोहे तता इस्टील से बना जल्यान समुत्र के पानी में क्यों नहीं डूपता है लेकिन उतनी ही मात्रा का लोहा गरम तता इस्टील ले घरी चादर की रूम में हो दुख्या है वह ही डूप जाएगे इन सबी बिद्रों का उत्तर जानने के लिए उत्पलावक्ता के बारे में जानना वा सके उत्पलावक्ता के लिए समझने के लिए आईए किरिया कलाप करते हैं किरिया कलाप 10.4 पिलास्टिक की खाली बोतल लीजे बोतल के मुएक बायूरुद डाट से बंद कर दीजे इसे एक पानी से भरी बार्टी में रखे आप देखेंगे की बोतल तेहरती है बोतल को पानी में धके लिए आप उपर की और एक धक का मैसूस करते हैं इसे और अधिक नीचे धके लागा प्रतन कीजिए आप इसे और अधिक गहराई में धकेली में कटना या अनमाओ करेंगी यह दिखाता है कि पानी बोतल के उपर की दिसा में एक बल लगाती है जैसे जैसे बोतल को पानी में धके लेते जाते हैं पानी द्वारा उपर की ओर लगाया गया बल बढ़ता जाता है जब तक की बोतल पानी में पूरी तर से ना डोग आए अब बोतल को छोड़ दीजे यह छलक कर सतय पर वापस आती है क्या पितवी का गुर्टवा कर्षण बल इस बोतल पर कारगत है यदि ऐसा है तो बोतल छोड़ देनेश बल पानी में डूबी की क्यों नहीं रहती है आप बोतल को पानी में कैसे डूब हो सकते हैं पितवी का गुर्टवा करशन बल बोतल पर नीचे की दिसा में लगता है इसके कारण बोतल नीचे की दिसा में खिछती है लेकिन पानी बोतल पर उपर की ओर बल लगाता है आप उपर से नीचे की पानी की ओर लगाते हैं और बोतल नीचे पानी की बोल लेकिन जो पानी है यह बोतल पर उपर की ओर बल लगाता है यह बोतल उपर की देशा में धके ली जाती है हम पढ़ चोके हैं कि बस्तु का भार पितवी की ओर तकरशन बल की बराबर है जब बोतल डोवई जाती है तो बोतल पर पानी द्वारा लगने वाला उपर की देशा में बल उसके बाहर से अधिक हो जाता है इसलिए छोड़ने पर होए उपर उठती है बोतल को पूरी तरह डोगई रखने के लिए पानी के द्वारा बोतल पर उपर की ओ लगने वाले बल को संदुलित करना पड़ेगा इसे नीचे की दिसा में लगने वाले बाहरी एक बाहरी बल को लगा कर प्राप्त किया जा सकता है यह बोतल पर पानी के द्वारा जो पानी होता है नीचे से इसके द्वारा जो ऊपर बल लगा जाता है इसे ही आप लोग उत्पलावन बल कहते हैं बाफतों में किसी तरल में दुबोने पर बस्तु को सब भी बस्तु में एक उत्पलावनवल लगता है. उत्पलावनवल का प्रिमार तरल गंत पर निरभर करता है उस पानी की सताय कहत European दोप जाती है? इस पिसने का उत्तर प्राप्त करने के लिए ये ग्रिया किलाप करते हैं दस्दे तमला पांच पानी से वरा एक बीकर लीजे एक लोही की कील लीजे इसे पानी की सदय पर रखिए देखिए क्या होता है कील डूब जाती है कील पर लगने वाला पिथवी का गुर्थवा कस्न बल इससे नीचे की ओर खीचता है पानी कील पर उत्पलावन बल लगाता है जो इसे उबर की दिसा में धखिलता है लेकिन कील पर नीचे की ओर लगने वाला बल कील पर पानी द्वारा लगाए गए उत्पलावन से बल से अधिक होता है इसलिए यह डूप जाती है सीधा सा मतलब है कि आप एक डोरी को यानि कि एक रस्ती को लेज़े एक तरफ आप पकड़ सकते हैं एक तरफ दूसरा आपका भित्थ अब आपकी जो जितना तागत से अपना बन लगाएगा उसी की तरफ जिसमें जानदर सकती होगी जिसमें जानदर पल लगएगा उसी तरफ वो रस्ती खचेगी समझ रहे हैं और उम्बित भी साथ खचा चलाएगा तो यही हाल इसका है इस तरह से आप देख रहे हैं पानी की सताय पर रखने पर लोहे की कील डूप जाती है तथा कॉर्ट तेरता है यही कारण है किरिया कला 10.6 पानी से बरावी कर लिए एक कील तथा समान दिरम का एक कॉक कड़ा लिए इन्हें पानी की सताय पर रखिए देखिए क्या होता है कउर्ख तेरता है जबकिन कील डूप जाती है ऐसा उनके घंडत में अंतर के कारण होता है किसी पतार का घंड तो उसके कांग आयतन के दरमान को कहते हैं कोर्ख का घंड पानी के गंड बल पोर्ग के बाहर सी अधिक है इसलिए यह तेरता रहता है अगर लोहे की कील की गनत की बाते हैं तो पानी की गनत से अधिक होता है इसका रत है कि लोहे की कील पर पानी का उत्पलावन बल लोहे की कील के भार से कम है इसलिए डूब जाती है इस विकार द्रब के गनत से कम गनत की बस्तुएं द्रब पर तेहने लगती है और द्रफ के घनत से जो अधिक घनत की बस्तुएं होती हैं बेद डूब चाहती है यह आपके questions में देखते रहे हैं Archimedes की सिद्धान, Archimedes का सिद्धान किरिया कलाव 10.7, एक पत्थर को टुकडा लीजे इसे कमानीधार तुला या रवड की दोरी के एक सिरे से बांदे तुला या डोरी को पकड़कर पत्थर को लडख लटकाई है जैसा कि चित्ध 16.6 में ऐसे पत्थर के भार के कारण रवड की दोरी की लंबाई में विल्गी या कमानीधार तुला का पाठ्यांग तोट कीजिए अब पत्थर को एक बर्तर में रखे बाहर पानी में धीरे से दोविजिए जैसा कि चित्ते 10.6 बेवीद देखता है गया पिल्चन कीजिए डोरी की लंबाई में या तुला की माम में क्या परिवतन होता है इस तरह से हवा में लटके पत्थर के टुकड़े के भार के कारण रवड की डोरी में पिल्चन कीजिए पत्थर को पानी में डोगर रहे पर डोरी की पिल्चन कीजिए आप देखेंगे कि जैसे ही पत्थर को धीर धीरे पानी से निचे ले जाते हैं डोरी की लंबाई में या तुला की पाठे के आंक में भी कमी आती है या तदापी जब पत्थर पानी में पूरी तरह डूप जाता है तो उसके बाद कोई परीवतन नहीं दिखाई देता है डोरी की पिसार या तुला की माब में कमी से आप क्या निचकस निकालते हैं हम जानते हैं कि रवर्ड की डोरी की लंबाई में परीवतन या तुला के पाठे आंक में बिधी, पत्थर की बाहर के कारण होती है क्योंकि पत्तर को पानी में डोगोने पर इन विद्धियों में कमी आ जाती है इसका अरत है कि पत्तर पर उपर की ते सामें कोई बल लगता है इसके परडाम सो उबर रूप रबड की दोरी बल लगने वाला बल नेट बल से कम होता है और इसलिए लंबाई की विद्धि में भी कमी आ जाती है जैसे कि पहले ही चाचा की जा चुकी है कि पानी द्वारा उबर की वर लगाया गया यह बल उत्पलावन बल कहता है किसी बस्तु पर लगने वाले उत्पलावन बल का परिमार कितना होता है क्या किसी एक बस्तु के लिए या सभी तरलों में समान होता है क्या दिये गए तरल में सभी बस्तु समान उत्पलावन बल का अनुवाव करती है इन पिसनों का उत्तर आर्किमिडेज के सिद्धान द्वानत प्राप्त होता है जिसको टेमने पिकार से हम लोग व्यक्त कर सकते हैं जब किसी बस्तू को किसी तरल में पूर या पिर आंसे करूप से डोगवाया जाता है तो है उपर की देशा में एक बल का अनुबाव करती है जो बस्तू द्वारा हटाएगे तरल के बाहर के बरावर होता है क्या आप इस परश्ट कर सकते हैं कि क्रिया कलाब 10.07 में पत्तर के पानी में पूरी तरह डूबने के कारण डोरी के प्रसार में और कमी नहीं हुई है आर्किमिलेज के सिद्धान के बहुत सी अनुपयों या जलयानों पंडोबियों के डेजाइन बनाने में काम आता है दोगदमापी जो दूद के किसी नमोने के सिद्धा की जाज करने के लिए प्रयुक्त होता है तथा हाइड्रोमीटर जो द्रवों के घनत मापने के लिए प्रयुक्त होता है इसी सिद्धान पर आदालित होता है किसके आर्किमिलेज के सिद्धान पर अब आप archimodics के बारे में जान दें? यह आकप के एक Greek बिग्याइलिग थे उन्हों एक सिधान की कोज की थी उन्ही के नाम से विख्यात यह सिधान्त हुआ और यह सिधान्त उन्होंने यह देखने के बाद हो जा कि नहाने की टब में गुमने पर पानी बाहर बहने लगता है। अब बात करते हैं आप एक चित गनत है। सौने का गरत 19,300 किलोग्राम मीटर गनत में है। जबकि भी पानी का गनत की बात करें तो 1000 किलोग्राम पिती गन मीटर में किसी पदात की नमूने का गनत उस पदात की सुद्धा की जान में साहता करता है। प्रया किसी पदात की गनत को पानी के गनत की तुल्ला में व्यक्त करना सुविधा जनक होता है। इस पदात का आपएक जिफी गनत उस पदात का गनत पानी के गनत का अनफात अर्था आपएक जफी गनत आपानी का गनता है। इसे उधारन द्वारन देख सकते हैं चांदी कीवाबर 30 kg, 30rm है ऐसा ही मातरक चांदी का घंथ 10.8 आप सकते हैं सीधा सा मतलब ही कि आपने सध्य है में क्या पढ़ा है इतना सब आप पढ़ते रहें 40-45 में, टाकि पढ़ा क्या है समय, तो देखते हैं उन्हें भी हम लोग, गुरुत्वाकर्षण की नियम के उसाथ, किनी दो पिंड़ों की भी चाकर्षण पल, उन दोनों के दिर्मान की गुड़ों पल के समान पाती, उनके भी इसकी दूरी के वर्रक्षण की पर बिरुतकर्वान पाती होता है, या नियम सभी पिंड़ों पल लागू होता है, चाहे हो एब इसमें कभी भी हो, कहीं भी हो, इस पिकार की नियम को सारविल्ती नियम कहते हैं, गुरुत्वाकर्षण एक छीड़ बल है, जब तक कि बहुत अधिक दिर्म पिंड शमर्द ना हो, गुरुत्ति एबल पितवी पर तल से उंचाइप बढ़न पर कम होता है, या पितवी तल के विविन कि इस्थानों पर परिवर्तित होता है, इनका मान दुर्वों से पिष्पत की उड़ जाटता है, दुर्वों का सक्षे जान्दा होता है, गुरु भी बस्तुए किसी तरल में डुबाने पर उत्फलावन भल यानि की नीचे से जो भल लगेगा उसी की बात करा अनुभा होता है जिस दिरभ में बस्तुओंके डुबोए जाता है उसके घनत से कम गनत की बस्तु में द्रब की सथा पर तेहती हैं यदि बस्तु का गनत डूबोए जाने वाले द्रब से अधिक है तो यह भी डूब जाती है यह अभ्याज के लिए questions दिये गए हैं इन्हें भी देख सकते हैं और याद रखिए PDF आपकी download कर लिए टेलिगर आपसे वहाँ से आपका वुझाय कार है है चलिए तो यह था दसवा चैप्टर अब बात करेंगे बिज्ञान काम लोग कपच्छा नौभी की बिज्ञान का गयारवा चैप्टर उसमें बात करेंगे कार तथा उज्या के बारे में जानेंगे तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NTEIT कक्षा नौवी की विग्यान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग 10 चेप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आपका 11 चेप्टर है कार तथा उर्जाद इससे पहले आपको बता दें कि हम लोग कक्षा आटवी से लेकर कक्षा नौवी तक की सभी वुक्स कवर कर चुके हैं बेग्यान को छोड़कर एक कवर हो जाएगी तो कक्षा नौवी तक की सभी जो आपके लिए State PCS और Civil Service के लिए जरूरी हैं वो सभी कवर हुई हैं उसके बाद 10 और 11 और 12 की वक्षती हैं उन्हें भी हम लोग कवर कर लेगी और याद रखिए इसका अगर आप Civil Service याप फिर State PCS की तैयारी कर रहे हैं तो इसका कोई दूसरा आपके पास बेकल्प नहीं है समय रहते हुए आप अच्छे से पढ़ लें से क्योंकि इसके बिना कुछ है उखड़ने वाला है तो चलिए अध्याय 11 देखते हम लोग पिछले कुछ अध्यायों में हम बस्तुओं की गति के बाइडन करने के तरीकों गति का कारण तथा गुर्थ्वा करशन के बारे में चर्चा कर चुके हैं कार एक अन अध्यायों को समझने तथा उनकी ब्याक्खा करने में सहायता करती है उर्जा तथा सकती का कार से निकट संबंदे उर्जा तथा सकती का कार से निकट संबंदे इस अध्याय में हम इस अध्यायों के बारे में अध्यायों करेंगे और एक कहाम बात बता दूं आपको, मुझे नहीं लगता है कि आप अगर एक से दो बार इस उसको बुक्स को पढ़ते हैं, तो आपको आराम से समझ में आजाएगा, क्योंकि आप इतने अगर सेविल सर्विस स्रृष सेविल सर्विस या फिर श्टेट PCS तयागरी कर रहे हैं इतना तो जान चुके होंगे, तो इसलिए जाना टेंसन मत लिए एक से दो बार पढ़िए और निकल जाएगे इसे, ठीक है, उसके बार टेक्स्ट बूक जो आती है, उन्हें पढ़ते रही है, आप लोग उनका अपना पूरा दिमाग लगाते रही है, बस इसे एक बेस बन ज करम कहते हैं, इन पर करम के लिए उर्जा बोजन से प्राप्त होती है, कुछ अनिक किरिया कलाप जैसे, खेलने, गाने, पढ़ने, लिखने, सोचने, खूंदने, दोरने, तथा साइकिर चलाने के लिए भी हमें उर्जा की आवस्सक्ता पढ़ती है, कठेन किरिया कलापों म दूर भागना पढ़ता है, बोजन खोजना या आवाज के लिए सुरक्चे तिस्थान खोजना पढ़ता है, इसके अतरिक कुछ जन्तुओं को हम बोजा ढोने, गाड़ी खींचने, तथा खेल जोतने के लिए उप्यव करते हैं, जैसे बैल, इन सभी किरिया कलापों के लि आवस्तक्ता होती है, सजीर तथा मसीनों को उर्जा की आवस्तक्ता क्यों होती है, कार आपका आखिर क्या है, कार, कार क्या है, हमने अपने देने जीवन में जिस रूम में कार सब्द का प्रियोग किया है, कार, और जिस रूम में हम इसे विग्या में उप्योग करते हैं, उनमें अंतर हैं। इस बात को इस परश्ट रटक करने के लिए आईए कुछ उधारण विचार करते हैं। कठोर काम करने के बाप यूद कुछ अधीकाल नहीं है। कमली परीक्षा की तेयारी कर रही है। वह अध्यन में बहुत सा समय विद्धीत करती है। वह घुस्तक पड़ती है, चित बनाती है, अपने विचारों को सोवेवस्तित करती है। फिसन पत्तों को इकत्तित करती है, कच्छाओं में विपस्तित रहती है। और अपने मित्रों के साथ समस्याओं पर विचार में मस्मी करती है। तथा प्रेयोग करती है इन क्रिया कलापों पर बहुत सी उर्जा बेय करती है। सामान भोल्चाल में वह एक कठोर काम करती है। यदि हम कारी को बिग्यानिक परिवासा की अनुसार देखें तो इस कठोर काम में बहुत थोड़ा कारे संबलेते हैं। आप एक बहुत बड़ी चठान को धकिलने के लिए कठोर परिस्थम कर रहे हैं। माल लीजिए आपके सारे प्रतनों के बाब जूद चठान नहीं इलती हैं। आप पूरता ठक नहीं चुके होते हैं। और आपने चठानों पर कोई कार नहीं किया है, क्योंकि चठानों में कोई विस्थाफन नहीं हुआ है। यानि कि उसका कोई result निकले एक तरह से उसे ही कार कहा जा सकता है जिसमें कोई result ना निकले वो कार के ना के बराबर है अब अपने सिर्पर एक भारी बोज बोजा रखकर कुछ मिनिट के लिए बिना हिले टुले खड़े रहते हैं आप ठक जाते हैं आपने परियास किया तथा आपने बहुत सी उजावी वेड़ की इसमें क्या आप बोजे पर कुछ कार कर रहे हैं हम बिज्ञान में जिस बिकार कार सब देखार अर्थ नमस्ते हैं उस रूम में इस इस्तिती में कार नहीं किया गया है प्राक्तिक देश्तों को देखने के लिए आप सीडियों पचड़ कर इमारत की उपरी मंजलों पर पहुच जाते हैं आप एक उचे पेड़ पर भी चड़ दे सकते हैं बिज्ञानिक परिवासा के नुसार इसके लिए आकलाब में बहुत सा कार नहीं थे आपने द्यनने जीवन में हम किसी भी लाइप्टायक सारेरेक या पिरमासीक परिश्यं से हम को कार समझते हैं कि रियाकलाप जैसे मैदान में खेलना, मित्रों से बातचीत करना, किसी धुन्गुना ना, किसी चल्चित को देखना, किसी समारों में समल्बित होना को कभी कभी कार नहीं समझा जाता है, क्या कार नहीं समझा जाता है, कार होता क्या है कि यह इस बात पर निर्वा करता है कि हम उससी कैसी परिवासित करते हैं, विज्ञान में हम कार सब्दों को भिंद पेकार से प्रियोग तथा परिवासित करते हैं, इससे जानने के लिए आ ग्यारत में ऊपुरोत अनुच्छेदों में हमने अनेक ऐसे करीया-कलापों की चर्चा की जन्हें प्रहा हम अumeशा दिनिक जीवन में कार मानते हैं इन मेंसे पिते करीया-कलाप के लिए निम्लिकित प्रिशनों का उत्तर दीजिए किसी बस्तु पर कार किया गया है बस्तु पर क्या घटित हो गया हो रहा है कार कौन कर रहा है एक बात हमेशा याद रखी है हमारी परिवास अपनी हिसाब सी कारी की अलग है और विज्ञान की परिवास अलग है कारी की ठी ज्यान के देश्टी कौन से हम कार को किस पेकार देखते हैं और परिभासित करते हैं या समझने के लिए आए कुछ इस्तितियों पर विचार करें किसी सद्धार पर रखे गुटके को धकेलें गुटका कुछ दूरी तै करता है आपने गुटके पर कुछ बल लगाया जिससे गुटका विच्थापित हो गया है इस इस्तिती में कार हुआ है क्या हुआ है? इस्तिती में कार हुआ है एक सीधा समतला में जिस उद्धे से आप लोग उस काम को कर रहे हैं अगर वो पूरा होता है तब तो कार बोलेंगे अब आप दीवाल को धकेलना चाहरे है वो धकली नहीं रहे है वो इस्ता ही अपनी तो इसे कार कैसे कह सकते हैं? आपके लिए आपकी उर्जा बैवी है इसमें लिकिन एक कार थोड़ी है एक लगडी लड़की किसी ट्राली को कीचती है और ट्राली कुछ दूर तक चलती है लगडी ने ट्राली पर बल लगाया या विस्तापित ही इसलिए कार है एक पुस्तक को किसी उँचाई तक उठाईए ऐसा करने के लिए आपको बल लगाना पड़ेगा पुस्तक उपर उठती है, पुस्तक पर एक बल लगाया गया है, तत्मा पुस्तक गदीमान हुई है, इसलिए कार किया गया है, और फिर तिस्तितियों को ध्यान पर रख, ध्यान पूर्वरक देखने से, देखने से ग्याद होता है कि कार करने के लिए, दो, दसाओं का होना आ बस्तुम को कोई बल लगना चाहिए वो दूसरा है वस्तू बिश्थंस फूना चाहिए अपनी तियथा इस्सिति से अठना चाहिए और要भी इन मैं से कोई बिद्णा पूरी नहीं होती है तो कार नहीं किया गया है बिग्यान में हम कार को इसी दिश्टी से देखते हैं इनी दो पॉइंट पर आपकी कूरी परिगासा टिकी हुई है एक बैल किसी गाड़ी को खीच रहा है गाड़ी चलती है गाड़ी पर एक बल लग रहा है तथा गाड़ी कुछ दूर चलिए आपके विचार में इस्तितिती पर कार हुआ है बिल्कुल हुआ है क्रियाकलाब 11.2 अपने देनिक जीवन में कुछ इस्तितियों पर विचार कीजिए जिसमें कार संबले तो इनकी सूची बनाते हैं अपने मेंत्रों से विचार में मस कीजिए क्या पर देक जिस्तिती में छोड़िये ने ठीक अब चलते हैं हम लोग आपको पढ़ना है तो पढ़ते रहिए मैं कुछ नहीं मना नहीं कर रहा हूँ लेकिन क्योंकि आप क्रियाकलाब करते बैठ जाएंगे इसी में बहुत टाइम निकल जाएगा आपको क्रियाकलाब करते हुए मतलब practical कहते हुए नहीं बैठना है एक नियत बल द्वारा किया गया कार बिग्यार में कार को कैसे परिभासित किया जाता है इससे समझने के लिए पहले हम उस इस्तिती पर विचार करते हैं जब विस्थापन बल विस्थापन की दिशा में लग रहा है माल लीजे किसी बस्तु पर एक नियत बल एक कार करता है माल लीजे कि बस्तु बल की दिशा में ऐस दूरी इस्तापित हुई है माल लीजे कि W किया गया कार है कार की परीभाषा के अनुसार किया गया कार, बल और बिस्थापन के गोड़नफन के बढबर होता है यहाँ देखर है कि अनुसम्म बस्थापन हो रहा है और वो बस्तू बिस्थापन हो रहा है उसका एक जगे से दूसरी जगे एक्षिसक रही है यह आप देखिए यह आपकी कोई किताब रख लीजी याद कोई भी इस पर आप बल लगा रहे हैं यह बिस्थापित हो रही ही न यही बल है अता किसी बस्तू पर लगने वाले बल द्वारा किया गया कार बल के परिमाड तथा बल की दिसा में चली गई दूरी के गोड़न पल के बराबर होता है कार में कि बल परिमाड होता है कोई दिसा नहीं हो दी इसमें यदि F बराबर 1N तथा S बराबर 1 मीटर हो तो बंदवारा किया गया कार 1NM होगा यहां बल का मत्रा न्यूटन मीटर है या पर जूल अता हाँ 1J यानि की 1 जूल किसी बस्तु पर किये गया कारी की वह मत्रा है जब 1N कबल बस्तु को बल की किरिया रेखा की दिसा में 1 मीटर बिस्था पर कर देए समीकर 11.1 को ध्यान पूर्वक देखिए इसे यदि बस्तु पर लगने वाला बल सुन है तो किया गया कार कितना होगा यदि बस्तु का विस्थापन सुन्नें, तो किया गया कार कितना होगा, one दसाओं का लिक किये, जिनका कार सुनने के लिए होता है, यहाँ देख सकते हैं, किसी बस्तु पर 5 निउटन बल लग रहा है, बलकि दिशा में बस्तु दो मीटर विस्थापित होती है, कितनी दो मीट या विस्थापन होती समय लगाता और बस्तू पर बल लगता रहे तो समीकर्ड कि अर्ण साथ किया गया कार्ग होगा पांच न्यूटन प्लस इंटू सोरी इंटू दो मीटर बराबर दस एनन या फिर दस जूल होगा यह निकल आया है तो एक अर्ण स्तिती पर विचार करें जिसमें बल तुथा विस्थापन एक दिसा में है एक बच्चा किसी खिलोना कार को चित 11.4 की इस तरशी चोदर में दर्शाए हुए अनसार धर्ती के समान अंतर खीच रहा है बच्चे ने कार के विस्थापन की दिसा में बल लगाया है इस इस्तिती में किया गया कार बल एवं विस्थापन की गुडन फल की पराबर होगा इस विकार की इस्तिती में बल दुआना किया गया कार धनात्मक होगा कैसा माना जाएगा धनात्मक अब एक इस्तिती पर विचार करें जिसमें कि एक बस्तू समान बेख से किसी नियत देशा में गती कर रही है उस पर विपरीज देशा के में एक आवमंदग बल एफ आरूपित किया जाता है दोनों देशाओं के बीच 180 का डिगरी का कौंड बन रहा है माना कि बस्तू स दूरी के विच्थापन के परश्चार रुख जाती है ऐसे इस्तिती में बल एफ द्वारा किया गया कार रेडात्मक माना जाता है और इससे रेड़ चिन द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है बल द्वारा किया गया कार F इंटू कुष्टक बन माइनस S यानी कि यह आपका किया गया कार है रैडात्मन में दूरी S तैय कीए उखिंद टीक जब बल विस्थाबन की दिसा के विप्रीत दिसा में लगता है तो किया गया कार रैडात्मन होता है क्या है जब आपका बल है जो बिस्थापन की दिशा के विप्रीत लगेगा तो एक कार रिरात्मक है और जब बल बिस्थापन की दिशा में लगता है तो एक धनात्मक होता है कार उप्यक्त विचार में वस्ते यह इसपर्ष्ट है कि बल द्वारा किया गया कार, धनात्मक, अद्वार, रिरात्मक दोनों में से कोई एक हो सकता है इससे समझने के लिए आईए निमलिकित की रियाकल आप देख लेते हैं किसी बस्तो को उपर उठाईए आपके द्वारा बस्तो पर लगाए गए बल के द्वारा कार किया गया है बस्तो पर की हो चलती है आपके द्वारा लगाए गए बल बिस्तावित की देशा में और द्था बस्तो की पर गुरुत्वीय बल भी कारगत है इनमें से कौउन सा बल रिअत्मक कार कर रा है ? कौउन सा बल रिअत्मक कार कर रा है ? बताना है खुड... कि आगर हम लोग बल लगा रहे हैं किसी वस्तु पर और यह बिस्थापन की दिशाकि विपरी थि तो यह क्या मानः जाएगा ? और अगर विस्थापन की दिशा की दिशा में लगता है तो एक क्या वाने जाएगा धनात्मा एक कुली 15 किलोमीटर का बोच धर्दी है किलोग्राम का सोरी बोच धर्दी से 1.5 ऊपर उठाकर अपने सिर पर रखता है उसके द्वारा बोच पर किया गया एक का परीचलन क्या होगा बोच का दिरमान क्या है 15 किलोग्राम विस्थापन कितना है 1.5 यानि कि 1.5 मीटर किया गया किस तरह से निकलेगा डबलू गराबर एप इन्टू एस यानि कि एप आपका क्या होगया यहाँ बल्ब और एस दूर करेंगे इस तरह से आपका 225 आजाएगा कुली द्वारा बोच पर किया गया कितना होगा 225 जूल या निव्टन करें ठीक है अब बात करते हैं उर्जा के बारे में उर्जा के बिना जीवन असंभव है उर्जा की आवसकता दिन पिती दिन बढ़ रही है हमें उर्जा कहां से पित्रवी के आंत्रिक भागों से तथा जुआर वाट्वाटों से भी उर्जा परात कर सकते हैं क्या आप उर्जा के अन्यसरोत के बारे में सोच सकते हैं क्रिया किलाफ 11.5 उर्जा के कुछ सिरोतों को उपर दिखाया गयर उर्जा के लिए अन्न स्रोध भी है, इनकी सूची बना सकते हैं, चोटे समुवों में विचार बिमर्ष किये ये, कि किस पेकार उर्जा के कुछ सिरोध सूर के कारण है, क्या उर्जा के कुछ सिरोध ऐसे भी है, जो सूर के कारण नहीं है, जैसे आप ले सकते हैं, इसमें प जब तीब बेग से गतीसील किर्केट की गेंद इस्थिर विकेट से टकराती है तो विकेट दूर जा गिरता है इस पेकार जब हम किसी वस्तु को किसी निश्चित उचाई तक उठाते हैं तब उसमें कार करने की छमताओ समायत हो जाती है आपने अबस ही देखा होगा कि उच कीवी कील पर फिरहार करता है तो यह कील को लकडी में ठोक देता है हमने बच्चों को खिलोने जैसे की खिलोना कार में चावी भरते भी देखा होगा और जब भी यह खिलोना किसी फर्च पर रखा जाता है तो यह गती करने लगता है जब किसी गुबारी में हवा भरत कर उ सित दवाते हैं तो उसकी आग्रती में परिवलतन होता है यदि हम गुबारी को कम बल लगाकर दवाते हैं तो बल को हटाने पर यह अपनी मूल आग्रती में वाफुसा लेता है किन्तु यदि हम गुबबारिक वदित बल से दवाएं तो ये विस्पोटक धौणी करते हुए फ़ट भी जा सकता है इन सभी उधार्णों में बस्तु ए विभिन प्यकार से कार करने की चमता अरजित कर रचेती है यदि किसी बस्तु में कार करने की चमता है तो कहा जा सकता है कि इसमें उर्जा है जो बस्तु कार करती है उसमें उर्जा की हानी होती है जिस बस्तु पर कार किया जाता है उसमें उर्जा की हानी होती है जिस बस्तु परकार किया जाता है उसमें क्या होता है उर्जा की हानी होती है और जो बस्तु कार करती है उसमें उर्जा की हानी होती है और जिस बस्तु परकार किया जाता है उसमें उर्जा की बित्धी होती है ठीक है किसी बस्तु में अधी उर्जा है तो यह कैसी कार करती है कोई बस्तु जिसमें उर्जा है तो वह दूसरी बस्तु पर फल लगा सकती है जब ऐसा होता है तो उर्जा पहली बस्तु से दूसरी बस्तु में स्थानांतित हो जाती है दूसरी बस्तु क्योंकि कुछ उर्जा गहन करती है इसलिए कुछ कार कर सकती है और इस पेकार यह गती में आ सकती है इस पेकार पहली बस्तु में कार करने की छम्ता है इसका आरत हुआ कि कोई भी बस्तु जिसमें हूर्जा है कार कर सकती है इस पेकार किसी बस्तु में नहेत हूर्जा को उसकी कार करने की छम्ता के रूम में मापा जाता है इसलिए उर्जा का मात्रक वही है जो कार का यार्था जूल एक जूल कार करने के लिए आवस्तक उर्जा की मात्रा एक जूल होती है कभी-कभी उर्जा के बड़े मात्रक किलो जूल का उपयोग किया जाता है एक किलो जूल, एक जार जूल के बरावर होती है उर्जा के रहते हैं उर्जा निक रूपों में बिद्धित ऊर्जा गतेज ऊर्जा उसमिय उर्जा रशायने कुर्जा विद्धुत ऊर्जा और पेकसी संभलित होस्मा निए अब आप सोच रहे होँगे इसे सोचिए, आप कैसे ग्याद करेंगे कि कोई सत्ता उर्जा का रूप है अपने मित्रों अध्याबखों से बिचार में मस्त कीजिए अब चलते हैं हम लोग जेम्स, प्रेस, कोट, जूल का एक पिदबाद तथा उसमा गतिगी के अनुसंदानों के लिए विसेज रूप से पिसिद्ध हुए अन विचारकों के अतरिक्त उन्होंने विद्धुत के उसमीय प्रभाव के बारे में नियम बनाये उन्होंने उर्जा सरक्षन नियम को प्रेयोगा अत्मक रोप से सत्याबित भी किया है तथा उसमा के यांतिरिक तुल लयान के मान की कोच गया उर्जा तथा कार के मातरक का नाम जूल उन्हीं की सम्मान में रखा गया था अब बात करते हैं गतिये जूलजा किरिया कलाब 11.6, एक भारी गेंद लीजे, इसे रेट की मौटी पर क्या ही पर गिराईए, गिली रेट की सतय पर अच्छा कार करेगी, गेंद को रेट पर लगब 25 सेंटीमीटर की उचाई से गिराईए, गेंद रेक में एक गर्डा बना देती है, इसके रेट को 40 लगाएं, उनकी गहराई की तुल्ला करें, इनमें से कौन सी गर्ड सबसे गहरी है, कौन सा गड़्डा सबसे अधिक उतला है, ऐसा क्यों, गेंद ने किस कारण से गहरा गड़्डा बनाया, बिचार में बस कीजे तथा विसलेशन कीजे, मैं बार-बार कह रहा हूं इन्हे पर नहीं खपाई है, किरिया कलाब 11.7 को देखिए, चित्ती 11.5 के उपकर्ण सज्जित की जिए, एक ग्याद दिर्भमान के लगड़ी के गुटके को इस तरह से बात की जाए, गुटके को ट्रॉली के साबने किसी सुवधाजानक निश्चित दूरी पर रखिए, पल्ले ग्याद दिर्भमान रखिए, जिसमें ट्राली के तीमान हो जाए, ट्राली आगे चलती है, तथलगड़ी के गुटके से टकराती है, मेच पर एक औरोधक इस विकाल लगाईए, गुटके से टकराने के पश्चात ट्रॉली वहीं रोख जाए, गुटके के विस्थापन को म है, कि सवस्था में किया गया कार अधिक होगा, इस की रियाब में गतिसील ट्राली कार करती है था इसे उड्या वित्मान, इसके बाल आप लोग इहाँ दिया करिए, कि रियाकलाप के बाद जो निसकार्स निकलता है, उहाँ दिया करिएगा, एक चलती हुई बस्तु कार कर सकते हैं गोउली लक्षवों भेस के कैसे भेस पातीं है बैती हुई हवा पवन चक्वियों के पंकुरीयों को कैसे कोहां पाती है आपने देखा हुआ इसके विद्धुत उर्जा उत्पाधनं की जाती है गति-е सील बस्तों नहित उर्जा को गति जूर्जा कहते हैं क्या कहते हैं संचे में किसी बस्तु में उसकी गति के कारण नहित उर्जा को गति जूर्जा कहते हैं किसी बस्तु की गति जूर्जा उसकी चाल के साथ बढ़ती है किसके चाल के साथ किसी गती सील बस्तु में उसकी गती के कारण कितनी उर्जा नहेत होती है परिवासा के अंसार हम कह सकते हैं कि किसी निश्चित बेग से गती सील बस्तु की गती जूर्जा उस बस्तु पर इस बेग को प्राप्त करने के लिए किये गये कारिक के बराबर होती है आईए अब किसी बस्तु के गत्य जूरजा को एक समीकन के रूम में बेंट करें माल लीजे M यानि की मीटर द्रमान की एक बस्तु एक समान बे यूम से गत्य सील है अब माल लीजे कि आप इस पर एक नियत बल एप बिस्थाफन की दिसाफ में लगता है तो बस्तु S दूरी बिस्ताफित हो जाती है समीकन 11 एक से किया गया कार W F S के बराबर है यहाँ आपका S W कार हो गया, F बल हो गया, F दूरी हो गया बस्तु पर किया कार के कारण इसके बेंग में परिवतन होगा माल लीजे कि इसका बेंग U से भी हो जाता है माल लीजे उत्पन हुए तोरण कमान A है अनुभाग 8.5 में हमने गती के तीन समीकरणों के बारे में अधिन किया था एक समात तोरण A से गती सील किसी बस्तु के पित्ती परहमे पेक U और अन्तिम पेक B और विस्ताफन S के बीच नेमने संबंद है B बराबर B स्क्वार माइनस U स्क्वार बराबर 2S यहां S जैसे ही दोरी निकालेंगे B स्क्वार माइनस U स्क्वार अपोन 2A अनुभाग 9.4 से हम ग्याद करते हैं F बराबर MA इस पेकार समीकरण 11.2 और को समीकरण 11.1 में रखने पर हम बल द्वार बन एप द्वारा किये गए कार को लिख सकते हैं इस तरह से यहां आपका M A S का मान रख दिया है ठीक है अद्वा यहां A से A हटा देंगे 1.2 M कॉमन ले लेंगे B स्क्वार माइनस U स्क्वार यह दिवेस्तू की गति अपनी विराम अउस्था से पराम होती है तो U बराबर 0 या बेक 0 रहेगा इस तरह से यह इस परश्टर की किया गया कार बस्तू की गति जूर्जा में परिभरतिन के बराबर हो उता है यह आपका एक उधारन हर से देख लिए 15 km dari एक बस्तू ही समान बस्तू की निकालना है बस्तू का द्रमान क्या है 15 kg की यह 4 m 3 और आप इससे देख रहें यहां से यह आपका सूथ है गति जूर्या निकालने का बस्तू का लोग 1.2 M का मान रखेंगे 15 और 20 का मान रखेंगे 4 मीटर 30 सेकंड इसे आप टो 4 मीटर 30 सेकंड स्क्वार है ना दो बाल रखेंगे इस तरह से 120 जूल निकलाएगी गते जूल जाओ ठीक है इसे भी देख लेना आप लो PDF डाउनलोड करके लख लेंजे जिससे क्या होगा कि आपको आसानी होगी अब चलते हैं इस्तिते कूल जाओ गते जूल जाके बारे में जान चुके हैं इस्तिते कूल जाके बारे में जानते हैं किरिया कलाब 11 समलो आठ इन्हें अच्छे से पढ़िए ध्यान से बस एक रवर्ड बैंड यानि के रवर्ड का चल्ला लिजे इसके एक सरी को पकड़ कर दूसरे सरे से खिंचे चल्ला खिंच जाता है चल्ले के एक सरी को छोड़िए क्या होता है चल्ला अपनी पैरमिक लंबाई पराप्त करने का पेतन करेगा इस परश्टे की चल्ले ने अपनी खिंची होई इस्तिती में कुछ उर्जा उपारजित कर लिए खिंचने पर याए उर्जा किस पिकार उपारजित कर लेता है किरिया कलाप 11.9 याए सिलंकी लिजे निमने चित में दर्सायर अपने मित्त से इसके एक सरे को पकड़ने के लिए कहिए आप दूसरे से कलोरी को पकड़िए अपने मित्त से दूर चले जाए अब आप सिलंकी को छोड़ दीजे क्या होता है खिंचने पर सिलंकी में किस पिकार उर्जा उपारजित होती है क्या संपिर्डित करने पर इस अलंग की उर्जा उस उपार्जित करेगी किरिया किलाब 11.2, 11.10, एक खिलोना कार लीजिए, इसमें चावी भरिये, कार को जमीन पर रखिये, क्या ये चलती है, यही आपकी इसके देख उर्जा है, इसमें उर्जा कहां से उपार्जित है, क्य जरिये कार करता रहता है, जो खिलोने की कार होती है, यही बात है, किसी बस्तु को निश्चे तुँचाई तब उठाई है, बस्तु पर आपकार कर सकती है, छोड़ने पर यह नीचे गिरने लगती है, इस कार थे कि इसमें कुछ उर्जा उपार्जित कर दिए, अधिक उच के लिए पॉइंट मत पूने, देखिए बोरिंग तो लगता है, बिग्यान अगर आप लोग पैक्टिकल करके पढ़ें, तो बहुत ही इंटरेक्टिंग रहती है, आप अगर ऐसे ही पढ़ते हैं, तो बोरिंग तो लगती है, इसमें कोई सक नहीं, लेगे हमारे पास कोई ओप्सन भी तो नहीं है न, उपिक्त पर इस्तितियों में बस्तु पर किये गए कार की कारण इसमें उर्जा संचित हो जाती है, किसी बस्तु को इस्थानांतित की गई उर्जा, इसमें इस्तितिक उर्जा की रूम में संचित हो प्रहती है, यदि वह बस्तु की चाल या प इस्तति काल करता हमें आप से बौल चुका हूं कि, कि जब कहते हैं आप अमें सबता हैं, और आप उर्जा घ्यार ही कि आस तो पर लाँएंगे आप बल लगाएंगे तो आपके अंदर की उर्जा खतम होगी, कमी आएगी, जिस पर बल लगाएंगे उसकी उर्जा में बिद्धी होगी, तो यही काम होता है कि आप खिलोने वाली कार में चावी भर रहे हैं, तो उसमें आप उसकी उर्जा खतम हो रहे हैं, लेकिन उसकी उ मैं देखा हैं उनका एक धनुस बनाईरे किसी यल की रंडी की तीर का एक स्राद की तनेट डोरी पर लगे अब डोरी को कीछी और तीर को मुक्त कीजिए 90 को धनुस से दूर जाती हुए दिखिए 50 के या गति में परिवतन पर द्यान दीजिए धनुसकी आगती में परिवतन की कारण उसमें संचित इस्तिते कूर्जा तीर को गतिर्जा फिलान करती है जिसे तीर गतिसी लोग का दूर जा गिरता है धनुसकी तनित डोरी पर लखाती है यही आगती इस्तिते कूर्जा अब बात करते हैं किसी उंचाई पर वस्तु की इस्तिदिक उर्जा वस्तु को किसी उंचाई तक उठाने में उसकी उर्जा विड्दी होती है इसका कारण है कि इसको उपर उठाने में इस पर गुरुत बल के विरुद कार किया जाता है इस पेकार की बस्तु में विद्दमान उर्जा इसकी गुरुतिये इस्तिदिक उर्जा होती है गुरुतिये इस्तिदिक उर्जा होती है भूमी से उपर किसी बिंदू पर किसी बस्तु की गुरुतिये इस्तिदिक उर्जा को बस्तु को भूमी से उस बिंदू तक उठाने में गुरुप्तिये बलके बिरोद्दित किये गए, कार द्वारा परिवासित करते हैं किसी उचाई पर किसी बस्तु के गुरुप्तिये इस्तितिक उर्जा को बेंजक को व्याद करता है इस तरह से बात के जारे आप उपर उठा रहे हैं बूमी से, ये बूमी होगे एक मान, एक एम दर्वमान की बस्तु के बारे में बिचार कीजिए माली जे इसी धर्तिक से एच उचाई तर उठाया गया ऐसा करने के लिए बल की आवसकता है बस्तु को अठाने के लिए आवसकत नियूंतमबल भार की बराबर यानि कि Mg है बस्तु में इस पर किया गया कार की बराबर उज्या उपारजित होगी माल ले जे कि बस्तु पर गुते एवल कि वरोद किया गया कार W है तब किया गया कार डबल बराबर बल इंटू विस्तापन, mg इंटू h, बराबर एम घी अज, क्योंकि बस्तू पर किया गया कार, mg h के बराबर है, इसलिए बस्तू को mgh, एक a ke बराबर उज़ा उपार जीत होगे, या बस्तू की इस्ततिक उज़ा कहलाएगे, या आपका इ किसी उंचाइट वर्षटतिक वूर्च बूमिंतल या आपके złवानर्च चुने गए itdb किसी वस्तु के लिए दिई वी इस्तती के लिए एक तलखेस औब एक इस्ततिक मात क dal बूमितल या ऑपके द्वारे ťा कोई दूसरा मान हो सकता है यह ध्यान देने यह बात है कि गुर्टी ये बल द्वारा किया गया कार बस्तू की प्यारंबिक और अंतिम इस्तितियों की उड़ा धर उचाईयों के इंतर पर नीवर करता है ना कि उस रास्ते पर जिस पर बस्तू से गति ने गति की जहां गुर्ट का A इस्तिति से इस्तिति बी तक दो भिन पतों से पहुंचा आया जाता है माले जी की उचाई A B बराबर A अच्छे तो दोनों की इस्तितियों में स्तू पर किया गया कार M जी अच्छे इस तरह से यहां सीधी रेखा में पहुंचा दिया गया एक उधारन देख लिजिए दस किलोगराम द्रमान की एक बस्तू को दरसी से पांच मीटर की उचाई तक उठाया गया इस बस्तू पर विद्मान उच्छा का परीकलन जी कमान परीकलन करना है जी कमान है नो दसम लो आठ मीटर स्क्वार से करने बस्तू का द्रमान एम दस किलो मीटर है विस्तापन उच्छाई हो गई 6 मीटर गुरत्वी तुरण हो गया एक इस तरह से आप यहां माल रखिए जो इस्तितिक उर्जा का सूथ है इस तरह से 588 निकल आएगा इनको आपके सूथ आपको याद रखन है तुर आपका क्या उर्जा के विवेन रूप परस पर परीवरती हैं क्या हम उर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में इस्थाना रूपांतर्ण कर सकते हैं प्रक्रति में हम उर्जा रूपांतर्ण के अनिक उधारन देखने को मिलते भी हैं किरिया कलाब देखते हैं 11 1213. छोटे समौ में बैठें है परकिती में उलल्चा रूपांतरन की विवेंड विदियों पर विचारकिए अपने समौ के निमन पिसनों के बारे में विचारकिजिए हरे पौधे खाने कैसे खाना कैसे बनाते हैं ओने उल्चा कहां से और चलते हैं उर्जा सनक्षन का नियम देखते हैं किरिया कलाब 11.13 और 11.14 यह आपको समझ में आ जाएगा इन दोने का मतलब हमने सीखा है कि उर्जा एक रूप से दूसरे रूम में परिवर्थित हो सकती हैं इस फिक्रिया में निकाय की कल उर्जा को क्या होता है उर्जा रूपांतन की अवस्था में निकाय की कल उर्जा आ परिवर्थित रहती है यह उर्जा सनरक्षन की नियम अनुसार है इस नियम के अनुसार उर्जा के भल, एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतिथ हो सकती है, ना तो इसकी उत्पत्ति की जा सकती है ना जि विनास किया जा सकता है, एक सरल उधारणट पर विचार कर लिए, माल लीजे कि M दरमान की एक बस्तू, एस चूचाई से सुतंता फुरोग गराई जाती है, प्यारम में इस्ततिक उर्जा MGH है, तथा गते जूर्जा सुनने, गते जूर्जा सुनने क्यों है, यह सुनने है क्योंकि इसका प्यारमबिक बेक सुनने, इस पेकार बस्तू की कुलूर्जा MGH है, जब एक बस्तू गिलती है, तो इसकी इस्ततिक उर्जा गते जूर्जा में परिवर्थित होती है, यदि किसी दिये हुए छड़ पर हो है बस्तू का बेक भी, तो गते जूर्जा 1.2 MbE2 होगी, आँ में बस्तू का बेक क्या होगा? B अधिकतम हो जाएगा, इसलिए अब गते जूर्जा अधिकतम और इस्तितिक उर्जा नियूनतम यानि की 0 हो जाएगी, तदा भी सभी बिंदूओं पर बस्तू की इस्तितिक उर्जा और गते जूर्जा का यह समार रहता है, अर्था इस्तितिक उर्जा पिलस गति जूर्जा में बददती रहती है आप इस तरह से ले सकते हैं कि एक बाल्टी लेजे दो बाल्टी दोनों में पानी हमरा हुआ है आप दूसरी बाल्टी में डालते जाएंगे तो यही होता है कि इस्तितिक उर्जा गति जूर्जा में बदल जाती है इसकी इसमें उर्जा आनी कुछ नहीं हो रही है बस दूरूप दूसरा धारन कर ले रही है किसी बस्तों की गति जूर्जा तथा इस्तितिक उर्जा का यूब उसकी कुल एंत्रे कूर्जा होती है हम द पुर्जा की गतिव जूर्जा में निरंतर रूपांतर हो रहा है किरिया कल आप देख लिए 11.5 ग्यार रेद रस्वाम पंदर है 20 किलोग्राम द्रमान का कोई पेंड चार मीटर की उचाई से मुक्त रूप से गिराया जाता है निमन साइड़ी के अमसार पर देख स्तितिक उर्जा इस्तितिक उर्जा और गतिव जूर्जा की गड़ना करके साइड़ी में इस्तान भर सकते हैं पर एकलन के लिए जी का मान क्या होगा 10 मीटर 30 बरक सेकंड यह आप इस कमान रखेंगे जिसे इसका यह जी कमान रख देंगे यह और आपका जो देखिए यान की म कमान यह दिया गया है और यह आपका उंचाई दी गई है चार मीटर तो इसे आप दो MGS रख कर निकाल सकते हैं और B कमान निकला आएगा इस तरह से ठीक है अब चलते हैं कार करने की दर क्या हम सब एक ही दर से काम कर करते हैं क्या मसीने उजा को प्यूग तथा रूपांतर समार दर से करती हैं अभी करता एजेंट जो ओजा रूपांतर करते हैं बिविने दरों से काम करते हैं आई से इन्यमने की रियकलाव से समझते हैं दो बच्चे मान लीजे कि A B के वारे में विचार कीजिए मान लीजे दोनों का दर्मा समाने दोनों रस्ते पर अलग अलग चड़ना पहरं करते हैं दऊनों 8 मीटर की उछाई तक पहुंचते हैं मान लीजे इस कार को करने में A को 15 सेकंड और B को 20 सेकंड लेता है पिते एक बच्चे द्वारा किया गया कार कितना है किया गया कार समान है तथा A ने कार करने के लिए B की अफेक्चा कम समय लिया है किस बच्चे ने एक बच्चे ने दी हुए समय माली ये एक सेकंड में अधिक कार किया है पूरी दोरीब करा सकते हैं हम मोटर वाई तथा मोटर कार जैसी मसीनों की सक्ति के बारे में बात करते हैं इन बाहनों की बरीवाशन का अधार यह है कि यह कितनी तेजी से ओर्जा परीवतन का या फिर कार करते हैं सक्ति किये गए कार की गति को माथती है तो सक्ति कमान सक्ती वरावर कार अबकों समय इस bearing से आप सक्ति निकल सकते हैं सक्ती का मतरक वाट की संसर्ट वार्ट और अभींस के सक्ति है जो एक सेकंड में 0.082 कि 10 उपयो उप्यों की दर एक जूल पिती सेकंड हो तो सकती एक क्या होगी सकती एक होगी एक बाट बराबर एक जूल पिती सेकंड एक बाट बराबर आपका एक जूल पिती सेकंड अम उजा रूपांतर की दरों को किलो बाट में भी किलो बाट में भी व्यक्त करते हैं एक कलो बाट बराबर 1000 बाट 1000 बाट या फिर3000 जूल जूल-पिती बाट जूल-पिती वाट जूल-पिती सेकंड किसी अभीकरता की शक्ति समय के साथ बलबती है इसका रहते है की अभीकरता विवेथ अच्चति की अवधाना लाभ फुराद है उसर सक्ति को हम कुल उपयों की गई ओर्जा को कुल लिये के समय से बिवाजित कर प्राप्ट कर सकते हैं उधारन के लिए एक उधारन देखीजिए दो लड़किया जिन में सिर्फिते का बार 400 एन है एक गरस्ती पर 8 मीटर की उंचाई पर चगती है हम एक लड़की का नाम A रखते हैं दूसरी का B इस कार को पूरा करने के लिए लड़की A 20 सेकंड का समय लेखती है जबकि दूसरी B 50 सेकंड का समय लेखती है पित एक लड़की द्वारा बै की गई सकती का परिल कलल यह आपका उगर इस तरह से आपका सूत में पूट करेंगे लड़की भी द्वारा ब्या की गई सकती 400 न्यूटर्ण बिस्तापन बूर जा उचाई ए 8 मीटर लिया गया समय 50 मीटर इसे भी ब्यक्त करेंगे इस तरह से निकालाएगे लड़की एक द्वारा थी गई धाकी सकती 160 और लड़की 20 द्वारा भी की सकती 64 है ठीक यह आपका दूसरा उधारन है आप देख सकते हैं अब बात करते हैं और जा की व्यक्त करने के लिए आसो उध्याजनक है इसलिए हम और जा का एक बड़ा माटराक उपयोग में लाते हैं इसे हम लोग किलो बाट गंटा कहते हैं यानि कि कहने का मतलब है इससीदा कि आप यह नहीं कहते हैं इस अभी जैसे आप से पूच professionals होता है और अच्छा भी नहीं लगता है कि अब आपने कहा दिया 120 सेकेंड होगे इससे अच्छा है कि दो मिनिट गोल दी तो विज़ाय जनलख के लिए भी इस्तिती ठीक रहती है एक किलोवाट एक किलोवाट घंटा से क्या तार पर है माल लीगे कि हमारे पास एक मसीन है जो एक सेकन में 1000 J उर्जा उपयों में लाती है यदि इस consulting लगातार एक घंटी तक लायर लाए जाए तो एक किलो बार्ट एक किलो ब्याट घंटा उर्जा बैय करती है। इसका मान वन किलो वार्ट हावर में घंटे में 3.6 एंटू 10, 10 की पावर 6 जूड होगा गारों में उद्धों में तथा ब्योसाइट संस्तानों ब्या होने वाली उजा उपरा किलो वार्ट गंटा में व्यक्त करते हैं उधारन के ओएक मैने में उपरा कि जीए विद्धुध उजा की वर्जाग के रूम में व्यक्त करते हैं जहां एक उजा का मतलब होता है कि 1 2 गंटे साट वार्ट के लिए 60 वार्ट का विद्धुद वर्ड़प पिती दिन 6 धौहलर्प किया जात 6 गंटे, सक्ती इंटू लिया गया समय, इस तरह से 0.36 यूनिट निकाल लेंगे, खरच, यह बिजली खरच हुई है, इसके रियाकल आपको पड़ दीजे, 11.17, अपने घरों में विद्धुत परीपत लगे, विद्धुत मीटर को ध्यान पूरवक देखिए, इसके और इइए, आपको साड़ी बत्योंको किसी निसकतलों की निकाईए, अपने पेक्टरों की तुलाव तुल्ना विद्धुत के मासिक बिल में कियेगे विवणों सीकीजे किसी विशेज विद्धुत उपकरणों द्वारा विएव होने वाली विद्धुजा का आंकलन भी किया जा सकता है। इसके लिए विविन उपकरणों के गयाद बॉल्टेज तथा उनके उपयोप के समय को साधी बुद्धिकर किया जा सकता है। छोड़िए इसे बस पढ़ लीजे। क्योंकि आप अगर साधी ने यही करते बैठे रहे तो मालू चला कि दो-चार-पांस साल इसी में निकल गए। आप सिविल सर्वेंट तो नहीं बन पाये। लेकर बिग्धियानिक जरूर बन गया तो मालू चला। तो इससा द्याय में आपने क्या क्या देखा। उसे देख दिजे। यह आपके लिए जरूरी है। किसी पेंड पर किया गया कार उस पर लगाए गए बल के परिमाड बल की दिशा में उसके द्वारा तैकी की दूरी के गुड़नफल से परिभासित होता है। कर, का मातर पर होता है जूल। 1eluल बराबर one newton into वार मीटर किसी पेंड का विश UFO का विश्थापण सुन है। तो बादवारा उस पेंड पर किया गया कार क्या होगा कारा सुन। यदि किसी वस्तूँ में कार करने की संता हो तो क यह कहा जाशकता है कि उसमें और जा है। M V square होगा, यह आपका गत्य उर्जा को निकलने का सूत है, बस्तु द्वारा उसकी इस्तिती अत्वा आक्ति में परिवतन के कारण, प्राप्त उर्जा को इस्तितिक उर्जा केते हैं, पित्वी के तल से H हुचाई तक उठाई गई किसी M, द्रमान की बस्तु की गुलतु है, इस्तितिक उर्जा MGH होगा, ठीक है, यह आपका सूत इस्तितिक उर्जा निकालने का हुगा, उर्जा सरक्षन के नियम के अंसार, जल उर्जा का किवल एक रूप से दूसरे रूम में रूपांतर्ण हो सकता है, इसकी ना तो उत्पत्ति की जा सकती है, ना ही बिनास किया है, जल अगर धर्चामा एक लिटर राष से, तो एक लीटर अभी भी है, कहने का मतलब ने रहती है, इसका इसका कोई बड़ा घटा नहीं है, बस इतना फरक पड़ा है कि समद्रों में कुछ जाना पहुंच गया है, पिदूसन के कारण आपने देखा है कि धर्थी में इतनी छंबता निवची है कि वो रोख के रख सके, क्योंकि आपने पेट काट दिये है, आपने पक्की सड़कें मना दी नहीं है, भीयाय की सुगदा कर दी गई है, तो धर्थी में जो किसी वस्तू की गतिय तथा इस्तेति कुर्जा की योग को उसकी पुल एंत्रिकुर्जा कहते हैं, कार करने की दर को सकती का मात्रफ होता है वाट, ठीक है, एक किलोवाट के दर से एक घंट में बैव हुई हूजाया, एक किलोवाट गंटा के वरावर होती है, ये आपके questions देख सकते हैं और PDF डाउंलूड करके रख लीजे आपने पास टेलीग्राप से और अगर टाइब मिलता है तो उससे एक दो बार पढ़ दीजे अच्छे से दिमाग से एक दो बार पढ़िए और निकल जाएए मुझे नहीं लगता है कि इसमें आपको जाना कुछ सोचने वाली की जरूरत भी पढ़ेगी चलिए तो यह 11 चेप्टर आपका होता है बारवी चेप्टर में हम लोग मिलते हैं दोनी दोनी के बारे में बात करें के बारवी चेप्टर में चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कक्छा नौवी की विग्यान के बारे में तो इसमें अभी तक हम लोग 11 चेप्टर आपकी कतम कर चुके हैं यह आपका बारवा चेप्टर है दोनी यानि की साउंड के बारे में याद रखिए कक्षा चटबी से लेकर कक्षा नौबी तक की सभी वुक्स हम लोग कम्प्लीट कर चुके हैं बस यही आपकी आखरी वुक्स रहे गई है उसके बाद हम लोग कक्षा दसवी से कक्षा बारवी तक की भी वुक्स देखेंगे अगर आप स्टेट PCS या फिर सर्विस की दयाई कर रहे हैं तो समय रहते हैं आप लोग NCEIT पढ़ लें किमकि इनका कोई दूखतरा विकलत नहीं है आप सोचें कि इन्हें पढ़े मिना कुछ उखाड लेंगे तो कुछ नहीं उखड़ने वाला हैं तो समय रहते हुए यह सब देख लें धौनी अमपितिर देन विभिन सरोतों जैसे मारव मारवों पक्षियों घंटियों मसीनों बाहनों टेलीविजन रेडियो आदी की धौनी सुनते हैं धौनी उर्जा का एक रूप है जो हमारे कानों में सर्वन कसंबिदन उत्पन करती है उर्जा के एंडर रोप हो भी है जैसे यांतरे कूर्जा फैकास और आदि पिछले अध्या है में आपको कूर्जा सर संक्ष्ण के बारे में ग्यात जहां किश्के अ आनूसार क्या को न उत्तफण कर सकते हैं न ही उसका विनएस कर सकते हैं बस एक रोब से दूसरे रोब में परीव इसे किवल एक स दौनी उतपन करने के लिए आपको उढ़ जाके किस रोग का अभयोग किया जाता है, इस अधियाए में हम सीकेंगे कि दौनी के से उतपन होती है, किसी माध्य हमें या किस पिकार संचारित होकर हमारी कानों द्वारन गरहन की जाती है। दौनी का उत्पादन क्रिया किलाब 12.1 याद रखिए इसे बार-बार बोलाओं की क्रिया किलाब जो भी दिये गए उन्हें अच्छे से पढ़िए और निकल जाए इन्हें करते नहीं बैठना है फिर आप मालू चला कि आप जो बता रहा है सामान वो इकटा करने लगे हो बीदनायर को एक सो रित दुई भुझ लीजे और इसकी किसी भुझा को एक रवड के पैड़ पर मार कर इसकी कंपित कराईए इसे अपने कान के समी पलाईए क्या आप कोई द्हौनी सुन पाते हैं कंपमान सो रित द्हौनी किये एक भुझा को अपनी अंगली सिस्पस और अपने अनवों को अपने मित्रों के साथ बाढ़ सकते हैं अब एक टेबल टैने से या पर एक छोटी प्लास्टिक की गेंद को एक धागे की साहता से किसी आधार से लगटाईए एक लंबी सुई और धागा लीजे धागे के एक सिरे पर एक गांट लगाईए सुई की स बुजा दूई बुज की एक फुजा को से गेंद को इस परस किजिए देखिए क्या होता है अपने मित्रों के साथ इसे भी विचार विवस्ट कर सकते हैं और व्याक्या कर सकते हैं देखिए इस तरह से बात की जा रहेगे टेबल टैनिस कंप मान सौरिट दूई बज़ किर की सताय से इस परस कराई है इस तरह से अब चित्य बारत असमलोग तीन में दर्साय अनुसार कंप मान सौरिट दूई बुज की दोनों बुजाओं को पानी में डोवी है ठीक है देखिए कि दोनों आवस्थाओं में क्या होता है अपने साथियों के साथ विचार विमस कीज क्यों भी आप लोग किरिया कलाफ पढ़ते हों उसके बाद जो नीचे दिया रहता है उसी को पढ़ता है अगर नहीं दिया है तो आप निकल जाई है आप बैठे मत रहिए कि आप फिर ढूड रहे हैं कि पानी ले आ रहे हैं गिलास ले रहे हैं इस तरह के पैक्टी कलकलते बैठे गए इसमें नहीं बीदना है ठीक है उबरोग किरिया कलाफों से आप क्या निस्कस निकलते हैं कि आप किसी कंभमान बस्तु के बिना धौनी उत्पन कर सकते हैं अब तक वाड़ित किरिया कलाफों में हमने सौरित दूई भुर्ज से आगात द्वारा धौनी उत्प कर सकते हैं इन किरिया कलाफों में हम क्या करते हैं हम बस्तु को कंभमान करते हैं और धौनी उत्पन करते हैं कमपने का अरत होता है किसी बस्तु को त्यजी से बार बार इधर उधर गदी करना मनुस्त में बाग धौनी उसके बाग तंतुओं के कंपित होने के कारण उत्प करती है एक हेच्चे हुए रवड के चल्ले को बीच में से खिंच कर छोड़ने पर यह कंपन करता है दोनी उत्पन करती है यदि आपके आपने कभी ऐसा नहीं किया है तो इसे कीजिए उत्तनी हुई रवड को चल्ले के कंपन को दिखाईए अक्रिया कलाब आप 12.3 को भी समयाग का बात समझ रहे नहीं की बात कर रहा हूं बात सुरुई आप बात करते हैं दोनी कर संचेंड़ अब जानते हैं कि दोनी कंपन करती हुए बस्तु वा द्वाना उत्पन होती है दरव या फिर पदा जिसमें होकर धोनी संचेंड होती है माध्यम खहलाता है या ठोस खुकम्तभमान बस्तु के रहने वाली माध्यम को पहुंचते हैं येर्ण संतुलित अवस्था में से विस्थापित होते हैं और यह आपने समीब के कड़ों पर एक बल लगाते हैं जिसके पलस्वरूम निकटबर्ती कड़ अपनी विरावस्ता से बिस्थापित हो जाते हैं निकटबर्ती कड़ों को बिस्थापित करके नेकी पश्चा प्यारंभी कड़ अपनी मूल अवस्ताओं में बापस लौट आते हैं माध्यम में एक पिक्रिया अग तक चलती रहती है जब तक कि दोनी आपके कानों तट नहीं पहुँच जाती है माध्यम में दोनी द्वारा उत्पन बिच्छोप यानि कि माध्यम के कड़ नहीं माध्यम से होता हुगा संचरित होता है तरंगे का एक बिच्छोब जो किसी माध्यम से उकर गती करता है और माध्यम के कड निकट बढ़ती कड़ों के गती में गती उत्पन कर देते हैं एकड इसी पेकार की गती अन्य कड़ों से में भी उत्पन होती है माध्यम के कड़ स्वयम आंगे नहीं बढ़ते हैं लेकिन बिच्छोप आंगे बढ़ जाते हैं किसी माध्यम में दोनी के संचान के समय ठीक ऐसा ही होता है इसलिए दोनी को तरंगी के रोम में जाना जाता है दौनी तरंगे माध्यम के कड़ों की गती द्वारा अविलेचित लक्षित की जाते हैं और यांद्रिक तरंगे कहलाते हैं दौनी के संचन के लिए बायू सबसे अधिक सामान माध्यम जब कोई कंपमान बस्तू आंगी की और कंपन करती है तो अपने सामने की वायू को धक्का देकर संपीडित करती है और इस पिकार उच्च दाप का चित उत्वन करती है इस चित को हम लोग संपीडन कहते हैं संपीडन को सी से वेक्ट करते हैं या संपीडन कंपमान बस्तू मिसे दूर आंगे की और गती करता है जब कंपमान बस्तू पीछे की और कंपन करती है तो एक निम्रदाप का छित उत्पन होता है जिसे विरलन आर्क कहते हैं जब बस्तू कंपन करती है अर्था आंगे की और और पीछे तेजी से कददी कदी है तो बयु में संपीनन और विर prey मी तरण बनाती है . संपीन और विरखीं अध्यायस . अधिक दाख की ओर दाख को और कम घनत कम दाख को दर सकता है इस पेकार धौनी का संचर्ण घनत परिवतन के संचर्ण की रूम में होता है कि देखा जा सकता है ठीक है आगे सलती हैं यह क्या है आपका कमपायमार बस्तू किसी मात्रे में संपीनल C और वेलन आर की सेड़ी उत्मन करती है क्या दोनी एक पिकार पिकास दब्बे को नित्ध करा सकती है एक टिन का डिपा लिए, इसके दौनों सिरों को काट कर एक खोकला बेलन बना लिए एक गुबबारा लीजे उसको इस पिकार काटे की उसकी एक जिल्ली बन जाए इस जिल्ली को खींच कर डिब्बे के एक खुले सिरे के उपर तान दीजे गुबबारी के चारों और एक रवड का चला लपेट दीजे समतल दरपण के एक छोटा टुपडा लीजे और दरपण के च्टोपडे को गौंद की सायता से गुबबारे के से इस पिकार शिपकाईए कि उसकी उसकी चमकदार सतर उपर की हो एक छर्री यानि की स्लेट से आने वाले पिकास को दरपण पर पढ़ने दीजे परावर्तन के बश्चाइट पिकास का दब्बा दीवार पर पहुंचता है जैसा की चित बारद समलोग चार में दरसाएगे है डिपे की खुले भाग में सीधे की बात कीजिए और चलाईए या पिर और दीवार पर पिकास के दब्बे को नाचती हुई देखिए अपने मे पिकास का सरूर जिर्री तो फिकास तरू से आने वाले एक पिकास पुझे परावर्त पर गिराए जाता है परावर पिकास दीवार पर गिर रहा है कि इस तरह से लौट कर ठीट है आँगे चलते हैं हम लोग अब बात करते हैं धौनी संचयन के लिए माध्यम क्या आवश सकता होती है धौनी के चलने के लिए धौनी एक एंतरिक तरग है वसके संचयन के लिए किसी माध्यम जैसे वायू जल इस्टील आदी क्या आवश सकता होती है या निर्वात में होकर नहीं चल सकती है इसे इन्यमने प्रियोग द्वारा पितरसित किया जा सकता है प्रियोग एक बिद्धुद घंटी और एक काश का वाईव रोज बेल जार लिजेए बिद्धुद घंटी को बेल जार में लटकाएए बेल जार को चित्ते 12.6 की भाती 12.6 की भाती इस तरह से इस विद्धुद घंटी बेल जार हो गया कॉक, कॉर्ट, सुईच, गिद्धुदार, निर्वात पंप निर्वात पंप से जूड़िए गंटी के सुईच को दबाने पर आप उसकी धौनी को सुन सकते हैं अब निर्वात पंप को चलाएए जब बेल जार की भायू धीरे धीरे बाहर निकलती है तो गंटी की धौनी धीमी हो जाती है यग्टी उसमें पहले जैसा ही बिद्धु धहरा प्रभावित हो रही है कुछ समय पर शाद जब बेल जार में बहुत कम बायू रह जाती है तब आपको बहुत धीमी धौनी सुनाई परती है यदि बेल जार की समस्त बायू बाहर निकल जाए तो क्या होगा? क्या तब भी आप गंटी की धौनी को सुन पाएंगे? बिल्कुल नहीं पर धौनी तरंगे अनुदेहर तरंगे होती है इसे भी देख लिएते हैं एक रियाकलाक त्वारा 12.4 एक सलंकी लीजिए अब सलंकी को चत्वारेदशशंबल साथ एक धरसाह्य अनुसार खीचे अपने मित अपने मित की और सलंकी को एक टीफ जटका देए सलंकी में अनुदेत तरंगे देखनेकों मिलती है यदि आप सलंकी पर एक चनल लगा देए तो आप देखेंगे कि सलंकी पर लगा चेट, विच्छोप के संचरण की दिशा की समांतर आगे पीछे करता है उन छेत्रों को जहां सलंकी कुंडलियां आपस में आसपास आ जाती हैं संपीडन C, उन छेत्रों को जहां कुंडलियां दूर दूर हो जाती हैं बिलन आर कहते हैं, आप जाते हैं कि किसी माध्यम में धोनी संपीड़नों और तथां बिलनों के रूम में संचेत होते हैं, जब अब आप किसी सलंगी में विच्छोग के संचरण तथां किसी माध्यम से विच्छोग की तुलना कर सकते हैं, ये तरंगे अनुदहर तरंगे कह लेकिन अपनी विरावस्ता से आगे-पीचे दोलन करते रहते हैं ठेक ए शेब का दौनी तरंगें भी संचेत होती है अतिएब दौनी तरंगें अनुदेर तरंगें होती हैं याद रखना है अपको यदि आप सिलंकी की को अपने हाथ में पकड़े सिरे को आंगे पीछे धाका ना देकर दैवा इहलाए तब भी आपको सिलंकी में तरंगे उत्पन्न पोथी दिखाई देगे इस तरंग में कड़ तरंग संचन की दिखा में कंपन नहीं करते हैं लेकिन तरंग की चलने की दिखा के लंबवत अपनी विरामवस्था के उपन नीचे कंपन करते हैं इस पेकार की तरंगे को अनुपरस्त तरंगे कहते हैं जो उपन नीचे कंपन करती हैं उसमें पीछे आं संचेन की दिशा की लंबवत गती करते हैं किसी ताला में पत्तरिक का टुगड़ा फेगने पर जल की सतय पर दिखाई देने वाली तरंगे अनुबस्त तरंगे का एक उधार ने परिकास भी आपका अनुबस्त तरंगे किन्तों परिकास में दोलन मात्यम के कड़ों या उनके दाप या फिर घनत के नहीं होते हैं पेकास तरंगें या अंतरिक तरंगें नहीं हैं आप अनुपर्ष्ट तरंगों की बारे में अधिक जार्करी उच्चकचाओं में पराप्त करेंगे फ्रयाक का धौनी तरंग की किसी धौनी तरंग की निमलिकित अभिलिक्चन होते हैं कौन को से आवर्ति, आयाम और वेग दौनी तरंग को ग्राफ के रूप से चित 12.8C में दिखाए गया है जो पिदर्सित करता है कि जब दौनी तरंगें किसी माध्यम में गति करती हैं तो गनत तथा दाब में केसी परिवतन होता है किसी निश्चित समय पर माध्यम का गनत तथा दाब दोनों ही उनकी ओसत माल से उपर और नीची तूरी के साथ परिवर्तित होते हैं चित 12.8a और 12.8b के दर्सित करते हैं कि जब दौनी तरंगें माध्यम में संचरित होते हैं तो गनत तथा दाब में क्या उता जड़ा होते हैं संपीडन ओय चित है जहां कड़ पास-पास आ जाते हैं इन्हें बख्य के उपर ही भाग में दिखाए गया है चित 12.8a शिखर अधिकतम संपीडन के चित को चितरसित करता है इस परिकाल संपीडन को वय चित जहां गनत तता दाब दोनों भी अधिक होते हैं बेलन निम्नलवाग के छित जहां कर दूरदूर हो जाते हैं और उन्हीं उन्हें घाटी से पृधरसित करते हैं निम्नलवाग में दिखाय गया है क्या सिकर को तरंग का सरंग और घंटी को गर्द कहते हैं दो क्रमागत संपीडनों में C अत्पाद दो क्रमागत बिरलनों में R के वीच की दूरी तरंगदयत कहलाती है तरंगदयत को सामानने था अब R सोई लेमडा से व्यक्त करते हैं ग्रीक अपच्छा है आपका लेमडा इसे निरूपित किया जा सकता है साइक मात्रक होता है मीटर इसका साइक मात्रक क्या होता है मीटर इसे एम से व्यक्त करते हैं अब हैंरिच रूडॉल्ड हर्ट इनका जनाम आपका वाईस परवरी कि 1857 गोहंबर्ग जर्मन मीं अंगवर्ट उनकी सक्षा वर्लिंग विद्ध्यालाय में हुई उन्होंने जैसी मैक्सवेल की विद्धू चुमकिये सिध्धान्तों की सिध्धान्त की प्रयोगों द्वारा पुष्टी की उन्होंने रेडियो टेलीपॉन टेलीग्राफ तर ह्याँ नाम उनकी सम्मान में रखा ग Depression कि हैük हेंड्रीच रोडॉल्ब सहाव क्यों कि भीकर धौनी का सरौ इउप गहनत बिन्नेताएं सीesar सी सीर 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 Sean इसपी गहनत याद्धन Zum यह उपर उटी हुई सरंग हो गई और नीचे हुई गर्थ हो गई ठीक है आविट्थी से हमें ग्यात होता है कि कोई घड़ना कितनी जल्दी जल्दी घटित होती है अधalay लगा मालीजी आप किसी दोल को पिटपील कर बजा रहेएं आप दोल गोए एक सेकन में जितनी रार पिटते हैं वह आपकी द मातवनी enabling में अधिक两त मान sesi जाएं पर एक दौलिन पूरा होता है एकांग समय में इन दौनों की कुल संख्या धौनी तरंग की आवित्ति कहलाती है यदि हम पिती एकांग समय में अपने पास ते गुज़रने वाले संपीड संपीडनों तथा बिलनों की संख्या की गड़ना करें तो हमको दोनी तरंग की आविती क्यात हो जाएगी इसे सामानमता भी गरीख अप्छा निउट इसे पिधारसित किया जाता है यह कभी आएखायका होता है इसे नर्व करते हैं इसआ ही मात्रट की बात करें तो हटची है इसे पिधीग हज में बेक्ट करते हैं दो किर्मागत संपीड़नों या फिर दो किर्मागत बिरलनों को किसी नश्चित बिंदू से गुजडने में लगे समय को तरंग का आवद काल कहती हैं। आप कहसे सकते हैं कि एक संपूर्ण दोलन में लिया गए समय दोनी तरंग का आवद काल कहलाता है। इसे T एक्षर से निरूपित करते हैं, S का एसा इमातरक सेकेंड है, आवित्ती तथा आवर्थकार के वीच के संब्ध में नेम्न प्रकार ब्यवत्त किया जा सकता है, भी बरावर वान अपोन T, इस प्रकार ये तारत की दोनु से हमें ग्यात होता है कि किसी बिंदू से एकां सकती हैं, दोनों दोनियां एक ही मातनियां बायूं में चलती हैं, और हमारे कानों तक एक ही समय पर पहुंचती हैं, दोनों ही सिरोतों की दोनियां एक ही चाल से चलती हैं, लेकिन जो दोनियां हम ग्रंड करते हैं, बिंद में होती हैं, यानि कि आप देखा है, आर्केस्ट किस पेकार अनुभाव करता है उसे हम लोग तारत कहते हैं किसी सरोत का हम पर जितनी सीख्रता से होता है आवित्ती की आवित्ती उतनी ही अधिक होगी उसका तारत भी उतना ही अधिक होगा इसी पेकार जिस दोनी का तारत कम होगा उसकी आवित्ती भी कम होगा यानि कि दोना सब्सक्राइब दर्साम्लों नोमें लुमें दर्साएड। इस तरफ इस्से टरंग विख्छोगWinds और खंज ठर्थिकी धनियात उत्पन करती हैं। किसी माध्यां में मूल इस्थिति के दौनों और अदिकतम बिच्वक को तरंग का आयाम कहते हैं इसे साधानता अच्छा एक से निरूपित कहते हैं जैसा कि चित्व 12.8C में 12.8C में आपने उपर देखा यहां 12.8AC है यहां ठीक है गरत से इंग 12.8C में दिखाए गए दौनी के लिए इसका मातरख दाब या फिर घनत का मातरख होगा दौनी की प्रवलता अद्वा मिदूलता मूलता इसके मात आयाम से ग्यार की जाते हैं यदि हम किसी मेज पर धीरे से चोट मारें तो हम एक मिदू दौनी सुनाई देगी क्योंकि हम कम उर्जा की दौनी उत्पन करते हैं यदि हम मेज पर जोर से चोट मारें तो हम प्रवल दोनी अधिक दूरी तक चली सकती है क्योंकि यह अधिक ओजा से संब्रेद हुथी है ही चितत्र बारें देस हमूरा दस में समारा विछति की प्रवल आज सबसेए पड़ा ही कर दोकि अ accomplished कोता है कि मेえー मेंम प्रॉंदु दौनी का आयाम होता है तथा प्रवल दोनी की का आयाम अधिकुरता है दोनी की यह गुड़ता वह है अभी लक्षण है जो हमें समान तारत तथा प्रवलता की दो धोनियों में अंतर करने की में साहता करता है एकल आवर्ति की दोनी को टौन कहते हैं अनेक आवर्तियों की मिस्तरा से उत्पन धोनी क स्वार करते हैं और यह सुनने में सुखद होता है सोर करण पी यह नहीं होता है जब कि संगी सुनने में सुखद होता है तरंग की किसी बिल्दू जैसे एक संपीनन या एक बिल्दन द्वारा एक आंक समय में तैकी की दूरी तरंग वेक कहलाती है हम जाते हैं कि वेक को किस त प्रवकाल T में चली गई दूरी है अता भी बराबर मू कहते हैं बराबर लेमडा भी बेगत रंतैद और आविट्टी किसी मात्यम के लिए समान इसे बेग कहते हैं और आविट्टी को यानि कि इसे भी इसे आप लोग मू से बेगत कर रहे थे हैं कि बहुतिक परीष्टियों में दौनी का विख सभी आविट्टियों की लगवक इस्तिर होता है यहां यह को धारन दिया गया ऐसे भी देख लिजें किसी दौनी तरंग की आविट्टी हुए तो कलो हर्ट जिए इसकी तरंग देख 35 सेंटियो मेट्र या एक दसंबलौब 5 किलो मीटर दूरी चलने में कितना समय लेगी तो दिया हुआ है आविट्थी क्लो हर्ट यानि कि 20,000 हर्ट तरंग देख कितनी है 25 सेंटियो मेटर यानिकि 0.35 मीटर हम जानते हैं तरंग बेग यू गराबर आपका तरंग देर इंटू आवड़ती दोनों का इंटू करेंगे इस तरह सी निकालने जाब किसी एकांग छितपल से एक सेकंड में गुज़रने वाली दोनी उड़ा को दोनी की तेवड़ा कहते हैं किसी एकांग चितपल से एक सिकन में गुजरने वाली जो दौनी होती है उसकी दौनी की तीब दता कहते हैं यक भी हम कभी कभी प्रवलता और तीब दता सब्दों का परयाय रोम में उप्योग करते हैं लेकिन इनका अर्थ एक ही नहीं है, प्रवलता दौनी के लिए कानों की संबेदन सील्था की माँ पे यक भी दो धौनिया समान तीपता की हो सकते हैं, फर भी हम एक दूसरे को कि अभेक्चा अधिक प्रवलत दौनी की रूम में सुन सकते हैं, क्योंकि हमारे कान इसके लिए één क्यों सोफ हैं, किसी मद्यम में दौनी की चाल, किसी मद्यम में दौनी की एक निश्चे काल से संच्चेत होती है, किसी पठाके या तडित के गरजन की दौनी, पेकास की चम्र दिखाई देने के कुछ बात सितोनाय में दीती है, इसके लिए हम ए Eliwalk के निकाल सकते हैं की धौनी की चाल, पिकास की चाल से बहुत कम होती है, धौनी की चाल उस माध्यम की गुड़ों पर निर्वर करती है, जिसमें से संचेत होती है, आप इस सम्मंद्र को अपनी उच कर्चाओं में सीवरेगे, किसी माध्यम से धौनी की चाल माध्यम के ताफ पर निर्वर करती ह जब हम ठोस से गैसी अवस्था की ओल जाते हैं तो धोनी की चाल कम होती जाती है क्या यानि की कहने का मतलग है कि ठोस में सबसे जाना होती है और उससे आप गैस की तरफ बढ़ेंगे धोनी की चाल कम होती जाएगी किसी माद्यम में ताप बढ़ाने पर धौनी की चाल बढ़ती जाती है उधारन के लिए वायू में धौनी की चाल 0 degree Celsius पर 331 meter 30 second होती है और 22 degree Celsius पर 344 meter 30 second हो जाती है सारणी बारे दर समलाओ एक में विविनमाद्यम में एक बिसे स्तार पर धौनी की चाल को दस आए गया यह अवस्ता हो गए पदार्त हो गया और यह आपकी चाल हो गए meter 30 second में जैसे aluminium यह पचीज़ डिग्री Celsius पर धौनी की चाल यह संक्तर nickel में आपकी 4000 सबसे जाना चौन सट सो बीस मीटर पिटी सेकंड निकल में आपकी 6040 मीटर पिटी सेकंड उसके बाद लोग आ रहे हैं उन सट सो पचास मीटर पिटी सेकंड द्रव में आप देख सकते हैं जल में कम है 1531 में 30 मीटर पिटी सेकंड उसके बाद आप चलिए हाइड्रोजन में 1284 मीटर पिटी सेकंड वाईउ में सलफट आयोकसाइड में सबसे कम 302 133 मीटर पिटी सेकंड एक सब देया धौनी भूम धौनी भूम क्या है जब कोई पेंड धौनी की चाल से अधिक तेजी से गती करता है तब उसे पराधौनी चाल से चलना हुआ कहा जाता है जब कोई पेंड धौनी की चाल से अधिक तेजी से गती करता है तब उसे पराधौनी चाल से चलता हुआ कहा जाता है गोलियान जेड बायू जेड बायू वियान आधी पराधौनिक चाल से चलते हैं जब धौनी उत्पादक सरोध धौनी की चाल से अधिक तेजी सिगती करता है तो ये बायू में प्रगाती तरंगें उत्पन करते हैं इन प्रगाती तरंगों में बहुत अधिक उर्जा होती है इस पेकार की प्रगाती तरंगों से सम्मेट दुबायुवयाद बायुदा में परिवतन से एक बहुत तेज और प्रबल दौनी उत्पन होती है जैसे दौनी बॉम कहते हैं पराधुनिक बाईवियान से उत्पन इस धौनी बूम में इतनी मात्रा में उजा होती है कि यह खिड़कियों के सीसों को भी तोड़ सकती है। यहां तक की दुभावनों को भी चती पहुंचा सकती है आपकी। अब बात करते हैं धौनी का परावर्तन। किसी थोस या पर दिरफ से टगराकर दौनी उसी पेकार यापस लगती है जैसे कोई रवल के किसी थोस या दिरफ की सताय से परावर्तित हो जाती है। तथा परावर्तन की उन्नेयामों का आपस में बराबर होते हैं और ये तीनों दिसाओं तक ही तल में होते हैं धौनी तरंगों के पराबतन के लिए बड़े आकाल के अवरुदक की आपसकता होती है जो चाहिए फारिस किये हुए हूं या फिर खुर्दूरे हुए किरिया क्लाब 12.5 को देखिए चित 12.11 की बाती कि वन बाती है दो एक जैसे पाइप लिजिए आप चार्ट पर वेपर की साथा से इसे पाइप बना सकते हैं कि लंबाई प्राफ्त होना चाहिए है एक घड़ी हो गई- एक कान हो गया ये पाइप- दो पाइप हो गये ठीक है य कि मेज हो गय दीवार हो गई ठीक है? इस के रिया कलाब में गड़ी किस्तान पर किसी कंपन मोड पर अके मोबाइल पॉन का भी उपयोग कर सकते हैं हम बात करते हैं पिती दोनी के बारे में किसी उचित परावल तक बस्तू जैसे किसी इमारत अत्वा पहाड के निकट यदी आप जोर से चलाएं या ताली बजाएं तो आपको कुछ समय परच्चात कोई दोनी फिर से सुनाई देती हैं या ऐसे आप लोग याद बंद कमरे में याद नहीं कि पूरा कमरा खाली हो तब भी आप चलाएंगे तब इस तरह की आवस सुनाई देती हैं आपको सुनाई देने वाली इस दोनी को पिती दोनी कहते हैं हमारे मस्तिषके में दोनी की संभीदना लगभग 0.01 सेकंड तक बनी रहती हैं इस पश्ट पिती दोनी सुनने के लिए मूल दोनी तथा परवतन दोनी के बीच कम से कम 0.01 सेकंड का समय अंदराल अवस्त होना चाहिए यदि हम किसी दिए हुए ताप जैसे कि बारिच दिए की सेल्सियस पर दोनी की चार 344 मीटर पिती सेकंड माल लें तो दोनी को अवरो तक तक जाने तथा परवतन के पश्चाथ बापस सुरोता तक आने तक 0.01 सेकंड के पश्चाथ पहुंचना चाहिए अठा सुरोता से परावर्तक सतर तक जाने तथा बापस में आना है मैं दोनी द्वारां तैकी की दूरी कम से कम 344 मीटर पिती सेकंड इंटू 0.01 सेकंड बरावर 34.5 24.4 मीटर होना चाहिए इसकी दूरी अता इस पर स्थ है कि पिती दौनी सुनने के लिए अवरुदक की दौनी स्रोज से नियुमतम दौरी दौनी द्वारत है कि गई दौरी कुल दौरी की आधी अर्था 17.5-177.2 अवस होनी चाहिए इसकी आधी यह दौरी बायू के ताप के साथ धौनी के भेग में भी परीवर्तन हो जाता है धौनी के बारंबार परावर्तन के कारण हम एक से अधिक पिती दौनिया भी सुनाई दे सकते हैं बादलों के गड़गारात की दौनी कई परावर्तक प्रिष्टों जैसे बादलों तदा मुमी से बारंबार परावर्तन के कारण काफी समय तक बनी रहती है जब तक कि यह इतनी कम ना हो जाए कि यह सुनाई ही ना पड़ी यह बारंबार परावर्तन जिसके कारण दोनी निर्बंध होती है अनुरण कहलाती है किसी सभा बवन या बड़े वॉल में अत्यदिक अनुसरन अत्यदिक अत्यंत सभा बड़े लगे होते हैं सीटों के पादार्थों का चुनाव इसके धौनी अफसरसक गुड़ों के आधर पर भी किया जाता है एक आप यहां उधारन देख सकते हैं एक मनुस की किसी चक्टान किसी खड़ी चक्टान की पास ताली वजाता है उसकी पिती धौनी दो सेकं अगया समय कितना होगा है दो सेकंड दोनी द्वारा चली गई दूरी कितनी होगई यह आपका वी इन्टू डी विंटू टी यानि कि यहां बे होगए और टी समय होगया इस तरह से आप 422 मीटर होगा और इसमें आप लोग जानते हैं कि 2 सेकंड में 26 ताथा मनुस के बीच की दूगनी दूरी तैकी है अते अब चट्टां तर्था मनुस्थ के विच की दूरी क्या होगी मेगा फॉन या फिर लाउड स्पीकर हॉन सु तूर सहनाई जैसे बात दियन सभी इस पेकार बनाए जाते हैं कि दौनी सभी दिसाओं पहले बिना केवल एक विसे दिसा में ही जाती है जैसा कि चित बारह दिसम लोगो बारह में दस आए गया है मेगा फॉन यह आपका हॉन हो आप लोगों ने देखा होगा का जो आइस्क्रीम बरभ बैस था था बच्पन में आप लोगों रखाई होगी वो लिए रहता था है इस इन अंतों में एक नली का आंगे का खुलावाग संक्वाकार होता है यह सरों से उत्पन होने वाली धोनी तरोंगों को बार-बार परा काम आता है इस्टेथू इसको में रोगी के दैकी धड़कन की धौनी बार-बार परावरतन के कारण डॉक्टर के कानों तक पहुंच जाती है इस्टेथू इसको देख रहे हैं कंसर्ट हॉल सम्मेलन का च्छों तका सिनेमा हॉल की च्छतों च्छतें बक्काकार बनाई जाती है जिससे की परावरतन के पश्चा दौनी हॉल की सभी भागों में पहुंच जाए जैसा कि चित्व बारह दिसमलोग 14 में बताया गया है दरसाय कभी-कभी बक्काकार दौनी पट्टों को मंचों के भी चिरक दिया जाता है जिससे दौनी दौनी पट्ट से परावरतन के पश्चा समान रूप से पूरी हॉल में पहल जाए इस तरह से सम्मेलन का च्छ की वक्कागार चत यह आपने देखा होगा अगर आप भी किलास लेते ही तो इस तरह की अभी भी यूज किया जाते हैं साउंड की तरफ दौनी का सिरो दौनी पट्ट बड़ एक हॉल में उप्यूप किया जाने वाले दौनी पट्ट अब बात करते हैं सरभ्वता का परीशा है हम सभी आविक्ति की धौनियों कुछ नहीं सुन सकते हैं मनुस्तों में दौनी की सब्वता क पूंचिभी लिया है तो मनुस्तों कितनी दौनी का सब्सकता है 20,000 हर्ट्स तक पांज बड़ से कम आयू के वच्चे तदंध कोच जन्दू जैसे कुद्टे 25 किलो हर्ट्स तक की दौनियों सब्सक्राइब जाते हैं जों जों दौनी की आयू बढ़ती जाती है जों जों की कंपनों को उसे प्रिकाल सुन पाते हैं जैसे कि हम किसी मक्खी पंग की कंपनों को सुन पाते हैं राइनो सीरस गेंडा पांच एजडेड तक की आवतिको कि आवस्रभित धोनी का उपयो करके संपर्ग स्कापित करता है है यह देखा गया है कि कुछ जन्तु भूकम के पहल पहले निमने आवित्ति की पराफ आउसरभित धोनी उत्पन करते हैं जो संभावता जन्तु को सावधान कर देती हैं 20 किलो या हर्थ से अधिक आवित्ति की धोनियों को परासभित धोनी या पराध धोनी कहते हैं डॉल्पिन चमगादर और पॉर्पोइच जैसे जन्तु पराधोनी उत्पन करते हैं कुछ प्रजातिकों के सल्वों के सेवन तन्द या अतन्द सुग्राई होते हैं एस सलव चमगादर द्वारा उत्पन उच्च आवित्ति की चिंची की धोनी को सुन भी सकते हैं उन्हें अपने आसपास उड़ते हुए चमगादर के बारे में जानकारी मिल जाते हैं वेस्पिकार स्वयम को पकड़े जाने से बच्चा पाते हैं चोए भी पराधोनी उत्पन करके कुछ खेल खेलते हैं सरवन की सहायता यूगती सहायक यूगती जिन लोगों को कम सुनाई देता है उन्हें इसे अंत्की आप सकता होती है या बैटरी स अच्चा से चलने वाली एक ऐलेक्त यूकती है इसमें एक झोटा सा माइक्रोपॉन एक एम्प्रीफायर मेंस्पीकर होता है जह धवनी माइक्रोपॉन पर पड़ती एध्वनी तरंगं को विद्दु संकेतों में परिवर्थित कर देता है और अध्वनी की तरंगं को लए देती हैं फिर आपकी पराधोनी के अनुपयोग पराधोनीया उच्च आवित्ती की तरंगे हैं पराधोनीया और रोधों की उपस्तती में भी एक निश्चित पत पर गमन कर सकती हैं और दोगों तथा चिकस्सा की छित में चिकत्सा की छित में पराधोनियों का विस्तित रूप से उपयोग भी किया जाता है पराधोनी पुरा उन भागों को साप करने में उपयोग की जाती है जिन तक पहुंचना कटिन होता है और चावित्ति के कारण धूल चिकनाई तथा गंदगी के कड़ अलग होका नीचे गिर जाते हैं इस परकार बस्तु पूरता साथ हो जाती है पराधोनी का उपयोग धातू के विलोकों, पिंडों में दरादों तथा अन दोसों का पता लगाने के लिए हम लोग कर सकते हैं धात भी गटकों, कुपरया, बड़े-बड़े भवनों, पुलों, मसीनों तथा बिग्जाने कुपकरणों को बनाने के लिए उपयोग में लाया जाता है धातू के विलोकों में विद्दमान, दरार या पर छिद जो बाहर से दिखाई नहीं देते हैं भवन या पुली की सरचना की मल्भूती को कम कर देते हैं परादोनी तरंगें धातू के विलोक से गुजारी जाते हैं पेसित की जाते हैं, रनी की बेज़े जाते है और पेसित तरंगों का पता लगाने के लिए संसोचकों का उप्वियोग कीया जाता है यदि थोड़ा सा भी दोस होता है तो परादोनी तरंगें परावर्तित हो जाती है जो दोनी की उपस्तिती को दल साथी हैं यहां देख रहे हैंगे धातु का विलोग परादोनी धातु के विलोग में दोस्तिक इस्थान इस पूरी तरह से बुजा नहीं यहां आपका शोटा सा दोसे तो यह वाप सी हो रहे हैं परादोनी समझ रहे हैं साधरन दोनी जिसकी तरंग देख अधिक होती है दोस्त इस्थान की कड़ों से मुढ़कर संसूचक तक पहुँच जाती है इसलिए दोनी का उप्यूग प्रादोनी संसूचक एक ऐसा जन थे जो परादोनी तरंगों का उप्यूब कर की मानो सरीर के अंतरे कंगों का पितिविम प्राप्त करने के लिए काम में लाया जाता है इस संसूचक से रोगी क्या हो जिसे एक्रित, पित्रास है, गर्वास है गुल्दे आधी का पितिवे में प्राफ किया जा सकता है यह संसुचक को सरीर की आसमानताओं जैसे पित्ता सहे तथा गुल्दे में पतरी तथा विवेन अंगों में अर्बूम टूमर का पता लगाने में भी इसका साहता हो सकती है इसकी साहता से कद़ो इस तकनीक में पराधावनी तरंगें सरी के उत्कों में गवन करती हैं तथा उस इस्थान से परावर्तित हो जाते हैं जहां उतक के गहनत में परिवर्तन होता है इसके बश्चाद इन तरंगों को बिद्धु संकेतों में परिवर्तित किया जाता है जिससे कि उस अंगे का पितीविम बना लिया जाता है इन पितीविमों को मॉनीटर पर पिदेशित किया जाता है इस तक्निक को अल्टा सोनोगराफी कहते हैं क्या कहते हैं अल्टा सोनोगराफी का उपयोग गरब काल में भूर की जाच तथा उसके जनम जाद दोसों उनकी ब आपने भूड अत्याब देखी होगी कि अगर मालूप चल जाता था कि लड़की है तो उसे भी माल दिया जाता था समझे रहे हैं लेकिन इसका इसलिए उपयोग किया गया था सुरूमाई की मतलब जाच हो सके कि जो भी बच्चा है अच्छा है या मतलब कि आज में कोई कमी तो नहीं है बतुँ ऐसा ही है कि मोबाईल का उपयोग इसलिए रहा था कि आप एक तरह से टाइम बचा सके हैं अच्छे अच्छे काम कर सके हैं लेकिन उसका भी आपने दो रुपयोग करना सुरू कर दिए एक तो सबसे बड़ा मुझे लगता है सोसन वीडिया सबसे जाना लोग टाइम बिकार करते हैं तो सोसन वीडिया तो परादोनी का उपयोग गुर्दी की छोटी पत्री को बारीक कड़ों में थोड़ने के लिए भी किया जा सकता है एकड़ बाद में मूद के साथ बाहर निकल जाते है सोनार ये भी आप सब्द कई बार सोना हुआ है सोनार साउंड नेविगेशन एंड व्रेंजिंग से बनाए सोनार एक रसीपती है जिसमें जल में इस्तित पिंडों की दूरी दिसा उचाल मापने के लिए पराधोनी तरंगों का उपयूप किया जाता है सोनार कैसे काम करता है सोनार में एक पेसित एक सूचक होता है और इसे किसी नाव या पर जाचित 12.17 की माँती लगा जाते है नाव का जाच नाव या जाच पानी की सते संसूचक पेसित समुद्ध तल यहां लगाए पेसित पराधोनी तरंगें उत्पन या पेसित करता है यह तरंगें जल में चलती हैं तथा समुद्ध तल में पिंडे से टगराने के पाशार्ट परावर्तितों कर संसूचक द्वारा गेहन कर ली जाती है संसूचग प्रादोनी तरंगों को बित्व संकेतों में बदल दिता है जिनकी उचेत रोप से ब्याख्या कर ली जाती है जल में दोनी की चाल तथा प्रादोनी के पेसंड तथा अभी गिनन की समय अंतराल को ग्याद करने के लिए उस पिढदी की दूरी की गर्णा की सकती है जिससे दोनी तरंगे परावउर्दि थो ही है माली जिय के प्रादोनी संकेत के पेसंड अध्वा अभी ग्यंड का समय अंतराल T तथा समुद्री जल में दोनी की चाल भी है तब सताय से पिंड की दूरी क्या हुई 2D होगी 2D बराबर V into T भी आप कभे हुए या T यहां समय होगी उप्युक्त विदी को पिती धोनिक परास भी कहते हैं सौनार की रखनी का उप्युक्त समुद्य की गहराई ग्याद करने जल के अंदर इसे चटानों नट गाटियों पंडूबियों हिमसेल डूबे हुए जो जहाद डूब जाते हैं उनका पता लगाने के लिए भी स्कावब्यों करते हैं इसे भी देख लिए जिए को धारन दिया गए एक जहाद पारदोनी उतसलिद करता है जो समध्य तल से परावर प्रित होकत 3.42 सेकेंड के परश्चाद संसुचित की जाती यदि समध्य जल में परादोनी की चाल 1531 मीटर पिती सेकंड हो तो समध्य जल से जहाज की कितनी दूड़ी होगी पेश्चन पतना संचूर चक के बीच का लगा समय आपका टी वरावर 3.42 यानि कि 3.42 है यानि कि 3.42 सेकंड समुध्य जल में परादोनी की चाल कितनी होगी 1531 मीटर पिती सेकंड परादोनी द्वारत चली गई दूड़ी कितनी होगी तोड़ी है जहां टी आपका समुध्य की गहराई हो गया तोड़ी द्वानी की चाल इन्टू समय इस तरह से निकाल सकते हैं ठीक है जैसा कि पहले बार्डन किया गया है कि चमगादर्ट गहन अंदरकार में अपने भोजन के खोजने के लिए उड़ने ते समय परादोनी तरंगों तरंगे उस्साजित करती हैं तथा परावर्तन के बश्चात इसका सूचन होता है चमगादर्ट द्वारा उत्पंद उच तारत के परादोनी इसपंद आउरोद या कीटों से परावर्तित हो के चमगादर्ट के कानों तब पहुंचते हैं इन परावर्ति इस्पंदों की प्रकिती से चमगादरन को पता चल जाता है कि अवरोध या कीट कहां पर है या किस पेकार का है और पोर प्वाईच मचलियां भी अंधिरे में संचालन बाभोजन खोज में परादमनी का प्यूप करते हैं यानि कि सीधा सा मतलब है कि आपने इसे चमगादर आपने देखियो है कहते हैं कि रात में इसे दिखाईता है नहीं यह अपने अंदर की जो परावसर पर तरंगे होती है इन्हें बेचती है कोई अगर सामने कीट है या पतंग है कोई भी है तो उससे टक्रा कर बापस आ आती है दो सामने कोई आउरूद है रुख जाएगी और नहीं आती है तो आउरूद नहीं है सीधा खाली रास्ता है यह है देखियो इससे टक्रा कर बापस ही आ रही है इसके लिए बोजन का आउरूद बन गया मानो करण की सरजना हम क्यासे सुनते हैं हम एक अती संबेदी कती युकती जैसे कांट कढण कहते हं कि साइथा से सुनते है यह सेवण यह आव इत्ती हो दुआरा बायू में होने वाले करेंगी प्रिवतनों को बिल्दूद संकीतों में बदला बदलता हैं जो सेवन तंदिका से होते हुए मस्तिस्क तक पहुंचती हैं मानो के कान द्वाना सुनने की पिकरिया पर पक्ष के बारे में हम यहां चर्चा करेंगी मानो कान के सयवन वाग देख लिए बाहिए करंड मद करंड और अंता करंड सबसे अंदर वाला यहां करंड पला हो गया यहां मुगत मुखदरग या की नहाई इसके बाद यह आपका यही यहाँ की यहाँ नहाई यहाँ का बिलयाग यहाँ की यहाँ सेवन तंदिका करणावत करणपट यहाँ की सेवन नलिका यहाँ की यह श्टे की नलिका यानि कि बहुत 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 जो भी प्रक्षिती नहमें दिया है बहुत बहुत तरीके से दिया है आप सोचिए कान अच्छे इस्तिती परस्ते है आप सोचिए नाग की जगे कान लगा दिया जाता और आपकी कान की जगे तो किस्तना अजीव लगता लेकिन बड़े अजीव तरीके से डिजाइन का रहा होगा बाहरी कान कर्ण पल्लों कहलाता है यह परीवेश से दौनी को इकतित करता है एक इकतित दौनी से गुजरती है पर एक पतली जिल्ली होती है जिसे कर्ण पटल या फिर कर्ण पटल जिल्ली कहते है जब मतह्यम से कि सम्पीना करंड पठल तक पहुंचते हैं, तो जिल्ली के बाहर की ःड लगने-वाला दाब बढ़ जाता है और यह है करंड पठल को अंदर की ओर दवाता है, इसी प्रिकार व्रिलनर के पहुंचने-पर करंड करंड पठल बाहर की ओर गती करता है इस विकार करण पढ़ा है, कमपन करता है, मध्यकर्ण में विद्मान तीन हट जिया, मुगत दरग, निहाई, ओवालरग, इस्टीरग, इन कमपनों को कई गुना बढ़ा देती है, मध्यम, मध्यकर्ण दौनी तरंगों से मिलने वाली इन सबी, इन दापरियोतनों को आंध्र करण तर संचारित कर देता है, आंत्र करण में करणा द्वारण दापरियोतनों को विद्दो संकेतों में परिवर्थित कर दिया जाता है, इन विद्दो संकेतों को सेवन, तंधिका द्वारा मस्तिष के तक बेद दिया जाता है, मस्तिष इनकी दौनी की रूम में व्याक् आपको बताता है कि आखिर इसका पतलब क्या है। गहनत के अधिकतम मान से नियुमतम मान और पुनाह अधिकतम मान की परिवतन से एक दोलन पूरा होता है। दोलनी का वे विए आवित्ति व्यू यानि की आकार का तरंग देख लेमडा में समन्द भी वराबर लेमडा व्यू। दोनी की चाल मुक्ता संचेत होने वाले मात्यम की प्रक्ति और तापन निर्वर करती है। दोनी की परावर्तन की नियो मनसा दोनी के आपतन होनी की दिसा तथा परावर्तन होनी की दिसा परावर्तन सतय पर खीचे गए। अविल्या में के से समान कौण बनाते हैं और ये तीनों एक ही तल में होते हैं इस पश्ट पिती धोनी सुनने के लिए मूल धोनी तथा परावर्ति धोनी के बीच कम से कम 0.01 एक सेकेंड का समय तराल अवस्थ होना चाहिए किसी सवागार में धोनी निर्वंद भारामबार परविवद्रों के कारण होता है इसे अनुरन कहते हैं धोनी के अविलक्षन जैसे तारत प्रवल्ता तथा गुड़ता संगत तरंगों के गुड़ों तवारन निर्दारित होते हैं प्रवलता दोनी की देविदा के लिए कानों की सालेरिक अनुकरिय है। किसी एकांग चेत अपल में एक सेकेंड में बोजनने वाली दोनी उर्जा को दोनी की देविदा कहते हैं। मानों में दोनी की स्रविदा की आविद्ती का उसत परास आपका 20 Hz से 20,000 Hz तक होता है। स्रविदा के परास से कम आविद्ती की दोनी को अब आउसरब दोनी और स्रवदा के परास से अधिक आविद्ती की दोनी को परादोनी कहते हैं। पराध्वनी के चिकिस्ता और उद्वकी की चित में अनेक उप्योपी है तो यह आपका था 12 चप्टर अब 13 चप्टर में हमें बात करेंगे हम बीमार क्यों होते आकिर इसके बारे में चलिए तो हम लोग बात कर रहे थी और कच्छा 9 वी की हम लोग बिग्जान देख रहे थे यानि की साइंस तो इसमें अभी तरह हम लोग 12 चप्टर आपके खतब कर चुके हैं आज हम बात करेंगे 13 वे चप्टर के बारे में हम बीमार आकिर क्यों होते हैं इससे देखेंगे इससे पहले आपको बता आपने की कच्छा 8 वी से कच्छा 12 तक की हम सभी बुक्स कवर करेंगे जिनमें कच्छा 4 वी से लेकर हम लोग कच्छा 9 वी तक की बुक्स लगवा लगवा कंप्लीट कर चुके हैं 10-11 बारे की और बच्छती हैं उन्हें भी हम लोग कवर कर लेंगे बहुत चल्दी लेकिन आपसे इतना ही करूंगा कि समय रहते हुए इन्हें आप लोग पढ़ लें क्योंकि इनका कोई दूसरा विकल्प आपके पास नहीं है बिना एंसी यह आइटी पढ़े कुछ नहीं हो करने वाला है समझ में आए तो इसलिए समय रहते हुए पढ़ ले और बहुत साधार्ण सब्दों में लिखे गए हैं आपको किसी के मदद की जरूरत नहीं पढ़ेगी बहुत ही साधार्ण सब्दों में लिखे हैं ऐसा कि आपको एक कहानी का रोग देकर पूरा समझाए गया तो आपको में इस सद्ध्याय को भी देख लेते हैं क्रिया कलाब तेरेद समलो एक को सबसे पहले देखते हैं हमने लातूर भोज कस्मीर आदी में आई भूकम अतवत अटवरती बागों को पर भावित करने वाले चक्वाद की विशाय में सुना होगा आप यह कल अपना करें कि इनके जैसी कितनी संभावित आपदाओं से लोगों का स्वास्त किस पेकार पर भावित होगा यदि यह आसपास घटित हो इन आपदाओं की वास्तों में घटने की समय हमारी उपर क्या प्रभाव पढ़ते हैं आपदाओं घटित होने के पश्चात कितने समय तक विवेन पेकार की स्वास्त संबंदी समस्याय पैदा होती रहती हैं पहली स्थिति आपदाओं की समय स्वास्त पर क्या प्रभाव पढ़ता है दूसरी स्थिति आपदाओं की पश्चात स्वास्त संबंदी कौन कौन सी स समस्यां देखने को मिलती हैं और आप सुनते भी रहते हैं कि बाएर आती है उसके बाद बीमारी छोड़ जाती है उससे भी बारते तो प्रभावित हो ही रहे हैं लेकिन उससे भी प्रभावित होते हैं आने वाली बीमारियों से तो देखने के आके क्या है क्या यह बीमारी है इसके रियाकलाप के दोरान हमें यह अनुवाव होता है कि मानव समधाय में स्वास्त एवं रोग एक जटल समस्या है जिसके लिए एक दूसरे से समधित अनेक कारक उत्तरदाई है हम यह भी अनुवाव करते हैं कि स्वास्त और रोग कारत स्वयम में बहुत जटल है जब हम पूछते हैं कि बीमारियों के क्या कारण है और इनकी रोपतां कैसे होगी तो हमें इन अवधानों के अर्प्स जानने होंगे हम जानते हैं कि कोशिकाई सजीवों की मौले के काई है कोशिकाई विबन ने पिकार के रसाइनिक पदार्श जैसी प्रोटीन कार्वोईडिट वसा अत्वा लिपिड आदी से बनी होती है कोशिकाई क्रियासील इस्तल है जिसमें अंदर कुछ ना कुछ क्रियाए सादेवों होती रहती है कोशिकाओं में जटली पिक्रियाएं एवं कुछ अन्य कुछ मरम्मत का कार चलता रहते हैं नई नई कोशिकाओं मनती रहते हैं और हमारे अंगों अत्वा उत्कों में बहुत सी विशिष्ट किरियाँ चलती रहते हैं जैसे हिदय का धड़कना फैपने सांस लेते बरिक्र में निस्पंदन ये द्वारा मूद दुबनना वो मस्तिस्क सोचता है यह सभी किरियाँ परसपर संबंदी थे वो धारन यदि बरिक्र में निस्पंदन ना हो तो विसलिपदार्थ हमारे सरी में एकतित हो जाएगे इस परिस्तिती में मस्तिस्क उचित परकार से नहीं सोच सकेगा यानि कि सौस्त नहीं रहोगे तो कहां से सोच पाओगे इस सभी पारसपरी किरियाओं को करने के लिए और जा तथा कच्छे पदार्थ की आपसकता होती है ओठक कोषिकाएं तथां वोच्त को कार करने के लिए बोवजन के आपसकता होती है ऐसा कोई भी कार्थ जो कुछ पारसफिगाएं हो एवन उचित परकार से कार करने से रोकता है वह हमारे सरी की समचित क्रिया में कमी का कारण हो गाद हखा स्वास्त तथा इसका बेगड़ना, सबसे पहले बात करते हैं, स्वास्त का महत्त गया है, साहर ठकता इसकी क्या है, हम सभी ने स्वास्त सब्द सुना होगा, तथा इस सब्द का प्रया करते हैं, जैसे कि हम कहते हैं, कि मेरी दादी का स्वास्त अच्छा नहीं है, एक जब कहते हैं कि आपकी अभी वेक्ति स्वास्त नहीं है तो इस स्वास्त सब्द का अर्थ क्या होता है या कि यदि हम इस बैसे बर विचार करें तो हम बोध होगा हमें कि इसका अर्थ होता है अच्छा रहने से क्या होगा स्वास्त खराब है यानि कि खराब इस्तिति है आप पास पड़ोस में जाने योग होना अच्छे स्वास्त के पितिक है यदि भी करने ये करने योग नहीं है तो हम कहते हैं कि उनका स्वास्त अच्छा नहीं है जब आपकी रूची कक्छा में पढ़ने की है तो हम कहते हैं कि आपकी अभी विद्धी ठीक है और यदि पढ़ने क की रोकी नहीं है तो कहते हैं कि अभी विद दीस स्वास्त नहीं है अता स्वास्त वधुए वस्ता है जिसके अंतरई quel सारेलिक मासिकआ और सामाजी कार्व समूचित छंदा द्वारा उचित प्रकार से कीермा कि आजा सके अर किया जा सके अब बात करते हैं बैक्ति करते हैं कि स्वास्त कि सारेक्य सारेरिक माज्जिक और सामाजिक घीवन की चंगता की पूर्ण रोपेंड समन्वित इस्तिति है तो कोई भी वैक्ति से स्वैम ही पूर्ण रोपेंड पराथ नहीं कर सकता है सबी जीवों को स्वास्त उसके पास पड़ोस अत्वा उसके आसपास की पर्यावन पर राधारित होता है पर्यावन में बहुत इक कारक आते हैं जैसे उधारन के लिए चक्कबाद हमारे स्वास्त को अनक्पिकार से ब्रभावित करता है मानो समाज में रहता है मानो समाज में रहता है अता हमारा समाजिक पर्यावन हमारे वेक्टी के स्वास्त के लिए अधिक मत हुए हमें गाओं कस्वों अत्वा सहरों में रहते हैं ऐसे स्थानों में हमारे बहुत तिक पदार्थों का निद्धारन सामाधी पर्यावन द्वारा ही होता है सोचिए कूड़ा करकट उठाने वाली एजनसी कचरे का निट्टान ना करें तो क्या हुआ सोचिए यदि नालियों साप नाहों में तो क्या हुआ यदि काफी मात्रा में कूडा करकर गलियों में पेका जाता है अत्वा खोले नाली की रुके हुए पानी में इस्तिर बढ़ा रहता है रहता तो खराब स्वास्त की संभावना बढ़ जाती अत्वा समझने की गोशिश करते हैं किरिया कलाब 3.3 3.2 मैं बार बार एक ही सब्स बोल चुका हूँ कि जो भी करिया कलाब आपके दिये गए हैं इन्हें आप लोग केबल पढ़िए उन निकल जाएएगा इनमें जाना दिमाग भी मत लगाना आप लोग क्या करना है आपको पढ़ना है एक से दो बार और निकल जाएए आराम से पता करें कि आपके इस्थानिय परादी करन पंचात नगर निगम ने ने सौक्ष जल की आप उठती के लिए क्या उपाय किया क्या आपके महले में सभी निवासियों को सौक्ष जल प्राप्त हो रहा है किरिया अकलाब 13.3 पता करें कि आपका इस्थानिय परादी करन आपके महले में उठत्पन कच्रे का निप्टान कैसी करता है क्या परादी करन दो आरा किये गए उपाय परयाद थें यदि नहीं तो इसके सुधार के लिए आप क्या सुझाओ देंगे आप अपने घर में देनिक सब्ताय को उत्पन होने वाले कच्रे को कम करने के लिए क्या करें यहां आप देखते हैं पांच एफएस क्या करना चाहिए यह मल्पदार्थ और स्वस्थ व्यक्ति तरल्पदार्थ जल सुरोत को सुरक्चित करें जल का उप्चार वा संजय सावधानी से करें हाथ बा उंगलियां खाना बनाने या खाना से पूर्भात दोएं और मल्त्याग के बाद हाथ दोएं मक्यों या कीड़े खाद को ढगका रखें मक्यों को नेंदित करें खेदबा मैदान उपयोग करने के पूर्प सब्जियां वफल साप करें खुले में मल्त्याग ना करें बाड़ उचित जलने का सी व्यवस्ता रखें और जल का उपचार करें यह आपका सवक्षिता होगे सफाई साप सफाई एवन सवक्षिता द्वारा रोग संचर से बचाव यानी के रोग से बचाजा सकता है एक बात तो आप लोग भी स्विकार करिए कि जब से दोजार चौदर से मौधिविसासन आया हुआ है तो काफी बदलाओ देखे गए हैं सवक्षिता एक सबसे बड़ा मुद्धरा और सफलता भी रही है इसका सफलता का सरे आप मैं गवर्मेंट से जाना उन सभी व्यक्ति को देता हूँ जो इससे जागरूप हुए आप समझ समस्या ये पिर किसी योजिना के पिति ब्यक्ति सम अगर जागरूप हो जाता है तो समस्या को कभी भी खतल किया जा सकता है तो एक अच्छा काम था है स्वास्त रहने के लिए हमें बोजन की आवस्ता होती है इस बोजन को प्राप्त करने के लिए हमें एक काम करना पड़ता है इसके लिए हमें काम करने की आवसर खुजने पड़ते हैं स्वास्त रहने के लिए हमें पिसंद रहना आवस्त सके यदि किसी से हमारा वेभार ठीक नहीं है और एक दूसरे से डर हो तो हम प्रिसंद तथा स्वास्त नहीं रह सकते हैं इसलिए बैक्तीगर स्वास्त के लिए सामाजिक समानता बहुत आवसर कें हम इसी बेकार सोच सकते हैं कि अनेक समधायक समस्या हैं हमारी व्यक्ति का समार स्वास्त को कैसे प्रभावित करते हैं अब बात करते हैं स्वास्त रहने तथा रोग मुक्त रहने में अंतर क्या है स्वास्त रहने और रोग मुक्त रहने में अंतर यदि हम इसे स्वास्त समझते हैं तो रोग अत्वा ब्राधी क्या है अंग्रेजी का सब्द है डिस्बेस स्वयम को परिभासित करता है बादित आराम रोग का दूसरा अर्थ होता है आसुविदा यगपी सब्द के अर्थ का प्रियोग बहुत सीमत है हम रोग के विषय में तब बात करते हैं जब हमें आसुविदा के विषय कारण का पता होता है इसका अर्थ है कि बिलकुल नहीं क्या इसका अर्थ यह बिलकुल नहीं है कि हम इसका सही तथा अंतिम उत्तर जाने हम बिना कारण जाने यह कह सकते हैं कि कोई व्यक्ति पुरवाहई का सिग्रस्त है हम यह सदुता से पाते हैं कि बिना किसी विसेश रोग से रोग के भी आप स्वास्त हो सकते हैं केबल कोई रोग ना होने का रहत यह नहीं है कि आप स्वास्त हैं नर्तक के लिए अच्छे स्वास्त कार थे कि वह सुरिष्टा पूर्वक अपने स्वरी द्वारा विसम परिस्तितियों की मुद्रा अभी वेक्त कर सके संगीत कार के लिए इस कार थे कि वह लंबा स्वास ले सके जिससे कियो है अपनी वासुरी में स्वर्ट को नेंतित कर सके हमें अपने बिशिट्स छंता को प्राप्त करने का उसर भी वासुरी के लिए आवस सके इस पेकार हम किसी रोग के लग्चणों की अभी बैकती की बिना भी आसौस्त हो सकते हैं यानि कि हमें अगर कोई रोग भी बीमारी नहीं है, फिर भी हम आस्वास्त हो सकती हैं। यही कारण है कि जब हम स्वास्त की विषय में सूचते हैं, तो हम समाज और समधाय की विषय में भी सोचने लगते हैं। और रोग की विशाय में सोचते समय हम सिर्व अपने बारे में विचार करते हैं रोग तथा इसकी कारण देखते हैं रोग किस तरह की दिखाई देते हैं आओ रोग की विशाय में और अधिक सोचें पहले कि हम कैसे पता लगता है कि हमें कोई रोग है अर्थात कैसे पता लगता है कि सरीर में कुछ दोस है हमने छटे अध्याय में पढ़ा है कि हमारे सरीर में अपने एक उतक होते है एक उतक हमारे सरीर के किरियात्मक तंतों और अंग तंतों को बनाते है जो सरीर के विवन्ने कारेयों को संपाधित भी करते है हर अंग हर अंग तंत का अपना एक विसेश अंग होता है जिसका एक विसेश कारवी होता है जैसे पाचन तंत में आमसे तथा आत होते हैं जो हमारे द्वारां खाए गए भूजन को बचाते हैं पेसियों तथा अस्तियों से बना पेशी कंकाल तंत हमारे सरी को समालता है और सरी की गती में भी सहता करता है जब कोई रोग होता है तब सरी के एक अत्वा अनेक अंगों एवं तंतों में किरिया अत्वा सरचना में खरावी परिलक्चित होने लगती है ये बदलाव परीवतन रोग की लक्षण दर्शाते हैं रोग की लक्षण हमें खरावी का संकित देते हैं इस विकार सिर्दर्द, खांसी दस्ट, किसी गाहों में पस यानि की मवादाना ये सभी लक्षण हैं इन लक्षणों में किसी ना किसी रोग का पता लगता है लेकिन इनसे यह नहीं पता चलता है कि कौन सा रोग है उधारन की सिरदर्द का कारण परीच्छा का भई अत्वा इसका अर्थ मस्तिस्क का वरण सोद होना अत्वा धरजनों विविनने बीमारियों में से एक हो सकता है रोग के चन्न बे हैं जिनने चिकेसक लक्षणों के आदार पर देखते हैं लक्षण किसी विसेस अंगे के बारे में सोनिश्चे संकित देते हैं चिकेसक रोग के सही कारण को जानने के लिए प्रयोग साला में कुछ परिक्षण भी करवा सकता है आप समझेए कि आपका कोरोना महामारी अभी चल रही है इसे आप सोच ये क्या कहा जाता है कि आपके पास अगर आपको खासी आ रही है सिर्दर दोरा है, बुखार आ रहा है तो ये लच्छन बताए जा रहे हैं और हो सकता है कि आपको ये सब प्रोब्लम है फिर भी आपको रोना पॉजिटिव ना पाये है ये भी पूरा चांस रहता है तो समझ रहे हैं, जब चेक होगा तब ही मालू चलेगा कि आखिर कौन सी बीमारी आपको है अब बात करते हैं तीब प्रिचन तथा दिरकालिक रोग बीमारी रोगों की अभी बेक्ती बिन बिन हो सकती है और कई कारकों पर निर्वर भी करते है कुछ रोगों की अउधी कम होती है जिनने तीब रोग कहते है हम सभी ने अनुभाव गिया है कि खांसी जुखाम बहुत कम अउधी तक रहते है अन ऐसे रोग जो लंबी आउधी तक अतवा जीवन परयाद रहती है ऐसे रोगों को दीख कालिक रोग कहती है इनका एक उधारन आप लोग एली एली फैंटाइट शिस अतवा भील पाओं रोग कहती है या भारत की कुछ छित्रों में बहुत आम बात है अब बात करते हैं य इसलिए तीन महिनों में कितने लोग दीख कालिक रोग से गिर से थे अगर इन्हें आप पढ़ना है तो पढ़ लीजिए चोड़ना है तो छोड़ सकते हैं आप लोग क्योंकि इस तरह की पैक्टिकल आपको नहीं करना है बार-बार बोलाओं पढ़कि अगर समझ में आ रह होते हैं कोई भी रोग जो हमारे स्वास्त को भी प्रभावित करता है तो यह हमारे स्वास्त को भी प्रभावित करेंगा क्योंकि स्वास्त के लिए सरीट सभी अंगों का समचित कारे करना आवस सके लेकिन तीब रोग जो बहुत कम समय तक रहता है उसे स्वास्त पर होता रहता है हमें से अधिकान से लगबग एक सब्ताय में ठीक जाते हैं और हमारे स्वास्त पर कोई विशेश को प्रवाव भी नहीं पड़ता है लेकिन हम दीकालिक रोग जैसे फैंप्रों के छह रोग टेवी से संक्मित हो जाएं तो कई वरसों के विबार वने के कारण ब दबाई ले लेजिए तब भी इस चैसे साथ दन में ठीक हो जाती है और वैसे भी आप एलाज ना करूआ है तब भी ठीक हो जाती है ठीक है अपने आप आपने चेचस के बारे में सुना हूँ चेचक अगर इसे एलाज भी करवा लिए तब भी उतना ही दिन में ठीक होती है और गाउं में नहीं आप ने दिखा होगा कि इसका इलाज करवाया जाता है बस खाने पीने पर रोख लगा दी जाती है कि देल मध खाना ये मध करना वो उसके बाद अपने आप ठीक हो जाती है यदि आप तीब रोख से पीड़ेते हैं तो आप कुछ दिनों के लिए विध्याले नहीं जा सकते हैं लेकिन अगर दीरकालिक रोख से पीड़ेते हैं तो हमें इस्कूल में पढ़ाने पढ़ाई को समझने में कटना ही होगी और हमारे सीखने की चमता भी कम हो जाएगी अर्थाद हम काफी समय तक आस्वस्त रह सकते हैं इसलिए दिनकालिक रोग तीब रोग की अपिक्षा लोगों की स्वास्त पर लंबी समय तक विपरीत प्रभाव बनाये रखते हैं अब बात करते हैं रोग के कारण, रोग के क्या कारण है, जब हम रोग के कारण के विशय में सोचते हैं, तब हमें याद रखना चाहिए कि इस कारण के बहुत से इस्तर होते हैं, आव एक उधारन लेकर हम लोग दिखते हैं, एक कोई छोटा बच्चा पतले दस्त से ग्रस्त साया है तो हम कह सकते हैं कि इसका सम्हावीत कारण संक्मढ क्या है संख क्यूं संक्रमढ लेकिन अंगला पिया उठत ब हमें पता चले है कि संक्मढ दोसित जल्ब पीने से आता है लेकिन अन् Wy doesn तो दोसित जल पीया है तब इसका क्या कारण Cheek ये बच्चे को ईदस्त लग गया दूसरे को नहीं इसका ना, इक कारण यह हो सकता है, गि बच्चा स्वस्थ में। जिसके पईडाम स्वरूप ऐसा संभा हुआ है, जब यह बच्चे संखमक में आता है, तो वह बीमार हो जाता है, जबकि अन बच्चे नहीं होते हैं, अभी आपने देखा है, कोरोना वारस के चक्र में, कहते हैं कि जो पहले से बीमार है, जिसकी पिती रोधक चमता घड़ च जब आंता हुआ है। फ्राल संखमक हुआ है, वह पहले से बीमार है सिकी से पीड़ेत हो, इसलिए उस पर जल्दी हावी हो जब होते हो, यह बच्या नहीं होते हैं, अपने से नोटता है कि बच्चा स्वास्थ क्यों नहीं हैं, स्वास्त क्यों तर बच्चे का पोरसंद ठ कि गरीबी एक सबसे बड़े कारण और गरीबी एक समस्या की समस्या को उत्पन नहीं करती है हजार समस्या को मैं हमेशा बोलता है हूँ आप लोगों सीखी फिर चाहे मानोजनेत आपता हो या फिर प्राक्तिक आपता हो इससे गरीब जो आतिक रूप से कम जो है वही व्यक्ति इससे जूचता है उसी के सामने प्राब्लम खड़ी होती है ठीक है अब आप सूचिए कि अगर किसी भी व्यक्ति को अगर आप स्वास्तों से देंगे वह पढ़ लिख पाएगा वह पढ़ लिख पाएगा तो अपना रोजिगार खुल उत्फण कर देगा समझ में आपको उसे फिरेका देने की वी जरूरत नहीं पड़ेगी लेकिन यह मामला अलग है 1947 से सभी बातें होती रही है बस बातें होती रही है अब यह वही चल रहा है आप चाइना के देख सकते हैं कि हमसे दो साल बाद यानि कि हम 1947 में आ जात हो चुके थे और चाइना जाके हुआ है और आप कई मामले में हमसे बिटर है चाइना आप खुद देख सकते हैं GDP का मामला देख लिए तो आप समझ सकते हैं कि हमारे हां कि कहीं ना-कहीं तो हमारे हां समस्या है और ये समस्या मुझे लगता है political समस्या बनी हुई है आगे बात करते हैं यह अभी संभावग की बच्चे में अनुवांसिक भिन्नता हो जो रोग कारक की संपर्क में आने पर पतले दस्ते से प्रभावित हो जाता है केबल अनुवांसिक भिन्नता अत्वा कम पोसन भी बिना रोग कारक की पहले दस्त नहीं उत्पन कर सकते हैं लेकिन यह रोग की कारण की सहे भाव रोग के कारण में सहे भावगी बनते हैं बच्चे के लिए साप पानी है, उपलब्द क्यों नहीं था? साध वहाँ जहाँ बच्चे का परिवार रहता है, वहाँ खराब लोग सेवाओं के कारण, साप पानी एक उपलब्द ना हो, इस पकार गरीबी तता लोग सेवाओं की अनुपलब्द देता बच्चे की बीमारी के तीसरे कारण, अभी भी आप सुनते हैं, कुछ भी होता रहा, लेकिन अभी भी मैंने जैसे कई ग्रामी चित देखे हैं, जहाँ पा केते हैं कि दो-तिन किलोमीटर पर एक अस्पताल होना चाहिए, मैंने देखा है कई जगेते, 15-20-20 किलोमीटर पर एक सरकारी होस्पिटल खोला गया है, और जो प्राइबिट होस्पिटल है, वो जूला छाप है, कि अगर जिसे मलेरिया भी नहीं हुआ है, उसे भी मलेरिया गई जक्सन लगा दिया जाता है, तो वही डॉक्टर है, समझे हैं? इसी पेकार आप एसपर्ष्ट हो गया है, कि सभी रोगों के ततकालिम कारण, तथा साहे कारण होते हैं, साती बेमेने पेकार के रोग होने के एक नहीं बहुत सारे कारण होते हैं, संक्रमाक तथा आसंक कारण, हमने देखा है कि जब कभी भी रोग के कारण के विसाय में सोचते हैं, सोचे तो हम लोग स्वास्त एवं समझाय स्वास्त संबंदी कारणों को दिया में रखना आवस सक है, हम इसे विसाय में और चर्चा करते हैं, रोग के ततकालिम कारणों के विसाय में सोचना अ रोग जिसके ततकालिक कारक सूख्छंजीव होते हैं, उन्हें हम लोग संक्रमक रोग कहते हैं, इसका कारण यह है कि सूख्छंजीव समधाय के मैं फैल सकते हैं, और इनके कारण होने पर रोग भी इनके साथ ही फैल जाता है, दूसरी तरफ आप देखेंगे, कुछ रोग ऐसे भी होते हैं, जो संक्रमक कारकों दुआरा । उनके कारण भिन होते हैं, लेकिन बैबाहरी कारण जेजूच्छंजीव नहीं होते हैं, बिसमधाय में फैल सकते हैं, यग भी यह बहुदा आंतरेक एबं आसंक्रमक हैं, ऐसी अन रोगों के बिसे में सोच सकते हैं जो संक्रमक नहीं है अभी आपने देखा है गुश्ची दिन पहले मैंने आर्टीकल ये भी एक आप लोगों को बताया था संकर्मक रोब और आसंक्रमक रोब के बारे में बताएगा था संक्र्मक रोब का मतलब सीधा साय एक से दूसरे में बहुत जल्दी से फ्हलेगा कि अंदर गैंसर नहीं आ जाएगा समझ रहे हैं कि आपको तुरंद कैंसर उसके या फिर रख्त चाप इस तरह की कोई अगर बीमारी है तो यह होते हैं आसंक्रमक और संक्रमक आप देखते हैं कि जैसे कोरोना वायरस हो गया आपका सर्दी जुखाम हो गया यह सभी संक्रमक में आ जाते हैं पैक्टिक ब्रड और नोबल पुरसा कई बरसों से हमें हम यही सोचते थे कि पैक्टिड ब्रड जो आमसाय तथा गरहनी में एसिडिटी समधि दर्द तथा रख्त सराव करता है कारण रहने का सरहने का डंग है पितिक ब्रड की सोचता था कि परेशानी भरे जीवन से आमसाय में एसिडिक का सरा होता है जिसके कारण पैक्टिड ब्रड हो जाता है दो ऑस्टेलिया ये विग्जानी को ने पता लगा है कि एक बिक्टेरिया हेलिकोड, हेलिकोवेक्टर, पायलोरीब, पैप्टिक, ब्रेड का कारण बंदा है पर्थ ऑस्टेलिया के रोख बिग्जानी डॉबिन, बॉरेन, इनका जनम हुआ था 1937 में इनने छोटी-छोटी वक्ताकार बेक्टेरिया, बेक्टेरियाओं को अनिक रोगियों के आवासय की निचली बाग में देखा था बेरी मारसल इनका जनम हुआ 1951, एक्टेकेसर ने बॉरेन की कुज में दिलसच पी ली और उनने इन सरोटों से बेक्टेरिया का सम्मधन करने में सपलधा भी प्राप्त की अपने उक्चार के अध्धन में मारसल इनका बॉरेन ने पता लगा है कि रोगी के पेक्टिक बेर्ड का उक्चार तभी हो सकता है जब वेक्टेरियाओं को आवसय में मार दिया है मारसल इनका बॉरेन की इस अध्भुत कार के लिए विश्च संग्धाय अवा लिए कि पेक्टिक बिरण अब्दीक काले के वं आसाहय रोग इस्तिति वाला रोग नहीं रहा है बलकि कुछ समय के तड़ कि समय तड़ पिती जैविक यानि कि एंटिवायोटिक के उक्चार स इसे ठीक किया जा सकता है यानि कि ये बहुत बड़ी कोई प्रॉबलम नहीं है आप समझे कि कुछ दिन बाद वैक्सीन बन जाए और उसे ठीक हो जाए ठीक होने लगे और ये इसे ना के बरावर मानने लगे लोग तो आप क्या कहेंगी कि एक समय बहुत प्रॉबलम होई उसके बाद सब सामान हो चुका था जो इसे बनाएगा उसका नाम हमिशा या रखा जाएगा इत्यास में समझ रहे हैं आँगे चलते हैं लोग इस खोज के लिए मार्सल और बोरेन सहाब को सरीर के लिए विज्ञान तता वस्दी के लिए सन 2005 में सहीत दुरूब से नॉबल विरुसकार से भी सम्मानिक किया गया था यानि कि नॉबल विरुसकार भी दिया गया था रोगों के ठैलने के तरीके और उनके उप्चार की विधियों तथा समःदयक इस तर पर उनके निवारें की विधियां बिविन रोगों के लिए फिर निविन होती हैं यहां पर यह निर्वक करता है कि इनके ततकाले कारण संकर्मक हैं या फिर आसंकर्मक अब बात करते हैं संक्रमत रोगों के बारे में संक्रमत कारण हमने देखाए कि सजीब जगत की संपूर्ण विवित्ता को कुछी बर्वों में विभाजित किया जा सकता है विवेने जीवों का बरगी करण कुछ सामान गुड़ों के आधरपट कर सकते हैं रोग उत्पान करने वाले जीव इन में से अनेक परगों के अंतरगत आते हैं इन में से कुछ वाइरस हो गए, कुछ बेक्टेरिया हो गए, कुछ फंजाई यानि की कबब हो गए कुछ एक कोसिक जनतु अत्वा पोटो जुगा हो गए कुछ रोग बहु कोसिक जीवों जैसे अनिक पेकार की क्रीमें भी इसमें साभिल रहते हैं वाइरस के होने वाला सामान रोग जैसे खासी जुखां, इन्कलुइंजा, डेंगू गुखार, एड्स और आप ले सकते हैं कोरोना कुछ लोग जैसे की टाइफाइड, वुकार, हेजरा, छैरो, एंथेक्स, बेक्टेरिया द्वारा होते हैं बहुत से सावान तुचारोग विविन पेकार की भंजाई द्वारा होते हैं पोटो जुआ से मलेरिया, अत्वा कालाजार नामक रोग हो सकते हैं या आपके प्रेलेंट से में अधिकतर कुस्चन्स बश्ग जाते हैं वो पता है, प्रेलेंट से में सब्से जानदा आपका वाईलोगी पर ध्यान दिया जाता है हेज हैक्स, deliberately से कमी कुस्चन्स पूँच जाते हैं आपके विज्ञान के चित में पूछे जाते हैं, तो आपके बायलोजी से पूछे जाएंगे, उससे भी सबसे जाना आपके मानो विज्ञान से समझ लेते हैं, आथ किर्मी संक्रमण से परचत हैं, इसे पिकार फील पाओ, नामक रोग भी आपका किर्मी की विविन स्पेशि की विदी निलधारित करते हैं, इन बर्मों के पितिक सदस्तों के जैबिक गोड़ों में समानता है, जैसे वाइरस, बैक्तेरिया आदि, उधारन के लिए सभी वाइरस परपोसी की गुछकाओं में रहते हैं, लेकिन बैक्तेरिया में ऐसा कम यही देखने को कम ही होता है, वाइरस बैक्तेरिया तता फंजाई में गोड़न अतन तेजी से, तेजी से होता है जबकि तो लात्मक रूप से किर्मी में गोड़न बंद यानि की दीमी गती से होता है, बर्गीकन के इंसाल सभी वैक्तेरिया एक दूसरे से वाइरस की अपिक्षा अधिक निकट होते हैं ऐसा वाइरस में भी होता है, इसका अधिया है कि अनिक जबकिरिया सभी वैक्तेरियाओं में समान होती हैं, लेकिन वाइरस बर्ग से बिन होती होती है, इसके पाइडाम सौरू औस दी जो कि किसी बर्ग, मैं किसी एक जबकिरिया को रोगती है, तो यह उस बर्ग के, यह उ उस बर्ग के अन सदस्वों पर भी इसे प्रिकार के प्रभाव डालेंगे लेकिन वह वही गौश्दी अन बर्ग से संब्धित रोगाड़ों पर भी प्रभाव नहीं डालेंगे हम एंटवाड़िक का भी उधारन लेजते हैं इस आमानता विक्टेरिया के मत्शूर जवरसायनिक मार को बंद कर देते हैं उधारन के लिए बहुत से व्यक्टेरिया अपने रख्चा के लिए कोश्का वीती बना देते हैं मानाव की कोश्काएं कोश्कावीती नहीं बना सकती है इसलिए पैनिसलीन का प्रभाव हम पर नहीं होता है पैनिसलीन ऐससे सभी बेक्टेरिया को प्रभावित करेंगे जिनमें कोश्काएं कोशिकाएं बीती बनाने की विक्तिरिया होती है इसी पिकार बहुत से एंटिवायोटिक बेक्टिरिया की यह एक स्पिसीच को प्रभावित करते हैं ना कि केवल एक स्पिसीच को लेकिन वायरस में ऐसा माग नहीं होता है यही कारण है कि कुई भी एंटिवाइटिक वायरस संक्मड़ पर प्रभावकारी नहीं है यदी हम खासी जुखाम से गरत्त हैं तो बि山 लेने से रोब टिति उसकी समय ओधी कम नहीं होती सब्सक्राइब लेकिन और भी एंटिवाइटिक व्यक्तेरिया संह्मड पर भी ना उपयोग हुगा ना पी वाइरस संह्मड पर या कुछ आपके बेक्टिरिया चित में ती द्वारा एंगित किया गया एक चित में सफित रेखा 500 नैनोमीटर माप को दरसाती है जो एक माइक्रोमीटर का आधार है एक माइक्रोमीटर एक मिलीमीटर की एक हैयार विभाग की बराहर हुद है यह मांचेत इस बात को दर्चाता है कि हम किसी कितनी सूर्च बस्तूओं को देख रहे हैं सौजन इमर्जिंग इनफेक्ट फैक्षन इस डिजीज सीडी एस यूकित का एक जर्णल है फिर आपका तेरे दिसमलाव एक भी है यहां आप देख रहेंगे इस्टे फाइलो फाइलो को काई बैक्टिर्या जो मुहासे का कारत है वह पर वाइव और की रिखा पांच माइक्रो मीटर माप को पिदरसित करती है इससे देखिए ग्यारत तेरे दिसमलाव एक उसी पोटो जुए टिपनो सॉमा वह निंदालू ब्रादी का कारत है टिपनो सॉमा तो कुछ तस्तरी नुमानाद लाल रगती कोश्काओं के साथ पिदरसित किया गया है जिससे आपको उसके आकार का पता चले सके और कॉपिराइट औरिपोच हेल्थ एंड साइंस उनिवर्सिटी यूससे से लिवे है यह आप देख रहे होगी 13.1D लेसमानिया, काला जार, ब्राधी कारक प्रोटो जिवा या जीब अंधाकार तथा पितेग में एक चावुक नुमा सरजना होती है बिभाजित होते ही जीब को तीर द्वारा दरसाए गया 13.1E, गोल किरमी, इसके रेस, लुम्री कोई डिस, छोटी आथ में पाए जाता है, चाल सेंटीमीटर की स्केल की माप का ये, बैस्क, गोल किरमी की आकारिक की अनमान के लिए बहुता है इस तरह अब बात करते हैं रोग के फैलने की साधन, संकमार के रोग कैसे फलते हैं, बहुत से सूखने जीबी है, कारक, रोगी से अनस्वस्त मनुस्त तक बिविन्ने तरीकों से फैलते हैं, अर्था भी संचारित हो सकते हैं, अथा इन्हें संचारी रोग भी कहते हैं, क्या कहते है कलते हैं और जब उसके समीब कोई अनबैक्ती हो स्वास द्वारा वो ये भूने उसके शरीर में प्रिविस कर जाती है और इन से सुख्षिजिवों को नए संचमर्ण करने का आउसर मिल जाता है वो वायू द्वारा फैलने वारे रोग जोधार हैं खास्थी जुखाम निमोन हम सबी ने ऐसा नुबाओ किया होगा कि जब हम किसी खासी जुखाम से गरस्त बैक्ती के पास बैठते हैं तो हम भी खासी जुखाम हो जाता है जहां पर अधिक भीड होगी वहाँ पर हबादवारां फैलने वाले रोग भी अधिक होंगे जल्दवारां भी रोग फैल सकते हैं यह संकमणी रोग यह था है जासे गिर्सित रोगी की अपसिष्ट पेजल में मिल जाते हैं और यदि कोई स्वस्थ ब्यक्ति जाने अंजाने में इस जल को पीता है तो रोग आणू एक स्वस्थ ब्यक्ति में प्रविश कर जाता है जिससे वह भी ब्यक्ति इस रोग से गिर्सित हो जाता है और ऐसे रोग अधिकतर साफ पे जल ना मिल लेके कारण पहलते हैं चोटी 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 बूंदकें बाई के वेकसित के साथ मिन्टों से घंटों तक बातावर में प्रभावित होती रहती है लेंगिक किरियाओं द्वारा दो लोग सारे जो रूप से एक दूसरे के संपर्ख में आते हैं अताहर या आश्चा जनक नहीं है कि कुछ सूख चुझी रोग जैसे सिपलिस अत्वा इर्स लेंगिक संपर्ख के समयर एक साथी से दूसरे साथी में स्थान विलती हो जाते हैं या भी पियासे लेंगिक संपर्व सामन्स संपर्ख जैसे हाथ मिलान अदवा खेलकूण जैसि किशती अदवा और कोई अन विधी जिसमें हम सामाजिक रूप से एक दूसरे के संपर्ख में आते हैं नहीं फिलती है ठीक है एर्स लेंगेक्समट के अत्रिक्त. रभ्ता के इस्थानान्सी द्वारा भी यह संपपत होता है। यानि कि यह 12 को यचाईव वायरस है थीक्ट? दूसरी को अगर उसका जो रख्ते अगर दूसरी को दिया जाता है तो उसमें भी हो जाता है। उसके द्वारा में फिलता है जैसे एड से गरिस्त बैक्ती को ख़ारत स्वस्थ बैक्ती को इस्थानान्तित किया जाए अत्वा अध्वा से oystersů को इस्थनेपान द्वारा में ये रोग फिल सकता है हम एसी परियावन में रहते हैं जिसमें हमारे अतरिक्त अन्नी जीप भी रहते हैं इसलिए कुछ रोग अन्न जन्तुऊं धुआरा हमी संचारित यानि की फैलते हैं इस जन्तु रोगाणूं संकमर करने वाली कारक को रोगी से लेकर अन्न नए पौसी तक पहुंचा देते हैं अताहि मद्यस्त का काम करते हैं जिन्हें हम रोग वहाग यानी की वेक्टर कहते हैं सामान रोग वहाग का मच्छर एक उधाना ले सकते हैं मच्छर बहुस्ती यसी species जिन्हें अत्यदिक पोसंड की अवसकता होती है जिसे वे परिपक अंडे उत्वन कर सकें मच्छर अनेक समतापी प्राणियों जिसमें मनुस से भी सामिल है पर निर्भाय करता है इस पेकार वे एक मनुस से दूसरे मनुस में रोग को फैलाते भी है देख लिए रेवी से संक्मित पसु अगर यह कुट्ता मानों को काट लेता है तो रेवी जाने सुनाओगा कीट भी मच्छर बोजन के द्वारा भी परुच संपर्ण बायु द्वारा बेक्ती के संपर्ण के फैल सकते हैं रोग संक्मण के सामन तरीके हो गया है इस तरह से फैल सकते हैं एक से दूतरे में अब बात करते हैं अंग विसिष्ट अतवा उतक विषिष्ट अभी बैटी विविन न सादनों द्वारा रोग उत्पन करने वाले सुक्छ जीब सरी में प्रविष करते हैं पर एक कहां जाते हैं सुक्छ जीब की अफेक्चा शरीर बहुत बढ़ा है इसलिए हमारे सरीर में बहुत से इस्थान अंग उतक आ दिये जहां से सूख्चमजीप जा सकते हैं क्या सभी सूख्चमजीप एक ही अंग अद्वा उतक में जाते हैं अद्वा बिन बिन इस्थानों पर जाते हैं सूख्चमजीब के विवन इस पिसेज सरी के विवन भागों में वेक्जित होते हैं ऐसा चुनाव उनकी प्रविश की दिस्थान पर निर्भग करता है यदि ये हवा से नाख द्वारा प्रविश करें तो ये फैंपरों में जाएंगी यह सब्सक्राइब एकिरिया से होने वाले च्छह रोग में उता है यदि ये मोहिके द्वारा प्रविश करें तो ये आहां नाल में रहेंगी जैसे टाइफाइट रोग उतपन करने वाले वेक्टेरिया इसमें सामिल है अत्वा ये यक्रित में जाएंगे जैसे हेपेटाइटिस बेक्टिरिया जो पीलिया के कारण होता है लेकिन याद रखी ये सदेव ऐसा नहीं हो सकता है HIV जो वायरस है जो लेंगिक अंगों द्वाना सरीर में प्रिविस करता है लसी का ग्रंतियों में फ्यलता है मलरिया उपन करने वाली सोखियु जो मच्छर के कारण के सरीर में प्रिविस करते हैं देएक्र네요 में जाते हैं उसके वाल लाल लोदिर कोछिकावं में आते हैं इसे विचार जापारानी मस्तिस्क जो जिसे इंसे फ्लाइट एस कहते हैं जो और उत्पन करने वाला वायरस भी मच्छर के गाठने से सरीन में पहुंचता है। लेकिन यह मस्तिस्क को संक्यमेत करता है। जिस उतक अधवा अंग पर सूख जी आखमट करता है। रोग के लक्षण तथा चेन उसी पर निर्वार करते हैं। यदि पहंपड़ों पर आखमट होता है। तब लक्षण खासी अधवा कम सांस आना होगी। यदि यक्रत पर यह आखमट करता है तुपी लिया होगा। यदि मस्तस्क पर यह आखमट करता है तुश्य दर्द, उल्टी आना, चक्कर आना, बेवसी आना यह सभी लक्षण हो सकते हैं। यदि हम जानते हो कि कौन से उतक अधवा अंग पर आखमट हुआ है तो उनके क्या कारे हैं। तो हम संक्रमट के चिन्न अधवा लक्षणों का नमाल लगा सकते हैं।। ओधिक तर्द, डॉक्टर क्या करते हैं। यही तो करते हैं। देखाओगा आपने। संक्रमक रोग के उतक विशेष्ट परभाव के अतरेक तुन के अन्न सामान परभावी होते हैं। अधिकान सामान प्रवाव इस पर निर्भा करते हैं कि संक्रमक से सरी का पिती रक्षा तन्त क्रियासी लोग जाए एक सक्रिय पिती रक्षा तन्त प्रवावी तूतकों के चारों और रोग उत्पन करने वाली सूख्ण बीजों जीवों को मारने के लिए अनएक कूछ कामें की बनने के पिकरम को सोत कहते हैं इस पिकरम के अंद्रगत स्थानिय प्रवाव जैसे फूलना तठा जर्द होना और सामान प्रवा जैसे गुखार होते हैं कुछ मामलों कि में संकमण की विसेश्ट उतक अधी सामान प्रभाव को लक्षित करते हैं उधारन के लिए HIV संकमण संकमण में वायरस पिती रख्ट अतंत में जाते हैं और इसके कार को नश्ट कर देते हैं इसकार इस पेकार HIV से बहुत से प्रभाव इसलिए होते हैं क्योंकि हमारा सरी पिती दिन होने वाले चोटे संकमणों का मुकावला नहीं कर पाता है हलकी खासी जुखाम से भी निमोनि जो के कारूं भी बगते हैं हमें यह भी स्मार्ट याद रखना आवस्तक है कि रोग की तीबता ही अभी वेक्टी सरीन में इस्ते सोक्षे जीवों की संख्या पर निर्वर करते हैं यदि सोक्षे जीव की संख्या बहुत कम है तो रोग की अभी वेक्टी भी कम ही होगी जीवित को सूप्ष जीवों की संक्या को निर्वाज दिधारित करता है इस बिसे मैं हम सद्याय में की अंध में पढ़ेंगे अब बात करते हैं उपचार की नियम जब आप बीमार हो जाते हैं तो आपकी कुटम की सदस क्या करते हैं यानि कि आपका बरिवार क्या कहता है। क्या आपने कभी सोचा है कि आपको समय सोने के बाद अच्छा क्यों अनभाव करते हैं। उपचार में दवाई का उप्चार करते हैं। अब तक कि ज्ञान के आधार पर ऐसा लगता है कि संक्रमक रोगों के उप्चार के दो उपाय है एक तो है कि रोग के प्रभा को कम कर दे दूसरा रोग के कारण को समप कर दे पहले उपाय के लिए हम ऐसा उप्चार करते हैं जिसके लक्षण कम होते हैं लक्षण पराज सोथ के कारण होते हैं उधारन के लिए हम बुकार, दर्द, अत्वा, दस्त को कम करने के के लिए दवाईं का उपयोग करते हैं हम आराम कर उज्या कर सकते हैं जो हमारी स्वास्त होने में साहिता भी होगी, लेकिन इस पकार की लक्षान आधारी दुख्चाल स्वैम में संकरमक सूक्ष्म जीवों को समप नहीं करेंगे और रोक ठीक नहीं होगी, इसके लिए हमें सूक्ष्म जीवों को मारना ही पड़ेगा, हम सूक्ष्ण जीवों को कैसी मालते हैं कि इनने खतम कैसे करेंगे सूक्ष्ण जीवों को मानने की एक विदी ए कि वस्तियों का उप्योब किया जाए हम पहले ही पड़ चुके हैं कि सूक्ष्ण जीवी विवने वर्गों में आते हैं यह वाइरस हो सकते हैं, बेक्टेरिया बन जाई, अत्वा फोर्टो जुगा भी हो सकते हैं जीवों के बिदेग बर्ग में कुछ आवस्त जहों रसायनिक, जह पिक्रियाएं होंगी, जो इस बर्ग के लिए विसिष्ट होंगी, और अन बर्गों में नहीं होंगी यह पिक्रियाएं नई पदात बनाने के बिदेग चरण अत्वा सुसन को हो सकते हैं इन मार्गों का उपयोग हम नहीं करते हैं, उधारन के लिए हमारी कोश्का है ऐसे पिक्रम से नई पदात बना सकते हैं जो बेक्टेरिया के पिक्रम से बिननो हमें ऐसी ओस्दी का उपयोग करना है जो हमारे सरेरी को प्रभावित किये विना कि बिक्टेरिया के संसलेसी मार्क को रोख सकें ऐसा एंटिवायोटिक से सम्मव है इसी पिक्रिया पिकार कुछ ऐसी ओस्दिया है जो मलेरिया की परजीवी पोडो जुगा को मारती है लिए अपने जीवन पे क्रिया के लिए हमारी मसीननीरी का उप्यूव करते हैं इसका अर्थ है यह है कि आप प्रूमड करने के लिए अपयक्य करत कम वाईरस भिसिष्ट लग्च होते हैं इन सीवाओं के बाब जूद अप्रभावसाली एंटिवाइरल और उस्थियां भी उफलत दें उधारन के लिए HIV संकमर्थ को नियंतित करने की उद्धी फिर आपके निवारन की सिद्धान्थ अभी तक हमने पढ़ा है कि किसी व्यक्ति में कोई रोग है तो संकमर्थ से कैसे चुटकारा मिल सकता है संकमर्थ को रोगों से चुटकारा पाने की तीन सिमाए है पहली यदि कोई एक बार विमार हो जाए तो उनके सारी रिक कारियों को बहुत थानी होती है और फिर फूरी तरह से स्वस्त नहीं होते है दूसरी है उपचार में लबा समय लग सकता है अता सही उपचार होने पर भी रोगी को विस्तर पर लंबी समय तक आराम करना पर सकता है तीसरी हो सकती है कि संग्वेत रोगी अनव्यक्तियों में रोगों को फैलाने का सिरूत बन जाए इससे उपयोप कटनाईयां और बढ़ जाएंगी इसलिए रोगों का निवारन उपचार से अच्छा है हम रोगों का निवारन किसे कर सकते हैं इसकी दो विदिया हैं एक सामन और दूसरी रोग विशिश्ट संक्मर से बचने का की सामन विदिय की रोगी से दूर है इससे हम संक्रमक सूक्षम जीवों से बचाओ कर सकते हैं यदि हम उनके फैलने की विदियों को जानते हैं तो हम बड़ी सुगंता से सुगंता हुई बातोड बायू द्वारा फैलने वाले सुग्षम जीवों से बचाओ के लिए हम खुले स्थानों में रहें और भीड़ बरे स्थानों पर ना जाए जलोड यानि की जल द्वारा फैलना सुग्षम जीवों से बढ़ने के लिए हम साप जल पी हैं इसके लिए आप पानी में इस्तित सूपचिंजीवों को मारने के लिए उपाय कर सकते हैं रोग बाहग सूपचिंगीव से बचने के लिए हम साप पर्यावण में रहना चाहिए ऐसे बातावण में मंचर उत्पन नहीं होते हैं स हाँ संकरमक रोगों से बचने के लिए सौखिता आवश्त था परियाबंट से संबंदीद विश्वाओं के बत्रिक संकरमक रोगों से बचने के लिए और भी अन्य सामान नियम है नियमों की बात करने से पहले हम एक पिसंट हुचते हैं कि जिसकी योर अभी तक ध्यान नहीं गया, फ्रया हम पिती दिन संकमर से गुजरते हैं, यदि कक्षा में कोई विद्यारती खांसी युकां से पीड़ते हैं, तो ऐसा संभाव है कि उसके आसपास के विद्यारती भी संकमरत हो जाएं, लेकिन हम सभी बास्तव में रोग से पीड़त नहीं ह होता है, इसका कारण है कि हमारे सवीर में इस पिती रक्षा तंद जो रोगाणियों से लड़ता है, लड़ता रहता है, हमारे सरीर में विशिट कोशकाएं होती हैं, जो रोगाणियों को मार देती हैं, हमारे सरीर में जैसे कि एक ही कोई संकमर रोगाणू आता है, एकोशक पिती रक्षा एक कोस्काएं संख्मण को फैलने से पहले ही समाप्त कर देती है जैसा कि हमने पहले देखा है यदी रोगाणूं की संख्या नेंतित हो जाती है तो रोग की अभी विद्ध ब्यक्ति बहुत कम होगी अर्था शंक्रमक रोगाणूं से संख्मित होने का यह नहीं है कि हम कोई बिस्शिस बीमारी होगी है एक सीधा सा मतलव है कि आप समझ सकते हैं कि आपके अंदर जो पिती रोधक चंता है इसे आप आरमी लेख सकते हैं आरमी से तुलना कर सकते हैं कि माल ने जे कोई आतंगव चमता तगड़ी है और उसे मार गिराती है रोग को तो वो रोग आपके अंदर नहीं पहले, अगर पिती रोग चमता नहीं कर पारे ही काम उस पर हावी नहीं हो पारे ही तो रोग पहलना सुभावी कर दूह गंबीर संक्रमक रोग पिती रक्षातंत की आसफलता को इंगित करता है पिती रक्षातंत हमारे सरी में विश्तित अंतंतों की तरह सफल नहीं होगा यदि हम परयाप्त भोजन तथा पोशन पराप्त ना हो इसलिए संक्रमार प्रोगों से बचने के लिए दूसरी मूल आवस्था है उचित मात्रा में सब के लिए भोजन की उपलब दिता है यहां किरिया कलाब दिया गया है इसे भी देख लिए तेरे दसमलोग 6 अपने मौले में एक सर्विश छड़ करो दस परिवारों से बात करो जिनके रहन सहन उच्छे स्तर का हो जो अच्छी पिकार रहते हैं और दस ऐसे परिवारों जो आपकी अनुमान के अंसार गरीब है इन दोनों परिवार में बच्चे होने चाहिए जिनकी आयू 5 बर्स से कामा पिते एक बच्ची की मुचाई मापो और आयू लिखो तथा एक गराब मनाओ क्या बर्ग में कोई अंतर है हाँ यदि उनमें कोई अंतर नहीं है तो क्या आप यह निसकर्स निकाल सकते हैं कि स्वास्त के लिए अमीरी गवीवी का कोई मत नहीं है एस संकमर से बचने की सामान विधिया होती है बिशिष्ट विधिया क्या है एक विधी रख्चात्मत के विशिष्ट गुडों से सम्मते थें जो प्रयाद रोगाण उसे लड़ते रहते हैं इसे समझने के लिए एक उधारन लेते हैं इन दिनों सारे विश्ट में चेचक नहीं है लेकिन सौ बर्स पहले चेचक मामारी बहुत होती थी ऐसी स्थिति में लोग रोगी के पास आने से डरते थे क्योंकि उन्हें डर होता था कि उन्हें भी चेचक नहीं हो जाए चेचक वही है आप लोग अपनी छोटी माता कहते हैं जिसे गाउं गिराविट चित में लेकिन एक ऐसा भी वर्ग था जो चेचक से नहीं डरता था वह बर्ग चेचक के रोगी की सेवा करता है यह वह बर्ग था जिसे बहुत बयानत चेचक हुगा था लेकिन फिर भी जीवित रहे लेकिन उनके सरीर पर चेचक के बहुत सी दाग थे अर्था थे आपको एक बार चेचक हो जाए तो आपको चेचक रोग पुना होने की संभावना नहीं होती है इसलिए एक बार रोग होने पर उसी रोग से बचने की यह भी दिया ऐसा इसलिए होता है कि जब रोगाणू पिती रख्चा तंत पर पहली बार खाकमड करते हैं तो पिती रख्चा तंत रोगाणू के पिती किरिया करता है और फिर इनका इसिट रूप से समड कर लेता है, यानि कि इसे पर्चित हो जाता है इस पेकार जब रोगाणू या उससे मिलता जुदता है, रोगाणू संबर्ग में आता है तो पूरी सक्ती से उसे नश्ट कर लेता है इससे पहले संकमण की आप एक्छा दूसरा संकमण सेगी समाप्त हो जाते हैं या पिती रख्चा करन की नियम का आधार है एक तरह से आप इसे सीधा सा समझ सकते हैं कि आपकी किसी से दुस्मनी हो गई वो आपको एक बार हानी पहुंचा चुका है तो आपने उसे पहचान लिया है जब भी आप दुवारा वो मिलेगा तो आप उसे पहचान जाएंगे उससे दुरी बना लेंगे ठीक है या पिर उसे आप उसकी आदत को पहचान जाएंगे उससे निपट लेंगे हम कह सकते हैं कि टीका करन का सामान नियम यह है के बाद रोग करने से रोगते हैं, आपने बच्पन में एक रोग पोलियो कटी का लगवाया होगा, इसका सीधा सा मतलब होता है कि आपके अंदर एक पितीरो दक चमता डाल दी गई है, कि अगर आपको आगे कभी जाकर पोलियो होता है, तो वो आप पर हाभी नहीं होगा, औ और उसे खतम कर देगी आपकी पितीरो दक चमता, पितीरगचा, परमपरावं के नुसर भारती तरह चीनी चेकिस्ती है, तंत में कभी कभी जानबूद कर, चेचक से पेड़त ब्यक्ती अत्वा स्वस्थ ब्यक्ती की तो चागो, आपस में रगड़ते थे, उन्हें ऐसी आ आपकी गवाले जन्हें गोचेचक हुई है, उन्हें महमारी की समय भी चेचक नहीं हुई, गोचेचक मंद रोग है, जैनर ने जानबूच का लोगों गोचेचक दिया, जैसा की तस्वी में दिखाए गया है, इस तरह से, इस से उन्होंने पाय किया भी लोग चेचक के पि अर्था होता है इसका वैक्सीन या, इस आदार पर वैक्सीन अतवाट टीका सब्द आया, जिसका हम आजकल उप्यूप करते हैं, और आपने सुना होगा कि यही वैक्ती थी आपके, जैनर साहब जिन्होंने टीका की कोच की थी, एड़वर्ड जैनर, इसे बहुत से टीके आजकल उप्लब्द हैं, जो संकर्मक रोगों का निवारंग करते हैं, और रोग निवारंड का विसेष्ट साधन बदान करते हैं, टिटनेस, डिफ्थेरिया, कोकाल खांसी, चेचक, पोलियो, आदीके टीके उप्लब्द हैं, य पारकारी स्वास्त कारकरम चलते रहते हैं, आपने देखा हुआ, ऐसे कारकरम तभी सफल होते हैं, जब कि ऐसी स्वास्त सुगजाय सभी बच्चों को परापत हो, क्या आप इसका कारास हो सकते हैं, जैसा क्यों होना चाहिए, हैपटाइटिस के कुछ वायरस जिसमें पीलि एक पिती पिती रक्ची हो चुका होता है, इसका कारण है कि वह पानी के द्वारा वायरस के प्रभाह में आ चुका हो, इन परिखतियों में आप टीका लगनाएं, यहां देख सकते हैं, क्रिया अगलावती रहते सम्लों साथ, संख में कुते अतवा अन जन्दूओं के काट ने से रोकने के लिए क्या कर सकता हैं? चलिए तो आपने आखेर इसमें क्या क्या पढ़ा है अद्धियामें, और पढ़ने का उद्देश क्या था? स्वास्थ बेक्टी की सारेरिक और मालसिक सामाजिक जीवन की एक समख समनवित अवस्था है किसी स्वास्थ उसके किसी का स्वास्थ उसके बहुतिक पर्यावन और आर्थिक अवस्था पर निर्भर करती है रोगों की अवदी के आदार पर से तीब या पर दीख कालिक दोग बर्गों में विवाजीत कल सकते हैं रोग के कारक संकरमक भी हो सकते हैं और आ संकरमक भी हो सकते हैं संकरमक कारक जीवों के वेमिने बर्ग से हो सकते हैं ये एक कोसिक, सूप्च जीब, अत्वा बहु कोसिक भी हो सकते हैं। रोग का अप्चार उसके कारण, रोगवणवियों के बर्ग की आधार पर किया जाता है। संक्मक कारण, बायू, जल, सारीरिक संपड, अत्वा रोग बाहग द्वारां फिलते हैं। रोगों का निवारां सफल उप्चार की अपेच्छा अच्छा है। संक्मक रोगों का निवारां जन्स्वास्त स्वाक्षिता विद्वियों द्वारां किया जा सकता है। जैसे संक्मक का कारण कम हो जाते हैं। टीका गर्ण द्वारा संक्मत रोगों का निवारन किया जा सकता है। संक्मत रोगों के निवारन को प्रभावसाली बनाने के लिए आप सके कि सारुजनिक स्वाक्षिता और तथा टीका करे की सोज़ा सभी को उपलब्द रहे। यह आपके अभ्यास के लिए कुश्चन से दिए गए हैं। इन्हें भी देख सकते हैं आप लोग और पीडिया आप आप लोग डावलोड कर देजी टेलीग्राम से ठीक है। चलिए को हम मिलते हैं अंगले अद्धियाय में, 14 वे अद्धियाय में बात करेंगी प्राक्तिक संपधा के बारे में। तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT कक्छा नौवी की बिग्यान के बारे में। तो ये आपकी ककछा 9 की लाथ वोक बची हुह है। इसके खतम होने के बाद आपकी 9 की सभी वोको कमप्लीट कर वा दिगे हैं। और उसके बाद आपकी कक्छा 10, 11, 12 की वोको बचती हैं, उन्हें भी वह लोग बहां जल्दी कवश लें। आप सभी लोग एक बात याद रखिए, अगर आप इस्टिट PCS या फिर सिविल सब इसकी तैयारी कर रहे हैं, तो समय रहती हुए आप लोग इन बुक्स को पढ़ लें, क्योंकि ये इतनी मात्कून आपके लिए हैं कि इनका कोई दूसरा भी कल्प नहीं है, इन्हें बिना पढ़ें, आप कुछ नहीं उखाल सकते हैं, तो इसलिए समय रहती हुए इन्हें आप लोग पढ़ लें, तो इसमें बात कराएंगे हम लोग प्राक्तित संब्धा, यानि कि Natural Resources, हम सभी लोग जानते हैं कि हमारी पिथवी ही एक ऐसा ग्रह है, जहां जीवन वित्वाने, यानि कि लोग तो रहते हैं, जीव रहते हैं, पसुव रहते हैं, इस तरह के सभी जीवन संभव है, पित्वी पर जीवन बहुत सारे कारकों पर निर्भर करता है, हम यह भी जाते हैं कि जीवन के लिए परिवेस्ता, जल, तथा भूजन की आवस्ता होती है, पित्वी पिथिवी पर ये संपदा कौन-कौन सी है, एस्थल, जल एवं बायू है, पिथिवी की सबसे बाहरी परत को इस्थल मंदल कहते हैं, क्या कहते हैं, इस्थल मंदल कहते हैं, पिथिवी के 75-35 भाग पर जल है, कितने 75-35 यानी की दो तेहाई भाग पर जल है, यह भूमी के जल क यह सी आ से रोंग में पायाता है इन सभी को ज Viele केफें यह कहते हैं यह जाल मंडल बायों जो पूरी पितवी को कंबल साह करेकी रहेति हैं उसे हम लोग बाय मंडल कहते हैं जीवित पदार्थ वही पाय जाते हैं जाहें तीनों अवयब इस्तित होते हैं यानि कि कह सकते हैं जीवन के लिए जीवन को आसर देने वाला पितवी का यह गिरा जहां बायुमंडल इस्थल मंडल और जल मंडल एक दूसरे से मिलकर जीवन को संभा बनाते हैं उसे हम लोग जीव मंडल कहते हैं क्या कहते हैं जीव मंडल गहते हैं सजीव मंडल के जविक घटकों को बनाते हैं बायू जल और जीव मंडल की निजीव घटक हैं आईए अब इन अजयब घटकों को पितवी पर जीवन की संप्यूशन की लिए आवर्सत हैं उनकी मून क्या कविस्तत अध्यान करते हैं, जीवन की स्वास यानि की बायू सबसे पहले बायू के बारे में जानते हैं, हम पहले अध्याय में बायू के घटकों के विशाय में पढ़ चुके हैं, यह बहुती गेसें जैसे में nitrogen, oxygen, carbon dioxide जलवास कमिस्रण होता है, यह जादना रोची करें कि कि सूक तथा मंगल जैसे ग्रहों जहाँ कोई जीवन नहीं है बाईमंडल का मोख घंटक कारबन डाई ओक्साइड है बासतों में सोक तथा मंगल ग्रह है कि बाईमंडल में 9530 शे 97 पितिसर तक कारबन डाई यानि की कारबन डाई ओकसाइड यानि की CO2 उपस्त देया है यूकरियोटिक कोशिकाओं और बहुत सी प्रोकरियोटिक कोशिकाओं को गिलूपोज अड़ों को तूडने और उससे ओजापरात करने के लिए ओकसीजन की आवस्ता होती है जैसा कि हम अध्याएफ 5 में पढ़ भी चुके हैं किसके पाइडाम सोरुप कारबन डाई ओकसाइड की उत्पत्ती होती है दूसरी पिकरिया जिसके पाइडाम सोरुप ऑकसीजन की खापत होती है और कारबन डाई ओकसाइड का उत्पादर होता है दहन की किरिया है, इसके केबल मनुस के बेकरिया अकला भी नहीं, जो उर्जा प्राप्त करने के लिए इंदन को जलाते हैं, बल्कि जंगलों में लगी आग भी आती है, इसमें आप लोग एक समझ सकते हैं, कि फिर शाह है आपका कोई समझ दो, यानि कि महासागर हूं, या फ भाग आपके अंदर हैं, दूसरा भाग पेड़ों में हैं, आप समझेए कि आप जब CO2 यानि कि कार्वन डायोकसाइड छोड़ रहे हैं, तो कहा जा रही है, सोची अगर पेड ना हो, तो क्या हुगा, वो ऑक्सिजन में बदलेगी ही नहीं, ऑक्सिजन में नहीं बदलेग पेड हैं, क्योंकि कार्वन डायोकसाइड में बदलेगी ही है, और बहुत सी समुधरी जन्तू, समुधरी जल में गोले कार्वन डायोकसाइड से अपने कबच बनाते जलवायू के नेंसरण में बायू मंडल की मुन का क्या है? हम जान चुके हैं कि बायू मंडल पित्री को कंबल के समान ढखे हुए है हम जानते हैं कि बायू उस्मा का कुछालक है बाईमंडल पित्वी के उसात तामान को दिन के समय और यहां तक की कूरे वर्ष में लगबख नियत रखता है बाईमंडल दिन में तामान को अचानक बढ़ने से रोकता है और राग के समय उसमा को बाहरी एंत्रिक्ष में जानी की दर को कम करता है चंदमा के बारे में सोचें जो सूर से लगवाक उतनी ही दूरी पर है जितना की पित भी इसके बाप चंदमा की सताय का सताय यहां बाइमडल नहीं है वहां का ताम मान माइनस होइस एक सो नखेंट से पिलस में 110 डिग्री सेल्सियस की मतरफ रहता है महीं ना इतना हमें चाहिए इतम मनें में जीवन भी संभाव नहीं हो सकता है आप समझ रहे हैं 110 डिग्री सेल्सियस अभी पैंतालीस 46 से सच पहुंच जाता है तो पाहर लगने लगती है जलानोंने लगती है और माइनस में आप देख रहे हैं 190 यानि कि बरब जम जाओगे बाहर सुवे मालू चलागी सुवे बरब बने में लेगा इसके लिए अकलाब को देखते हैं निमलिकित का ताम मापी है जल से बरा एक बीकर बिदा या बालू से बरा एक बीकर और एक बंद बोतल लें जिसमें थर्मामीटर लगा हो इन सभी को सुवे के प्विकास में तीन घंटे तक रख दें अब तीनों बरतन के तामान की माप करें उसी समय चाया में भी तामान को देखें अब उत्तर दें तामान की माप अदिके प्राप्ट निश्कस के आदर बर्कौन सबस cœpl़ में गर्म होता है इस थलिया समौत है क्या च्छाया में बााईव के तामान बालू और तदर जल की तामान के समान होगा आप इसके पर आदन की बारे में क्या सोचते हैं और तामान में च्छाया क्यों अब आयात है हवा का तामान, खुले में लिया गया हवा का तामान, इसके कारण के बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या हम पर इस तरह की अतनाओं से अवकत हैं, याद रखिए इस तरह के जो भी क्रिया कलाब हुआ करें, आप लोग पढ़िए अगर समझ में आ रहा है ठीक है, नहीं आ रह से गरम नहीं होते हैं, इसलिए बोलता हूं छोड़ने के लिए क्योंकि आप पैक्टिकल करते हुए बैठे के समय वरवाद होगा, और पैक्टिकल नहीं करेंगे तो आप इनके आंसर दन्हें में मुश्किल होगी आपको, तो बेहतर यही है कि आंगे पढ़िए और आप उनकी ठंडा होने की दर्व, दर्व बारे में क्या सोचते हैं, क्या आप अपने नमान के सत्ता के लिए एक प्रियोग कर सकते हैं, अब आप करते हैं वायू की गती, पवने, हम दिन भर की गर्मी के बास साम को बहने वारी ठंडे, समीर से रहत महसूस करते हैं, कभी अधिक गरम मौसम की बर्शात बर्शा होती है, वायू की गती का क्या कारण है, बे कौन से कारखें जोड़ों है, कभी समीर, कभी देज हवा, या पिर कभी तूफान की रोम में गती पिदार करते हैं, और वर्शा का क्या कारण है, एस अभी पिक्रिया हमारे बाई मंडल मे हवा की गरम होने और जलबात की बनने का परिमार परिदा में, जलबात जीवित प्राणियों की क्रिया कलाव हों और जलब की गरम होने की कारण बनते हैं, इस थलिये भाग या पिर जलिये भाग से होने वाले विकरन की परावलतत दतना पुनार विकरन की कारण वाई मंडल गरम होता है, गरम होने पर बाई में सम्माहन धाराय उत्पन रोते हैं, सम्माहन धाराय की प्रक्यति को जानने के लिए आईया निमलेकित किरियाकलाब करते हैं, इसे आप लोगर बर्सा के बारे में आप समझना चाहते हैं, तो आपकी जो गोगल की बुक्स हैं, उन्हों में बहतर समझाएगे हैं, सीधा सा मतलब आप सोचिए कि आप धूम में एक कटोरी पाना पानी रख देजे, आप देखते हैं कि कुछ समय बाद वो उड़ जाता है बास्प के रूम में, समझ रहेंगे, वो है पानी, अब बास्प के रूम में बादलों में पहुंच गया है, उसके बाद उसे वो इस्तिती मिलेगी, उतना कामबान मिलेगा जिससे वो पानी में बदल सके, तो वो नीचे आ जाएगा, इसकी रिया किल आपको देखते हैं, एक मौолнबक्ती को चौड़े मौइवाली बोतल में या फर भीकार में रखें, उसे जलाएं एक अघरवत्ती को जलाएं उसे बोतल के मौइक समीप लेजाएं, जब अघरवत्ती को मौइक के के नारे पर ले जायाजाएं तब अवलुगन करें कि दुगा कि सोर जाता है, दुसरी भागों में जब मौमबत्य को रखा जाता है तुशा मनगा जो होती है जिसी दुचा इस्थल जल्दी गरम होता है, जल्की ये पेच्छा जो आपका धर्ती है ये जल्दी गरम होती है, इसलिए इस्थल के उपर की वायू जल्की उपर की वायू के पेच्छा तेजी से गरम होती है, इसलिए अगर हम तटिये चित्रों को दिन में देखते हैं तो पाते हैं हम लो बन जाता है और समुद्र के ऊपर की बायू कम दाप बाले चेत की और प्रवाहिद हो जाती है एक चेत के दूसरे चेत में बायू की गती पवनों का निर्मार करती है दिन के समय हवा की दिशा समुद्र से इस्थलगी और होगी सीधा सा कहने का मतलब है कि उच्च जाए चलेंगे और एक बात आप हमेसा रड़ाद रखे ताप जहां जाना होगा वहां बायूदाफ चलेंगे वहां बायूदाफ होटा है क्यूंकि यहां बैठा देता है ठीक है और गरम उपर उठा देता है बायू को तो वहां खाली जग्य हो जाती है रात के समय कि अगर हम बात करें तो स्थल और समुध दोनों ठंडे होने लगते हैं चुक्कि स्थल की यह बेक्षा जल धीरे धीरे ठंडा होता है इसलिए जल के उपर की बायू स्थल के उपर की बायू से गरम उडी उपर दी गई परीचर्जा की आदार पर आप निम्ने विसा में क्या कह सकते हैं तटिये चेत्रों में कम और उच्छे दाप की चेत्र में रात में पितीत होते हैं तटिये चेत्रों महरात के समय बायू की दिशा क्या हुई इस पेकार हवा की सभी गतियां विवेन बायमंडली ये पिक्रियाओं का परिमार है जो पितवी की बायमंडल में के आसमान विदियों से गरम होने के कारण होता है लेकिन इन हवाओं को बहुत से अनिकारग भी प्र के तद्यन नहीं करेंगे लेकिन इसके बारे में सोचते हैं कैसे हिमाले की उपस्तती से इलावाद से उत्तर की और प्रभावित होने वाली बायू की दिशा परिवर्टित हो जाती है यहां एक सीधी सी बात आपको याद रखने क्या आपने देखा है कि जो समुद्य है वो दीरे दीरे उनका पानी गरम होता है लेकिन जो इस तल है आपका वो जल्दी गरम हो जाता है जल्दी गरम हो जाता है यहां नेमन बाइवद आपका छित रहेगा और यहां ओच बाइवद आपका तो किस तरफ चलेगी इस तरफ हवाय चलेगी और एक बात आप लोग जानत ठीज है हवाय और यही नियम लगाया करिएगी जहां कम बायुदाब है उसकी तरफ हवाय उच्छ बायुदाब से जाएगी निम्ने बायुदाब की ओर बरसा आईए हम इन पिसनों पर विचार करें कि बादल कैसे बनते हैं वह बरसा करते हैं हम इनके लिए एक साधान पेव कर सकते हैं जिससे ग्यात हो सके कि कुछ कारक जलवायु के कैसे पिरभावित करते हैं किरिया किलाब 14.3 को देखिए एक पतली पिलास्टिक की बोतल लें इसमें 5-10 ml जल लें तथा बोतल को कसकर बंद करें इसे अच्छी तरह हिलाएं तथा 10 मेंट तक दूब में रखें इ अब एक चली हुई अगरवत्ति लें और बोतल के ढंकल को खोले और अगरवत्ति के धूए की कुछ मात्रा को बोतल के अंदर जाने लें पुनावा बोतल को कसकर बंद करें पीतल को बोतल को अपने हतेलियों की बीच रख कर जितना जोड से हो सके दबाएं कुछ सभाय तक कितिक्चा करें और बोतल को छोड़ दें एक बार को नहां बोतल को आप चितना जोड़ से हो सकें संभवों दबाएं अब उत्तर देन की हैं आपने कब देखा कि बोतल के अंदर इस्तित्थवा कोहरी की भाती हो जाती है यह कोहासा कब समापत होता है बोतल के अंदर दाप क्या होगा जब आप इस प्रियोग को बिना अगर्वत्ति के दूरिये के करेंगे आप ऐसा प्रेतन करें के देखां कि परिकल्पना सही थी या गलत इन सबको एक बार पढ़ना है बार बार में बहुर रहा हूं उसके बाद आपको नीचे जो निश्कर्ष दिया जाता है उसे पढ़ना है बहुत चोटी स्थर पर उपयोग तिरयोग दो रहा है क्या होता है जब जलवास से वरी हुई वायू उच्छे दाब बाले छेत्म से कम दाईू कम दाब बाले छेत्मे या इसकी विप्रीत प्रभावित होती है तो दिन के समय जब जलिये भाग गरम हो जाते है तब बहुत बड़ी मात्रा में जलवास बन जाती है और यह बास बायू में प्रभावित हो जाती है जलवास की कुछ मात्रा बेविन जवी क्रियाओं के कारण बायू बंडल में चली जाती है यह बायू भी गरम हो जाती है और गरम बायू अपने साथ जलवाग को लीकर ऊपर की और उठ जाती है। जैसे ही बायू ऊपर की और उठ जाती है, यह फेलती है और थंडी हो जाती है। ठंडा होने की कारण हवा में वबस्तित जलवात छोटी-छोटी जलकी बूनों की रूम में नीचे संगनेत होने लगता है। जल का यह संगनन सहज होता है। यदि कुछ कड नाविक की तरह कार करके अपने चारों और बूनों को जमा होने देते हैं। समानका बायू में फ़स्तित धूल के कड तथा दूसरे नीलविक कड नाविक की रूम में कार करते हैं। एक बार जब जल की बूनों निर्मित हो जाती हैं तो विसंगनेत होने की कारण बड़ी हो जाती हैं। जब ये बूंदें बड़ी और भारी हो जाती हैं, तब ये बर्सा की रूम में नीचे की और गिरती हैं, कभी कभी जब बायू का तामान काफी कम हो जाता है, तब ये हमविष्ट टी अत्वाब ओले की रूम में अफिक आउच्छेपित हो जाती हैं. बर्सा का बैटन पवनों के पैटन पर निर्वर करता है भारत की बहुत बड़े भूबाग में अधिकतर बर्सा दच्छन पश्चिम या फिर उत्तरपूरी मानसून के कारण होती है अधिकतर आपकी दच्छन पश्चिम मानसून के कारण ही होती है यादर कि हमने मौसम सूच मिचनाओं में भी सुना हुगा कि बंगाल की खाड़ी पर वायू का दबाव कम होने के कारण कहीं छेतरों में बरसा हुई है यह आपका भारत के देखिए क्या है यह भारत इस तरफ से आपका दच्छन पश्चन मानसून आता है उत्तरपूर्वी लोटता हुआ मानसून भी क समाचार पत्या फिर टेलीविजन के मात्याम से मौसम सूचनाओं की जानकरी 31 करें यह पी पता लगाएं कि एक बर्सा मापक यंद कैसे बनाया जाए उससे बनाया बर्सा मापक यंद से सही डाटा परफ्ट करने के लिए कौन से सुरक्चात्मा कुपाय करने आवल सके अब बर्सा हमेशा बादल गरजने या विजली चमकने के कार साथ हुई है अगर नहीं तो किस मौसम में सबसे अधिक बर्सा बादल गरजने वो विजली चमकने के साथ हुई है फिर किरिया कलाब 14.5 को देखिए पुस्तकाले से मांसून और चक्कवाद के बारे में और अधिक किसी दूसरे देश की बर्सा के पैटर्न का पता लगाए कि आप पूरे विश्व में बर्सा के लिए मालसून उप्तलदाई होता है छोड़िए आप इस सब भूगोल में पढ़ लेना अच्छे से यहां किरिया कलाब है पस पढ़ लीजिए समझ में आ रहा है तो ठीक है व क्या उसमाओ कैसे प्रभावित होती है और इस गुड़बता में परिवतन हमें और दूसरे जीवों को किस पिकार कैसे प्रभावित करते साथ जिवास में में इंदन झैसे कोईला और पैटॉलियम पदार्त मैं नाइज रूजन और सलफर की बहुत कम मात्रा होती है जब ए इनन जलते हैं तब नाइट्रोजन और सलफर भी इसके साथ जलते हैं और यह नाइट्रोजन और सलफर की विविन ओक्साइड उत्पन करते हैं इन गेसों का केबल सांस के रूम में लेना ही कतनाग नहीं है बलकि ये बर्षा की जल में मिलकर भी अमलिये बर्षा भी करते हैं ये भी नुकसान दायक होती है जीवास मीधन का दहन भायू में नीलंबित कड़ों की मात्राओं को भी बढ़ा देता है इन निलम्बित कड बिना जले कार्वन कड का कड या पर पदार्थ को हो सकते हैं जिने का हाइडो कार्वन भी कहा जाता है इन सबी पीदूसकों की अधिक मात्रा में होपस्तिती दुरस्ता वो कम करती है वेसिसकर सदी के मुस्तम में जल्ब जल्ब भी बायू के साथ संगनित होती है इसे धूम कोहरा कहते हैं क्या कहते हैं धूम कोहरा लाइकेन ये बायू की दूसर क्यों संकीत करते हैं अध्यनों से पता चलता है कि इन पदार्थों वाली बायू से सांस लेने के में से कैंसर है दैरोज यह पर allergy जैसी allergy जैसी बीमारिया होने की समाना अधिक हो जाती है वायू में इस तिर्थ हानी कारक पदार्तों की विद्धी को वायू के दूसर कहते हैं किरिया के लाफ 14.6 को भी देखते हैं लाइकेन नामक जीब बायू में पस्तिती sulfur dioxide के अधिक सम्मिदन सील होता है जैसे यह की अनुवाद 7.3 में बताया जा चुका है यह पर आप पेड़ों की चालों पर पतले हरे और सफेद रंगी परत की रूम में पाए जाते हैं यदि आपके आसपास पेडों पर लाइकेन है तो से आप देख सकते हैं आप सडकों के किनारे यह दूर पी दूसरन फैलाने बाले पदार्तों की रूम में भी समय कह सकते हैं या आपके questions से में देख सकते हैं अब बात करते हैं जल एक अदबुतत द्रव है जल पितवी की सताय के सबसे बड़ी भाग पर उपस्तित है और यह भूमिगत भी होता है जल की कुल मातरा जलवास्त की रूमें बाईमडल में पाई जाती है पितवी की सताय पर पाये जाने वाला अधिकतर जल आपका समुद्र और महासागरों में है और तथा यह खारा भी है कैसा है खारा है सुद्ध जल बरफ की रूम में अब दोनों दर्वों पर और बरफ से ढख के पहाड़ों पर पाये जाता है भूमी के जल और नदियों जीलों तालावों का जल भी सुद्ध होता है फिर भी इस जल की उप्रलत दिता बिभिन इस्थानों पर भिन्द भिन्द होती है गर्मी में अधिकतर इस्थानों पर जल की कमी होती है और गरामी डराकों में जहां जल आपूर्थी की विवस्ता नहीं है वहाँ लोगों का दिकार अधिकतर समय दूर से जल लाने में बैह होता है किरिया कलाप्स 14.07 को देखी बहुंसे नगर नगरम जल की उफलगद दता को बढ़ाने के लिए जल संगरन की तखनीकों पर कार कर रहें पता लगा यह कौनसी तखनीक है यहां उपयोग यह उफलगद जल की माततर बढ़ाने किस भिकार साहेख है कiblि जल इतना मात ओने अपके लिए तता सभी प्राणियों को जल्की आवसक्ता होती है आप कहते हैं ना कि जल्ही जीवन है यही है सभी कोशका हैं, कोशकी यह फिक्रियां जल्ही मात्यां में होती है सभी फिक्रियां जो हमारे सरी में या प्रिकोशकाओं के अंदर होती है वह जल्द में गुले, वह पदार्तों में होती हैं सरीर के एक भाग से दूसरे भाग में पदार्तों का संभाण गुली वी अवस्ता में होता है इसलिए जीवित प्राणी, जीवित रहने के अपने सरीर में जल्द की मातरा को संतुलित बना रखते हैं और एक बात आप समझेए सोच के देख सकती है, सोच लिए करिएगा कि जल ना होता है, तो क्या होता है, साइध हम ना होते हैं, एक किलिए रहे, इस थलिए जीवों को जीवित रहने के लिए सुध्य जल की आवसकता होती है, क्योंकि खारे जल में नमप की अधिक मातरा होने क कारण जीवों का सरी उसे सहन नहीं करता है, इसलिए प्रयाडियों और पौदों को पिदिवी पर जीवित रहने के लिए आसानी से जल उपलब देखे, उपलबदी के स्रोथ आहर सके, हमारे पास जल तो अधेख है, जल की कोई कमी नहीं है, आप देखते हैं कि एक बड़ा मिला पानी पीते हैं तो उससे मुझे नहीं लगता है कि प्यास बुझ पाती है, थोड़ी टाइम बाद फिर लगाती है, अब के दिया कलाब 14.08 को आप देखिए, किसी नदी तालाव या जील के समीब एक चोटे स्थान को चुने, मालने के एक बर्ग मीटर इस चित में पा पाए जाने वाले पौते और जन्तु एक ही पकार के हैं, किरिया कलाब 14.09 को देखिए, अपने विद्ध्याले के समीब या किसी प्रियोग में नाहरे वाली भूमी को चुने, लगबग एक बर्ग मीटर और उसे चिंदित करें, उसी पकार कुश चेत में पाए जाने वाले विविन जन्तु और पौदों तथा पितेक इस पिसीच के जीवों की संख्याओं की गर्णा करें, उसी स्थान की गर्णा बर्स में दो बार करें, एक बार गर्मी और दूसरी बार बर्सात के मौसम में, अब उत्तर दे सकते हैं कि छोड़ी आप नीचे आईए, उप्यक्त या फिर दिये हुए इस्थान में रह सकते हैं, अगर संबन्द हैं तो बताईए कि आप किस छित में सबसे अधिक पिकार हो जीवन की उपलगता पाएंगे, 200 cm बर्सा बाले चित में या फिर 5 cm बाले चित में, एटलस में बर्सा के पैटरन बाले मांचेत को देखें और या बताई कि भारत की किस राज में सबसे अधिक जैविवे, बिविन्निता होगी, किस राज में कम होगी, अनुवाद सही है या गलत इसकी जाज करने के लिए क्या हम किसी विदी पर विचार कर सकते हैं, एक बात आप लोग हमें से याद रखिए, कि आपने देखा होगा, कि जब बलसात का मौसम आता है, तो आपको कही तरह के जीव भी दिखाई देने लगते हैं, और एक गर्मी का मौसम आता है, जब सूख जाती है, सब खतम हो जाता है, तब आपने देखाऊगा, घास भी आपके सामने नहीं देख रहे है, तो जीव जनतु वहाँ जीव छोटे कि जीवन में बेवित्ता को भी निरायत करती है, यह अक्ती जल की उपलब्तता केवल एक कारक नहीं है, जो उस्चेत में जीवन के लिए आवस्ता है, दूसरी कारक जैसे तामान और इटी की प्रकृती भी मात्वून है, लेकिन जल एक मात्वून संपदा है, जो जीवन को इसकल पर निधारित करता है, तो याद रखे मेगालय में मासिन राम, में सबसे जाना आपकी वर्षा होती है भारत में, ठीक है, भारत में नहीं, बिस्त में भी, बिस्त में सबसे जाना आपने भारत में मेगालय राज्य में होती है, मासिन राम, अब बात करते हैं जल पी नाले का जल्ब, ओध्वों को कचरा जल्बी नदियों जीलों में संगेत हो जाता है, आपने सुना होगा कि गंगा नदी का सबसे जाना पिदूसरन होने का कारण यही थे, कि इलाबाद का पूरा जितना भी गंदा जल्था उसी में मिलाया जाता था, और कानपूर का जितनी सफाई अवियान पर दिया जाने लगा, तो यहां से फैक्टरियां भी अटा दी गई है, और अब यहां की जो जल है, इसे भी एक हद तक अच्छे से इसका प्लांटेशन करके, मतलब इसे सुच बनाकर छूड़ा जा रहा है, मतलब इसना अपिदूसरन जो डारेक्ट जल जानता था उसे रोब दिया गया, कुछ विसेस उद्वों की बहुत सारी क्रियाओं में स्किल सीतलता बनाया रखने के लिए जल का प्रयोग किया जाता है, उस पेकार निस्पादित गरम जल को जलबास में वापस लोटा दिया तरता है, जब बांध में से जल को छोड़ा जाता है तम नदियों के जल के तामान पर भी प्रवाव पड़ता है, घरे जलासां के रुंदर का जल शूर के द्वारा गरम उपर की सतय के जलकी तुल्ला में सीतन होगा ये सभी जलासवे में पाये जाने वाले जीवों के प्रिकार को विवे ने प्रिखार से प्रभावित कर सकते हैं एक कुछ जीवों की बिद्धी को ब्रुसाहित करते हैं तो कुछ कोहानी पहुंचात सकते हैं इस प्राड़ी में उपस्तित विविने जीवों की संतुलन की संतुलन को विगाड़ सकते हैं अता हम निम्लेकित प्रभाव को दिखाने के लिए जलकी दूसरन सब्द का प्रयुक करते हैं जलासेयों में अनेक्छी पदार्थों का मिलना एक पदार्थ पीड़क नासी या औरवरत हो सकते हैं जो खेतों में उपयोग होते हैं या पर कागज उद्यों में व्युक्त होने वाले विसली पदार्थ कैसी पारख की लबड हो सकते हैं ये वीमारी फेलाने वाले जीब जैसे हजा फेलाने वाले वेक्टिरिया भी हो सकते हैं एक्षित पदार्तों को जलासें से हटाना गुली वी ओक्सीजन जल में रहने बाली पोद्वों और जन्तुगों के द्वारा उपयोग की जाते हैं किसी बी तरह का परीवतन जो गुली वी ओक्सेजिन के मातरा को कम करता है उसका जलुय जीबों पर विबरीद परवा पड़ता है जलासें उसे अन-पोसफ़ की कमी हो सकते हैं ताबमार में परीवतन जलीए जीब जिस जलासें में रहते हैं बे वहां की एक विसिष्ट टाबमान के अन्पूल हो सकते हैं और उस टाबमान में अचानक परिवतन उनके खिलाव लिए खतरनाप होगा या पर पिजनन की किरिया को प्रभावित करेगा विविन पिकार की जिन्तूं के अंडे और लावा टाबमान परिवतन के पिती से होते हैं यह आपके questions दिये गया है इने भी देख सकते हैं आप लोग आप चलते हैं मिर्दा में खनिच की पिचोड़ता एक चित में जीवन की विवत्ता को निर्धारित करने वाला एक मात्पूर्ण संबदा मिर्दा भी है मिट्टी लेकिन मिट्टी क्या है आकिर विवन पिकार की पालन पूसर करने वाले तत्य पिदान करने के लिए करते हैं लेकिन यदि ये खनिच बड़े पत्थरों के साथ सलगन होते हैं तो ये जीवों के लिए उपलब्द नहीं होगी हजारों और लापों बर्स के लंबे समयंत्राल में पित्वी की सतय या उसके समीब पाये जाने वाले पत्थर विवन पिकार के पहतिक रसायनि और कुछ जयब पक्रमों के द्वारा चूट जाते हैं तूटने के वाद सबसे अंत में बचा महीन कर मेर्दा हैं लेकिन कौन से कारक या पिख्रिया हैं जिनमें मेर्दा बंती हैं जल्म, जल्मेलदा की निर्माद में दो पेकारे से साहथा करता है। पहला सूर केताब से बने पत्थरों की दरारों में जल जा सकता है। यदि यह जल बाद में जम जाता है तो यह दरार को और अधिक चोड़ा करेगा। क्या आप सोच सकते हैं कि ऐसा क्यों होना चाहिए। दूसरा बैता हुए जल कटोड़ पत्थरों को भी तोड़ देता है। तेजगती के साथ बैता हुआ जल परा अपने साथ बड़े और चोटे पत्थरों को बहा कर ले जाता है। यह पत्द दूस्रे पद्दो पत्त्र के साथ टकरा कर उपिया सत्त परbyदों की से तंय से न क्लीपणे सिद्धा पर कूद्द है उपिता है। इस फिकार मेर्दा ब्विक्तग महें मूल पत्तर से क्योग जैते हैं ़िए बाईू के अस्थान जिस प्रकाद जल में पत्थर एक दूसरे से ठकराने के कारण तूटते हैं, उसी प्रकाद तेज अवाय भी पत्थरों को तोड़ देते हैं, बाईू जलकी ये तरह बाईू को एक फ्रकाद से दूसरे पत्थान तक ले जाती है, किसी बालू को, पर आप की जीव भी मिर्दा की बनने की फिक्रिया को प्रिभावित करते हैं लाइकन जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा है पत्रों की सतय पर भी उगते हैं इस करम में भी पदार्थ छोड़ते हैं जो पत्तर की सतय को चूंड के समान कर देते हैं मिर्दा की पतली पर कनिर्मान करते अब इस सतय पर मौस और दूसरे चोटे पौदे उगने में सक्चम होते हैं और यह पत्थर को और अधिक तोड़ते हैं बड़े बड़े पेड़ों की मूल कभी-कभी पत्थरों में बनी दरारों में चली जाती हैं और विपत्थ दरार को चोणा करते हैं सीधा सा मतलब आप चूणा को लीजिए आपने देखा होगा चूणा पूरा पत्थर की तरह आता है जिससे आप लोग घर में पुताई करते थे परेंट करते थे अफशायद अब नहीं होता है इस तरह का होता होगा ग्रामीट छित्रों में लेकिन सहरों में यह बदल चुका अब चलते हैं क्रिया के लाब 14.9 कुछ मिर्दा ले उसे जल से भरे पीकर में डाल दें ली गई मिर्दा की मातरा की लगवत पांच गुणा जल होना चाहिए मिर्दा और जल को मिलाया और फिर मिर्दा की नीचे जमावने दे कुछ समय पश्चार अवलूकन करें क्या पीक अगर परतों का निर्माड हुआ है तो किस पेकार एक परत दूसरे से भेंड़ें क्या हुआ जल की सतय बर कुछ तेरा है क्या आप सोच सकते हैं कि कुछ पदार जल में खुल गए हैं आप ने कैसे देख रोकेंगे याद रखिए क्रिया कलाप आपको नहीं करना है मैं बार क्योंकि आप सोचिए कि कितना टाइम लग जाएगा अगर आप इसे करकर के पढ़ेंगे बस नीचे जो क्वाइंट दिया जाता है किसी आप लोग बड़ी देखान से पढ़क लिया करेंगा जैसा कि आपने देखा है कि मेंड़दा एक मिस्रण है इसमें विवेन आकार के जीब भी मिले होते हैं मिल्दा की विकार का नेड़े उसमें पाए जाने वाले कड़ों के वह सताकार द्वारा नेजदारित किया जाता है मिल्दा की गुड़ को उसमें इस्तित हुमस की मातरा और पाए जाने वाले सूख जीवों के आदर पर किया जाता है मिल्दा की सरच निर्वार्द करते हैं जिस्त्र पर कहःता है कि ऊसमल्दमें है उसकी जहराय क्या है ? मेल्दा की उपरी परत में जितने मेल्दा के कड़ों के त्रिक हुमस और सजीव इस्तित्र उत्ते हैं उसे हम लोग उपरी मेल्दा कहा जाता है क्या कहते हैं उपरी मेल्दा उपरी मेल्दा की उडवत्ता जो इस्चेत की जैविक वेवेत्ता को निदारिद करती है मैं एक मा अदुनिक क्यति में पीड़क पीड़क नासकों और ऊर्वकों का बहुत बड़ी मात्रा में प्रयोग हो रहा है लंबी समय तर इन पदार्टों का उप्योग करने से मिल्दा के सूक से जीव मिर्थ हो जाते हैं और मिल्दा की सरचना को नश्ट कर सकते हैं जो की मिर्दा के पोसर कत्यों का उनरचक्रन करते हैं यूमस बनाने में साहिक भूमी में स्थित केंचुओको भी ये समात कर सकते हैं अगर सम्पोसड़ी एक हेती नहीं की जाए तो ओपजाऊ मिर्दा जल्द बंजर भूमी में परिवर्थित हो सकते हैं उपयोगी घटकों का मिर्दा से हटना और दूसरे हानिकारक पतार्थों का मिर्दा में मिलना जो कि मिर्दा की और वर्दा को प्रिभावित करते हैं और इसमें इस्तित जैवे विवित्या को नश्ट कर देते हैं इसे भूमी पी दूसर कहते हैं क्या कहते हैं भूमी पी दू करने वाले कुछ कारक हैं इसको किसी दूसरे इस्थान पर इस्थानांतित करने के लिए उत्तरदाई हो सकते हैं मिर्दा के यानि कि मिट्की के महीन कड़ प्रभावित वायू या फिर जल के साथ भी इस्थानांतित हो सकते हैं मिर्दा के समस्त कड़ों के इस्थानांतित हो हो जाने पर कठोल पत्थर बाहर आ जाता है इस पर क्रिया में एक मत्पूर्ण आप संपधा को कियानी हो जाती है और क्योंकि पत्थर पर और मिलता नगन होती है अब क्रिया किलाब आप लोग चौदे दसम लोग यारे को देखिए एक ही तरह की दो ट्रे लें और उन्हें मि अपने पहले लाला है उतनी ही मात्रा में जलतीन से चार बार दाले अब मिर्दा की मात्रा का अध्यान करें जो ट्रे शिवार चली गई है, क्या दोनों ट्रे में मिर्दा की मात्र समान्या बैंते हुए जल्की ओपरी मिर्दा सतय की इस तरह चे, पौधे की जड़ मिर्दा के अपर्दन को रोखे में मात्कून, मूं क्या भी भी तेमाती है, आपने सुना भी होगा, अपर्दन के करने तो सुनाओगा, इसी का कारण ही मिर्दा की अपर्दन का, कि वहां बड़े-बड़े खंडर हो गया, उसके बाद ये डाकूमों की सर्ड तली भी बन चुकी है, बड़े स्थर पर जंगलों का कटना, जो की पूरी विस्व में हो रहा है, ना के बल जब विवित्ता को नफ्स कर रहा है, बलकि मिर्दा के अपर्दन के लिए भी मत हुने, बनस्पती के लिए सहाएक उपरी मिर्दा, अपर्दन की पिक्रिया में तीबता से हट सकती है, या पहाडी और परवत वाले भावों में पुरत गती से होता है, मिर्दा के अपर्दन की इस किरिया, मिर् कि पहले पानी इतना वर्षता था कि 7-7 दिन पानी ही नहीं खुर रहा है उसके बाद भी आप देखते थे पेड़ों की वज़र से आपके मिट्टी जो उता थी वो उसका परदन नहीं होता था यानि कि उसका कटाओ नहीं होता था पिर चाहे कि इतनी भी नदियां पानी बहा लाते हैं उसके बाद आप देखते हैं बरसात भी अब ना के बरावर होती है उसके बाद आप देख रहेंगे बीमारियां भी बरावर बढ़ रही है तो फेड मुझे लगता है कि पेड बहुत कुछ रोक लेते थे और बहुत हमारी मदद भी करते थे मामले में अब बात करते हैं जेबरासायनिक चक्रन की बारे में जीममंडल की जैबिक और अजेविक गटकों की बीच का समानज़से जीम मंडल की विविन गटकों की बीच पदालत और उजा का इस्थाना अंतर होता है आईए देखते हैं कि भी कौन-कौन सी किरिया हैं जो संतुलन को बनाये रखती हैं जलिये चक्प आपने देखा हैं कि जलासेयों से जल के बास पीकरण और पिर संगरन के बाद बरसा कैसे होती है लेकिन हमने समुद्रों और महासागरों को सुखते हुए नहीं देखा है तो विक किस पिकार जल इन जलासेयों में बापस आता है पूरी पिक्रिया को जिसके दवारे जल जलबास बनता है और बरसा की रूप में सतर पर गिरता है और पर नदियों के दवारा समुद्र में पहुच जाता है जलिये चक कहते हैं से यह चक उतना आसान और सरल नहीं है जैसा कि वक्तबर से पितीत उतर है वह सारा जल जो पितीवी पर गिरता है तुरंत समुद्र में नहीं चला जाता है इन मेंसे कुछ मेंदा कें अंदर चला जाता है और बुखु जल का हिस्सा बन जाता है कुछ बुखु जल जhindनों के सदब द्वारा सदर पा जाता है अपने विभार के लिए कुपश और नलकुपश से संपतर लाते हैं जीबन की विबन किरियाओं में तरिये, जीब जन्तु और पॉदे जल का उफेव करते हैं। एक बात अब हम लोग हमेशा समझेए, कि अगर एक लीटर जल आज से पचास साल यानि कि सौ साल पहले था, यानि कि जब पित भी आपकी बनी हुई थी, तब एक लीटर जल था, तो अभी भी एक ही लीटर जल है। उसमें ना तो बढ़ा है ना ही घटा है, बस उसके रूपों में परिवर्थित हो गया है। आपने पिछले अध्या में पढ़ा था उर्जा का नियम, कि इसमें उर्जा का ना तो उत्पादन किया जा सकता है, नहीं इसमें प्राप किया जा सकता है, इसे खतर किया जा सकता है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि इसे एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं। जैसे सूर से उर्जा मिल रही है, उसे आप लोग बिद्व तूजया में मतल देते हैं, यही किया जा सकता है, तो पानी का भी यही हल, कि इसे आप लोग, आपने देखा है कि समुद्र में बढ़ रहा है, यानि कि समुद्र में यही जला जाता है, जला आपका, तो वहां सिफ्ट हो रहा है, फरक तो यही है बस कि आपने देखा हुगा धर्थी के सोपने की चमता घट चुकी है, यूँकि हर जगे पक्की सड़कें और पक्के इस तरहीं की विवस्ता कर दी गई है, कि आप नीचे पानी जाता ही नहीं, तो जाकर आपका नदियों के दवारा समुत्रों में पहुंच जाता है, समझ नहीं आपनों गंगा नदिय देख रहे हैं, गंगा में जो पानी वहेगा वो बंगाल की खाड़ी में जाकर मिल जाएगा, तो यही हो रहा है, तो इससे आपकी धर्थी की जो चमता थी जा रही है, और पानी की उपलगता भी कम होती जारी है, प्रक्ति में जलीयचकि की आप बा बारी की रूम में नीचे आता है बरसा के लोगा बास्तफल सर्जेंट देखे सोसंद वारा यह जा रहा है फिर नीचे आ रहा है बराबर आईए जल चक में जल्चक में जल्चक में एक अन पहलो पर विचार करते हैं जैसा कि आप जानते हैं कि जल्चक में जब जल गुजरता है तब इस में से कुछ खनिच जल में गुल जाते हैं इस पकार नदी बहुत से पोसर कत्तों को सतय से समुद्द में ले जाते हैं इसका उपयोग समुद्री जीप जत्तुम द्वारा किया जाता है अब चलते हैं हम लोग नाइट्रोजन चक्क की ओर हमारे बाइवमंडल का 78-30 बाग नाइट्रोजन गैस है सबसे बड़ा भाग यह है इसी गैस का यह गैस जो जीवन के लिए आवस्तक बहुंस सारे भणों का भाग है जैसे प्रोटीनियों के लिए अमलग डीने आरेने औ और कुछ बिडामिनीज भी इस पर सामल लगती है नाइट्रोजन दूसरे यह योगों में भी पाया जाता है जैसे आपका एलकिलोइड यूरिया इसलिए नाइट्रोजन के सभी पिकार के जीव के लिए एक आवस्तक हो सक है सभी जीव रूप हो द्वारा वाइमंडल में पसेित नाइट्रोजन गेस की पितिक चुप लोग से जीवन सलल हो जाया यह पी कुछ पिकार के वेक्टिरिया वेक्टिरिया को छोड़कर दूसरे जीव झीव रूप निस्क्रीय नाइट्रोजन परमाणों K ånitit तो था नाइट्राइक है जैसे दूसरी आवस्तर कड़ो वारणता ये nitrogen को इस्तिर करने वाली वेक्टेरिया, हलीदार पोदों की जड़ों में एक डिसे मिकार के सरजणा पाई जाते हैं, इसे आपने सुचा होगा, सुचा होगा की डाल की जड़ों में भी इस तरहे की जीब पा जाते हैं, इन बेक्टेरिया के अलावा नाइट्रोजन परमाड़ू नाइट्रिर्स और नाइट्राइटर्स में बहुत ही करियाओं के द्वारां भी बदलते हैं बिजली चमकने के समय वाईव में पैदा हुआ उच्छता तब नाइट्रोजन के ऑक्साइड में बदल दीता है यह ऑक्साइट जल में गुल का नाइट्रिट अमल बनाते हैं और वरसा के साथ भूमी की सतर पर गिरते हैं तब इनका इसका उपयो विविन ने जीव रूप्रों द्वारा किया जाता है यहां आप लोग देखिए प्रक्ती में नाट्रोजन चत आ यहांका पूरा वॉडरी ओधोगा के स्तरी कड़ान नाइट्रों डी-नाइट्रीफेकेशन बैम्मौनिल में नाइट्रोजन फिर नाइट्रोजन का इस्तरे करण हरेधों के जीव तरफ अमोनिया करण अमोनिया, नाइटर, नाइटरेड, इस जीव जन्तु द्वारा, ठीक है? नाइटरोजन सयोजी अडू, बनाने में फ्योगत होने वाले रोपों के निर्माण के पच्छार, नाइटरोजन का क्या होता है? सामानता पधी नाइटर, नाइटर्स और नाइटराइटर्स को गहन करते हैं, डारेक्ट नाइटरोजन को ये पधी नहीं लेते हैं, तथा उन्हें अमीनों में बदल देते हैं, जिसका उप्योग प्रोटीन बनाने में होता है, कुछ दूसरे जैबरासानिक विकल्प हैं, ज जब जन्तु या पधी की मित्टी हो जाती है, तो मित्टी में मौझूद अन्य बेक्टिरिया बिमिन एउखों में स्थित, नाइटरोजन को नाइटर्स और नाइटराइटर्स में बदल देते हैं, तथा अन्य तरह के वेक्टिरिया इस नाइटराइटर्स और योग्ञों की रो में बदल जाता है, फिर आता है आपका कार्बन चक्ट कार्बन कार्बन कित्वीक पर बहुत सारी अवस्ताहों में देखने को मिले आपको मिलेगा या अपने मुल रोम में हीरा और गिलफाइड में भी देखने को मिलेगा योगेट की रूम में बायुमनल में कार्वन डायोकसाइड की रूम में विवेन पेकार की खनिज में कार्वोनेट हाइट्रोजन कार्वोनेट की रूम में भी पाया जाता है आपका कार्वन जबकि सभी जीव रूप कार्वन आधारित अड़मों जैसे प्रोटेन, पस्तिती में उन सभी पौदों में होती है जिन में कि किलोरोफिल होता है एस मूल क्रिया द्वारकारवन जीवन के विबनज पकार में समाविश्टी होती है या पिक्रिया बायूमंडल में या पर जल में घुली कारवन डाई उपसाइड वो गिलु कोज अडूप में बदल दीजे जाते हैं या फिर दूसरे जैविक रोप से महत्पूर्ण रूओं के संसलेशन के लिए उजा पदान करते हैं जिवित प्राणियों को हुजा बदान करने पिक्रिया में फिर इसमें आपका carbon सामने लगता है सोसन की क्रिया द्वारा खुक क्यों को च kon님 साइड में बदलने के लिए जीवा समीधन को जलाना सुरूं किया है तब से बाइवनेरल में कार्बन डाई ऑपसाइड की मातर अगतर नहीं हो रही है जलकी तरह कार्बन का भी बिभिन ने भुटते के वंजेविक क्रियाओं द्वारा पुनल चक्रन होता रहता है यहाँ आप देक लिजे चिंत में प्रक्ति में कार्वन चक बाइवन hit लाओ प्रवनिक योगिक पदा य पनी में कार्बुनेट चूना पथ्थर। उसके बाद अप्षण though प्रिप्टॉम रिलेट09 त्यों यह थिना। पर एक सब्दा आपने सुरा होगा ग्रीन हाउस प्रभाव क्रिया कलाव 14 समलों एक में किये गए और लोकन का इसमर्ड कीजिए सीसे द्वारा उसमा को रोक लेने के कारण सीसे के अंदर का तामान बाहर के तामान से कापी अधिक हो जाता है ठंडे मौसमों में उफ्न कटी बंदिया पोदोंको गरम रखने के लिए आउरंद बनाने की पिक्रिया में साव धाना का अप्यों किय किया रखते हैं इस पिकार के आउरंद को ग्रीन हाउस कहते हैं क्या क Ms. Looks क्रियाओं में भी Greenhouse होता है, कुछ गैसे है पितवी से उसमा को पितवी के वायमंडल के बाहर जाने से रोगती है, वायमंडल में बिद्धमान इस पेकार की गैसों में बिद्धी संसार के उस्थ ताम्मान को बढ़ा सकती हैं, इस पेकार की प्रभाव को हम लोग ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं, कारवन डाई ओकसाइड भी एक इसी पेकार की ग्रीन हाउस कैसे हैं, वाई मंदल में बिद्धमान, कारवन डाई ओकसाइड में बिद्धी से, वाई मंदल में उसमा की बिद्धी भी हो औक्सीजन चक्क की अगर हम लोग बात करें तो औक्सीजन पित्वी पर बहुत अधिक मात्रा में पाई जाने वाला तत्य इसकी मात्रा मूल रूप से बाई मंदल में आपकी 21 पितिसत देखने को मिलेगी कितनी 78 पितिसत आपकी नाइड्रोजन हो गई उसके बाद 21 पितिसत यान कि दूसरे इसमें ओक्सीजन का सामिल जाती है या बड़े पिधिवी के पतल में नकरेश कीरुम में बी धेखने को मिलेगी या जैब अड़नों जैसे कार्वाइडरेट, प्रोटीन, न्यूक्लियक, वसा अतों लिप्रिड का भी एक आवस्तक गटक है लेकिन जब से जब हम ऑक्सीजन चक के बारे में बात करते हैं तमोक्विता उस चक को निर्देशित करते हैं जो ऑक्सीजन की मातरा को वाई मंडल में संतुलीद बराया रखता है ऑक्सीजन से वाई मंडल से ऑक्सीजन का उप्रोप तीन पिक्क्रियाओं में होता है जिनके नाब सोसन, दान, नाइटोजन के ऑक्स, साइड की गुम में निर्वाण वाई मंडल में ऑक्सीजन में किबल एक ही मुख पिक्किरियाओं जिसे पिकास संसलेशन कहते हैं के द्वारां लोटती है, इस पिकार कि पिक्रियती में ऑक्सीजन चक्की की रोपरी का बगती है यहाँ आप देख रहे है, वाई मंडली ऑक्सीजन, O2, सोसन, H2O में पिकास संसलेशन, बाप सीज़, कार्वनिक अडू, C6, A2O6, ACO2, पिर सोसन में द्वारां बापस, द्वारा यह भी है, दनी चोशन की पिक्रिया में ऑक्सीजन को मत्पुन मांते हैं, परनतması को जीव मकता बेक्टेरिया, दत्वी गेक्टेर्या तत्व यह जिली हो जाते हैं बास्ताव में बिक्टिरिया के द्वारे नाइट्रोजन इस तरीकरण की बिक्रिया ओक्सीजन की उपस्तिती में नहीं होती है एक आप लोग सुनते रहते हैं ओजोन परत ये भी अमारे लिए बहुत ही मत्वून रहती है क्योंकि जो हानी का रहा कूपर से किरने आती है उन्हें रोक लेती है बना पुछा के इंसर का भी इस तरह की बिमारियों का भी डर बना रहते है तत्विया ओक्सीजन मूल लूप से सामान नता दूई परमाड़िक अडू के रूम में पाए जाती है हानीकारक भी बिकरनों को पित्वि की सतय पर पहुंचिने से रोकती है जो कि कई जीवों को हानी भी पहुंचा सकते यानि कि एक हमारे लिए अच्छा भी काम करती है आपने सुना होगा कि जब बात चनने लगती है कई बार न्यूश्वेबरों में आया लागता है कि ओजोन चित हो रहा है तो एक चिंता का विशेवी बन जाता है खाली में बता चला है कि ओजोन परत का है रास यानि के अच्छा होता है मनुस के द्वारा बनाएगे विविन पिकार के होगी जैसे किलोरो फिल फिलोरो कारवन यानि हिसी अपसी वाइगमर्डल में अवस्था में पस्तित हो जातोगे ओगेड़ियो तथा किलोरीन बिब ओजौन परध के समीब पहुंचते हैं, फिरोजौन के अड़ूँ के साथ कि पिधी के रिषागा घरते हैं इसके पइडाम are you buy ahor की परत में कमी आई और हाली में अम्राच के उपर ओजौन परत में चिद्रपाये गया ओज़ुन परत के औल अधिक चीन होने के कारण पितिवी पर जीवन पर पढ़ने वाले प्रभाव के विस्ताय में कल्पना करना भी कठे है अता बहुत लोगों के विचार वो उज्वन परत के चीन होने की विक्रिया को रोपने के प्रयास आउस सकते अक्टूबर 1980, 1985 और 1990 में देख रहे हैं मेजेंटा रंगा तो आपने क्या सीखा है इसमें इस अध्याय को पढ़ने का उद्देश क्या रहा है उपकर पितिवी पर जीवन जो आपका जीवन है इम्रिदा यानि कमिट्टी वाइव जल और सूल से ताप प्राक्त वूचा जैसी संबदाओं पर नेभार करता है इस च जलासयों के उपर विसम रूप में बायू के गरम होने के कारण पपने उत्फन होती है जलासयों से होने वाली जल का वास्पी कांट संगनन हमें वर्षा पितान करता है किसी चेत में पहले से विद्दमार बायू के ऊपर पर होने वर्षा का पैटन निर्वार करता है विभ जीवन की गुडवत्ता और जय बेवित्ताओं को हानी भी पहुंच आता है हमें अपनी प्राक्तिक संपदाओं को सनक्षित रखने की आप सकता है और समफोश्डी है रोम में उपयोग करने की आप सकता है जो सतत विकास लक्षा की सत्तर है रखे गए जिते यह आपके इसी बनाती की परादा रहे थे पुड़ा कि इस तरह से आपको प्राक्तिक संसादरों का उपयोग करना चाहिए आने वाली पड़ी को केंवई बचा रहे तो ये कहाने ही दिया आपकी प्राक्तिक संपदाओं जी। लाश्ट चेप्टर वस्का है आपका खाद संसाधनों में सुधार तो इसके बारे में भी हम लोग आंगे बात करें तो चली हम लोग बात कर रहे थे NCEID कक्छा नोभी की विग्जार के बारे में इसमें यह आपका लाश्ट चेप्टर है यह पंदरवा चेप्टर खाद संसाधनों में सुधार की बार की जा रही है तो इसे खतम करने के बाद आपकी कक्छा चटवी से लेकर कक्छा नोभी तक की जो भी वोक्स आपके सिविल सर्वेस यानि की UPSC IS और PCS के लिए स्टेट VCS के लिए जरूरी है उन सभी पर हम लोग कवर कर चुके हैं अब वर्ष्टी आपकी 10-11 बारे की इन्हें भी तो हम लोग बहुत जल्दी ही कवर कर लेंगे और आँगे हम लोग जो भी आपकी टेक्ष्ट वूट भी होगी जैसे एहम लक्ष मिकान्त हो गया उस पर भी हम लोग बात करेंगे इन सब के बाद क्योंकि आप सभी जानते हैं कि NCEIT आपका बेस बनाएंगी उसके बाद आप एहम लक्ष मिकान्त पढ़ेंगी तब आप अच्छी इस्तिती में पहुंच पाएंगे तो आपको जिससे शुरू में आप NCEIT पढ़ लिए उसके बाद हम लोग आँगे की टेक्ट को के बारे में सभी के बारे में जानेंगे जो आपके लिए ज़रूरी है हम सभी जानते हैं कि सभी जीवधारियों को बोजन की आवसक्ता होती है बोजन से हमें प्रोडिन कार्गोहाइटेट ववसा, विटामिन तता खनी लवड प्राप्त होते हैं इन सभी तत्तों की आवसक्ता हमारे स्विकात, विद्धी तता स्वास्त के लिए होती है पौधी तथा जिन्तु दोनों ही हमारे भोजन के मुख सुरोते हैं अधिकांत भोज़ पतारत हमें किरसी और पसुपालन से प्राफ्त होते हैं हम फ्रास हमाचार पत्रों में पढ़ते हैं कि किरसी उत्पादन तता पसु पालन को बढ़ावने के लिए त्रयास हो रहे हैं यह आवसक है क्यों है हम बरत्मार उत्पादन उपर ही क्यों नहीं निर्वाथ कर सकते हैं भारत की जनसंख्या बहुत अधिक हो चुकी है आप सभी लोग जानते हैं कि चीन के बाद हमारा ही नंबर आता है चीन पहले नंबर पर उसके बाद हमारा नंबर और का जा रहा है कि 2030 तक हम लोग चीन को भी पीछे कर देंगे जनसंख्या के मामले में और बाकी मामले चोड़ रहा है कि कुछ सालों बाद चाइना अमेरिका लुप को भी पार कर जाएगा यानि कि पहले नंबर वर पहुंच जाएगा हमारे देश की जनसंख्या सो करोड एक बिलियन से अधिक हो गई वोरज़ता होंगे उनके लिए खानी की व्युवस्था भी तो की जाएगी तो इसके लिए उत्पादन भी बढाने की आवस्यरता लगी या विद्धी अधिक भूमी पर किसी करने से संबह हो सकती है परन्तु भारत में पहले से ही अत्यदे किस्थान पर खेती होती है अता किर्स्ती के लिए और अधिक भूमी की उपलवता संभव नहीं है इसलिए फसलत अता पसूपालन की उपाधन की चमता को बढ़ाना आवज सके यानि कि कहरे का मतलब है कि आपके पास एक खेत है एक भीगा का एक खेत है ठीक है यह आपके घर में परिबार बढ़ता जा रहा है आपके बाद दो बच्चे और गोए इसके बाद उनके दो बच्चे और गोए इस तरह से 10 फैमिली होगे 10 मेंबर तो एक बीगा जमीन आप जब 2-3 लोग थे तक अब उतनी ही थी और उसके बाद आपने देखा है कि मेंबर बढ़ गए फिर भी उतनी है तो आप इस तरह से उत्पादन नहीं बढ़ा सकते हैं आपको करना होगा कि खेती में जो उत्पादक है यानि कि उसी खेती में अधिक उत्पादन हो एसी ववस्ता अच्छे वीर अच्छी क्वाइडी का खात इस तरह से बढ़ाना होगा के साइग सजाई करके आपको उसी पर आप पासुपालन को भी करके अपनी पूर्थी कर सकते हैं यही करते हैं अभी तक फसल उत्पादन को बढ़ाने के हमारी प्रयास कुछ स्थीमा तक सब रहे हैं हमने हरित करांती द्वारा फसल उत्पादन में बिद्धी किया है तो थ कि इन किरांतियों की विक्रिया में हमारी प्राक्तिक संपदाओं का बहुत अधिक उप्योग उब्यांत है इसके प्रीयास परयावर्ण तथा परयावर्ण को संपदाओं रखने वाले कार्गों को छाथी नहीं पहुचा इसलिए क्रिष्टी एवं पसुपादन के लिए संफोषडी है, पेडालियों को अपनाने की आवस्तेता है, क्योंकि आप जानते हैं कि जब कई रसायनों को आप खेदते में प्रयोग करते हैं, तो वो परयाबन को हनी भी अहुचाता है, जल पिदूसर्ण करता है, मिलता को पिदूस करने से को पोषड या तथा भूंकी समस्या का समाधान नहीं होच सकता है, लोगों को अनाज खरीदने के लिए धनकी आवस्ता भी होती है, खाद सुरच्छा उतके उत्पादन तथा उकलग्द ताद दोनों पू निर्वार करती है, हमारे देश की अधिकास जंग जंक्या अपने जीवन या अपने के लिए किरसी पर ही निर्वार है, आपने देखा एक कई राज्ये तो कि जंसंक्या तो 80-85% जंसंक्या खेती पर ही निर्वार करती है, समझ रहे हैं, तो हमारे देश की अर्दवे वस्ता में ले लिजए या चाहे आप GDP में देख लिजए या फि किरसी का बहुत ही बात है, इसलिए किरसी चेत को लोगों की आया भी बढ़नी चाहिए, जिससे की भूख की समस्या का समाधान हो सके, अभी नारेंद मौधी सरकार आई हुई थी, आपने सुना होगा कि 2022 तक किसानों की आया दुगनी करने की बात की जारी थी, अब देखते किरसी से अधिक उतपादन पराप्त करने के लिए हमें विज्ञानिक प्रवंधन परणालियों को अपनाना होगा, संपोशनियां जीवन यापन के लिए मिस्सरित केती, अंतरा फसली करन, संगटित किरसी परणालियां अपनानी चाहिए, उधारन के लिए पसुदन, किरसी इत्यालियां, एक बात आप लोगोंने देखे होगी कि आपके गाउं में अगर किसी परिवार में 4-5 भाई हैं, तो पूरा परिवार खेती पर लगा रहता है, तो क्या रहता है कि उनका जहां एक आदमी की जरुवत है, वहां 10 आदमी लगे हुए है, तो इसमें ये क हाजार आए कि कुछ लोग पसुपालन कर लें उसी खेती में, कोई कुकुट पालन, बहस पालन, गाय पालन, जिससे आए भी बढ़ेगी परिवार की, और आराम से जीवन ही आपन उतार रहे हैं, लेकिन हम में से अधिक परिवार क्या करते हैं, कि एक ही पर ही डिपेंडर बने रहते हैं, जहां एक आदमी की जरूरत है, वहां तास आदमी लगी रहेंगे, और आप समझते हैं, उससे आपकी जीवन चरया भी उसी पुरानी जैसी हालत में बने रहते हैं, आप इससे ने आए हैं कि हम फसल और पसुधन के उत्पादन को कैसे बढ़ाएं, फसल उत हो गया मुंपली, तिल, अरंड, सर्षों, अल्थी, तथा सूरण मुखी से हमें आवस्तक बसा पराप्त होती है, सबजीया मसाले फलों से हमें बिटामिन और खने लबड कुछ मात्रा में प्रोटीन बसा कर्गोएड़िड भी पराप्त होता है सबजीयों से, चारा पसलें जैसे वर्सीन, जई, सुडान, घास, उत्वादन, पस्कु के चारें की रूम में किया जाता है, यह आप देख रहे होंगे, मक्का हो गया, गयों, चना, बिविन फिकाल की फसलें इतरह से, मतल, ठीके, बिविन फसलों के बिविन ने जलवायू समंदी परिस्तितियों, ता पॉस्पन तथा £4 पर निर्वा करती है, जैसा कि हम सभी जानते हैं, कि ओधी सूर के पेकास में पिकास तंसरें द्वारा आपना भुजिन बनाते हैं कुछ ऐसी बसलें जहने हम बरसा रिटू में खरीब भसलें कह़लाते हैं जो बरसा की समय जाती हैं उन्हें खरीब Cartes जो जून से आरम होकर अक्टूबर मास तक होती हैं, कुछ फसलें सीती रितू में बोगाई जाती हैं, जो नवंबर से अपरेल माय तक होती हैं, इन्हें हम लोग रवी की पसल कहते हैं, इसमें आपने देखा है धान, सोयवी, अरहर, मक्का, मुं, उधर, खरीब की पसल हैं, यहू चना, मडर सर्सों और सी, यहां की रवी की पसल हैं, इन्हें भी आप याद रख सकते हैं, क्योंबी प्रेलियम से में कई वार कुछ चन्स इस तरह की बन जाते हैं, ठीक है, चलते हैं आगे, भारत में सन 1952 से, सन 2010 तक किरसी भूमी में 25 विद्धी हुई है, कितनी 25 व सबसे पहले बीच का चुनना, दूसरा फ़सल की उचित देखवाद, तीसरा खेती में उसी उगी फ़सल की सुरक्षा और कटीवी फ़सलों को हानी से बचाना, इस पेकार फ़सल उतपादन में सुधार की विक्रिया में प्रियुप्त गदीविधियों को, निमने पेकार बरभूम में बाट सकते हैं, फ़सल की किसमेर में सुधार, फ़सल उतपादन में प्रिवंदन, फ़सल सुरक्षा प्रिवंदन, यहां सीधा समतलब है आपका कि आपने देखा होगा, कि गरामिट चित्रों में अभी वही एक बार आपने बीच हुआ है, उसके बाद कट ग विवस्ते से रखना चाहिए, यही सभी उपाहें उतपादन को बढ़ाने के, फ़सल की किसमों में सुधार की अगर बात करें तो फ़सलों का उतपादन अच्छा हो, या प्रियास फ़सलों की किसमों के चैन पर निर्वा करता है, फ़सल की किसमों या फिर पिवेदों के आज़ें विविन उपयोगी गुड़े, जैसे रोघ पीती रोदर्ख चम ताव, और वर के पीती अनुपलूता वत पादन की गुडवतता और उच्ट पादन कर्चे, पिजनें द्वारा कल सकते हैं छोगाथ सकत है पसल की किस्मों में एकषि गुणों के संकरण द्वारा जा सकत भी संकरण की विदी में विविन अनुवांसिक गुणों वाली पधों में ऐसेशना विवन करें हुआ अंतरा सिकर्ण विवन करें फसल सुदार की दूसरी विधी एक चे गुड़ों वाली जीन का डाला इसके पैडाम सुरूप अनुवांसी की है रुपांत्री फसल पराप्त होती है एक आफले लोगों ने सुना होगा ये पंजाब के किसान इतने समरद दिसाली हैं कि उनकी मतलब खेदी करते हैं पसुपालान यान Ilk Thi الس तरह के पसुपालते हैं जो दूप देते हैं उनकी स्थिधी हमारे होग advise । सबसे bättre किसी कैई किसान होगी तो पंजाब की किसान होगी और सबसे बुरी स्थिधी कहा जाए तो बंदेल खंड जो हम लोग खरीदना चाहते हैं वो पंजावी, वो पंजावी वो खरीदते हैं जो होने के लिए बेंटर, यानि की जादा से जादा उत्पादत कर सके, नई प्रभूबों को अपनाने से, पहले यह आवास तक हैं जी फसलों की किस्म, बिविन परिस्तितियों में जो बिवि पानियें तता फसल उत्पादन मौसम, मिट्टी की गुडबत्ता तता पानी की उपलबदता पर निर्वाब करते हैं, चुकि मौसम परिस्तितियां जैसे सूखा वाड़ का पूर्भानमान कठिन होता है, इसलिए ऐसी किस्में अधिक उपयोगी है, जो विविदर ये मिट्टी में भी पोख सकें, किस्मों में सुधाहर के लिए कुछ का रखें, उच उत्पादन, पिती एकड फसल की उत्पादकता बढ़ाना, उन्नत किस्म, फसल उत्पादन की गुडबत्ता पितेक फसल में भेन्द होती है, दाल में परोटीन की गुडबत्ता, तिलह किरांती गर्मी ठंड पाला परिस्तितियों की कारण फसल उत्पादन कम हो सकता है इन परिस्तितियों को सहन कर सकने वाली किसमें फसल उत्पादन में सुधार कर सकते हैं परीपक्वन कारण में परीवर्तन फसल को उगाने से लिकर कटाई तक कम से कम समय लगाना आर्थिक दि जाते चोहेते हैं डिश्म आता है और खाटाई की दौरान होने भाली फसल क्यानी कम हो जाती है वहापक अनुपूलता माली किस्मों विखास करना इस परीयाओन इस परिश्टित हैं मैं फसल होत्रवादा इस पिकार सरसे विज्ञान वाली इसमें अधिक उत्पादन पराप्त कनने में साहिक होती हैं अब बात करते हैं फसल उत्पादन का प्रवंदन अन्य किरसी पिधान देशों के समान भारत में भी किरसी चोटे-चोटे केतों से लिएकर बहुत बड़े फार्मों तक में होती हैं इसलिए विभिन किसानों के पास भूमी धन, सूचना तकनीक की उखलब दिता कम अत्वा अधिक होती हैं संचिम में धन, अत्वा, आर्थिक परिस्तियां किसान को विभिन, किरसी पिधालियों और किसी तखनीकों को अपनाने में मास्पूण भूमी का निवाती हैं योगदान उच निवेस और पसल उत्पादन में सह संब्द है इस पेकार किसान की लागत चमता हसल तंत और उत्पादन पिधालियों का निधारन करती हैं इसलिए उत्पादन पिधालियों भी विभन इस्तर की हो सकती हैं बिना लागत उत्पादन, अल्प लागत उत्पादन, अधिक लागत उत्पादन बिणा लियां निमें सम्मिलतन. एक बात आप उन्हें हमेसा देखियोगी, कि जहां विक्सित किसान है, मतलब अच्छी स्तिती में है, वो अपनी मिट्टी की जाज करवाते हैं, कि इसमें आखित कौन सी पसल बोही जा सकती है, और कौन सी क्या इसमें कमी है, किस तत्तिकी कमी है, उसे मिलाकर पूदा किया जा हो गया, बना मतलब अपना चल रहा है जैसा चलने लिए, ठीक है, उसके बाद बात करते हैं, पोसंड परवंदन, जैसे हमें विकास बिद्धी तता स्वास्त रहने के लिए, बोजन की आवस्सकता होती है, वैसी ही पोधों को बिद्धी के लिए पोसक पदार्थों की आव होती है, इन पोसकों में से कुछ की अधिक मात्रा जा किए इसलिए इने बेहत पोसक कहते है, शेज पोसकों की आवस्सたक्ता कम मात्रा में 1956, 60 में पोसक कहते है, इन पोसकों की कमी के कारणब पोधों की सारीरीग प्द्धियां से जनन बिदधी रोगउं की प्रवित्ती पर प्रभाव पड़ता है अधिक उत्पादन प्राप्त कन्नी की मिट्टी में खाद और वरक की रूम में इन पोस्कों को मिलाना आवज सकते हैं आप समझी आप से क्यों कहा जाता है कि आप सब्जी भी खाईए आप प्रोटीन भी लीजिए सब्जियों से आप सब मिलती रहे इसी तरह एक पेड़ की भी मतलब अपनी आवस्कता होती है खाद उसे चाहिए पानी चाहिए ऑक्सीजन चाहिए हर तरह से जरूरत बनी रहती है तो उसकी बाहर अगर उसे भी आप इस तरह की सुगधा अपलब दिप्राएंगी तो उसका भी स्वस्त और अच्छा उत्पादम देगा समझें हवा पानी मिर्दा से प्राफ्ट होने वाले पोसकों की बात करें तो हवा से आपका कर्वन ऑप्सीजन पानी से हाइटोजन ऑप्सीजन मिर्दा में आपका जिनसे बेहत पोसक नाइटोजन फासपोरस पोटेसियम केलसियम मैगनेस से हम सल पर सुक्ष्म पोसक की बात करें तो आरण मैंगनीच गोरोन जिंक को पर मॉली बडे नम किलोरी में यह सब ही आवस्टक होते हैं किनके लिए पोधों के लिए करते हैं अब बात करते हैं खाद में कार्मन पदार्द की मतर आधिक होती है तता है कि आपकी वसाल के लिए भी। यह प्तायख होता है और लंबी समय तक आपकी उपजाव भी मनाय रखता है जमीन को और जो आप उर्वरक किंतिम रूप से बनाय जाता है ये एक कंपिनियों से जो आफले लेगते हैं इससे क्या होता है कि एक साल तो आपकी उत्पादन चंता अधिक होगी लेकिन दूसरे साल उत्पादन चंता उसकी उपजाव पन घट जाएगा आपकी जमीन का खाद मिट्टी को पोसक दता कार्विनिक पदार्तों से परिपाउड करती है और मिट्टी की उर्वरता को बढ़ारती है खाद में सर्वा कार्विनिक पदार्तों की अधिक मात्रा मिट्टी की सरचना में सुधार करती है इसके कारण रेतिली मिट्टी में पानी को रखने की छमता बढ़ जाते हैं चिकनी मिट्टी में कार्वनिक पदार्तों की अधिक मात्रा पानी को निकाहनेत में सहायता करती है जिसे पानी इकत्तित नहीं होता है खाद के बनाने में हम जैविक कच्री का उपयोग करते हैं इससे और वर्णकों के अत्यदीक उपयोग की आवस्यत्ता नहीं होगी तथा इस्पिकालते पर्यावन सरक्षण में सहयोग मिलेगा खाद बनाने की पिक्रिया में विविन जैव पदार्तों के उपयोग के अधार पर खाद को निमन बरकों में विवाजित किया जाता है कमपोष्ट तथा बरपी कमपोष्ट कमपोश्टी करन पिक्रिया में किरसी अपसिष्ट पदार्थ जैसे पसुपालन का मलभूत गोवर आधी सब्जी के चलके एवं कचरा जानवरों द्वारा परित्र चारों चारी घरेलू कचरे सीवेज कचरे फेके हुए खरपदवार आधी को गटों में बिगलिद करते हैं कमपोश्ट में कार्बनिक पदार्थ और फोसक बहुत अधिक मात्रा में होते हैं कंपोष्ट को केंचुओं द्वारा पौधों जानवरों के अपसिष्पदार्तों की सीग, निरस्ति करण की विक्रिया के द्वारा बनाया जाता है, इसे बर्मी कंपोष्ट कहते हैं, इस तरह से अगर आप खाद बनाकर खेतों में डालते हैं, तो आपकी फसल को भी लाग हो पौधी जैसे पर्ट्सन, मुंग, अत्रवागवार, आधी वादेते हैं, और ततपरचात उस पर हल चला कर खेत की मिट्टी में मिला दिया जाता है, एक पौधी हरी खाद में परिवर्टित हो जाते हैं, जो मिट्टी को नाइट्रोजन और फास्पॉरस के से परिभून कर करने में सहायता भी होते हैं, और वरक, और वरक बेवसायक रुप्स में तेयार पादक हो सक है, और वरक नाइट्रोजन, फास्पॉरस और पोटेसियम पितान करते हैं, इनके उपयोग से अच्छी कारिक बिद्धी पत्तियां साखाएं, फूल होते हैं, और स्वस्त पोधा की प्राप्ति होते हैं, अधिक उत्पादन के लिए और वरक कभी उपयोग होता है, परन्तों ये आर्थिक द्रिश्टी से महिजी पढ़ते हैं, और वरक का उपयोग बड़े ध्यान से करना चाहिए, उसके साध्योग के लिए इसकी प्राप की उचित मात्रा, उचित समय और वरक देने से पहले, तथा उसके बात की साधानियों को अपनाना चाहिए, उधारन के लिए कभी-कभी और वरक अधिक से चाहिए कि कारण पानी में बहे जाते हैं, और पौधों, पौधे उसका पूरा आउसोसन नहीं कर पाते हैं, और वरक की ये अधिक मात्रा, जलब पौमिगत, जीवों का जीवन, चक्त अवरोद होता है, और वरक की ये अधिक द्वारा पसलों का अधिक उत्पादन कम समय में पराफ्त हो सकता है, पन्तू, यह है, मिलता की ये अधिक मात्ता को कुछ समय पश्चा ठानी पहुंचाता है, जब की खाद उप्यों के लिए लाबदायक दिर्गा होती है, जो आपके अपने हिसाब सिखाद बनाते हैं, जो आप पसुओं की गोवल से देखा होगा अपने मदमूत से, यह आपके लिए लाबदायक भी होता है, और दीरकालिक इससे लाबद प्राफ्त होते हैं, फिर आपके कारवनिक खेती, कारवनि पुआल तथा पसुदन का पुना चक्रन, जैविक कारक जैसे नील हरे सेवाल का संबर दन, जैविक उर्वरक बनाने में उप्योग किया जाता है, नेम की पत्तियों तथा हल्दी की हल्दी का विसेस रोख से जग कीट नासक की रूम में खाद संगरन में प्रियोग किया ज पसली करन तता फसल चक जैसे नीचे बाढ़ेते हैं, आवस्यके ये पतल तन्त कीट, पीड़क और खटपद बार को नियंतित करते हैं और पोसक कत्म की पिदान करते हैं, अब बात करते हैं हम लोग से चाहिए, भारत में अधिकांस खेती बरसा पर आधारेत होती है, आपन इस मामले में बुंदेलकंड आपकर बहुत पिछड़ा हुआ इलाका है, अर्थात अरिकांत चेत्रों में फसल की उपज, समय पर मालसूम, आने तथा बिद्धिकाल में उचित बरसा होने पर भी निर्भर करती है, इसलिए कम बरसा होने पर फसल उपादन कम हो जाती है, फ पुंदेलकंड में बहुत बुरी इस्तिती है, मुझे समझ में नहीं आता है, आपने देखा है कि बैतबा जहांसी के पास से ही निकली हुई है, उस तरह आप आप चंबल नदी देख सकते हैं, सिंद देख सकते हैं, इस ही ऐसा क्यों नहीं किया जाता है कि पुंदेलकंड म ही आएगी क्योंकि आप देकते हैं ओवर्ण का वर्ड़ रिया है लेकिन पता नहीं पिर भी नहीं होता है पानी की कमी या फिर वर्दा की अन्हेंत्ता के कारण सूखा होता यह वर्सा यानकों ने कुछ फसलों के ऐसी किसमें तयार कर ली हैं, जो सूखे की स्थिति को सहन कर सकते हैं। आंगे चलते हैं भारत में एनिक पानी के सरोत हैं और विभने पेकार की जलबाई जुए हैं। इन पस्तितियों में विवेने पिकार के सचाई की विदिया पानी की सरोत की उपलब्दता की आधार पर अपनाई जाती है। इन सरोतों के कुछ दारें कुए नहर नदियां तथा तालाते हैं। कुए , कुए , दो पिकार के होते हैं एक खुदे हुए कुए और एक नलकुपॉपॉपॉकुए ।कुए द्वारा भूमीगर जल इस्तरों में पानी कुए इकतित किया जाता है। इन कुएं से सचाई के लिए पानी कुप hy पंक द्वारा निकाला जाता है। नहरें यह सचाई का एक बहुत विस्तित तथा व्यापक पंत इनमें पानी एक या फिर अधिक जलास है वह अत्वा नदियों से आता है मुख नहर से साखाय निकलती है जो बिवाजित होकर खेतों में सचाई करती है नदी जल उठाओ पिढाली जिन छेठों में जलासे हैं जलासे हों से कम पानी मिलने के कारण नहरों का वह अनेमित अथवा आपर्याप्त होता है वहां जल उठाओ पिढाली अधिक उत्योगी रहते है नदियों के किनारी इस्तित खेतों में सचाई करने के लिए नदियों से सीधी पानी निकाला जाता है तालाब छोटे जलास है जो छोटे छेतरों में बहे जाता है बहे वोई पानी का संग्रे करते तालाब का रूप ले लेते हैं किर्सी में पानी की उपलवदिती बढ़ाने के लिए आधुनिक विदियां जैसे बरसा की पानी का संगर्ण तथा जल विभाजन का उचित प्रिबंदन द्वारा उपयोग किया जाते हैं इसके लिए छोटे बांद बनाने होते हैं जिससे की भूमी के निकट नीचे जलिक सतर बढ़ जाए ये छोटे बांद बरसा की पानी गुगाईने से रोकते हैं तथा मिर्दा अपरदन को भी कम करते हैं प्र आपका फसल पैटन अधिक लाग पराप्त करने के लिए फसल उगाने की विभिन विदियों का उपयूग कर सकते हैं मिस्रित फसल इस फसल में दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ ही एक ही कित में होगाते हैं जैसे आपने ग्यमू चना या फिर ग्यमू सर्सो या मूंखली सूर्मु की इसमें आप लोगों ने आहम तोर पर ग्यमू और सर्सों की फसल कई बार देखी हुई इससे यानी होने की सम्भावना कम हो जाती है क्योंकि फसल के नश्ट हो जाने पर फसल उत्पादन की आसा बनी रहती है पर आपका अंत्रा फसली करण में दो अत्वा दो से अधिक फसलों को एक साथ एक एक केत में निर्दिष्ट पैटन पर उगाते हैं कुछ पंक्तियों में एक पिकार की फसल उसके एक आंतर में इस्तिक दूसरी पंक्तियों की दूसरी पिकार की फसल उगाते हैं इस बीदी दोवारं पीडव रोगों को एक पिकार की फसल की सभी पौदों में फैलने से रोका जा सकता है इस पिकार दोनों फसलों से अच्छा उत्पादन प्राप किया जा सकता है अंतरा फसली करने देख रहे हैं किसी खेट में किरमबार पूर नेवजद कारक्रम के अत्मसाल विवन फसलों के उगाने को फसल चक कहते हैं परिवकवन काल के आजार पर विवन फसलें सम्मिस्टरन के लिए फसल चक अपनाया जाता है एक कटाई के बाद कौन सी फसल होगानी चाहिए यह नमी और सिचाई की उपलादिता पर नेवाद करता है यह फसल चक उचे टंग से अपनाया जाए तो एक बाट में दो या फिर तीन फसलें अच्छी अच्छा उपादन किया जा सकता है दो फसलें तो आप लोग आम तोर पर भी देखते रहते हैं फ़र आपका फसल चो सुरक्छा क्या है फसल सुरक्छा खेतों में फसल खरबदवार, कीट, पीड़क तथा रोगों से प्रभावित होती है यदि समय रहते हैं खरबदवार तथा पीड़कों को नेंते नहीं किया जाए तो वे फसलों को बहुत आनी पहुंचाते हैं खरबदवार किसी योग भूमी में आनावस्थक पौदे होते हैं उधारन के लिए गोपरू, जन्तियम, गाजर घास, पार्थेनियों कहते हैं मौथा, साई, मौथा इसे कहते हैं साइनेरस, रोडस एक खरबदवार भूजन, इस्थान और पिकास के लिए इस फरदा करते हैं खरबदवार पोसक तत्त भी लेते हैं, जैसे फसलों की विर्दी कम हो जाती है इसलिए अच्छी पैदावार के लिए प्यारमी कवस्था में खरबदवार कुक्रितों में से निकाल देना चाहिए सीधा सा मतलब है कि आपने देखा होगा कि कई फसले आप जब भूते हैं, मुंपली आप भूते हैं तो उसमें कई ऐसे पौदी निकलाते हैं, मतलब ऐसे धास हो गयाती है जो आपकी फसल की दीवी हानिकारक होती है, तो उनी की बात की जा रही है, ठीक है? फिरहां कीट, कीट, पीड़क तीन पेकार से पौदों पर आखमर करते हैं, ये मूल, तने तथा फसलों को काट देते हैं, ये पौदों के बेविन्ने बावों में सेखोसकी रस चूस लेते हैं, ये तने तथा फसलों में छेदे कर देते हैं, इस पेकार ये फसल को खराब क पादन को कम करते हैं पौदों में रोग बेक्टेरिया कबक तथा वायरस जैसी रोग कालकों द्वारा होता है इमिट्टी पानी तथा हवा में उपस्तित रहते हैं इन माध्यमों द्वारा इन माध्यमों द्वारा ही पौदों में फैलते हैं खरबदवार कीट तथा रोगों के बौधों पर चिड़ते अत्वा बीज और मिट्टी के उप्चार के लिए उपयोग करते हैं लेकिन इनके अधिकारिक उपयोग से बहुत सी समस्थायात्पन हो जाते हैं जैसे कि ये कई पोधिये तथा जानवारों के लिए विसहले हो सकते हैं और पर्यावाण पिदूर् को नियंतित करने में सायक होती हैं पीडकों पर नियंतन पाने के लिए पितीरोज मता वाली किस्मों काप्यो तथा गेश ग्रेच और काल में हलसे जुटाई कुलि बोदियान इस बिदी में करपत्वाद द Pewa को पेडकों कुणंस्ट करने के लिए गर्मी के मुशन में गहर नीरा कि में बहुत आनी हो सकती हैं इस आनी के जने कहिक कार्क मखेंग कील घुझपक, चिंचरी, जीवाडू है। इस फानी के अजयाबिक कारक भंडारन का अस्थान पर उप्योन प्तिनमीः बनताब का आभाव एक tapa اुथात की गोरवत्ता को भी खराब कर देते हैं बजम कर देतह तथा अंक्सर करने की चंपताह कर देते हैं उतभादन को जो उतबात के ककंद कर देते हैं ये सब लक्षन बाजार में उत्पात की कीमत को कम कर देते हैं, इन कारकों पर नियंतर पाने के लिए कुछी तोक्षार व भंधारण का प्रिबंद होना चाहिए। निरोधत तथा नियंतर विद्यों का उप्योग भंधारण करने से पहले किया जाता है। इन विद्यों के भंधारण से पहले पुतपात की नियंतर सफाई को अच्छी तरह सुखाना पहली सूर के पिकास में और पिछाया में तता दूमक का उप्योग जिसके पीड़क मर जाएं, मर जाएं समलेते हैं। आप लोग एक बात देखा होगा, आप लोगोंने गयम में देखा होगा उसे एक घुन कहते हैं। एक कीड़ा होता है, वो लग जाता है उसके बात खराब कर देता है। उन्हीं सभी की बात की जारी है। पसुपालन, पसुधन के प्रवंदन को पसुपालन करते हैं, इसके अंतर बहुत से कार आते हैं, जिसे भूजन देना, परजन परजन तथा रोगों पनेतर करना आता हैं, जन संक्या बिद्धी तथा रहन सायन के स्तर में बिद्धी के कारण अंडों दूद और मास की खपत पसु धन के मानविय व्यभार के पति जावरूपता होने के कारणर पसु खेती में कुछ नई परेसानिया भी आ गए है इसलिए पसु धन उत्पादन बढ़ाने बाख उसमें सुधार किया हो सकता है यहां दे किया आप लोग पसु उत्पादों का पोसक मानपिती सत में यह तो सकते दूद आख लिजे गाय के दूद में कितना बसा कितना रहते हैं एक पिती सत महें याद में हैं 3.46 पिती सत पोतीश के था चाल पिती सत सकतकर 4.50 पिती सत खने इडीओ 17.70 जल आपका 87.20 उसके बाद वेटामिन विवह है w 100 पी तीसत के करीब जल आपका चौने पी तीसत और विटामिन इसमें B2 और D इसमें मास इसमें आपका वसा रहेगा 3.60 पीतीसत 15.00 प्रोटीन 21.10 में कि आप जो मासा हरी है वो मास से ले सकते हैं वो जो साकारी है वो डालों से ले सकते हैं अगर मचली की बात करें हम लोग तो इसमें वसा रहेगी 2.50 यानि कि 2.50 पितीसद प्रोटीन 19.30 खनेज आपका 1.30 पितीसद और जल आपका 30.20 पितीसद याए और इसमें नियासीन D और ये आपका विटामिन देखा जाएगा ठीक है अब बात करते हैं पसू करिसी के बारे में पसू पालन के दो देश हैं दूद देने वाले और किसी कार जैसे हल चलाना से चाहिए बोजाट होने के लिए पसू को पालना बाहरतीय पाल तो पसू की दो मुख स्पिसिज हैं गाये इसे आप लोग बहुस इंडीकस भैस बहुस बूबिलिस दूद देने वाली गाये मदाओं को दूदारू पसू कहते हैं दूद उतपादन पसू के द्रोग स्रावन के काल पर कुछ स्थीमाओं तर निर्बढ करता है जिस काल थै कि बच्चे के जनम पर्ष्चा दू यह जिस नसले जिसे जर्सी ब्राउन स्थी का चुनाव करते हैं और याद रख कि जर्सी गया होती हैं इनमें दूद भी अधिक होता है देश में नसली नसलों जैसे रेड़ सिंदी, साही बाल में रोग पितीरो तर चंधा बहुत अधिक होती अब बात करते हैं लोग, उत्पादन की मात्रा मानविये विवार आधारित, पसु पादन में पसु की स्वास उतना स्वक्ष है, दूद उत्पादन के लिए गाय और महस की सरीर की वुचित सफाई आवास की आपसकता होती है, पसु की सरीर पर जड़े हुए बाल और धूल क पसु की सफाई करने चाहिए, उनका आवास चतदार, रोसंदार युक्त होना चाहिए, इसे आवास उन्हें उन्हें बरसा गर्मी और सदी से बचाते हैं, आवास का फट धलवा होना चाहिए, जिसे की वह साप और सूखा रहे, दूद देने वाली पसु जैसे डेरी पसु के आवसकता दो पेकार की होती, एक पेकार का आवास जो उनके उसके स्वास्त को अच्छा बना रखें, और दूसरा वह है आवास जो दूद उत्पादन को बढ़ाए, इसके आवसकता दोगद सरावन का के समय होती है, दूसरे वाली की, पसु आवास के अंतर के आते हैं, मौटा चारा, प्रोसान, जो फ्रया मुक्ता रेसे होते हैं, दूसरा है आपका भी सांध जिसमें रेसे कम होते हैं, और प्रोटीन तथा अनपोसकतत इसमें अधिक होते हैं, पसु पे एक संतुलित आहार की आवसकता होती, जिससे उचित मात्रा में सभी पोसकतत सामिलों, ऐसे पोसक्तत्तों के अतरिक कुछ सूफन पोसक्तत्त भी बिला जाते हैं जो दुधार्यू पसुओं को स्वास्थ रखने तथा दूद उत्पादन को बढ़ाने में बढ़ाते हैं ठीक? पसुओं के अनेक प्रिकार के रोगों से गरसित हो सकते हैं पसुओं के रोग भी कई तरह के हो सकते हैं जिनके कारण उनकी दूद उत्पादन चमता में कमी उनके मित्तिव भी हो सकती है एक स्वास्त पसुओं को नेमित रूप से खाता रूप से खाता और ठीक दंग से बैठता बाप उठता है पसुओं के बाहर परजी भी अंतरप्रजी भी दौनों ही होते हैं बाहर परजी भी तुचा पर रहते हैं और जिनमें पसुओं को तुचा रोग हो सकते हैं प्र आपने सुना होगा मुर्गी पालन याने कि कुपकुट पादन अंडे पर कुपकुट मास्के उत पादन को बढ़ाने के लिए इसनिप किया जता है इसले कुबकुट पादन में उन्यत मुर्गी की तीछ विक्षिट के जाते हैं नेमलिकित गुणों के लिए नई नई किसमें विक्सित की जाते हैं, नई किसमें बनाने के लिए देशी और जैसे ऐसे लोग विदेशी जैसे लेग हान, नसलों का संकर्ण कराये जाते हैं चूजों की संक्या ततंगुडवत्ता, छोटे कत के व्लॉरर माता पिता, द्वारां चूजों के व्रिवसाइक उत्पादन ही तू, इसमें आप लोग गर्मी अनुकूलन चमता, उच्चे तामान को सहन की चमता, देखवाल में कम खरच की आवसकता है, अंडे देने वाले त बुस्त करता है, बहुत फायदा होता है उससे, बहुत ज्यादा ही, आप साथ आपकी नोकरी से बेटर हो हम सब की, नोकरी के चक्षर में पढ़े रहते हैं, उससे बेटर एह है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि अगर इसे आप करेंगे, तो सबसे पहले तो आप घर्मालों क बातें सुन-सुन के कुछ दिनों तो परिसान रही है लेकिन मुझे लगता है पैसा आने लगता है तो सब के बंदमोही हो जाते है चली आंगे बात देखते हैं ब्रॉलर चूजों को अच्छी बिती तथा अच्छी आहर दर्चता के लिए विटावन से पिचुर आहर मिलते ह समित्युदर कम रखते हैं रखने हैं उनके पंग तथा मास की गुडवता बनाई रखने के लिए सावज़ानी बरॉष नी चाहिए उन्हें बोलर की रॉम में उत्पादी किया जाता है मास की प्रिवजयनें उनके विभण किया जाता है मुर्गी पालन में अच्छा पदनी अंतर्ण उनके बचाओ करने की भी सामले ब्रॉलर की आवास और पोसन तरह परयावनिये आवसता हो अंडे देने बाले कुपकोटों से कुछ भिन नहोती है बॉलर की आहर में प्रोडीन कता वसा फिचर मात्रा में होता है कुपकुट आहर में बिटामिन ए और बिटामिन के की मात्रा भी अधिक रखी जाती है जीवाडू बिसाडू कबक पर जीवी पोस्कन हींता किकाल मुर्गीयों में कई पिकाल के रोग़ी देखने को आपको मिलेंगे अता सपाई तरन सौक्चिता कबसित ध्यान रखना चाहिए इनके लिए इसके लिए निमित रूप से रोगाडू नासी पदार्थम का चड़काव आवस्के पर मुर्गीयों को संकर्मा रोगों से बचाने के लिए टींका लगवाना चाहिए जिससे महावारी से गिरसित ना हो इन सावधानी के बरतनेक से रोगों के पहलने की दसा में कुपकुट को निमलिकित निउनतम्हानी होगी आपको स्रयाक मत्स उत्पादन मचली उत्पादन एभी आपने देखा होगा कि मचली पालन भी किया जाता है जो आपकी ताला होते हैं उन्हों में हमारे भोजन में मचली प्रोटीन का एक संब्रेत इस रोगत है मचली उत्पादन में पंक्यूत मचलिया कवचिया मचलिया जैसे प्राउन और मोलस्क संब्लेते हैं मचली प्राप्त करने की दो भी दिया तथा मस्ली संवर्दन समुद्रथा ताजी-पाओनी जलगे पारिस्तित की स्मझस की तन्त में किया जासकता है प्रयापका समुद्री मस्ट की भारत का समुद्री मचली संसाधन छित पचत्र सो कितना 7500 क्लिमीटर समुद्री तट और इसके अंदर के समुद्री की गहराई तक होता है सरवादी पिछले समुद्री मचलियां प्रॉम, फेट, मैकल, टुना, टुना, सार्डाइन, बॉम्बी, डैक हैं समुद्री मचली पकड़ने के लिए विवेन पकाती जालों का उपयो मचली पकड़ने वाली नाओं से किया जाता है सैटेलाइट तथा पितिदोनी गभीर तामाभी से खुले समुद्र में मचलियां के पड़े समु का पता लगाया सकता है तथा इस सूचनाव कव्यो कर मचली का उपदन बढ़ाए जा सकता है कुछ आर्थिक मत वाली समुद्री मचलियां का समुद्र जल में संबर्धन भी किया जाता है इन में परों के आपकी मुलेट बेट की परल स्पोर्ट पंक्युप मचलियां कबची ये मचलियां जैसे जीएंगा मसट ओईटर येवं सायत थी आपकी समुद्री खरपदवार ओईटर हो गया का संबर्धन मौतियों को प्राप्त करने के लिए इसका उपयोग करते हैं आप प्रफटर की मैक्रोबित बेक्रियम रोजन बर्मी बर्धी ताजा पानों पहने सु मौंडौन समुद्री ताजापानी की समुद्री मचलियों। पर एक देखते हैं आप लोग अंतास तलियों मस्तियों। ताजा जल की सीरोव को नाले ताला पोकर नधियां। खारी जल की प्रगण अंतर स्थली ये इस्थली भाग सरोतों पर किया जाता है तो उत्पादन अधिक नहीं होता है। इन सरोतों से अधिकांस मचली उत्पादन चल संब्धन द्वारा ही होती है। मचली संबदन में कभी-कभी धान की फसल के साथ ही किया जाता है अधिक मचली संबदन मिर्सित मचली संबदन्त से किया जा सकता है इस पिकार देशी तता आयत पिकार की मचलियां का पिरयोग किया जाता है ऐसे दन्त में एक ही तालाब में पांच यात्वाच छे मचलियों की species का प्रियोग किया जाता है इनमें ऐसी मचलियों को चुना जाता है जिनमें आहर के लिए पितीस पर्दा ना हो और उनके आहर भिंड में नहीं कि एक का आहर दूसरा है और दूसरी का आहर अलग अलग है एक ही तरह के आहर वाली मचलियां नहीं चुनी जाती है इसमें इसके मिरगल तो था common कार्व, तालाप की तली से भोजन लेती है, ग्रॉस कार्व एक खर्ग पदवार खाली खाती है, इस पिकार ये सबी मचलियां साथ साथ रहती हुए बिना इस पर्दा कि अपना अहर बना लेती हैं, यानि के अपना अपना भोजन प्राप कर लेती हैं, इस से तालाप से मचली उत्पाधन में भी बिद्धी होती रहती है, यह आपका कटला हो गया, यह आपकी silver score होगय है, यह आपकी growth score हो गयी यो इआपकी ब्रगल a common score मिष्लित मचली संबर्धन में एक समस्या एह भी है, कि इनमें से कई मचलीय केबल वर्सा एतुमें ही जनन करती है यहाद है कि यदि मस्द डिम देशी नसल से लिये जाए तो अन्य स्पेसिलिट के डिम्मों के साथ मिल सकते हैं अता मचली संबर्धन के लिए अच्छी गुर्बत्ता बले डिम्मों का उपलग ना होना ये गंबीर समस्या है इस समस्या की समधान के लिए ऐसी विदियाग होजी जा रही है कि तालाव में इन मचलीयों के संबर्धन हार्मों के उपयोग द्वारा किया जा सके इससे एक्छिक मात्रा में सुद्ध मचली के डिम्मपरात होते रहेंगी फ्रयाग का मदुमक्खी बालन मदुख या सहद का सरवत उपयोग होता है इसके लिए मदुमक्खी बालन का उध्यम एक किर्सी उत्रोप बन गया है क्योंकि मदुमक्खी बालन में पूंजी निवेश कम होता है इसलिए किसाने से धनारजन का अतरेक्ट सार्ण मानते है साहत के अत्रेक्त मधू मख़्ी के चत्ते मौम के पर बहुत अच्छे सरोट दें मौम का उपयोग पोस्दी तेजार करने में भी किया जाता है एह आप देख रहे हूगे, मधू मक्झी के चत्तों का मधू वाटिका में ववस्ता, मधू निसकर्सर बेवसायक इस्तर पर मधू उत्पादन के लिए देशती किस्मों की मख़्ी एपिक सेर्णा इंडिका सामन भालती मख़्ी है एपिस डोर सेटा एक सैली मख़्ी है एपिस फिलोरी एलिटिल मख़्ी कब्रियों करते हैं एक इटली मक्ही, एफिस मैली फेरा का बेयो मधू के उत्पादन को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अता बेवसायक मधू उत्पादन में इस मक्ही का प्राप उपयोग किया जाता है। इटली मक्ही में मधू 31 करने की चमता बहुत अधिक होती है। बेड़न्क भी कम मालती हैं, बे निर्धारे चत्ते में काफी समय तक बरेती हैं और पजिनन्ती बिता से करती हैं बेवसायक मदू उत्पादन के लिए मदू वाट का तथा मदू मक्यी भार्म बनाए जब गए हैं मदू की कीमत, गुर्वी की पेड़, पूलों पर निर्वर करता हैank? मदू मक्यां पूलों से मकरंद तथा पराग इकतित करता हैं चाराग याई की परयापत उपण दिता के पूलों की किसमें मदू के सुआत को भी निलधारित करती हैं आपने देखा होगा कि जब सरसों का टाइम आता है तो मिटी सहद उत्पन होती है और जब नीम के पूल होगी उस समय आपने देखू युगी कड़वी सहद उत्पन होती है आपने क्या स्थिखाए सब्ध्याय में फसल के लिए नेक पोसक आवस्त के हवासे कारवन ऑक्सीज मिटी से सेस पोसक प्राफ्त होते हैं इन पोसकों में से कुछ पोसकों की मात्रा अधिक जा है इसलिए इने बेहत पोसक कहते हैं सेस अन पोसक का मात्रा में चाहिए जिने सूप्च में पोसक कहते हैं फसल की पोसकों के मुख स्रोथ खाल इवं और वरक हैं कारवन किर्सी प पीड़क नासकों तथा साक नासकों का और निम्नतम या फिर विलकुल पिरयोग नहीं किया जाता है। इन प्राण्यालियों में स्वस्त फसल तंत की साथ कार्विनिक खादों, पुनर्चक्रित अपसेश्टों तथा जयव कारकों का अधिक्तम उपयोग होता है। एक विसेश फार्म में फसल उत्पादन तथा पसुपाला आधी में बढ़ावा देने वाली खेती को मिस्तरित खेती कहते हैं। मिस्तरित फसल में दो अध्वा दो से अधिक फसलों का एक ही साथ उगाया जाता है। 2 या 2 से अधिक फस्रों को निख्षित कतार में उगाने क्यों अन्तरा फस्री करें कहते हैं अन्तरा फस्रीकर किष्थ एक व्यकहतमे वेविन फस्रों को पूर्म नविजयत अंघुरम सेउगाई तो उसे फस्री चक्र करते हैं उच्छ उत्पादन उच्छ गुडवत्ता जयविक एवं अजयब की कारकों किप्ती पित्री रोधक्ता अलप परीपक्वन काल और बदलती परितितियों के लिए अनुपूर और एक्चे सस्स बिग्यानी गुड के इंदसल सुधार के आवस्टा है फारम पसुओं क तर्गत अंडों का उत्पादन मुर्गों के मास के लिए ब्लूखाव पियव करते हैं कुखण पालन में उत्पादन को बढ़ाने तता उन्हत किसम की नसलों के लिए बहागते हैं देसी और वाहरने नसलों में संकरण कराते हैं समुद्र तथा अंता अस्तली सरोधों से मचली उत्पादन के बढ़ाने के लिए उसका संबर्धन समुद्र तथा अंतार इसतली परिस्तिति की पिढ़ालियों में कर सकते हैं समुद्री मचलियों को पकड़ने के लिए पितिस दोनी, गंभीरता, मापी तथा उग्रेदों आदन निर्देशित मचली पकड़ने के जाल का प्रियोग भी करते हैं मिस्रेट मचली संबर्धन तंत प्रया मत्स पादन के लिए अपनाते हैं मनुख की पादन मदू और मौम को प्राप्त करने के लिए भी हम इसका उप्यूप करते हैं यह आपके इस अध्याय से संबंदने क्वेश्चन से एने भी लगा सकते हैं और आपकी PDF टेलीग्राम पर डाल दी गए थी वहां से डावलोड कर लिए और इसे मिलागर आपकी कच्छा नौवी तक की और कच्छा चटवी से लेकर कच्छा चटवी से लेकर कच्छा चटवी से लेकर कच्छा चटवी में भी आपकी चार बुक्स थी कख्च 7B में भी चार बुक्स थीं कख्च 9B में आपकी 5 खूcken और कख्च 10B में भी आपकी 5 खूource थीं तो उनके बारे में भी अर्लोग आंगे बात करेंगे ठीक?